ओ आज की के लास में लोग बात ब्लूशें आप के लिए मत्यकालीं भारत देखेंग गी और आधुनीकत आर्टेन्ड कलचर भी छीड ढहें गैगे ऐप डिखनी आपके कुश्च्च क्लास में हो तब इसे आप लोग रिवीजन के पॉइंट व्यू से भी ले सकते हैं आज की ये क्लास भी आपकी रिवीजन के पॉइंट व्यू का हिस्सा है ठीक अभी तक जैसा हम लोग वने बिग्यान जिसमें आपने देखा था कि केमिष्ट्री एजैक्स बाइलोजी इन तीनों को कवर किया हुआ है फिर आपने देखा है कि परियाबन पारिस्तित्री अर्द विश्ताद समीधान भूगोर भूगोर में आपने देखा है भारत का भूगोर बिस का भूगोर तो याद रखे सभी क्या हैं कि जब आप लोग पेपर देने जा रहे हैं जिस साल भी वह साहल आप लोग के पास टाइम नहीं है कुछी दिन बचे हुए तो इससे रिवीजन के पॉइंट वीव से आप लोग देख सकते हैं और जा सकते हैं काफी मतीरियल है मुझे लगता है वंडे एक्जाम के लिए बहुत काती है ठीक ह तो रिवीजन के नम से आपी प्लेडिस्ट सूची बना दीती उसी में सभी किलाफ से डली हुई है आपका केवल अब बच्या हुआ है इतिहाज तो इसमें आज हम लोग पराचिन भारत देख लेते हैं इस किलाफ में आगे हम लोग मत्यकाली फिर आपका आदुनिक भारत इसके बाद आपका फिनिष्ट हो जाता है मदलब खतम हो जाती है आपकी पूरी कहानी ठीक है इतना ही काफी आपके लिए और बिस्तार से पढ़ना है तो पर तो आपके लिए लू सेंट है लू ट्रेंट से अच्छी अगर किताब पढ़नी है तो किरन सामान ग्यान बुक्स है उसे भी हम लोग कबर कर चुके हैं और आपका मन और बिस्तार पढ़न में आए तो जाइए आप लोग और याद रखिए मुझे लगता है सिबिल सर्वेस और इस्टेट पी सीएस में कापी कुश्चन्स ऐसे मिलेंगी जो इस प्रिलिम्स के लिए भी जरूरी है वन्ड एक्जाम के लिए तो आपके डारेक्टी कुश्चन्स बन जाते हैं चलिए हम लोग प्राचिन भारत के ज ज्यानिक और पुरातत विद्र भारती ये प्राग इतियास का पिता कहा जाता है रोबर्ट वुर्स फुटकों ठीका कोपे नहेगन संग्राले की सामगरी से पासाण आस और लो है युकत त्री युगिये विभाजन किया जाता है ये थॉम्सन ने किसमें थॉम्सन ने पालन की प्रमाज जहां से मिले है वह स्थान कौन सा है ये है आदमगर ठीक है ये आपका एंपी में बढ़ता है मद्वदेश में चौपानी मांडो का कोधिया और मह दहा और सराय नहराय इस तलों में से हड़ी के उकरण पराप्त हुए है ये मह दहा से हड़ी से ने में त किसमें 95 काल में आपने देखा कि किसमें देखा कि किरसी प्यारं हो चुकी थी लेकिन नेमे तुरोग से आपकी 9 पासराय काल में देख मिलता है ये जवाधा घाती से माना त्वारा सरवक्तम तेयों अनाज्था जो मार्ति यू म tekrar कर्सी के प्राचियर साम् साफ और लहुरा देओं से पुरा पासान योग nile withdraw illow और टाम पासान योग और लोहें में से चाल kola थिक योग भी कहा या यह से कहते हैं ताम पासान योग आप लोग, आम में मेहरगड कोट दीजी, और काली बंगा में से हुआ है पुराश्ता जहां से पासांड संस्कीति से लेकर हड़पा सब बता तक के संस्कीतिक आउसेस मिले हैं, तो यह देखेंगे आप लोग मेहरगड हैं, क्या है मेहरगड से, नवदा टोली का उत्खनंग करवाया था, ह, डी, संकाली याने, ठीक, नवदा टोली अवस्तिते थे मद्धिदेश में, का मद्धिदेश में, MP में, बेहत पासाड इस मारकों की पहचान की गई है, मिलतक को दपनाने के स्तान की रूम में, राक का टीला, बुधिहाल, संगन कल्लू, संगन कल्लू, कोल् ब्रहं गिरे में से, जिसमें 69,12 स्तल से संभ्दी थे, वह संगन कल्लू, भीम बैटका पिसस घै, गुफाओं के लिए, भीम बैटका कह आ है, अपकी है, राय से, गुफाओं के लिए, पिसस घै, गुफाओं में, सेले, बाहरत में, सरवादिक, सेल चैृब्द, प्राप्त की गुफाईश्ते थे अब्दुल्ला गंज रायसें मद्धिपदेश में, MP में, गैरिक में द्वांड पात, OCP का नाम करन हुआ था हस्तिनापूर में, हस्तिनापूर में, ताम पासांड काल में भाराष्ट के लोग मिर्थकों को घर के फर्स के नीचे धफनाते थे, किस दे आप समझें, उस समय भी एक तरह से अपने साथ इस तरह की भावनाय होती होगी, समझ रहे हैं, इस तरह की परंपराओं, पिथाओं को मानते होगी लोग, कि अपने कुद्दे को भी साथ में दपनाटने की, और अगर आपसे पूचे कि सबसे पहला पालतु भसु कोन था, सबसे पहले तो कुद्द आई है, बिंदेशित का ओए सेला सेर जहां से सरवादिक मानव कंगाल मिली है, लेखा, लेख, लेख, हरी या, भार्तिय पुरातत सरवेक्षन संस्किती परियाटन और विज्यान प संस्किती मंतला लेखा, किसका संस्किती मंतला लेखा, बारितिय पुरातत सरवेक्षन की विथम महा ने दे सकती, जौन मार्सल, राष्टी मानव संगराला इस्ते थे बहुपाल में, राष्टी मानव संगराले का है, बहुपाल में, आप जानते ही मंद्विदेश की राध स्कूलaaaa कि कि ty MA च्ट्राएं ए लीपियी ती जिसके पास लोह और अच्छा सास्प्रों के ज्न का आप सोचें कि सिंदु यानि कि हड़पा सब्दता में भी आपका स्वप्चिता पर काफी जोड दिया गया नाली ववस्ता आप देखते थे हर गर से नाली निकलती थे आज से हमें लगत वस समय कि आदमी समझदार होंगी आप एक बास समझ सकते हैं कि कुट्या लगभग हम लोगों ने जब से हो समाला तब से हम लोगोंने कुट्य कुपालतु बनाया कुट्ता अभी वफादारी निवार रहा है वह इंसान को दीखे कि कितना घर्चुपा है तो आप समझ सकते हैं कि कि तना धर्म कौन अपना कर्दब निवारा है हडपा संस्किती की जानकारी के पर मुक्तरोते हैं पुरातात्विक खुदाई हडपा संस्किता की उदपत्ती के संद्रम में सही सुमलन है ए जे एच मेके सुमेल से लोगों का पलायन मार्टियल वीलर पश्मेशिया से संस्किता की विचार का प्रफशन अमल नंदा गोस ए हडपा संस्किता का उदभव पूर्व हडपा संस्किता की परफ़क्ता के पढ़ाम सुरूप हुआ एक उत्वत्ती के कारण है भालत में चानी की उपलब्धता की प्राचीन साल प्राचीनतम साक्ष मिलते हैं हडपा संस्किती से किसे हडपा संस्किती से हडपा संस्किती में मिट्टी के वर्तनों पर स सामानता उपयों हुआ है लाल लन कौन सा लाल लन मूर्थी पूजा का आरभ माना जाता है पूर्व आरे सब्दासी गाय हाती गेंडा बाग पस्मों में से हुआ है जिसका हड़पा संस्किती में पाईगी टेरा कोटा करती में निरूपन नहीं हुआ है गाय का आप देखें गाय का यहां इस समय साक्ष नहीं मिलता है समझ रहा है आप लोग घोड़े का भी कई जगे मूर्थी मिली हैं लेकिन कोई साक्ष जानदर कुछ कह नहीं सकते हैं इसके बारे में लोहा का भी अभी उपयों नहीं हो रहा है ठीक है तो गाय अभी याद रखिए नहीं है यह एसा कोई वो नहीं साक्ष की गाय के बारे में कहा जा सेगें प्राचीन इस्तल प्राताजविक इस्तल लोथल गोदिवाडा काली बंगा जुता हुगा खियते आसे देखने को मिला धोलावीरा हडपन लिपी के बड़े गाकार के दस चिन्नों बाला एक सेला ने बनावली यह पक्की मीटी की मिटी की बनी हुई हल की बित्दी केर्थी मिली है यासे ठीके बनावलीजे प्रे आक़का श्थल हो गए ए नदी हडपा-रावी नदी के तर पे हस्तिनापुर गंगा नागर्युन कॉंडा किष्णा पैठन गोधावरी ए बस्ती हुए यह नदी हडपा रावी, काली बंगा, गंगर, लोथल, भोगबा, रोबड, सतलग सिंदू सब्धता के बारे में सही कतन है नगरों में नालियों की सुद्रण बेवस्था थी व्यापार और वड़ेच उन्नत दसा में था और मात्य देवी की उपासना की जाती थी बिल्कु सही है, सिंदू घाटी सब्धता मानी जाती है अपने नगर ने उजन के लिए, मोहण जोदर और हरपा के लिए और अपने किरसी संबंदी कारियों के लिए और अपने उद्योगों के लिए जानी जाती है आलमगीरपूर उत्तरप्रदेश में, लोथल गुजरात में, काली बंगा राजिस्तान में, रोपर्ट पंजाब याद रगे अगर सिभी सर्वेश या इस्टेट PCS में आपके कुष्चन से इससे आएगा तो आप से कह देगा सही संबलियत करना है आपको ये इसका अक्रम बदल देगा गुजरात की जगे उत्तर पेदिस, राजिस्तान की जगे पंजाब कर देगा इस तरह से और पिर आपको चार नीचे ओप्सन देदेगा एक तीन से मेल खाता है, दो चार से इस तरह से पूछेगा, वंडे एक जाम ही कुद्दर पदेश में, बनावली, हर्याडा दायमाबाद, महराष्ट, राखीगडी, हर्याडा ठीक है? ये हड़पईस, हड़पईस तल है और इस्तिति मांडा, जम्मुकस्मी, दायमाबाद, महराष्ट, कालीबंगा, राजिस्तान, राखीगडी, हर्याडा हडप्पा संस्किती के सिंद में अवस्थे दिस्तल है मोहन जोदरो, चंदुदेडो, जोडेर जोदरो, आमरी, कोर्दिजी, अली मुराद चंदुदेडो के उतकनन का निदेशन किया था किसने जे एच मैकिन है और पाकिस्तान में हडप्पा की समकालिंस रताही थी वह सोराश्ट, गुज्राद में एक परिवर्थी हडपाई पुरास्थल है पंजाब का हडपा मुहंजोद्रो और एवं लोथल में से सिंदु सबिता का वैस्थान जो भारत में इस्तित है लोथल गुजरात में वह डपाई नगर जिसका पितिनिदित लोथल का पुरा तत अिस्तित है कहा भौगबान अधीबद न, सिंदु घाटी सबिता का पतन नगर था लोथल सेकंदरिया लोथल महा इस्थाना गड नान पठनम में से हुआ है जो हडपा का बंदरगा था तो ये लोथल हडपा का बंदरगा था काली बंगर ओपर पाटली पुत और लोथल में से हुआ है जो सिंदु घाटी की सब्धा से समधी दिस्थल नहीं है ये पाटली पूत नहीं है, क्या नहीं है पाटली पूत, भारत का सबसे बड़ा हरपन पुरास्तल है राखी गड़ी, हरपा सद्धा के सबसे बड़ा पुरास्तल है मोहन जोद लोग, सिंदु घाटी की लोग विश्वास करते थी मात्य सक्ती में, लेकिन इस समय आपको मंद इंदु घाटी सब बतागी को खोज निकाल ले में जिंदो भारतियों का नाम जुड़ाए मुहन राखल लाख बनाजी मुहन जोदरों की कुछ और दयारामसाइनी हडपा की कुछ इनको याद रखें इनको कई बार मुझ लेता है एह रपा दयारामसाइनी लोथल एसार राव सोरकोटदा जेपी जोसी धोलावी राव जेपी जोसी ठीक है हडपा का उद्खनन करने वाला पिथम पुरातत्य जो इसके महत्त को नहीं समझ पाया था एधा एक करनेगा एक करनेगा आड़ी बनाजी के अंदीक्षित और एम एस वस्त और बीए इसमित में से वह जो हडपा और मोहन जोदरों के उद्खनन से संबंदित नहीं थे तो बीए इसमित नहीं थे बाकी अरडी बनाजी है एक बीए अण्दीक्षित है और एमेस वस्त निए ठीक वस्त है प्रिंदू सब्यता की विक्सेत अवस्था में हडपा, ताली बंगा, लोथल, मोहन जोदुरों में से वैस तल जहां से घरों में कुवाओं पी आउसेस मिलें, यह मोहन जोदुरों है, क्या है? मोहन जोदुरू सही काला क्रम है, नगर संस्किती, लोहे का हल, आहात मुद्रा, सौने के सिर्की, ठीक है? सरपितों मानों ने जिस धातू का उपयोग किया हुए है, तामा, यसे भी याद रखी कई बार पूच लेता है, सरपितों मानों ने किस धातू का उपयोग किया था? तामे का, हाती दा का पिर्माना हडप्तिय हडपई संद्रम मिला है लोथल से कहां से लोथल से हडपपा का लिन इस थलों में अभी तक जिस धातु की प्राप्ति नहीं होगा है लोहा का इस समय आपको उपयोग नहीं देखने मिलेगा आलमगीर लोथल मोहंजोडरो और तथा बनावली में से व मोहंजोडरो हडपा प्रोबड कालीवंगा सिंदुगाटी सपता के प्रमुकिस्तल है हडपा के लोगों ने सड़कों तथा नालियों के जाल के साथ नियोजिस सहरों का विकास किया है बिल्कुस सही बात है कथन ए और कारण आर मोहंजोडरो तथा हडपा सपता अब ठीक है लेकिन आपके दोनों कथन सही है हडपा संस्किती के संदर में सैल किट इस्थापत के प्रमाड मिले हैं यह धौला वीरा से कहां से धौला वीरा से धौला वीरा जिस राज जमिश्ते थे वह कौन सा है गुजरात वह हडपाई नगर जो तीन भागों में विवागत धौला वीरा एक उन्नत जल्परबंदर विवस्ता का साक्ष प्राप्त हुए है धौला वीरा से कहां से धौला वीरा से कुंतासी धौला वीरा लोथल और काली वंगाल में से वह स्थल जहां से दूई सब संस्कार यानि डवल वारियल का प्रमाड मिला है लोथल और काली व सब बदा की संद्रम में सही कदने, यíamos पिरमुक्यता लौकिसाप थी, उस में धार्मिक तत, यह पी उपस्तित थी वर्चेस साली नहीं, उस काल में भारत में कबास से वस्थ बनाया जाते थी, बिलकुल या भी सही है, सिंदु घाटी सबधा के भारे में सिंदु सबधा के संद्रम में क्या सही है देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे सिंदु घाटी सबधा से प्रमरीर्च बिक्या ब्रसम मद्धरा प्राप्ट हुई थी ये मोहन जोद्रोडो से कहां से मोहन जोद्रोडो से वह पसु जिनका अंकन हरपा सब विदा की महरोपन नहीं मिलता है गोडा, गाय और ओटका ये आपको इस समय देखने को नहीं मिलेंगे जिस पसु कि आउसिस सिंदु घाटी सब बता से प्राप्त नहीं हुए, वह है सेर क्या है, सेर के भी आपको यहां नहीं मिलेंगे, ठीक है उसे मेड़ पटिका का उत्कीर सिंग ये देखने की गिर्दी प्राप्त हुए है काली बंगा से, कहां से? काली बंगा से वह सब बता जो नील नदी की तट पर पन भी थी, मिस्त की सब बता ये इसी समय की बात है, हड़ापा सब बता जब हमारे देश में थी उस समय ये मिस्त की सब बता मिस्त में थी माया एज, टेक, मुईसका और इंका सब बताओं की उत्तर से दच्छिन का सही किरम है एटेक, माया, मुईश्का और इंका लेकन कला की उचित प्रणाली विक्सित करने वाली सर्फितम प्राची इन सब बता थी सुमेरिया, कौन सी? सुमेरिया, ठीक है? याद रखें बैदिक काल में चलते हैं लोग बैदिक काल में देखें तो आर्ग सब्द एंगित करता है सर्ष्ट बंसरे सर्ष्ट बंसरे, बैदिक काल क्लासिक, क्लासिक की है संस्कित में आर्ग सब्द दिखा रथे एक उत्तम बैटि सबसे पुराना बेद हैं रगवेद कौन सा? रगवेद सामदित को आपका सामेल किया गया वाय बैदिक गरंथ जिसमें वाड़ सब्द का सरभ्तम नामलोग मिलता है यह है रिगवेध आपका वाड़ वेवस्ता से सम्बंदित पुरसुक्त मुलता पाया जाता है रिध रेख बैद में अथरवभेद आसदियों से संबनदित है रगवेद ईसूर की महिमा से संबन दिए यजुरवेद बलिजान विदीट से संबन दिए सांवेद संगीत से यह याद रखे कई बार डारेक्ट कुष्चन असाब कई बार मुछ जा चुके हैं रिगवेद, सरोद एवं परातनाय, यजुरवेद, सरोद एवं करमकंड, सामवेद, संगीत मैं सरोद, अर्थरवेद, तंत मन्त एवं बसीकड, आपसे कई बार एवी पहुंच लेता है, संगीत का जनक किस बेद को माला जाता है, सामवेद को, रिगवेद, यजूरवेद, अथरवेद और सामवेद चारों वीदों में से हुआ है जिसमें जादुई माया और बसीकन का वड़न है तो यह है अथरवेद रिगवेद में रिचाय थी दस सो अठाइस रिगवेद में मंदल थी दस यह बेद हो गया है यह व्रहमन होए रिगवेद एधरी सामवेद 25 अथरवेद गोफत और यजूरवेद सत्पत रिगवेद का वय मंदल यो पूर्ता सौम को समर्पे थे नौबा मंदल कौनसा नौबा मंदल यह के संबंदी विधी बिधानों का पता चलता है यजूरवेद स किसे यजूरवेद से यजूरवेद सामवेद और अथरवेद में से वह जिसका संकलन रिगवेद पराधा रहे थे हैं तो यह सामवेद क्या है सामवेद तक्षिसला अत्रंजी खेड़ा कौसंभी एवं हस्तनापुर में से वैस्तर जिसकी खुदाई से लोहा धादू के पिचलन के प्रमाड मिले हैं यह अत्रंजी खेड़ा याद रखे बैदिक काल में आपको देखने को मिलेगा लोहे की लोहेगा साथ ठीक है अत्रंजी तक्षिसला का मुख विषय क्या था दर्सन रेकवेड प्रिवर्फि स्थाय से वहाई ब्रहमण उपनिसध में से हुआ है बैदिक शाहत जिसमें मुख्च की चर्चा मिलती है उपनिसध मुख्च सब्द की सबसे पहले उलेग हुए है सोयथा सोयथाषर उपनिसध में उपनिसद काल के राजा अस्तु पती सासक थे के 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 बैदिक सायत का सही क्रम है बैदिक सायताई ब्रहमण और अरणयक उपनिसदु आरंबिक बैदिक सायत में सरबादिक वाड़ित नदी है सिंधू कौंसी सिंधू बैदिक नदी अस्तु की पहचान की जाती है चैनाब और आधुनिक नाम कुम्भा, काभूल, परुस्नी, राभी, सदानीरा, गंडग, सतुदी, सतलत, यह आधुनिक नाम है यानि की कहने का मतलब बर्तमान नाम जिस नाम से जानते हैं नादियों को, यह पुराने नाम हो गया बैदिक समय के, ठीक है, वाय पिता जो चत्त है, जो बेदुत्त और काल में पिछलित हुई, यह ब्रह्मचय, ग्रस्त श्रम, बानपरस्त और सन्यास, धर्म तथा रित भारत की प्रांचे इन बैदिक सब्धा के एक केंद्री विचार को इंग चित्तित करते हैं, इस संद्रम में सद्ध कतन क्या है, धर्म बैक्ति के दायत्तो सवयम तथा दूसरों के पिति विक्ति गत, कर्दपों की संकल्पना था, रिर्त, मूलबूत, नैतिक विधान था, जो सरश्टी वहस्त में अंतर नहें सारे तत्तों के किरिया कलापों को संचालित भी करता था, अगनी, बरस्पती, भोस और इन बैदिक देवताओं में उन तवा मुद्रा। रैगवेदिक काल में निश्क सब्द का प्रयोक एक सवर्ड अभूसन के लिए होता है, कि नौकि यहां से प्रहुलिक अभिलिकों में बैदिक देवताओं और देवियों का नाम लेक भी प्रहुता ह success देखी एक बात तो ओर याद रखी है हैं कई लोग कहते हैं कि BC और AD में कई रहेलोग भो पता नहीं हो था है क्या हुट है तो याद रखी जैसे माल लिजे कि आपका जनब भूअ थिक है आज कैसे हो सकता है लेकिन माल लिजये मानने में क्या जाता है हम लोग बच्पन में ट मांदे देते मेहिस लगाने के लिए तो जर्क्राइब besond परें अगर आपके पिताजी की पूछे की यह मकान कप बन्वाय California? तुर्प के दम मांदे की बेटी जर्म के पूर एतने 10 साल पहले तो इसे आप कहे दीजे के लिए भूर श्र्किति में क wiem Edi इसा के जनम के पूर और इस भी मतलब इसा के जनम के बात, यानि कि आपके जनम के बात कोई अगर काम होता है तो उसे आप लोग क्या कहते थे हैं? इस भी यानि की केडी कहते थे, ठीक है? मानसेरा सहवाजगड़ी और बोबचकोई तथा जूनागण अगलेक में से वह जो इरान किसे भारत में आये आर्यों के आने की सूचना देता है बोबचकोई संकराचार एनिवेसेंट बेवेगन बालगंगदर तिलक में से वह है जिसने आर्यों के आधी देश के बारे में लिखा था बालगंगदर तिलक सामने पुरुस मेद का उलेक वह है सत्पत ब्रह्मण में सत्पत ब्रह्मण में उलेकीत राजा बिधेक माधाव से संबंधित रिसी थे रिसी गौतम राहूर उत्तरवैदिक काल से आर संस्किती का दूर समझा जाता था अंग मगत को गोत सब्द का प्रियोग सरपितम हुआ था रिखबेद में कहां रिखबेद में गोत पिता की स्थापना हुई थी उत्तरवैदिक काल में याद रखी गोथ सब्दologists का प्रियोग सरपितम रिकवेद में उगा लेकिन with 것처럼 शरपितम स्थापना हुईप्तर वे doesn का आ पूर्वेदिक आरेयों का धर्म मुक्ता था प्रकिति पूजा और यहता कि isn't रेकवेद काल में जनता मुक्ता विश्वास करती थी बली और करम कार्णों पर रेकवेद में उलिखित पिसिद दस राजाओं का यूद्ध लड़ा गया था परसुनी नदी के किनारे ठीक है सिंदू सरसुदी वितस्ता और यमना में से वह नदी जिसे एक रेकवेद में मातित मा देवी तमा और नदी तमा की रूम में भी संबोधित किया गया है यह सरसुदी क्या है सरसुदी माता रेकवेदिक आरेयों की पंच जन थी यदू दोड़्द और पुरू अनू तुरवसू प्राचेन काल में आरेयों की जीवु का उपार्चन का मुख साधन क्या था सिकार करना रेकवेदि में वो लिखे थी यह सब्दे जिस किर्सी भूमी किर्सी उत्पाद ही तू प्रयुक्त किया गया वह है जो बैदे की यह में पिछले लोग पर यह ऐसासन पर नाली थी वन्स परंपरागत राज्टन्थ यानि की अब समझ रहें हैं वन्स परंपरागत इसका राजा कतल थी तो प्रजापती की अथर विवेद में कहा गया है ठीक है आयर्वेद अर्था जीवन का भी ज्ञान उल्लेक सरपितम मिलता है कहां अथर विवेद में रिगवेदिक धरम था बहु देवबादी कैसा था बहु देवबादी सरवादिक रिगवेदिक सूप्त समर्बित है इंद को रिखबेद में इंदे के बाद सरवाधिक संक्या में मंत सम्मंदी थे अगनी से रिखबेद में यह उद देवता समझा जाता है इंद को पूरवैदी कारियों का सरवाधिक लोग पर यह देवता है इंद 800-600 इसा पूरुप का काल जुड़ाओ है किसे ब्रह्मड यूग से गायती मंत की नाम से पिसिद्ध मंत सरवपितम बिलता है रिखबेद में किसमें रिखबेद में ठीक है उसके बाद आपका है गायती मंत की रचना थी की थी किसमें विश्वा मेंतने सरक पिती सरक बंस मनवंतर और बंसा नुचर संकीत थे पुराणों की पुराणों की संक्या है 18 स्रीमध भागवद गीता मौलिक रूम में लिखी गए संस्कित में किस में संस्कित में महाभारत मुझता जानी जाती है जैसाइटा के नाम से भी से जानते हैं ठीक है हिंदू प अच्छूत की अउधाना इस पष्ट रूप से उद्धेट हुई है धर्म सास्त के समय सत्य में यो जैते सब्दे लिया गया है मुंड़क उपनिसद से मुंड़क उपनिसद से सत्यकाम जवाल की कथा जो अनव्याई माक होने के लक्षन को चुनोती देती ओले के थे चंद से घुआन का गयनते बयदिक कव्यां में अगन्या माना जाता है गायों को रिगदी कव्यार में मत्कून मौलवान संबत्ती समयाएको प्राचिन बारती समाज के पिसंग में कुल बंस, कोस, गोत्व सब्दों में से वए सब्दी जो 63 कि वर्का नहीं है, कोस, संस्कारों के संख्या है, सोले, कितनी, सोले, जीवों का पारजन ही तू, बेद बेदांग, पढ़ाने वाले अच्छा पक कहलाता है, उपाद्या, क्या कहलाता है, उपाद्या, अब आपके लोग ने बायोग्राफी इनकी कबर की हुई है, अगर विस्तार से आपको जाना है इन लोगों के बारे में, तो बायोग्राफी की नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुए, उसमें डली हुए है, ठीक है, वासमें जाते रही है, देखते रही है, गौत्व बुद्ध का जिन बुद्ध का जिनम हुए था लुमिनी में, गौत्व बुद्ध के बच्पन का नाम था, सिद्धार्थ, क्या था, सिद्धार्थ, पसाड इस्थम अविलेक, निगाली सागर सागर इस्थम लेक, रामपुर्वा इस्थम अविलेक और रुम्मन देई, इस्थम अविलेक मे याद रखिए अच्छे से, असोग, करिस्क, हर्ज और धरमपाल में से हुआ है, जिसके एक अविलेक से सूचना मिलती है, कि सात्मुनी बुद्ध का जनम लुंबनी में हुआ था, तो मौर्व सासत असोग के अविलेक से यह आपको जानकारी मिलती है, मातमा बुद्ध का महा परी निर्माड हुआ था, मल गड़ राज की राधानी कोसी नगर में, महा परी निर्माड मंदी रवस्ते थे कोसी नगर में, अवंती गंदार कोसल और मगद राज्यों में से हुआ है, जिसका संब्ध बुद्ध के जीवन से रहा है, कोसल और मगद का संब्ध आपके गोत प्रप्षिष्ट ब्याख्या करता है तुष्णा रूपी अगनी का समझ अलार कलाम थी बोद्ध के एक गुरु जो सांग दर्सन के अचार आचार थी मातमा बोद्ध ने अपना पहला उपदेश धरमचक के प्रवर्टन दिया था सारनात में कहा सारनात में बोद्ध ने सरव सांगिती का आईवजन हुआ था राजग्राय के सब्त फवर्णी गुफा में कस्वीर में कनिश्ट के सासनकाल में जो चतोर्त बोद्ध संगिती आईवजित हुई थी उसके अध्यक्षिशा की थी वसू मत्र है किसने वसू मत्र है बोद्ध धरम की महायान साखा उपचार बैसाली पाखली पुत कुंडर वन दूति यह बहुत संगिती का आईवजिन हुआ था कासी बरादसी में पिथम बहुत संगिती का आईवजिन हुआ था अजात सत्रू के सासनकाल में किसके अजात सत्रू के सासनकाल में दूति यह बहुत सभा का आईवजिन किया गया था क खाला सुखने किसने खाला सुखने बुद्ध के जीवन की चाल मत्पूर घर्टना है उनसे संबंदी स्थलों की सुम्मिलन इस पकार है ये घर्टना ये स्थल जनम लुंबनी ज्यान प्राप्ति बौध गया पिथम प्रवचन सालनाथ और कुसी इंगर्धन यानि कि इनकी मि ये जनम अर्थ हो गया जनम जनम कमल पिथम प्रवचन धर्म चक्र फिवर्तन महा बोधी ये बोधी बेप्चे तर्यार घोड़ा कर्मापा लामा तिब्बत के बोध्य संपदाय के जिस बढ़ कहा है वह है ये कंग यूपा मात्मा बोधी के संबंद में सही कतन है उनका जन बारत का प्रचार भी किया घैंज बोधी बैक्ष को नश्ट कियू गया था ससांग ने बाधी बैक्ष को नस्ट किस ने किया था सांग ये फिर्मप बेद्न नीरंजना ना और सूतर था बॉझा गया बुध के उपधे संब्दी थे हैं आचरन की सूधिता बफवित्तिता से बुद्ध के जीवनकाल में ही संगयय फ्रमोक होना चाहता थतक्थ देख़ 국ण बुद्ध ने अपनी वित्तिव के उपरांथ बुद्ध संग के नित्यत्य के लिए कि नामित किया था किसी को भी नहीं कि अश्चाँनलमारी की संकलपला अंग धर्म चक्त कर्वत्फल्ट्न सुद्थ की विश्वस्ट्व की खुटम ब्द्ध के जिसमें गिरहती धिसमें जिवन कि निए विनयविक भूसाइप जिसमें गर magg समंद्धिर परवले करन जिसमें जिसमें बहुत डार्सनेक्षे था श का रहिए अभी थमए सतेर के संतेर विर्म स्थील में विट कहा जाने वाला ससान्ति स्थील सब्स ? किसमें प्रेखबेद में सारना सांची बौध गया और कुसी नारा में से वह इस पूप इसकर जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवां की किसी घटना से नहीं रहा है वह सांची संसार का अश्थिरो और चडिक है का बौध जैन गरंद जैन और गीथा वेदानत में से जिसमें संबंध वह बौध का एसिया के जोती पंजे के तोर पर जाना जाता है किसी गौथम बुद्ध को सर एडविन एनार्ड की पुस्तक दालाई को दी एसिया आधारे थे ललित बिस्तार से गौतम बुद्ध को एक देवता का इस्तान जिस राजा की होग में प्राप्त हुआ है वह है कलिस्त के समय बादत में पहले जिन मानाओ पितिमाओ को पुजा अप गया है वह है बुद्ध की देश में जिस धरम के लोगों ने मूर्धी पुजा की निवरकी थी बुद्ध बहुत धरम गंदार जहली की मूर्धी कला में बुद्ध के सारनात में हुए पितम धरमोपदेश से सम्मर्दे पिरवचन मुद्धरा का नामें धरम चक बुद्धी की कड़ी पितिमाँ बराई गई है भगवान पुद्ध की पिनवा कभी कभी एक हस्त मुद्धरा युक्त दिखा गई है जिसे भुमी सपर्ष मुद्धरा कहा जाता है यह पितिक है मार के पिलोगनों के बावजूद अपनी सुचिता और सुद्धिता का साच्ची होने के लिए भुमी सपर्ष मुद्रा की सानात भुध मूर्टी संबंदी थे गुवद्काल से किस से गुवद्काल से कथन एक कारणा किसी नगर मल अगरण राज किरादा नहीं थी सही है महत्मा बोद्द का महापरी निर्माण कुसी नगर में हुआ थे ये भी आपका सही है ये आर दोनों सही है लेकिन आर ये की सही व्याख्या बिल्कुल नहीं करता है लोतल प्राजिन गोधी चित है सानाथ बुद्ध का पितम धर्मूद विदेश यहां दिया था वो और सांची असोग का सेंगे स्थम देखने को मिलेगा और नालता पित आपको देखने को मिलेगा या महाल बुद्धरम में बुद्धिसत् अवलिक्यत्व सोर को और जिन जिस अननाम से जानते हुआ है पधम पानी पधम पानी ठीक है भारत के धार्मी कितियास के संदर्म में सत्त कतन है बुद्धिसत्थ अपने प्रवोद की मार्ग को बिल्गु सही ही ना अवस्ता का विसालतम एवन सरवाधिक विक्सित सहल करें चेत ग्रहें एक आले में कहा है काले में पितम सताबदीश भी में जिस भारती बहुत विक्चू को चीन में भेजा गया था हुआ है नागार्जुन का है नागार्जुन सोनेता के सिधान का आधसी गिलनार और उल्जेण में सबौस दिस combine आधा विक्षम का है बल्ली विस्विध्यालेен श्तित्ता गुझराद में नालंद विस विध्याले सतापना का है गुप्त का आधसी कुमार गुप्त नालंद विस्विध्याले haarी संस्ता पर किसे मानन जозиक्ता है कुमारन न नालंदा विस विद्यालय विस विसेद्ध था, बौत धरम दर्शन के लिए, बारेवी सताथी के अंत तर नालंदा महा विहार का पतन हो गया था, बिल्कुँ सही है, महा विहार को राज की एपिसन मिलना बंद हो गया था, आर दोनों सही है, आर एकी सही ब्याक्या विल्कु करना करम कार्णों की फालवरता का निशित प्राडियों की हिंसा का निशित अहिंसा आप समझ रहे हैं जो अहिंसा की बात अब लोग करते हैं यह गोत्तम बुद्ध की समय जैन धर्म की समय ही आगी थी बुद्ध धर्म की चार आरसत्य का सही करम है दुख है दुख का कारण दुख्का निरोध है और दुख्का निरोध मार भी है बोध्य तथा जैन दोनों ही धर्म विश्वात करते थे करम और पुनाजनम के सिधांस पर पुनाजनम नहीं होता है गलत है आत्मा की सप्ता नहीं है यह आर सही है यह गलत है बोध धरम के विशाय में सही कतन है उसने वर्ड और जाती को आस्विकार किया है उसने ब्रहमर वर्ड की सरवोच सामाजी कोटी को चुनोती दिये उसने कुछ एक सिलकों को निम्न माना बिल्गुश सही है बोध धरम के विश्तार की कारड़ों में संभलित थे धरम की सादopingी दलितों के लिए विसिस अपेल धरम की विशनेरी भावना विश्तानिय उस्तानिय भासा का प्रियोग इस सभी एक तरह से कहिए आप लोग की बहुत धर्म के इतना विस्कार हुआ इसके लिए एक मूल आधार थे अरभिक मद्य यूगीन समय में बहुत धर्म का फतन जिन कायटों से शुरूंग वह उस समय तक बुद्ध विश्णू के अवतार हैं और जबकि विहार बहुत विश्णू का निवास स्थान हुआ करता था ठीक है वह बहुत दुसाखा जो सुल्तानी योग में सबसे प्रवास आली थी तो यह थे वज्ज्यान कौन से वज्ज्यान जैन धर्म के अगर बात करें लो तो जैन धर्म के संस्थापक रिसप द जैन धर्म पार्सुनात मुक्ता संबंधित थे वर्राडसी से महावी स्वामी का जैनम हुआ था कुंडगा ग्राम में महावी जैन की मित्ती हुई थी पावापुरी में तीर्थ सब्द संबंधित है जैन से तीर्थकर जैन तीर्थकरों के किरम में अंतिम थी महावी स्वा है जेन, जेन धरमें पूर जयान के लिए सब्द है केवलन, ती रतन सिधान समेखिफफफफ वना समयचलै, तंस ममेखन mode झ्यान किस धरम की मैंमा है, वह है जेन धरम से समम्झेत है, अनुप्रश सिध्धान का पिती बादन किया था जेन जैन धरम ने किसमें जैन धरम ने स्वाय श्यात बाद इस सिद्धान थे जैन धरम का जैन धरम के इन सर सरीष्टी के रच्छना और वालनपो संसार्भोमिक बिधान से हुआ अनेकांत वाद बौध मत जैन मत और सिख मत और वेश्ण व्यच्छना मत में से जिसका कोड इस धा दारम इसलाम में से वे धरम विस्व बिनासकारी पिलाय की अधरना में विस्वास नहीं करता है, जैन धरम, जैन धरम जिस भासा में लिखे गये हैं वह अर्द मगदी में लिखे गये थी चंपापावा समेद सिकर और वूरज यंद में से वैस्तर जो पारसुनाद से समध्ध होने के कारण जहन सित्द माना जाता है संभेत शिकर ठेरी गाता आचारंग सूत सूत किरतांग और बेहत कल्व सूत में से वह जो आरंबिक जयन साहद का भाग नहीं है ठेरी गाता जयन संपधाय में पितम विभाजन के समय स्वैतामबर संपधाय के संस्ताववक थे स्थूलबत महावीर का पिसम अन्याई था जमाली क्या था जमाली वह जयन सबाज़ जिसमें अंतिमरुप से स्वयतामबार आखमन का संथान हुय पाथलि पुत्त में सत्य कतल गौतम पुत्त की मातख कोली राजवंस की राच्कमारी थी 23 वे दिर्दकर वासनाद बनात से थी दोनों कत्म सही है प्राचीन जैन धरम के संबंद में सत्य और महावीर स्वामी 24 वे दिर्दकर प्राचीन जैन धरम की संबंद में सत्य कतन है बद्वाहू की नेतत में दच्छन भारत में जैन धरम का परशार हुआ पाटली पुत्त में हुए परिशत के पष्चाद जो जैन धरम की लोग इस्थल इस्थूल भद्ध की नित्रत मेरे बिश्व इतामबर कहला है और पिथम सदक इस भी पूर में जैन धरम को कलेंग की राजा खारवेल का समर्थन मिलाता इस अभी कतरन जैन धरम के वारे में सही है जैन सिध्धान क कि अनरूप कथन है कर्म को विनश्ट करने का सुनिश्चित मार्ग तब पर श्यारिया है और विवस्तु में चाहे हुआ सुप्षिंतर कढ़ो आत्मा होती है करम आत्मा का विना सक है और आवस्प इसका अंत करना चाहिए समाधी मरन से समंद से जैन्दरम से, सद्ध कतन है दक्षन वारत के इच्छाकू सासक बउत मत्य के समाथन थे, पूरवी भारत के पाद सासक बउत मत्य के समाथन सही है अजीब एक संपदाय की संस्ता पक्ति मक्खाली गोसाल वह संपदाय जो नेती की अटलता में विश्वात करता है अजीब अग बरावर की गोफाओं का ओपवियो आस्रे ग्रह की रूम में किया गया है अजीब कोने उत्तर पिदेश में बहुत देवम जैनियो दोनों की फिस सबसे बड़ा बहुत मठ अगना चल पर इसमें बिड़कु सही है खजवराव की मंदिर चंदे राजां द्वारा मढवाई गे थी यह वी सही है यानि कि आपके तीनों कतन सही है ठीक है सेवर्ण वेल गोला में गौंते सुर्ण का विसाल पितिमा इस्थावित करवाई थी चामुंद राय ने ठीक है महां धार में पढ़ना महा मस्तिक क्याविसे समंद्य पहुबली से बहुबली बहुबली को पुत्त माना जाता है पितम तीत कर रिसब देव का अब बात कर ल कि चक का क्रम इस पर कारे कृत तेता द्वापन कली अजीब मत्यमूर मयूर मत्यमयूर और मयमत और ईसान श्रिप गुरू देव पद्धिती में से वह जो राजिन भारत में सेव संपता है था मत्यमयूर अद्धनारीस और मूर्थी में आदा सेव और अद्धा पाड़वत देव और उसकी सकती का यूग नैनार थे सेव धर्मानुगाई पोय गई तिरू ग्यान उनम और तिरू मंगई में से वह जो अलवार संत नहीं था तिरू ग्यान भागवत संपताय के विकास में सरवादी क्योगदान दिया था गुपत ने भागवत धरम के वबर्वत तक भागवत धरम से संब्धित प्राचिंतम अभिलेक की है साच है हेलीडोरस का बेसनगर अभलेक भागवत धरम का ग्यात सरवकितम अभलेकिये साच है बेसनगर का गरूर स्थम बेशनगर अबलीक का हेलियोडूरस निवासी है तक्छला का, कहां का तक्छला का, विश्णु के जिसा उतार को सागर से पित्वी का उतार करते हुए एंकित किया गया हुए है, वरा है, छटी सदब्दी जिसा कूरु के संदरब में भार में भारत में आस्तिक और नास्तिक स प्रस्थान तई में संबले थे उपनिसद, ब्रह्मा सूत और भगबग गीता, वह प्राची निस्तर जहां साथ जार मुनियों की सभा में संपूर महाभारत कत्था का बाचन किया गया था, निमी सारंड, रामाइड का वह कांड जिसमें राम और हमान की पहली मैट का वैड पावापुरी से संप, पवितिस्त लेजयन धरम का ठीक है पावापुरी, हिंदु धरम का वराणरसी, इसलाम धरम का मदीना और ईशाई का बिडिकन सिटी, ठीक है अब बात कर लेते हैं छटी सताप्ती सत्ती ईशापूर की राजनितिक दसा की तो भारत की प्राचिन प्र जात सत्त्रो मगत से संब्दी थे, अब लेकिये साब्स से पिगर्ट होता है कि नंदराजा की आधिस से एक नहर खुडी गई थी कलेंग में, का कलेंग में, वो जेन का प्राचिन तो प्राचिन काल में नाम था अवंती का, ठीक है, A, B, C, D द्वारां के तिस्तल है, A, B, C और D, A, आपका मत्स है, B, अवंती, C, आपका देखने को मिलेगा वत्स, और A, D, आंग, ठीक है, प्राचिन नगर जो महाबारत और महाबारत से दोनों में उलेकित है, मध्यमीका एवं बिराट नगर, पाटली गुत के संस्ता वक्ति हो देन, चंदगुप्त मोर असोक महा पाटली पुत को जिस संसक सासक में सरवपितम अपनी राध्णी बनाया हुआ है, चंदगुप्त मोर, सरवपितम पाटली पुत का राध्णी के रूम में चैन किया गया, ओदेन द्वान, ओदेन वासवदिता की दंतकता संबंदित है, ओज्यन से, मगद, पितम मगद समरा इस पाटली सताथ दी में प्यारम में भारट का सरवाधिक सक्ति साली नगर था कासि, साकी लिफशबी और नहीं था युद्धे, बिसका पहला गटलाा पैसाली में स्थापित किया गया, ओन आटली ऌडी सारवसे मोर, इसकंदगुप्त गप्त सार चेतक लिच्गे 16 महाजनपदों में से सूची जिन प्राचिन गिंतों में मित्ती हुए है अगुंतर निकाय और भगवती सूत में महाभारत के अंसार उत्तरी पंचाल की राध्धानी इस्तित थी अहिच्छत में 16 महाजनपदों की योग में मत्रह राध्धानी थी सूरसेंड की चंपा राध्धानी थी आंगी की छटी सताफदी इस्वी में सुक्त मती राध्धानी थी चेदी की गोदावरी नदी कितर्ट परिस्तित महाजनपत था अस्सक मगत की पारंबीक राध्धानी थी राजगरे गृवरज भी कहते हैं ग्रीवरज राजग्रेग पाटलीपुत और कोसामी से में से वह जो मगत समराज की राध्दानी नहीं रहा है, कोसामी नहीं रहा है, प्राचीन स्रावस्ति का नगर बिन्या से अर्थ चंद्राकार, मगत का कारम इक सासक जिसने राज्या रोहन के लिए अपने पिता की हत्या हैं कि और स्व्यम इसी कारण बास अपने पुट्य द्वारा बारा गया अजाध सन्थरो का अजाध सन्थरो का बांष क्या हाथ हरए वार् पित थ्या हत्या बांष्या बांष्या उसके बीटे ने उस उसे इतलpox से चलता जगती है है, जो आप संस्कार में, आप महानुद इस तरह से पिक्रिया चलती रहती है, वही। मालबच्षट का मालबच्षट पर मगत की सब्ता कविश्था रुगा, शिसु नांग की सासन काल में। नंदबंस का पश्चाद की पश्चाद मगत पशासन किया मौर राजबंस है। राज्यानन्द का उल्ली करने वाला अविलिक के प्रमाड है, खारवेल का हांती कुफा अविलिक, मगत पर सासन करने वाला राजबनसों का कालिद्रम है, हर्यक बंस, नंदबंस, मौरबंस, संग बंस, मगत का समराज जो अपरोप परुसुराम के नाम से जाना जाता है, महा पदमनन्द, सही का थन है, विस्प के सभी भागों में, इस्पी पूर, छटी सताब्दी, एक महां धार में उथल बुथल का काल था, बहुत जटिल हो चुका था, गौतम बुद्द के समय का विस्द बैद, जीवक संबंदी था, बेमिचार के दर्वाज से, कालपी नगर जिस नदी के तट पर इस्तित होए है, यमना, ये भी सही है, उत्तर प्तिश के प्राचिनतम जनपद होए, राजदानिया, कुरू, इंदप्रफ, राजदानिती, पंचाल, ऐच्छत, कौसल, साके, और वस, कौसांबी, यूनानियों की बात करें, यूनानी आकमट, तो सिक सिकंदर के बारे में भी आप लोगों को बता चुका हूँ, इसकी भी बायोग्राफिक कवर कर चुका हूँ, सिकंदर महान, दा ग्रेट सिकंदर, मगत का राजा, जो सिकंदर महान के समकालीन था, घनानन्द, कथन एक कारणार, लगबग दो बर्स में अभियान के बश्चा सिकंदर महान ने, 325 इसवी में भारत छोड़ दिया, बिल्कुल सही है, वच्चंदगुपत महर से पराजित हुआ था, यह सही है, योद भूमी में बड़ी संक्या में सैनेकों के मारे जाने, तथा अत्वा आहर्थ हो जाने के बाद, जिस भारतिय गड़ अत्वा राजिक सिकंदर के विरोध सस्त धारन किया था हुए, मस्सक, ठीक है, अब आप सोचिए कि उस समय महलाय भी महान हुआ करती थी, ठीक है, बारत में सिकंदर की सभलता के कारण थी, उस समय बारत में कोई केंदरी है सकता नहीं थी, और उसकी खौज बेतर थी, उसे देश द्रोही सा सायता मिली, एक तरह से आपके ही है कि अंग्रेजों ने सा हमारे पाप ऊपर 200 साल तक सासन किया, कैसे किया, तो आपने देखा एकता नी थी बारत में, और जब 1947 तक आप देखते हैं कि एकता हो जाती कटी, तब उने जाकर ने देश छोड़ना पड़ता है, तो इसलिए और अने सीकेटस, डायमेकस, अरिश्टो विवलस, मैसे हुआ जो सिकंदर की साथ भारत में नहीं आया था, डायमेकस, टेक है, चलिए मौर समराज से संबंदित कुछ माचपूर पॉइंट जाल लेते हैं हम लो, यह था हम भारती समराज इस था पितिया गया, चंदगुप चंदगुप्त मौर का विसे श्ट्रोग से वर्डन हुआ हुआ है, बिसाकत, सेंड़ो कोटस से चंदगुप्त मौर की पहिचान की है, बिलियम जॉंस ने, यह एक तरह से कहिए, आप लोग की चंदगुप्त मौर का दूसरा नाम सेंड़ो कोटस भी कहते हैं, फिलेनी का उले किया है, यह है जक्टिंड, कोटे ले प्रिदान मंत्री थी चंदगुप्त मौर, याद रखी कोटे ले अचानक के बारे में, के बारे मिस्तार से बात की थी, कि आपने देखा एक नीचे, छोटे, बिल्कु नीचले तपके के व्यक्ति को, बच्चे को उठा कर, एक लोग देखते रही है, ठीक है, चाड़क अपने बच्चमन में जाने जाते थे, बिश्नो गुप्त के नाम से, इसलिए आप जानते हैं, इन्हें बिश्नो गुप्त पर चाड़क और कोटे ले तीने नाम ही है, कोटेल का अर्थ सास्त है, एक सासन के सिध्धान की पुस्तर सबतासंग, सबतांग, सिध्धान के अर्थ सार राज केंगे, राजया अमत, जरंपर्दो, सह पकास डाला गय है, राजनितिक नीतियों पर, में क्याबिली की प्रेंगों से तोल्णा की जा सकती है, कोटेल की अर्थ सार्थ की डाजमेकस वहरात आया था, दिन्दू सार के स परख्डी पुत मिंसे चंदगुप्ति का महिल मुख्धा बना था लखडी का, जिस प्राचीन् नागर कि अवसेज कुम्हार इस थल से प्राप्थ हुए वह हैं पॉलंदी प्राचीं पिस टाने हैं पाटली मौहर में वह अभिलीप जिस... जिस से एपिमाडित होता है कि चंधगूद का प्रभाव पष्च्यम भारत में था, रोधदामन का जूननगळ अभिलेग से मालू चलता है गुज्राः चंधगूद मौहर की रटसमराज में संभलीत। आपिमाडित होता है रोध्यदामन की जूनागड अगले सिला लेक से लूकस जिसको जिनको अलेक्जंड अद्वारा सिंद और अफगानिस्थान का प्रिसासर निव्ट किया गया था को हराया था चंदगुप्त मुट ने चब्दगुप्त मुट ने से लूकस को पराजित किया था 305 इसापूर में ठीक है बीसी में ये मानचेत आपको दिखाईजे रहा होगा असोग से उसके सासनकाल के अंतिम समय से ये पूरा से जदॉट उदारता और करोना के त्रवेद आधार पर राजधनम की इस्ताफनगी असोग में अफगानिस्तान बिहार स्री लंका खलेंद में से वह ये जो अशोग कि समराज में संब्लेद नहीं था स्री असोग ने बहुत होते हुए भी हिंदु धरम में आस्ता नहीं छोड़ी इसका प्रमाण है देवना प्रिय देवनाम प्रिय उपादी याद रिखिए असोग एक तरह से आपके यह सहजिनू साज़ता है वो किसी धरम पर मतलब ज्यादा आप सूचिए किसी की धरम को नुकसा नहीं कहुंचा नहीं उसी नहीं तो कहाता है कि आप अगर किसी की धरम को नीचा दिखाते हैं तो असली में आप अपने आपको नीचा गिरा रहे होते हैं अपने धरम को नीचा दिखा रहे होते हैं आप भी जाते हैं कि आप सामने वाली की इज़ित करेंगे सामने वाला भ की गई थी पाटली फुट में मौरसासक जो बुतधरम की अन्वाई थे असोग की देवं दस्रथ, रज्युक थे मौरसासन में अधिकारी, शाथ बाठ कहते थे व्यापारियों की काफिली को, अग्यहारी यगत्त और प्रादिशिक और राज्युक में से हुए अधिकारी जो असोकने अस्तान इसमारक और देश मारक कोसांबी, गोसीता राम, मत, कोसीनगर, दानाबर, इस्तोक, सारनाद, धमेक, सरावस्ती, सहेत महेत, सहेत महेत, समराट असोग की तीर थे आत्रा का सही किरम में गया कुसी नगर लुंबिनी कपिल वस्तु सारनाथ स्रावस्ती असोग की सलालिकों में प्राक्रित भासा में कालसी गरीनार शहवाज गड़ी तथा मेरट में से वह असोग कालीन अबलेक जो खरोष के लिपी में है सहवाज गड़ी पत्थर पर प्राचीन तम सलालिक थे प्राक्रित भासा में असोग की सलालिकों को सरफितम पढ़ाता जैम्स फ्रैंसेपने वह इस्था जहां प्राक असोग ब्रम्मी लिपी का पत्ता चला यह अनुराधा पोई प्राचीन भारत में ब्रम्मी नंद नागरी और सार्दा और खरोष्टी में से वह एक लिपी जो दाईयोर से बाईयोर लिखी जाती थी खरोष्टी लिपी असोग का अपने सलालिकों में सामनता जिस नाम से उलेक हुआ है वह है प्रिये दर्सी असोग की प्रिष्टर इस्तम्मों के संद्र में सत्यकतन है इन पर बढ़िया पॉलिस है एक अखंड है और इस्तम्मों का सेट सुन्दा का रहे हैं बिल्कुल सही मास्की गुर्जा निटर और गुडेन गोलन मैंसे वह है एक अवलिक जिसमें असोग के व्यक्तिगर नाम का उलिक मिलता है मास्की असोग का रुमन देई इस्तम्मों सम्मदी थे बुद्धि के जनम से कितके बुद्धि के जनम से गुर्जा लगू सिलालिक और जिसमें अ जपतेश के दत्या जिले में, MP के दत्या जिले में आपको देखने को मिलेगा, केवल वह इस्तम जिसमें असोक ने स्वयम कूग, मगत का समराट बता है, ये भाबरु स्तम्भलेग, कालसी पिसित है असोक के सिलालीख के कारण, उद्राखंड में समराट असोग के सलालेकों की एक पिती मिली थी कालसी में कलिंग यहुद की बिजय और छत्तियों चत्रियों का वाइडन असोग के सलालेक में मिलता है वह है आपका सलालेक 13 भी में असोग का पूररोपिट धार्मिक सहस्नूता के पिती समर्पित अविलेक है सलालेक बारेक असोग की जो प्रमुक सलालेक संगम राज की बिस है यह हमें बताते हैं उसमें समलित है सेकिंड और तेरह चोल पांडव सत्य पुत्य और साथ बाहन में से वह दच्छेन राज्जी जिसका उलेक असोग के अविलेकों में नहीं है तो साथ बाहन का देखने को नहीं बलेक असोग का वह अविलेक जिसमें पारंबरे का उसरों पबद पसुबली पर रोक लगाई गई ऐसा लगता ही कि यह पावंदी अस्तुओं की बदपर थी सिला अविलेक में टॉलमी फिला डेलपस तुन्बाय जिसके साथ असोग की राज्ड़े संबंद थी वह सा सकता कहां का मिर्से का मिस्तर का ठीक है चोल, गुप्त, मौर और पल्लों में से वह राज्ड़ जिसके सासकों की सुदूर देशों जैसे सीरिया और मेस्ति के साथ राज्ड़ की संबंद थी मौर की तो यह मत समझे ही कि आगी हमारे देश के अन्य देशों से संबंद है उस समय भी आप देखते थे कि संबंद थे संबंद देखते हैं देश के अंदर भी आप संबंद देखते हैं तो उसी तो आप देखते हैं अभी वह कई छित्रों में करते हैं प्राचिन वारती अब लेखों में से हुआ है एक खाध्यान, जिसे देश में संकट काल में उपयोगे तू सुरक्षित रखने के बारे प्राचिनतम साही आदिस है, आप समझी उस समय भी सोच का बूरा करते थे कि चलिए सूखा पड़ी या संकट पड़ा, तू काम तू असुख ने कलेंगी को मौर समराज में जोड लिया था, बिल्कुल सही है, कलेंग दच्छिन वारत को जाने वाली स्थली एवं समुद्र मागों को नियर्थित करता है, यह भी सही है, यह आ तोनों सही है और आरी कि सही इस पट्टी कर भी दे रहा है, कलेंगी का यह आपका सूप का हिदय परिवर्थन होता है, सब को छोड़ देता है यह उद्मयोत, मौरकालीन सासकोन ने धार्मिक आधार पर भू अनुदान नहीं दिया था, सही है, भू अनुदान के विरोध किर्षकों ने विद्धरो किया था, यह गलत है, यानि कि एक अतन सही है, आर गलत है, मौरकाल में टेक्स को चुपाने चोरी के लिए दिया जाता था, मित्य उदंड, आप समझे कि मित्य उदंड दिया जाता था, आज आप सोचिए, आज की इस्तिधी अलग है, आज अगर आप टेक्स चुराते हैं, तो बहुत कितना अलग जाएगा, क्या होगा, इसलिए कुछ जानदा इस तरह की नियम आदमी नहीं भाना पसंद करता है, कि चलिए पकड़े गए तो चूट जाएगे, ऐसा होता कि चलिए अगर जितना टेक्स बचाया, उससे दस गुना लगता, तो हर कोई डरता, समझे रहें, इससे दिए युनानी राजदूत मेगस मेगस्तनीज भारत में आई थे, चंदबुत मौर की दर्वाद में, मेगस्तनीज ने अपने गरंद इंडिका में भारती समाज को विवाजित किया, सास सेंडियों में, अरत सास्त, मुद्रारक्चस और मेगस्तनीज की इंडिका, तथा बाई पुराण में से वाइस रोज जिसमें उप लिखे थे, प्राजीन बारत में दासता नहीं थे, वैसरोज जिसमें पाठली पुत्र के पिशासन का वजडन अपलते हैं इंडिका, जो जो मौरियों की नगर पिशासन का विश्तित विवर्यन पिश्तुत कर्ता है, यह मेगस्तनीज की इंडिका, मेगस्तनी क्या दिक करते भाग और बली मौर काल में भूमी कर जो की राजी की आये का मुक्सरोथ था एकत्तित किया जाता था यह आपका सीता अध्यक्ष द्वारा मौर काल में सीता से तात पर क्या था राज की भूमी से प्राफ्ट आये इनकम मौर पंत्री परसद में राजत से और माप का प्रभावी प्रवारी था यह था ओद्वाद्ध्यक्ष पंकोद कस निरोधे मौर पर सासंद्वाना दिया जाने वाला जुर्माना था इस सडग पर कीचड फैलाने पर एक तरह से जुर्माना लगता था सजा मौर काल में सिक्षा गसरवादी क्विसे दिक हैं के ग adesso लुके गांता तक्ष्ण धर गांता था क्षी लृ रुटमान च्टाफ्यक्षा यह मौर बाल मौकल में से जारी हुआ जनव औरear District नाली बेंच वेर अंब' दाएवन ज़ाध्यक्त Kommia बेवसाय था, मगदेवं सोथ बरगूंगा गाउं की सासन को स्वायत सासी पंचयायतों के मात्यम से संचालित करने की वेवस्था कसोथ बात किस ने किया था? मौरे उने प्राचीन भारत का गरंत जिसमें पत्ति द्वारा परीति फ्त्निक्ति लिए वीवाहा विचित की अन्मती दी गए अर्थ सास्त में जादक मनु स्मर्टी और र्याक वलक, अर्थ सास्त में से पुनर विवाः वर्जित था मनु स्मिते में विदेशियों को भारतिय समाज में मनुव द्वारा किया गया सार्विंजे किस्तर था वात्य चत्रियों का प्राचीन भारत की यात्रियों का सही क्रम है मैगस्तनीच फिर आप देखेंगे फरयान और हैंसां इतस्तें सूची एक सूची दो चंदगुप्त मौर सेंड़ोपो क्या कहते हैं अमित्वाथ असोग को प्यदर सी चाड़क को विष्णुप्त अंति मौर समराथ कौन था बेहदत सही कतने अंति मौर सासक बेहदत की हत्या उसकी पिधान सेनापती उसमें ते संगनेत की थी और अंतिम संगराजा देवभूती की हत्या उसक्रिप ब्रहमन मं जुच्मद्फे थी यदि और उसने एंतिम संगराजगा आति मंचित किया तो आप नहीं की आप दूसरे के साथ गलत करेंगे उन आपके साथ गलत होगा इसमें आप देखने को मिलेगा कई के आपको देखने को मिलेगा कि वो दूसरे से गद्धी छीनता है उसे मार कर थो उसका मंत्री होता है वो उसकी गद्धी छीनने के लिए उसकी हम्तिया कर दीता है, इस तरह से इस भी संके पूर की कुछ सतावधियों में, गिरनार शेत में, जल संसाधन विवस्ता की होड़ी ध्यान दिया। इनसेंट, डाक यार्ड, सारनात, प्रश्च सर्मन ओप बुद्ध, सारनात, लाइन केपिटल ओप असोग, नालंदा ग्रेट सीट और बुद्धिष्ट लर्णिंग ठीक है चली हम और यह उत्तरकाल सिक्त संबंदीत कुछ मद्पूर पॉइंट जान लेती है इस्ट्रेटो सेकेंड इस्ट्रेटो फर्ष्ट डेमिटीयस और मिनांदर में से हुए हिंद यवन शासर जिसने सीसे के सिक्के जारी किये थे यह था इस्ट्रेटो सेकेंड बिमिचार गौतंबुद्ध और मिलिंद पिसेंजीत में से हुआ है जो अन्य तीनों के समेख नहीं था मिलिंद नहीं था। पिसली का प्राचिन तम नवूना मिलता है काथिया वार्ड के रुद्ध दामन अबलेख में रुद्ध दामन पिसम की विविन उपलब्दीया वाड़े थे जूनागर की अबलेख में बेना वेगार के सुधरसंजील का जिढोतधार करवाय था रुद घृत्री नहीं तबीक 25 सेफंहुन में सर्वादिक सिर्थ में थोक्राइओं फुई स्क्राइओं को मुझने किसा रद्री नेरत भारत में नेवितरोप सेपिने गसाने कुषान उन बिम् कुजूल कड़विसस , कनिश्क , नहपन , बुधBO जिसके सिख्णों पर बुध्級 का अंकन है , कनिश्क के सिख्कों पर आप दकि Suzanne के बुध्級 का अंकन है , कोजोल कड़ पीसस, भिम कड़ फिसस और कनशक पिथम विस्त मrain वैसे बहुंक गुष जिसने भारत में सुयर शिक्को का पिछलन निमित उपयोग के लिए किया यह उद्धे शिक्कों का अंकन मिलता है कार्टी केये का दो.. कनाइस्क्रेकर सन शारनाथ बहुत पितिमाथ अबलिय कीते घी एक्यासी इसा इसभी सन कोशाश्चाासा कनेत का राज्य विशेक रॉबा है। 78 इसभी में। ७ी कर सब्ख्रीय के निन्हें बेस परछेば सबूर्थ ऑन्तर है। कितने में 88 इस भी में बिक्रम संबत प्यारं हुआ धावन ईसापूर में कनिष्की के सम्खालीम थे असवभोष वसुमित असवभोष चरक नांगारजुन तो था पतंजली में सिवए जो कनिष्की की दरबार में संब्रते नहीं था पतंजली असोम्भोष पार्स वसुमित विसाख दत्त में से वाई जो कनिस्के पिथम के दर्वार में नहीं गया था, एक था विसाख दत्त, कौन सा, विसाख दत्त, सरावस्ति, कौसांबीक, पाटलीपुत और चंपानगरों में से कनिस्के के, अब तक अभिलेक में उलेक नहीं है, सरावस्ति का, तक्षिला विस सबसे प्रभावसारी राजी था साथ बहान का अगर आप सबसे जनल के कनिसकों हराए था ओ अधा चाऊँ जिसके समराज की सिमाएं भारती औहुद मahदीप्स के भाहर्दक कली थी कुषाड बंस की बाला-विवाさん की पिथा पहर緩 मुई कुषार काल में कला की गंधार से लिए फली पुली कुसाड़ों की समय में ए राजबन सोगे सिखों की धातुएं कुसाड स्वड एवं ताम के सिखे चलवाए गुप्त स्वड एवं रचत साधवाहन सीशा और प्रोटीन कल्चोरी स्वड रजट ताम पे अफगानिस्तान का बामियान पिसिद्धा बुद्ध पितिमाओं के लिए बुद्ध पितिमाओं के लिए जो कला से लिभारती और यूनानी ग्रेक आकिर्टी के समरिश्टन थे कहते हैं गंधार वह मूर्टी कला जिसमें सदेव हरिद इस तरह चत्टान सिष्ट का प्रयोग माध्यम के रूम में होता है गंधार मूर्टी कला कहलाती है पराचिन काल के भारत पर आक्मडों के समंद में सही काल उनिकरम है युरानी साथ को साँड पहला इरानी साथ सक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अदिन किया यह था डेरियस पितम कौन खा डेरियस पितम चालुक पल्लाव और राश्टकूट और सादवाहन राजबन्सों में सबसे पुराना राजबन्स कौन सा है यह देखने को मिलेगा सादवान आंध सादवाहन राजाओं की सबसे लंबी सोची मिलती है मत्स पुरान में सादवाहनों की राजबन्स यवश्टिता अमरावति और पितश्थान में कहा अमरावति पितश्थान में आगे है आपका कफन कि प्रहमण पेउक्थ हुआ है गौतमिपुत साथ करनी के लिए निमने कत्रों पर विचार करना आ है कुशाड खारज की खाड़ी और लासागर से होकर व्यापार करती थी बिल्कुस सही है उनकी सोस संगर्टित नौसे ना उच्छकोटी की थी आर गलत है क्या थन तो सही है कारण गलत है राजा खारवेल का नाम जुड़ा था हाथी गुपा लेपकी साथ हाथी गुफा लेग के साथ असुखर्स पुलिकी सिंदूतिय और खारवेल से मैंसे वह जो जयंधरम का सनरप्चत था खारवेल कलेंग नरेश खारवेल संबंदित थे चैदी बन से दसरत बेहदत खारवेल हो इसके राजाओं में से वह जिसका जयंधरम के फिती भावरी अब बात कर लेते हैं गुप्त और गुप्त उत्तर ग्योग से संबंदित कुछ मत पूर पॉइंट गुप्त वन से ने सासन किया 319 से 520 अवधी के बीच चार असुमेग मेगों का संपाधन किया प्रवाउसेन पिथम ने भारत का नेपोलियन के से कहते हैं समुद्ध गु इलाबाद इस्थम अविलेक संबंद है समुद्ध गुप्त से किस से समुद्ध गुप्त से प्रयाग पिसस्ति जानकारी देती है कुमार गुप्त कि सैन अवियानों के बारे में समुद्ध गुप्त के प्रयाग पिसस्ति बाले इस्थम पर लेक मिलता है जहांगीर का इस इसकंद गुप्त के सासनकाल के समय इसकंद गुप्त के सासनकाल में गुप्त सासक जिसने हुणों पर विजय पराप की इसकंद गुप्त वैवलेग जिससे ज्यात होता है कि इसकंद गुप्त ने हुणों को पराजिप किया था भीतरी स्थमलेग में गुप्त समराज की पतन कि विभेन कारण थी हूड आकमड पिसासन का सामंतिय धांचा उत्तर वर्थी गुप्तों का बुद्धरम सुईकार करना आयूग उत्तरादिकारी सक्विजेता के रूम में जाना जाता है चंदगुप्त दुदिये को सक्विजेता के रूम में किसे जानते हैं चंदगुप् दुतिये ने पराजित किया था, रुद्द सींग दितिये को, रजसेक के जारी करने वाला पिथम गुप्त सासक था, चंदुप्त दुतिये, गुप्त काल में उत्तरभार थी ये व्यापार जिस एक पतन से संचालित होता है, होता था हुआ है, ताम विलिपी, कौंसा, ताम भारत में दच्चिडपूर, पुवी एसिया के साथ अपने आरंबिक, सांस्कितिक संपर तथा ब्यापारिक संब्ध बंगाल की खाडी के पार बना रखे थे, क्योंकि बंगाल की खाडी में चलने वाली मानसूनी हवाओं से, ने समुद्री आत्राओं को सुगम बना दिया प्राचीन भारत में देश की अर्थवस्था में अतिन्त मातपूर भूमी का निवाली वाली सेडी संगठन के संदरम में सत्त कथन क्या है, सेडी ही बेतन काम करने की नियमों, मानकों और कीमतों को सुनिस्चित करते थे, सेडी अपने सदस्तों का पर नियाइक अधिकार भ विज्ञान विश्यक्स रचना के लिए जाना जाता है, सुसुरित, सुथ, ठीक है? धनवंत्री, वासकराचार और चरक और सुसुरुप्त में से प्राचीन भारत के आयोगे सास्त के समझ में नहीं है, वासकराचार. ठीक है? प्राचीन इन कालीन भारत में हुई विज्या ओप्रग्यती के संत्रमें सत्यकतन है deben दिवेन लिएकार के विशेष्ठ ₹ Humled और धा उत्यां ज्यान ृत के नौत नौ सही सब्राइब है ज़ियोथ्ज में योथी सममन्दित एकाई दकिक यह किसके सातंकाल में थे वैसासक था चंद गुप्ट फितम गुपत काली छोड मुंतरा है दिनार को प्रेक्षा नाम दिया गया गया था रोपक है गुपत संबत की स्थापना हुई चंद गुपत फर्ष्ट ने की ठीक गुपत इस चंद गुपत फर्ष्ट की समय हुई थी गुपत संबत समराथ हुगर वह भ reads किस में असो फ्रिय दस नी समद्गुपध परक्रमांग एन की तरह से आए पाले ये यह दूसरे नाम थे चंद गुप्त दुतियर विक्करमादित या उपाधी भी कह सकते हैं इस चंद गुप्त करमादित ठीक है आँगे आपका नगरों का किरमिक पतन एवं एक माधपूर विसेस था किसकी थी गुप्त काल की मंदिरों एवं प्रह्माणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था गुप्त बंसने प्राचीन भारत में वबस जिसका सासन काल स्वन युप कहा जाता है गुप्त काल को गुप्त युप में भूमी राज की दर थी उपच का चटावाद हिंदू विधी द्वारा मान्य कर था उपच का चटावाद गुप्त समराजद्वारा कर रहित तिरसी भूमी पिदान की जाती थी ब्रह्मानों को पराचिन भारत में सचाई कर को कहते थे विदक भागम तीसरी सताबदी में बारंगल पिसिद था लोहे के यंद उपकरड़ों ही थो तोर्मान था होड जाती दल होड जा सासक मेहरकुल्थ को पराजित किया था वालदित एवं यसो धर्मन ने ठीक है दिसाखादत्य के पराचिन भारती नाटक मुद्रा रक्चत की विसाइबस्तु है चंदगुप्त मौर की समय में राजदर्वार की दुर्भी संधियों की बारे में सर्द कतन है गुप्त समराठ स्वयम के लिए देवी अधिकारों का दावा कते थी उनका विसाशन के विकेंद्री कित था उन्होंने भूमिदान की वरबबरा को विस्तारित किया था तीनों कतन है सही है सतरंज का खेल उद्भूत हुआ भारत में यानि कि उद्भाव कहां हुआ सतरंज के खेल था भारत में सुद्रक द्वारा लिखी प्राचीन भारती उस तक म्रेच्छी कटीकम का विसा है एक धनी व्यापारी और एक गडिका की कुद्री की प्रेम के था प्रेम पिसंग सांखी की मानता है कि आत्म है ग्यान की मोक्ष की ओल आत्म ग्यान ही मोक्ष की ओल ले जाता है नहीं कोई बाए प्रवाव या पिर कारक यह उग दर्शन के पिती बाद अके है पतंजली अनुष्मिति तित्याहार ध्यान ततन धार नामे से हुआ है जो अश्टांग योग कहान से नहीं है अनुष्मिति महाभास के लेकत पतंजली समसमाय थे पुसम मित्य सोंग के नब नियाय संपधाय स्कूल के संस्ताबक थे गंगेश जब तक जीवित रहो सोक से जीवित रहो चाहे इसके लिए रिढ ही लेना पड़े क्योंकि सरीर के भसमी बूत हो जाने कर पुनार गम पुनर पुनरा लेकर करज लेकर गी पीव एक तरह से वही कतान है कि कारं गतने कि विशेसकर दर्शन की प्रवर्टत थे कहाड़ाद रिर नियाय d theta do ठीका नियाय दर्शनék गोतम थे नियब अविपार настळेत पुत मिमांसा कीגे प्रेद दिथा नियाय और विसेशिक और लोकायत और कापालिक तथा सांक और योग योगुमों में से हुआ है एक जो भाटी है सरदर्शन का भाग नहीं है लोकायत और कापालिक टिक आदुवित दर्शन की सरस्थापक है संकराचार ज्यान करम भक्ति और योग में से आदुवित विदान् परसन की साथ संभव नहीं है अभीनाव गोप्त है यह सौछ संथ्यावत सभ हे और गढ़ना होधी विक्रम विक्रम सख विक्रम तर्फार इसापुर्ण सख संबत यह पीछे हम लोगेने शंतावन पढ पढ थे यार पदा है आप लोग को कई जगें यह क्या रहता है चाहिए कि संथावन विदियता है अंठावन स्था डेट डेट है इसकी ठीक है विक्रम संबत आप देखते हैं अंठावन स्थाई है सबसंबत है आपका 78 इस भी गुप्त संबत आपका 320 इस भी ठीक है और कली 770 याद रखे बिकरम संबत संबत 58 इसापूर वियानि की BC से आरा हुगा, सक्त संबत 78 इसवी से यानि की AD से प्यारा हुगा, गुप्त काल सन 319 से प्यारा हुगा, भारत में मुसल्मान सासक का युक लग सन 1192 से शुरू हुगा, पुलिकेशन 2 का बाधामी सिलालेक सक्त 1465 का दिरांकित है, यदि ही इसम के बिकरम संबत में दिनांकत करना होता हुगा है, 601 अत्वा 600 हुगा, ठीक है, एक चालुक के अवलेक किती थी अंकर्व में सक्त संबत का बर्स 556 दिया है, इसका तुल बर्स होगा 634, पुरानों के इसाद चंदवन सी है, सासकों का मूलिस्तान था पितिश्ठापुर, हरस के समराज जी की राध्धानी थी कन्योज, कौन थी कन्योज, समराठ हरस ने अपने राध्धानी थाने सों से इस्थानांदित की थी कन्योज में, कहां, कन्योज में, ठीक है, कन्योज में, समराठ हरस ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आईजिन किया था, कन्योज और प्रयाग में, कन्नोज और प्रयाग में, उत्तर पितिस में इस्तित्व वाइस्तल जहां हर्जवाधन ने बहुत महा सम्मीलन का आईजिन किया था ये प्रयाग में, नर्बदा नदी पर समराथ हर्ज की दच्छरवर्ती अग गमन को रोका था, पुलकेसिन सेकंड ने, किसने भारत आये था, समराथ हर्ज की सासनकाल में, हैंसांग चीनी यात्री ये समराथ हर्ज की सासनकाल में, भारत की यात्र करने वाला चीनी यात्री यूजान, हैंसांग, ने ततकाली भारत के सामान दसाओं और संस्किती का बढ़न किया, इस अंदर में सही कतने, जहां तक पर आटों और नौकों पर सोल कर देना पड़ता है आप समझे एक समय उगा करता था गीता है और किसम रखकर आप किसम गलत खाले देती तो आपको सजा मिल जाती थी भगवान देता था आज आप देखिए तो एक माननता होती है मुझे लगता है जब सभी पापी भर जाएं तो कहा से ही मानता बैए उसमय आप सोचेगी बैस पिलाया जाता था सद्ध की परीक्षा देने के लिए और आज पलागी देखिए किसी भी कीमत में वो जिंदा नहीं रहेगा समझ रहे हैं और उसमय आदमी अगर नेदोस होता था तो भी भी लेता था वो किसी भी परीक्षा ने अधिन किया था नालंदव इस विध्यालाय में आज भी भारत में हिंसां को याद करने का मुक्त कारणे सी उकी की राचना चीनी यात्री जिसने भेन माल यात्रा की थी हैंसाव ने चीनी यात्री इस सिंग ने बिहार का भिमर किया लगवा चीनी लेकर भारत का उलीक करते हैं इन तू नाम से नालंदव इस विध्यालाय की विनास का कारण था मुसलिम आहमत भारत में सबसे प्राचीर विहार था नालंदव नालंदव इसते थे विहार में गुपतुत्तर यूग में प्रमुक व्यापारिक इंद था तनोज जल्षकबर्ग एस्तित में आया आर दोनों सही है आर ये की सही ब्यांकि अभी कर रहा है ठीक है याद रखेंगे बारती इतियास के तंदरम में सामन्ती विवस्ता कि अनिवार्ध तत्य भूमी के नेंतर्ण तथा स्वामित पर आधारित पिसासनिक सरजिना का उदय सामन्त उसके अधिपति के वीच सुमीदा समंसी का बंणा। इस सामंसी विवस्था के अनिवाल तत्य आधार इस्तमगते। सत्यकितलकत है, चीनी जात्री फायान चंदगुप्त दुध्यय का समकाल है, चीनी यात्री फाया हैं शांग हर्स से मिला उसे बहुत धर्म का उपासक बताया बिल्कुल सही है दो मुझा आठवी सिदाब्दी के संथ संकराचार के बारे में सही कतन है उन्होंने भारत के विवने चित्रों में चार धाम स्थाबित किये उन्होंने बेदान्त का विस्तार भी किया उन्होंने बहुत दो जयन धर्मों के विस्तार पर रोक भी लगाई यह सभी कतना आपके सही है संकराचार के बारे में संथ आदि संकर जो बाद में संकराचार बने, उनका जिनम हुआ था केरल में, किस में? केरल में, दच्छन भारत का राज़ चल्ट, ठीक है, आदि संकराचार द्वाना इस्ता भी चार मट कौन से थी? जोसी मट, द्वारकानाथ, पुरी और संगरी में, ठीक है, रवी कीर्ती, अमीर कुसरो, अलावदिन के लिए, पाली दाच, चंदगुप सेटन, हरी सिंद, समुदगुप, और उमाडवट, हर्सभर्ण, पता है, इसमें कोल शाप की प्राज, मद्दकानी भारत की पॉइंट भी लिए गये हैं, तो चले एक खेर छोड़ी आपन को क्या लेना देना पढ़ना है, समले थे, भोज, धार, दुर्गावती, गौडवाना, समुदगुप्त, प्रांतिय सासक, बिदीशा का था, असोग प्रांतिय सासक था, ओजेन का, अब बात कर लेते हैं, पराजिन भारत में, इस्थापत कला के बारे में, खजवराहु का कंदरिया महादेव मंदिर बनवाये था, चंदेल ने, अब देखे, मन्देकाली भारत का है पौइंट, खजवराहु की मंदिर समदी थे, हिंदू जहर धरम और जहन धर्म से, खजवराहु इस्थित मंदिरों का निर्मार कर पाये था, चंदेल वश के राजाओं ने, किसने? चंदेल वश के यह MP के एक्जामों में तो पूछता ही है, साथ में आपका कई एक्जामों में आखे पूछ लेता है, ठीक है? खजराओ को मातंगी सोर मंदिर समर्पित है, सिपको, कंदरिया महादियो 64 योगनी, दसावतार और चितगुप्त में से हुआ है मंदिर जो खजराओ में नहीं है, दसावतार नहीं है, खजराओ के मंदिर भीमबैटका की गुफाएं, साची की स्थूप और मांडू का महल में सिपको, कंहरी केंद में देखने को मिलेगी। आभू का जैन मंदिर बनाए संग मरमर सी, किसी संग मरमर सी, भाव नगर माउंट आभू नासिक और जैन नगरों में सी, वह जिसके नकट पाली ताना मंदिर अवस्ते थे भाव नगर, एलिपेंटा की गुफाय मुखता इस धरम की मताव लंबियों की ओपयों के लिए काट क बनाए गी थी, स्याओ धरम और बहुत धरम, एलिपेंटा की पिसे दिशेल को काट कर बनाए गए मंदिरों का स्रेज दिया जाता है, राष्ट कूटों को, किसी राष्ट कूटों को, आजंता भाजा एलिपेंटा तता एलोरा में सित्त्री मूर्ती के लिए विख्या थे, प्राचिन भारत में गुफ्दी काल से सम्दित, गुफ़ा चितांकन के के वल दो उधारन उपलप थे, इन में से एक अजंता की गुफाओं में किया गया, चिंतांकन है और गुप्तकाल के चित्धाकन का दूसरा अफिश्श्थ उपलप थे दाव गुफाओं में, एलोरा की गुफा गुवा मंदिर समंदी थे हिंदू बहुत जेन से एलोरा में गुफाएं और सेलकित मंदिर हैं हिंदू बहुत जेनों के बहुत हिंदू जेन सेलकित गुफाएं एक साथ बितमाने एलोरा में आपको देखने को मिली थे पश्चमी भारत में प्राचिंतम सेलकित ग कि मंदिर वे बाद पूछ बंसों की पैलास मंदिर का निर्माड को राश्ट कूटों का सनरक्ष्ण प्राप था जैन धर्म को इसे जय नर्म, आजन्ता एवं एलोरा की गुफाइशते थे औरंगाबाद महाराथ में, एक गुप्त मंदिर हो गया इस्तान, एट निर्मित मंदिर भीतर गाउं, दसावतार मंदिर देवगर्ड जहासी, सिव मंदिर भूमरा और विष्णु मंदिर एरन में आपको देखने को मिलेगा, भारतिय सिलाव वास्तु के इतिहास के संदर्म में सत कतन है, भीमेटका की गुफाएशते बहारत की ब्राजीनतम अवसेश्ट सेलकित गुफाएशते बराकर की सेलकित गुफाएशते समराथ असोग द्वारा मूझता अजीबकों के लिए बनवाई गई थी, एलोरा में गुफाएशते बिबने धर्मों के लिए बनाई गई थी, इस अभी कतन आखके विल्कुछ सही हैं, अजन्ता की कला को प्रेशा रियानी की साहता दिया था वाकार टकोंने, ठीक है, अजन्ता की गुफाएशते रामार्ण महाबारत जातक कथाएशते और पंचत समाने हुए हैं, दौनों में सलाकित इसमारक हैं, सूची एक, सूची दो, हम भी कहां देखने को में लेगा, करनाटक में, नागरिजुन कॉंडा, ये आंधविदिस, सेसू पालगर, उडिसा, अरीकमार्यू, ये पुडूचेरी में, कॉंडार का सूर मंदिर कहां देखने मंदिर इस्ते थे, गुजरात में, लिंगराज मंदिर अवश्ते थे, भुमनेसुर में, उडिसा में, नष्ठ होने से बचे मंदिरों में सरबादिक बढ़ाओ, सबसे उचा मंदिर कॉंसा है, लिंगराज मंदिर, जगनात मंदिर इस्ते थे, उडिसा में, भुमनेसुर त मुझ का निर्माद बारे वी सताप्दी में करवाय था, «सूर ब्रमन सेकंड्र ना», चत्तानों को काटकर महावली पुरम अथबा मामलपुरम का मंदिर बनवाये गया, पल्लाव द्वारा महावली पुरम का सब्त रत मंदिर बनवाये था, नर्सिंग बर्मन फश्ट द्वारा महावलीपुरम की रत मंदिर के निर्मान करवाय था नर्सिंग बर्मन फश्ट ने किसने नर्सिंग बर्मन फश्ट ने द्रोपती रत भीमरत, अर्जुन रत और धर्मराज रत में सी वह रत जो सबसे छोटा है यह आपको देखने को मिलेगा दुरोपती रश्ट सबसी छोटा है यह इस्थान होगा इसमा रख होगा एले फिंटा गुफाएं सेवन वेल बूला यह मूर्थी है खजुराओ मंदिर के लिए पिसिद्ध है सांची स्टूप के लिए पिसिद्ध है एक इतिहासी किस्तल और भीमबैटका MP मध्यपदेश सोर्टेंबल इतमिलनाडू हमपी कर्णाटक मानस असम ठीक है एलोरवा की गुफाएं राष्टकूटों ने बनवाएं यानिकी इनका संरक्षन रहा मिनाक्षी मंदिर पांड और खजराव मंदिर चंदेशास्पों महवलीपुरम के मंदिर प देरिनाद विष्णु मंदिर टेकर सूर्मंदिर कॉडार्ड लेंगराज मंदिर बोमनेशोर हवामाय जैपूर गौंतेश और पीगी पितमा कर्नाटक सूची एक सूची दू नालंदा विसविद्यालाय सारनाथ असोकिस्तम साची इस्थूप के लिए कॉडार्ड सूर्म में कां? MP में दक्हान, सौनागिरी का इतिहासिक द्यगंबर जयन इसतित है मध्रिदेश के दतिया जिले में, दिलिभाडा जयन मंदिर इसतित है माउं टावू में अरवली कर्वात्पन, पषिद्ध बिरु पाक्ष मंदिर हो इसतित है हमपी में, नागर देविड और भे पिसेद नयमी सारण इस्ते थे सीतापुर में, यह विक्यात मूर्दी सिल्ख हो गए और इस्तल हो गए, बुद्ध के महापर परिनिर्माड की एक भाप फित्मा जिसमें उपर की और अनेक देवी संगीतक और नीचे की और उनके दुखी अनुवाईज दर्साए गए है, यह आपको उदैगरी वह फा में देखने को मिलेगा, विसाल गोलासमक पर उत्किन, अर्जुन की तफस्या, गंगा उतरण ए मामलपुरम में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, भारत की कला और पुरातात्वी कितियास के संदरों में, भुबनेसोर इस्तित, लिंगराज से किया गया था, ठीक है, याद रखिया, अब दर्षिन भारत में भी आप देखते हैं, चोल, चाल, चालुक और पल्लाव और संदम्यू, इन्हें भी देखते लेते हैं, नभी सताब्दी इस भी में चोल समराज की नियू डाली थी, बिजया लेने, किसमें? बिजया लेने वह मंदिर पर से जिसमें एक भारी भरकम नदी की मूर्ती, जिसे भारत की विसालतम नदी मूर्ती माना जाता है, यह आपको बेहदिस और मंदिर में देखने को मिलेगी, तंजोर गा बेहदिस और मंदिर जिस चोल सासक के काल में निर्मित हुआ था, वह था राज-राज- पिथम, राज-राज-पिथम, चोलों का राज जी फैला था, पूरुमंडल तर्थ और दक्कन की कुछ बाबत, कावेरी बजनब महाबलीपुरां वो कांची और तंजोर में से चोलों की राजधानी क्या थी, तंजोर थी, तंजोर, ठीक है, चोल पिसासन की विसेतना है थी एक ग्राम पिसासन की स्वाइब था, वाय दच्छेंड भारतीय राज जिसमें उत्तर ग्राम पिसासन था चोल में, चोलों की ये दिन ग्राम पिसासन के बहुत से विवरेज, जिन से लालिकों में हैं बेहें, उत्तर मिरूर, चोल सासन की सासन काल में उध्यान पिसासन का क वारत देखता था, टोट वारियम, सही गतन है, चोलों ने फार्ण दे तथा चेर सास्त्रों को पराजित कर, प्राय दुपिये भारत पर बारंबिक मद्दकाली समय में अपना फ्रुबुत इस्थाफित किया, चोलों ने दच्छिन पूरवी, एसिया के सहलेंद, समराज के विरुद, सैन चड़ाई की तता कुछ चेतरों को जीता भी है, इस अभी गतन सही हैं आपके, चोल कालमेने में नडराज की कास्पितिमाओं में देव, देवा कित्ती पाई, प्रा चतुरों जाए, कैसी है, चतुरों दच्छिन वारत के विशिस चोल एक की स्थापत्य की विश्में, सेश्ट्म पितिमाँ प्रच्छन मानना जाता है, नडराज को, किसे नडराज को, चोल सासकों की समय बनी हुई पितिमाँ है, में सबसे अधिक विख्यात है, नडराज की सिफ की कासे की पितिमाँ, सिफ की दच्छिना मूर्ती पितिम जो अपनी नौसेरिक सकती के लिए विसित था ये था चोल, कौन था चोल था चालुक चोल कंदप और कंचूरी राजबंसों में से हुआ जिसके अपने सासनकाल में अपना उत्तराधिकारी को सित कर देते थे यानि कि अपने जीते जी चोल, चोल सासों में जिसने बंगार की जी खाड़ी को छोल जील का सवरोपदा न किया था वह राजिनि में गंगी को अपने चोल पूरं की स्थापन की ती राजिनि पिताम ने वह चोल सासक जिसने उत्तल मौनें बहत चिंतिं जील बनमाने का स्रेज इतां राजिनि shrinking वह आप लोग स्री लंका को जानते हैं स्रीलोन की नाम से राजियंद पितम था। वह चोल राजय जिसने स्री लंका को कूर सुतनता दी और सेंगल राजकुमार की साथ अपनी पुत्री का विवा किया था। इस सब्द हो गया है वित्रण हो गया है विवर्ण एरिपक्ति भूमी जिसमें मिलने वाला राजस्ट अलग से ग्राम जिलाशते की रख राखाओं के लिए निर्दारित कर दिया जाता था। तनी रियूर इस्थानिय विसासन में बड़े नगरों में अलग कुर्रम गठित करना गठी का प्रामंदिरों के साथ समध्द विद्ध्याले होते थे गठी का। प्राचीन वारत का हुए माधत्पूर ब्याबार के लिए जो उस ब्याबार मार्ग पर था जो कल्यार के वेंगी से जोड़ता था तगर में कहां तगर में। प्राचीन संस्कित गरंतों में प्राप्र यवन प्रियर सब्द वहों तक था काली मिर्च का। संगम सायथ में तोल का प्यम एक गरंत है तमिल व्यागरन का सिलफपादी का अरम का लेख़ था इलंगो अडीगल अडीगल ठीक है समिले थे सूची एक सूची दो तिरोग कूरल दर्सन से नमले तोलिक का पियम ब्यागरन सिलपादी कारम प्रेम कता मड़ी मेकले वडेक कता इसा की वैरामबिक सताथियों में भारत तथा रोग के भीच घानेश्ट व्यापारे सम्मंदों की सूच नपराप्त होती है अरीक ह माड़ू तामिरिपी कोर के और वारपीरी कम मैंसे वाय बंदर गया जो पूड़िक को नाम से दी परिपलस ऑब दा एरिध्यन सी के लेकर को गया था अरीकामेडू रोमन बस्ती प्राप्त होई अरीक माड़ू से एम फोरा जार होता है लंबा और दोनों तरफ हत्यदार और राजवन्स मैं में से वह जनका उल एक संगम साहत में नहीं हुआ है ठीका है चेर चोल पलाऊ पलाऊ पांडाउ हरा जो स्तमिल देश की संगम युग का राजवन्स नहीं था ये पल्लाऊ नहीं ता दार्मी कब्कावक्ण का संकलक खोरल तमिल वहासा में तमिल गिरंथ जिसे लगु वेत की संग्या दी गई है एक कुरल तमिल रामायड या रामवतारण का लेक के कबम कंबन मातिकाली भारत के सांस्किति कितिहास के संद्रम में सही कतान सथ कतान है तमिल छेत के लिए सिद्ध सितर एक सुरवादी थे मूर्थी पूजा की निन्दा करते थे कंड़ छेत के लिंगायत पूर नर्जनम की सिद्धान पर प्रिसने चंड लगाती थे और जादी अधिकरम को आसुइकार भी करते थे यह सूची एक सूची दो गुप्त देवगर्ड चंदेल खजवराओ चालुक बादामी पलो पनमली से संब्धित थे चतुर ग्रेदी मंगलम परिसत अष्ट दिक्कज और मडी ग्रामम मैं से वह जो प्राचीन भारत में व्यापारीयों का निगम था मडी ग्रामम दर्चन भारत का विशिद्ध तखोलम का यूद्धुगा था चोल और राष्टकूटों के बीच चोल समराज को अंतरता समाप्त किया गया मलिक कपूर के द्वारन मलिक कपूर के द्वारन कपूर संगम योग में उरे यूर विख्या थे सूतिवस्त के केंद के रूम में पांडराजी की जीवन रिखा है बैंगी नदी संगम पतन जो पश्मी तठ परिस्ते थे नौरा तॉंडी मुसेरी और नेल खिन सेंडा संगम वाली साहत में कौन वो मन प्युक्त होते हैं राजा के लिए तितिय संगम हुआ था मदरई में पित्था में दुतिय संगम का आयोजन किरमसा हुआ है मदरई कबाट पुरम अलिवाई में वह रिसी जिसके गवारे में कहा जाता है कि उन्होंने दच्छिन भारत का आयकरन किया उन्हें आर मनाये पिर्षेररन दिया था यह था मत्त्वालें जालुक के राजपूत गुद्ध एवां मोर में से वह राजवंस जिसने उत्तर भारत पर सासन नहीं किया तो यह जालुक नहीं किया था हे रुरू मठ आवढ़ा पराचिन साहे से वं साहतका को यह इतिहास के पिता की बदभी सही यर्थों से संब्दीत है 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 रूडॉटर को आप लोग कहते हैं ना कि इतिहास का प्रिक का भागर कें फिता मुद्रा-था कक्ट यह स्थर है जो गुप्त काल में लिखी गई थी अमरकोस कामसूत मेगदूत मुद्रा राक्चस ठीक है आंगे आपका दसकुमार चरित के रचनाकार्थी दंडे कुमार संबाव महाकाप लिखा गया है कालिदास ने मालविकागनी मित्रम अभिज्ञान सकुंतलम कुमार संबाव और जान यह लेखाक होगए पुस्तेख पढ़नी ने कौन लिखी अश्टाध्याई की लेखा कौन थी पढ़नी कामसूत वाकसे आयन अरच चाणक राज़तरंगनी कलहर द्वार राच तरंगनी संबनधी थे कस्मीजद्ञे तियास से अश्टाध्याई लिखी गई है पढ़नी द् संस्कित की रचनाय जिनोंने महावारत से अपना कथा सूत लिया नैस्दिये चरित की रतार जुन नियम और सिसु पालपत सूची एक सूची दो विसाकदत नातक है वराहमीर एक खागोल विज्यान चरक चिकसा विरम अगुप्त गड़ित चरक सहतानावा कुस्तक संबनित च किसे चिकसा से वराय भीर की पंच से धांदिकार दारे थे यूनानी जोती विद्ध्या से कालीदास रघुबंस भास स्वपन वास्त वद्धम माडबट कादमरी हर्स रतनावली मिलेंद पनो पाली गरंथ है पाली गरंथ है हिड़ी है बढ़ गरंद मिलेंद पनो जिसे मिलेंद ठीक है मिलेंद पनो राजा मिलेंद टथा एक बहुत विक्चु के मद्द्द संभाद रोम में मॉयर्ण वाया ठीक है त्थे परातिन वारत की व्यापालिक मारगों पर मौन है मिलिन ने पन हुग ठीक है दरवारी कभी हुग है राजा अमीर कुष्रो अलावदिन के लिए काली दास चंदगुप्त दुथिये हरी सेंड शमुदगुप्त बाढ़भट हर्सभाटन राजतरंगी के लेका कलहन के समय सासक था जैसी कलहन किरती राजतरंगी में क अमर्को सिद्धान्त स्रोमनी बेहत सहिता और अश्टांगी दय मैसे वह जो विसकोषी है ग्रण्थ है बेहत सहिता मैच्छ कटीकम सूद्रग भुद्यचरित अस्वगोज मुद्राराक्षित विसाकसादत हरिश्चर्थ वाडवत गरंदकार मूल गरंद वराहमीर बेहत स सहिता विसाका प्रणाम देवी चंद गुप्तम सूद्रग मैच्छ कटीकम बिलहड विक्रमांग देवचरित एवी आपका सहिए करपूर मंजरी राजसिकर मालवी कागिनी मित्र कालिदास मुद्राराक्ष विसाकादत सौंद्रारंद अस्वगोज ठीक है याद रखिया क क्या-क्या याद रखिया करियों सकुंतलं लिखा है कालिदास ने मच्छ कटीकम मेकदू रृतु संगार विक्रम बर्णाम मैसे कालिदास की सहती कृति नहीं है मच्छ कटीकम नहीं है काली दासुरा द्वारा रचित मालवी कागनी मित नाटक नाटक है कनायक है अगनी मित वैपस तक जिसमें सुंग राजवन्स के संस्थाफक के पुद्ध की प्रेम कहानी है मालवी कागनी मित सुपन वास वद्धिता के लेकप है वास गीत गोविंद के रचेता जय देव अलंकित करते थे लच्मर सैन की सभागों रचनाय हो गई पिस है अश्टांक संग रहे आयो विज्ञान दस रूपक नाटकला लेलावती गड़ित महावास ब्याकरन तुम्हारा अधिकार कम है फल की बाती यह बात जिस गिरंद का वह गीता जो यहां के यहां है वह अन्यन्द भी है जो यहां नहीं है हो कहीं na है या किसने कहा था महाभारत में फराचीन महारत को वह ग्रंद जिसका 15 भालती है और 40 विदीसी भासाओं में अनुबात हुआ है यह पंच्टन्थ कौन सा है पंच्टन्थ पंच्टन्थ मुल्लूप से लिकी गई है विसनू सरमाद्वारा विष्णो सर्माद्वारा ये लेखक होगा है ये ग्रंद होगा है सरफ वर्मा कातंद सूद्रक मेच कटिकम बिज्यानिसुर मिताक्षरा कलहन राष्टरमगी आरवट ब्रम्मा गुप्त भासकर और लल्लमे से हुआ है जो वीजगड़त के चित में अपने युगदान के लिए विशेश रोप से जाना जाता है ये है भासकर गड़त की पुस्तक लीलावती के लिए खकती भासकर आचार आरवट थी भारती गड़तक और खगोल सास्क्र वैभारती गड़तक जिसने दसमलों के इस्थान, इस्थानिक मान की कोच की थी ये थे आरवट, मत विलास प्रेशन का लेकप था महिंद बर्मन, मनु इसमीती मुक्ता सम्मदी थे समाज विवस्ता से, किस से समाज विवस्ता से, भारत में पितम बिदी निर्माता माना जा फिलिप्तिकल, पांपेक्स, टोगस, दाहिष्तिरी, एहरोडोटस, सितार वीडा सरोद तबला में से सबसे प्राचीन बात्यां थे, वीडा, कुछ पूर मद्दकाल के पॉइंट देख लेते हैं, आर्सो से बारहे सुप इसवी के, पितिवीरा चौहन के नाम से पिसे थे, पितिवीरा तितिय, तामपत लेक लेक दरसाते हैं कि प्राचीन काल में बिहार के राजाओं का संभग था, जावा समात्रा से, गोबिन्द चंग गडवाल की एक रानी कुमार देवी ने धरम चक के जिन बिहार बनवाय था, साहनात में, हमेरी महाकाप में चोहानों को बता पॉंडवर्दाई और पितिवीरा रासु, जगनिक आलाखंड, नर्पति नाल, एवीसल देव रासु, ठीक है, राजपूतों बनसों में से हो है जिसने आठवी सिदाती में दिली का यानि कि देली सहर की स्थापना की थी एक तॉमर बनस, जिसे आज आज आप लोग दिली जानते हैं ना उसी, जिजाग भुक्ती प्राचीन नाम था बोंदेल इंडका, पॉंडो वर्दन भुक्ती अवस्तित थे उत्तर बंगाल में, पालवनस के संस्तापक था गोपाल, सौमपूर महावियार का निर्मार कराया था धरमपाल, उस पालसासा का नाम बताईए जिस किसने विक्रम सिला विस्तिविद्याले इस्तापित किया था धरमपाल, विक्रम सिला विस्तिविद्याले अवस्तित था बिहार में, राष्टपूर समाज समराज में निव रखी दंती दरुगने, हिरन गरत धार्मिकार करवाता था धंती दरुगने, किसने दंती दरुग ठीक है अपने पिता की अभियानों की क्रम में सैनिक छाओनी में पैदा हुगा था अमोग बस राश्टकूट महांतम कितिहार राजा था मेहिर भूच कौंसा मेहिर भूच महां जैन विद्वान हेमचंद अलेंकित करते थी कुमारपाल की सभागों धरमपाल देवपाल विज ग्यानिस और हमादरी और जेमूद वान महान संस्कित का भी यह उन नाटक का राज सीकर संबन थी महंदपाल पितम के दर्वार में से पितिहार कन्योज चोल तंजोर परमार धार सोलंकी अनहिलबार ठीक है गुड़िहार पितिहार बंस की स्थापना की थी नांगबट पित कन्योज का नगर महुदर्श्री के नाम से जाना जाता था कन्योज को चामोन राय जैसिंग सिध्राज कुमारपाल और महीपाल देओं की जिसने खंबात में तोड़ी तोड़ी गई मस्जित के पनानमाण के लिए आतिक साहता पिदान की थी जैसिंग सिध्राज राज अश्ठात्री देवी है भगवती सरस्वती गौडबहो की रचेता है बागपती पिसिद्धिस्थान छे बहुत गया बिहार में खजवराहू बुंदिलकंड सरीडी एमदाबाद महराश्ट नासिक महराश्ट तिरोपती रायल सीमा अंधिकरीज मद्यकाली महारत के आर्थी क अगे था आपका प्राचीन भारत और कुछ ही पॉइंट आपके मद्यकाली महारत को भी जुड़ गया है ठीक आगे हम लोग बात करेंगे separate आपका मद्यकाली महारत उसके बाद हम लोग प्रा आधूनिक का लग आधूनिक भारत ठीक तीनों को देख लेंगे तो चलिए हम लोग प्राचीन भारत को देख चुब यह दिसमें आज हमें बात करनी है मद्दकालीन भारत के इतिहास के बारे में याद रखिए यह भी आपकी रिविजन के पॉइंट विव से ही क्लास है तो आपकी इसके बाद केवल बश्तिया मद्दकालीन भारत के बाद आदनी भारत उसे कवर करने के बाद आपका खतम है आप लोगों को बस पढ़ना है मेरी तरफ से जितना था उतना मिल गया है आप लोगों को ठीक हो विस्तार से आपका पूरी NCEIT खतम करती है किरन सामान ग्यान बुक्स बहुत बढ़िया बुक्स है आपके लोगों की देख जाम कच्छू उटेगा उसे पढ़ने के बाद रियाद रखी क्विक रिवेजन की नाम से आपके लेलिष्ट भी सोची बनी हुई है तो उसी में सभी दले हुए मद्यकालीन भारतिये इत्यास तो सबसे पहले बात करते हैं भारत पर मुस्लिम आकमर देखते हैं भारत पर मुस्लिम आकमर पेगंबर हजरत मुध का जनम को हुआ? तो यह देखेंगे विलले 570-20 में मुहमद साहब की मित्ती हुई थी 632-20 में मुहमद साहब का जनम को हुआ? 570-20 माप करिए थोड़ा पैगंबर हजरत मुहम्मद का जनम 570 और मुहम्मद साहब की मित्ति उसाहित है च्छेसो बतीसी इसमी में हुए मक्का है साउधी अरब में मक्का कहा है साउधी अरब में हिंद भारत की जनता की संद्राब में हिंदू सब्धिक कत्रयोग किस ने किया था अरबोन है अरबोन है आप जानते हैं एक महासागर भी है हमारा कि जिसका नाम हमारे भारत की नाम पर हिंद महासागर भारत पर पहला मुसलिम आकमड हुआ 711 इस भी में भारत पर पहला मुसलिम आकमड का हुआ सास्थो ग्यारे इसमे महमज बिन कंषिम द्यॉर्य सिंद्गी विजय कीगी th appeals इनको याद रखना हैं इक कुश्टेंस आपके कई बात पूच ले से बहरत पर सरव बिन मुसलिम आकमरकारी थे अरब गजनी राजबंस का संस्ता बकता अलपत गीन ठीक है चंदेल सासक महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था विद्ध्याधर कौन विद्ध्याधर कफन एक कारण आर महम्मद महमूद गजनवी महमूद महमूद गजनवी का दरवारी इतियास कार कौन था उत्वी साहे नमा का लेकर के लिए पराजबंस के लिए आते थे फिरदोसी संबंदी था महमूद गजनवी के दरवारी महमूद गजनवी गजनी के साथ भारत में आने वाला पिसित दियास कार इवं मुसलिम विद्ध्वान को था अलवर्णी अलवर्णी भारत में आये था ग्यारवी सताब्दी में ग्यारवी सताब्दी इस्वी में अल आप देखेंगे कि इसमें वही questions लिए जा रहे हैं या तो पूछे जा चुके हैं या पूछने की पूरी संभाव नाया आँगेने बाली परिक्षाओं में इसलिए तो कहे रहा हूं कि आप 4-5 साल की questions पेपर उठा के देखिए जिस भी परिक्षा की आप इत्जाम की दयारी क महमूर गजशनभी ने मदेशिया का साथ क कि इस नहीं 1292 में उत्तर भारत को जीता था यह था सहाबुद्दीन मुहमुद्गौरी कहते हैं इसका पूरा नाम सहाबुद्दीन मुहमद्गौरी है उसके बाद मुहमद गौरी को सरभ कितम पराजित किया था भीम दुतिये आपका तराइन का पहला यूद्ध हुआ था इसमें मुहमद गौरी हारत था लेकिन दुतिय जो यूद्ध हुआ था तराइन का इसमें मुहमद गौरी जीता था और ये 1191 में पहला दूसरा 1192 मुहमद गौरी ने जैचंद को पराजित किया था इस चंदावर की यूद्ध मे 1194 में वह है योद जिसमें भारत में मुसलिम सक्ती स्था पित्वी तराइन का दूती है योद भारत पर आखमाण करने वाले बेक्तियों का सही क्रमे महमूद गजनभी, मुहमद गौरी चंगेज खां तैमूर सबसे पहले महमूद महमूद गजनभी, फिर मुहमद गौरी चंगेज खां तैमूर वह है मुसलिम सासक जिसके जिसके सिक्कों पर देवी लच्चमी के आकृती बनी ये था मुहमद गौरी भारत में मुहमद गौरी ने पित्थम अक्ता पिदान किया था कुतोबुद्दीन एवक को मुहमद गौरी जिसने बंगाल विहार पर विजय फ्राक्त की थी वक्तियाज खिली जी का दास्त अब बात कर लिते हैं दिल्ली सल्तनत इसमें बात करते हैं गुलामबंस गुलामबंस का संस्थाबा कौन था कुदोबुद्दीन एवक कौन था? कुदोबुद्दीन एवक दिल्ली सल्तनत का सल्तान जो लाट वक्स के नाम से जाना जाता थ है कुदोबुद्दीन एवक को क्यांकि आप जानें कि यह बहुत बड़ा दानी था समझ रहे हैं? इसलिए कुतुबुद्दीन एवक द्वारा बनवाएगा धाई दिन का जूपड़ा एक मस्चित थी, क्या थी? एक मस्चित थी, पिसे दिक कुतुम मीनार की निर्माड़े में एवगान दिया था, कुतुबुद्दीन एवक, हिल्दुतमिस और फिरोसाय तोगलक ने, यादर की इसम की दोड़ान, अस्य से गिरने के कारग चौगान खेलती समय. इल्दै को सल्तनतु के राध्धानी की रोह में इस्थापित किया था, इल्दुतमिस ने, इल्दुतमिस ने. इल्द्ति में दिल्दी का वयाएपिताम सुल्तान जिसने नेमित सिक्प्य जारी किया और दि दिल गुलाम का गुलाम कहा जाता है इल्टूतमिस को मध्यकालीन भारत की पितम महिला साची का रजिया सुल्तान रजिया सुल्तान मंगोल आकमाट चंगेज खान भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर आया था इल्टूतमिस के काल में मंगोल पितम बार सिंदू के तट पर देखे गए थी इल्दूतमिस के सासनकाल में चंगेज खान का मूल नाम था तैमू चिन इल्दूतमिस ने विहार में अपना पितम सुविदान नियुक्त किया था मलिक जानी को तो रजिया बेगम कुछ सत्ता से हटाने में करने में हाथ था तुरुकों का दिल्ली के सुल्दान बल्वन का पूरा नाम क्या था ग्यासुद्दीन बल्वन दिल्ली के सुल्दान बल्वन का क्या पूरा नाम था ग्यासुद्दीन बल्वन दिल्ली का हुए सु के विसह में कहा जाता है कि उस ने रख्त और लोही की नीती है अपनाई अ था बलवन ये कई बार पूंचे भी लिए आ गया है रख्त और लोही की नीती अपनाने बाला साउस्ट रक लागता बलवन कथन एक कारण आर कथन एक बलवन ने अपने सासन को सक्ति साली बनाए और सारी सत्ता अपने हाथ में केंदित कर लिए बिल्कुल सही है वह उत्तर पश्चिम सीमा को मंगोल आकमर से सुरक्चित करना चाहता था ए आर दोनों सही है लेकर आर की समचित व्याक्या आर नहीं करता है अपनी सत्ती को समयकित करने के बाद बलवन ने धार्म की जिल्ले इलाही की उपादी बारत में पेसे दिफासी ते वहार नौरोज का ओ आरम किया बलवन के ही समय से प्यार्म हुए तो बलवन के संदर्म में सत्कतन है उसने नयामत एक खुदाई की सिध्धान का पितिपादन किया था उसने तुर्कान एंचेहल गानी का प्रभाव समाक्त किया था उसने बंगाल के विदरों का दमन किया था नसरूद्दीम महिमूद ने उसे उल्गु खांकी उपादी भी दी थी, याद रखिए उल्गु खांकी, उल्गु खांकी, गर्बुक्ति सुर्ग की मस्जित की दिवार पर अपने सिलालिक में स्वें को खलीबा का सहाय कहा है, किसमें बलबने, फिर आप जानते हैं कि गुलाम बंस के बाद आता है, खिल खिल जी बंस के स्थापना इसी ने की थी, अलाउद्दीन खिल जी ने, ठीक है, मापकर ये जलालुद्दीन खिल जी ने की थी, वह सुल्तान जो नया धर्म चलाना चाहता था, किन्तु उलेवान लोगों ने बिरोद किया था, ये था अलाउद्दीन खिल जी, दिल्ली का स सिकन्दर सानी की उपादी अलौ दीन जलाल उद्दीन घिल जी पिस सहिनापती जिस की मंगोल के विरुद्द लड़्डियों मिती हुई टी जापन खान, जापर खान, रानी पदमनी का नाम अलाउद्दीन की चितोड विजय से जुड़ा जाता है, उनके पती का नाम था राणा रतन सीन, आप लोगोंने जो पर्माबत मुवी आई थी उसमें देखा भी होगा, देखे अच्छी मुवी आप लोग, इस तरह एक इतिय पर जो मुवी गंती होने देखा करेंगा, कथन ए, अलाउद्दीन के दच्छीड अभियान धन प्राप्ती की अभियान थी, बिल्कु सही है, कारण आद, यह दच्छीडी राज्यों को कब्जी में करना चाहता था, आर गला थे, यह सही है, अलाउद्दीन कील जी के अक्म है कि उसने भूमी करको उत्पादन की पचाफ की तीसर तक कर दिया था, यह था अलाउद्दीन कील जी, अलाउद्दीन कील जी के बार समद्ध में सही कतने, उसने ख्रष्ट जमीनों की 22 के अब बार जमीन की माल बुजारी पसूल की, उसने परांतों की गवर्नरों की अध परवार में लगे, वो इतकारीगरों को कम बेतन देना परता था, देना चाहिता था, आ गलत है, यह सही है, वैसोल था जिसने बाजार सुधार लाउद्दीन कील जी आप समझ रहे हैं, बाजार में भी सुधार लाउद्दीन कील जीने, मूल नेयंतर पदिती को पहली आरम की थी, अलाउद्दीन कील जी ने, घरी अत्वा ग्रहे कर लगाने वाला दिल्ली का पितम सुल्तान कौन था, हॉम टेक्स था, अलाउद्दीन कील जी, तेरे सो छे, इस भी की बाद अलाउद्दीन कील जी के समय में, दिल्ली के सुल्तान तथा मंगोलों की भी सिमा थ फिर आते हैं कि तुगलग बंस कौन तुगलग बंस अलाउद दिन की जी का वह सेनप अध्यक्ष जो तुगलग बंस का पितम सुल्टान बना इथा गाजी मलेक इसका एक तरह से संस्थापक भी है सबसे अधिक समय तक देश में राज किया तुगलग बंस की सुल्टानों दि मोहमद बिन तुगलग थीड़िवान अमीर कोई का नया विभाग सुल्टान द्वारा किया जया हूँँ अधि दिल्ली का सुल्टान जिसने एक पितक किर्सी विभाथ की स्थापना की और फसल चक की के योजिना बना थी. यह था मुहमद बिन तोगलग। मुहमद बिन तोगलग अपने राधनी दिल्ली से ले गया था, दॉलताबाद। भारत में सरो पितराम सांकितिक मुद्हा का पिचलन किया था. मुखमुद बिन तोगलगने कथन。 बितुत ने आध लिए तोगलग के साथ व्यापार में अभी व्यवयद्धी किलेस्वड सिख्खों की टोकन मुद्रा जारी करना चाहता था, R गलत है, A कथन है सही है और कारण गलत है, कथन A कारण R, मुहमद बिन मुहमद तोगलक की पितीक मुद्रा योगिना आसफल से दुई, बिल्गुर सही है, मुहमद तोगलक का मुद्रा मूर देश का यातरी, इवन बतूटा भारत आया था, मुहमद बिन तोगलक की सासन काल में, सल्तनत काल में डाक विवस्ता का विश्तित विवरण दिया है, इवन बतूटा ने, हुली तिवहर के सार्विने कुत्सव में भाग लेने, बालिदिली का पेथम सुल्तान था, कहा था कि सुल्तान को अपनी परजा से उपर जाको सुल्तान से मुक्ती मिल गई, ये मुहमद बिन तोगलक की संदर्म में कहा था, ओय सुल्तान जिसने बेरोजगारी को रोजगार दिलाय था, ये था फिरोज तोगलक, ऐसा सासा कभी चाहिए था, समझ रहे हैं आप लोग कि आप लोगों को धर्णा नहीं देना पड़ता, दिल्ली का ओए सुल्तान जिसने बेरोजगारों कि सहायतार, रोजगार का रहे की स्थाबना की थी, खरोज साय तोगलक ने, मुझे लगता है कि ये तो रट जाएगा, कभी पूचे जाएगा, आप बता देंगे कि आप प्रोज तोगलक ने, वय सुल्तान जिसके जिसके दर्वार में सबसे अधिक गुलाम थी, इता प्रोज तोगलक, मत्यकालिन भारतिये राजाओं के संद्रव में सही कतन है, बल्वन ने पहले एक अलग आरेज विभाग इस्तापित किया, ये सही है, अलाउतिन ने अपनी स अलग विभाग इस्ताविद किया था, इस अभी कतन आपकी विल्गोश सही है, अब देखिये, सिविल सर्वेस में आपको पूछ लेगा, मत्यकाली भारतिये राजाओं के संद्रव में सही कतन चुणना है आपको, एक दो, तीन, चार क्रम से दे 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 आप, और आपको न बनने, इस तरह से, या पुछ लेगा कि गोड़ों को दागने की पदेती सुरूं की थी, किस सासर ने, अलाउद दीन ने, इस तरह की बुश्यन्स बन जाए, सरक्टितम लोग निर्माड विभाग की स्तापना की थी, फिरोज सही तोगलत ने, दिल्ली का हुए सुल्तान ज जिसने ब्रह्मनों पर जजिया लगाए था, यह था फिरोज तोगलत मुहमद बिन तोगलत, फिरोज तोगलत, सिकंदलो थी सेर साहा सूरी मैसे वह सुल्तान जिसने फ Mythical की गुड़वत श़ताने के लिए उपाय किये थी, तो ये था फिरोज तोगलत तोपरा मेरट से दो असोग स्थम लेए दिली लाया था, ये फिरोग सानथ तोगलत लाया था, तोपरा और मेरट से, असोग की, टिक है? दिली का उल सुद्दान जिसने इस उदेश से एक अनवाद विबाद की स्थापना की कि उसने उससे दोनों संप्धाय की लोगों में एक दूसरे के विचारों की समझ बेहतर हो दकी फिरोश तोगलक ने इसने फिरोश तोगलक ने राज़ी की खरच पर हज की विवस्था करन साथक था नसीर उत दीन मह्मूद वह साथक जिसके ससंकाल में ने भारत पर आखमन किया था नसरुदीन मह्मूद भिसमाई, तैमूर लंग ने भारत पर आखमन करिया था था 1278 में पर भारत महराज इस्तापित हुआ, सियद बस एक बात और आपको बता दूए आपो अप संस्किति को कोई खतम नहीं कर पाया हमारे जो संस्कार भाई उन्हें कोई खतम नहीं कर पाया लेकिन 1947 से अभी तरक के योग में आप लोग देखिए कितना हमारी संस्किति को ठेस पहुंचा जितना हमारे अंग्रेजों मुसलिम सास को ने हमारी संस्किति को धक्का नहीं दिय उतना आने वाले हमारी पेड़ी एक तरह बीडिया ने कुछ आपकी जो बॉलीवुड मूवी आए और आपकी कुछ चंद निताओं अपने मतलब के लिए हमारी पूरी संस्किती को एक तरह से ठेस पहुंचा है आप कहीं भी देखिए आपके संसकार वो जो भारत की आत्मा है रहत खे वो दिखाए नहीं देगी आपको समझ रहे हैं जिसके लिए बहारत आकी जाना जाता था कहां जालता है कोई कभी कह सब्ढ़ के वो भारत तो रहेगा लेकिन भारत की आत्मा नहीं रही है कि जामते है लिए इंसान में आत्मा नाह Celtic Galuts कहोई मतलब नहीं वह अपन मूऊज के थे लोधी सा सकते ही। कौन थे लोधी साथ diesen, बेली की राजगादी पर अफगान शाकizada सो वह ते बहलोल लोधी, बहलोल खान लोधी 1459곡 में यही लोधी की स्फ़वन कौन से तक सबसे पहले यही आता है, यही लोधी बैस्ट की स्थापना कॉ landlords करता है 그 cuando सेकंदर लोधी 14 सुनवासी से 15 सत्रे इब्राहिम लोधी 15 सत्रे से 15 सब्सक्राइब आप जाते हैं पानीपाउत का पितम वियुद बावग और इसके इब्राहिम लोधी के वीच हुगा था उसके बाद आप जानेगे कि लोधी बंस खत्म हो जाता है महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोधी को बरास्त किया था खत्म हो जाता है वह मद्द यूगीन सुल्टान के से आगरा सहर की निव डालने उसे सल्तनत की राध्यानी बनाने का स्रेज आता है एस सिकंदर लोधी को गुल रुखि उप नाम से अपने कवीताओं की रचना किये सिकंदर लोधी हैं अने के ऊपर कर समात करने के जाना जाता है सिकंदर लोधी को सेकंदर इल्दिन दिली अब बात कर लिती हैं विजय नगर किस ने की थी? अपनी मदरा विजय किती में अपने पती कि विजय अभियानों का वैडन करने वाली कभी इती को थी? गंगा देवी, विच्छेज नगय का वह पहला राज सासक जिसने बहमनियों से गवास वो छीना था, ये था हरियर सेकेंड, खौन था हरियर सेकेंड? सही गत ने नर्सिंग, नर्सिंग सालोव ने संगम बंस का अंत किया और उसने राज सिंगासन चीन कर सालोव बंस आरम किया, बिल्कुल सही है बी नर्सिंग ने अंतिम सालोव सासक को गद्धी से उतारकर राज सिंगासन चीना, बिल्कुल सही है बी नरसिंग की उत्तरवर्ती उनके अनोज किष्ण देव राय थी बिल्कुल सही है किष्ण देव राय की उत्तरवर्ती उनके अध्भाई अध्यूद देव राय थी बिल्कुल सही है विजय नगर की राजा किष्ण देव राय ने गोलकुंडा का योद्ध जिस राजा की साथ लडाता हुए है कुली कुटुप साह्य किष्ण देव राय की दरबार में अश्ट दिग्ष थी आठ तेलगु कभी आठ तेलगु कभी वह जिसे आधंद भोज भी कहा लाता है कौन किष्ण देव राय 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 किष्ण दे किष्ण देवराय के सासंकारव। अबदुल रज्जाक विजैनगर आये था, देवराय सेकंड के राजिकालने में। निकोली कोटी, निकोलू कॉंटी, इतली का यक क्या तरी था जिसने देवराय पिठम की समय की समय को आश्रय पर आप था विजय नगर राज्याओं का विजय नगर समराज की विद्धिय विवस्ता का मुक्विसेस्ता थी भूराजुस विजय नगर की सासर किर्ण देव के कराधान विवस्ता को से संभन्दी सही कतन है बोमी की गुडवत्ता के आधार पर भूराजस की दर नियत होनती है होती थी कारखानों की निजी स्वामी एक उद्धोगी कर देती थे यह वी आपका विल्कुल सही है वैस्थान जहां की खंधर विजयनगर की प्राचिन रात्थानी का पिती निदित करते हैं यह है हम्पी विजयनगर का सासर जिसने चीन के सम्भाट के पास अपना राध्यूद भी था था यह बुका पित्म ने पिसित्ध बिजर बिठल मंदी जिसके 56 तक्षित संगीत में स्वय निकालते हैं वह आवर्शित हैं हम्पी में कहां हम्पी में दिली सल्तनत पिसासन दिली सल्तनत के व विल्डी से भी डारेक्ट कुष्टेंस बनते रहे हैं यहाजकार वर्णी ने दिल्ली के सुल्टानों के अधीन भारत में सासन को बास्तों में इसलामी नहीं माना क्योंकि अधिकतर और आवादी इसलाम का अनुतराण नहीं करती थी अधिकांस अमीर भा सुद्दान थे तरोग बढ़के किसरोक बढ़के दिवान अे वंद्गान थिरोष्ट उगलत दिवान — मुस्त्खराज अलष्टिन, दिवान अ कोई मोहमद तोगलत दिवान अरज बलमान ये भी आपका दीवान ए मुस्त्खराज अलाउद्दीन के लिए राजस विभाग, दीवान ए अमीर कोई, मुहमद बिन तुगलक्त किरसी विभाग से समधित था, दीवान ए खेरात धरोज तुगलक्त दान विभाग से, दीवान ए रियासत अलाउद्दीन के लिए बाजार आँज दिवान आरज सेना भीहार से समद्धीद। दीवाने इंसा सरकारी पत्त विभार से समद्धीद। दीवाने वजारत । वह राजवन्स जिसके इंतरगत बिजारत का । हुदकस हुआ तोगलक राजवन्स की स्वाई बहुमी उत्पात पर लगने वाले कर को एंगीत करता है थराज उस मुक्तली बारत का मद्दकालीन सासक जिसने एकता विवस्ता प्यारम की थी इलतुत मिसने सल्तनत काल में भुराजस का सरविच ग्रामीर अधिकारी था चौधरी चौधरी सरकर लगाया जाता था सिचाहई पर जवावित संगमंद था राजर कानूल से ठोगस के こि सब्स एक उसलामी कानूल सल्तनत काल में ठबाजील कर्ज़ाय नियंद अत्रिक राशी सल्टनक काल की तो प्रमु कमदनाय कों थी जीतल और टंका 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 नामख चांदी का सिkkha चलाए गया था एकलत मिस्ञे सल्टनक काल के सिkkhe टंका ससगर्णी और जीतल थे चांदी और तामापी भगदाद की अन्तिम waterfall in magical दिल्ली सल्टवनित की कलावर सायत को अलाई दर्वाजा की निर्मार किस ने करवाए था अलाऊदीन खिलिगी ने अलाऊदीन तो ने नहीं दिया ता जाते हैंं कि इवख ने उसकी नहीं ही रखी, थी कोई सुच्पान कोटव मीनार के पांचवी निर्मार कराया था यह ता पिरो साय तो opposition भारत में पुथाद मु segment कर देम सुद्रे में नो के शुद्राम का साधु टिर्मार का समेरत मरत करें इस वरफा कि एक तै कि आए अधा है को नवहों के निर्माड का सही कालक्रम है, खुतम मीनार, तबलाकाबाद, लोधी गाईडन, फत्यपूर शिकरी, केर्वटी स्थम प्रसस्ती के रचेता थी अभी कभी, अभी कभी, चित्वोर का केर्वती स्थम निर्मित हुआ है, राणा कॉम्मा के सासन कालम, यह इस्थापत दिल्ली, कुबबत, अलिसलाम, जौनपुर, अटाला मस्चिद, मौलाना, जहाजमेर, गुलबरगा, जामा मस्चिद, देवास्तु सेली, समध्राजमाद, महराब की निचली सतयबर, कमलकली की जहलल, खिलजी, अश्टबुजी ये मकवरों का उदय, तुगलग के समय, इस्त सरकी के समय, राजवांसों से सम्मन देते, अब सायत भी देख लेते हैं, दिल्ली सल्तनर का, किताब उल हिंद, रचना के पिसद लेकक का नाम है, अलोवर्नी, कई बात पूछी जा चुकी है, किताब उल हिंद, रचना के पिसद लेकक का नाम क्या है, अलोवर्नी, तूतिय अमीर कुसरों का जनम हुआ था कासगंज के पट्याली में स्वयम को हिंदुस्तान का तोता कहा अमीर कुसरों ने अग्र गामी की भून का नभाई खड़ी बोली की विकास में दिल्ली के साथ सुद्दानों का सासंखाल दिखा था अमीर कुसरों और सेख ने जामुद्दीन ओलिया ने इससे कभी अमीर कुसरों दरवार में रहें अलावत दिन कीजिएगे अमीर कुसरों एक थे कभी इतियासकार और संगी तक है नई फार्सी कापसली सबक ए हिंदी वे हिंदुस्तानी से ली के जनमदाता थे अमीर कुसरों अमीर खुसरो मलिक मुहमद जार्शी कबीर तथा अब्दुर्रहीम खाना मैसे वह जिसने हिंदी खड़ी बोली का जनक माना जाता है अमीर खुसरो को भारत में कब्बाली से जाने जाने वाली संगीस सेली के प्यारंबी रोप्स के आरम करता अमेरिक खुसरो थे यह वी कथन आपका सही है तब काते नसीरी का लेकता मिन्हाज मिन्हाज उस सिराज अर्वी फार्सी तुर्की और उर्दु भासाओं में सिरुए भास है जिसे दिल्ली सुल्तानों ने सरक्षन पिदान किया था तो यह है फार्सी भासा कौन सी फार्सी भासा है अपर भरंस सब्द का प्रियोक मद्दकाली संस के गरंथों में होता है कुछ आधुनिक भारति यह भासाओं के आरंबिक रूपों को एंगित करने के लिए सूची एक सूची दो ज्याउतीन वर्नी तारीके प्रोसाई हसन निजामी ताजुल मासीर मिनहाज उस सिराज तबकात ए नासिरी याहिया बिन अहमद तारीके मुबारक साहिए सुमलेत करना है तारीके हिंद अल सितार में से वह संगीत वात जिसे हिंदो मुस्लिम गान बात्तों का सवस्जिष्ण मिस्णन माला है इस सितार संगीत ए अदनत तबला का विचलन किया गय अमीर कुसरोने किसने अमीर कुसरोने जैचंद गहडवाल पितवी राचवान राडा कुमबा ओमान से हिंग में से वह है राजपूत राजा जो संगीत पर एक पुस्तक के लेखक की रूम में जाना जाता है तो राणा कुम्मा कौन राणा कुम्मा नाब हो गया उग्रनत हो गया संगीत राणा कुम्मा संगीत राज की नाम सी कासीना सास्तरी अप्पा तुभासी राग चंदिका पॉन्डरी, फिट्थल, रागमाला, किष्णानन्द व्यास, राग कल्प दुम दिल्ली का वो सुल्तान जिसने अपना संस्मान लिखा था यह था फिरोसाय तुगलग अब दिल्ली सल्दनत के बारे में और कुछ पॉइंट दिये गए, उन्हें भी दिख लिए थे, भारत में पोलो खेल का पिचलन किया तुर्कों ने, भारत में पोलो खेलों का पिचलन किसने किया था, तुर्कों ने, सूची एक सूची दो, रोस तोगलग, नहरों का निर्मा देवतुता, टेवर्नियर, मनुवी, ये सभी, ठीक, दस्तार बंदान कहलाती थी, उलेमा, सासक का सही किरम है, रजिया सुल्तान, अलाउदिन किल जी, अकबर, ठीक, बहादूर साय, गुजराद, चांद वीवी, वीजापुर, रजिया सुल्तान, दिल्ली, बाज बहादूर मालवासी संबंदित थे, गठनाओ का सही किरम है, कुतुम मीनार का निमाट, फ्रोष्तोगलक की बित्यू, पुर्दगालियों का भारत आगमन, किष्ने देवराय का सासन, आप जानते हैं कि पुर्दगाली हमारे दिश में सबसे पहले आये थे, और आप देखते हैं कि सब सबसे बाद में गई, समझ रहे हैं, सबसे एक तरह से लंबी समय तक यहीं रुकी, आप देखते हैं, उननीस सो साट एक सट में कुछ छोड़ कर गए हमारे भारत को, कुछ पुर्दगाली तो, तब तक जमाए रहे हैं आपना हग, अपने लगवक टीस वर्स के व्यापक य सबसे बड़ा वह यात्री, जिसका बड़न ऊपर के आउतरन में है, यह इबन बतुता, एक तरह से इबन बतुता के बारे में यह पूरा कथन कहा गया है, किसने देवराय, आमुक्त मालयत, महिंत पर्मन, मत बिलास, भैसन, भोज देव, सम रांगण सूत, सूत दार, सौमे जिसकी शुरुआत राजपुतों के समय हुई थी, जोहर पे था, मालगदर बसू, हैमचंद सूरी, पारसाइदी, सार्थी और सायन, जैसे मद्यकालीन, वित्वान, लेखोंगों में जो जेंदरम का अनवाई था, हैमचंद सूरी, कौन? हैमचंद सूरी था, ठीक है, पढ़ दिए आपके काम है कही है, फिलासी का युद कब हुआ था, सत्तरह सो संत्यापन इस भी में, और कलिंका, ये आपका सत्त, दोसो एकसट ईसापूर में हुआ, याद रखिए बीसी में, हल्दी घाटी का युद, फंद्रह सो चैत्रमें, तराइन का युद, ग्यारे स 1191 में, दूसरा 1192 में, ठीक, सूची और सूची तो, अकबर, आइन एद दह साला, मुहमत तुगलग, इतीक मुद्रा, इल्तुत्मिस, चहल गानी अमीर, सेसाय, सडक याजम, तेरे भी और चौदे भी सताप्दियों में भारतिय किर्षक खेती नहीं करता था, मक्का की, किस जौनपुर्णगर किसकी याद में बनाए गया था, मुहमत बिन तुगलग की, जौनपुर्णगर की इस्थापना की थी, फ्रोह साय तुगलग ने, सरकी सुल्दानों की साहसंद काला में, पूर्प का सिराज कहा जाता था, जौनपुर को, कस्मीर का सासक जो कस्मीर का जिया कर समाप्त किया था, जैन उल अवेदीन, जैन उल अवेदीन द्वारा पूरी की गई, कस्मीर की जावा मस्जित की प्रभावकरी विसिस्ता में सामिल थे, बुर्ज बॉद पगोडाओ, पगोडाओ का किस से समान, फार्ची सहली, मुनी संदर सूरी ना था, तिला भ हमाचलपिधी दुरगर्द, यह जम्मू कस्मी, जम्मू में, कुलूत, कुलू हमाचलपिधी तिस में, ठेक है, बहमनी समराज की स्थापना किसने की थी? अलाउत्दीन हसन्ने बहमनी राज की स्थापना हुई थी 1347 में यानि की 1414 भी सदी में बहमनी राज की पितम राजदानी थी गुलबर्ग सूची एक सूची दो आदिल साही, विजापुर मुसलिम साथकों में हुआ है जिसे उसकी धारम निर्पेक्षिता में आस्था के कारण उसकी मुसलिम प्रजा जगदगूरु कहकर पुकारती दे इबराहिम आदिल साही अकवर की निजाम साही वंस का अंत्वा एहमद नगर के मुगल समराज में मिलाकर हुसेन साही को आजीवन कारावास दिया गया था बाज बहादुर मालवा कुतोप साही गोलकुंडा सुल्दान मुहन मुमत मुजप्पर साही गुजराद इसुब आदिल साही बीजापुर गोलकुंडा को वर्तमान में कहा जाता है हैदरवाद हैदराबाद काक्तिय बारंगल होईसल द्वारसमुद यादव, देवगुरी, पांड, मदूरा द्वारसमुद राजधानी थी होईसल राजमंसकी होईसल इसमारक पाये जाते हैं हलेवेड और बेलूर में होईसलों की प्राचिन राथानी द्वारसमुद्र का वर्थ मानना में हलेविट। वह इस मारक जिसमें वह गुम्मत जो संसार की विसालतम गुम्मदों में से एक है। यह गोल गुम्मत दीजापुड। इस मारक हो गए आपके। इस सासक हो गए। दोहरा गुम्मत सिकंदर लोदी, अश्टपुजी ए मकवरा सेसाय, सत्य महरावी मकवरा बलवन, गोल गुम्मत मुहम्मद आदिल साय, गुजरी महल बनवाये था किसने? मानसी ने, दच्छे भारत की पुलीगार थी, हौन थी, छित्रिय पसासकिय और रेन नियंतक। ठीग? आप जान लेखते हैं भक्ति और सूफी अंदोलन से, क्योंकि इस तरहीं आप देखते हैं, कई कुष्टन से बन जाते हैं, आप लोग हमें यसा देखते रहते हैं, भक्ति अंदोलन का प्यारम किया था किसने? अल्वार संतों paint Whatsay, अल्वार संतों द्वारत को. भक्ति संस् पानी सरीर के लिए बहुत अच्छा होता है आप लोग जब भी सुबह उठा करिए कम से कम 500 से 1000 ग्राम यानि कि कहने का मतलब कितना एक लीटर 500 श्रीक है आदा किलो भी कह देते हैं आदा लीटर वुद्ध और मीरवाई कि जीवन दर्शन में मुख साम में था संसार दुख मैं कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति से उसका धर्म संपताय या ज्याति ना पूचो येकतन किसने कहा था रामानंद मुझे सभी भक्ती संतों के मत एक समान विशिष्टा थी उन्होंने अपने वापी को उसी भासा में लिखा जिसे उनके भक्त समझती थे इससे ये आसानी होती थी कि आप समझे कि सामने वाले समझ भी जाया करते थे अब आप सोचे कि आप ऐसे चित में जाएए जहां कि लोग अंगरेजी नहीं चानते हो और आप अंगरेजी में वाँ कुछ भी लिखे उन लोगों को थोड़ी समझ में आएगा आप लोगों को वाँ कॉमन भासा चुन्नी होगी जो सब के लिए सब को आती हो समझ रहे हैं मद्ययोगीन भारत के धार्मी कितिहास के संद्र में सूपी संद जिस तरह ये आचनन का निर्वाह करते थे बेहें ध्यान साधना, स्वास नेमन, एकांध में कठोर योगी ब्यायन सरोलताओं में अध्यात्मिक हरसो नमाद उत्पन करने के लिए पविद गीतों का गायन कामरूप में ब्यष्णावधरम को लोपिये बनाये संकर देवने किसने संकर देवने असम एवं कूज बिहार में ब्यष्णावधरम का प्रवर्थक किया संकर देवने किसने संकर देवने रामानोज्याचार संबंदित थे विश्रिष्टा द्वेत से सुद्ध आदुएदवाद का पिती बादन किया था बल्लवाचार में महापिर्भू बल्लवाचार की जनमस्तली है चंपारन बिहार चंपारन सत्यागे आप लोग सुनते हैं न 1977 गांदी जी वही है आदुएदवाद संकराचार बिशेष्टा दोइदवाद रामानुज दोइदवाद माधवचार और दोइदा दोइदवाद इननमार का चार बीजड कवीर के उपदेसों का एक संकलन है पुष्टिमार के दरसन को बल्लवाचार ने पिती पादित किया था दादु कभीर रामानंद तोलसी दास में से वय भक्ती संथ जिसने अपने संदिश के परचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था रामानंद। अलोग दास एक संद कभी थे कड़ा के संग गासी राम के पिताजी का नाम क्या था महेंगू महेलगू ठीक है आगे चलते हैं सही कालकरम है कालनकरम संकराचार रामानुच चेतन भक्ती संथों का सही कालकरम है कभीर रामानुच के अनुचाई अनुयाईयों को कहा जाता है बेशनौव क्या कहते हैं बेशनौव अमरसर नवा ननकाना और नादेर में से वह स्थान जो गुरू नारक का जनब इस थल था यह ननकाना है क्या है ननकाना है वह सासन में गुरू नानक देव ने सिक्धरम की स्थापना की थी सिकंदर लोदी इस और केवल मनुस के सदगुड को पहचानता है और उसकी जाती नहीं पूछता आगामी दुनिया में कोई जाती नहीं होगी यह ऐसे दना ननक का था किसका ननक साहब का था लेकिन अभी तो नहीं दिखाई दे रहा है आंगे देखिए क्या होता है अभी तो आप देख र में हिंदो मुस्लिम उची जाती थर नीचे जाती इस तरह से बटे रहेंगे एक दूसरे से लड़ते रहेंगे पिसे दभक्ती कवीरती मीरा के पती का नाप था राज्कमार भोजराज राग्गोविंद के रचनाकार है मीरा भाई दिएगए संतों का सही करम है काल करम आप देखेंगे नाम देव, कबीर, नानक, मीरा बाई, चैतन मीरा बाई नामक और बल्लवाचार में से हुआ है जो इसलाम से पिरवावित था नाम देव, वह है जो उस समय उपदेश देता था, जब लोधीवन्स का पतन हुआ था, अबावर सत्तरोड हुआ था, गुरू नानक, नाम देव, दर्ची, कबीर, जुलाहा, रवीदास, मोची, सेना, नाई, चैतन वहाँ पिरवू सम्मर्दे, वैश्न व संबदाय से, तुलसीदास समकालिन थी, अकबर, तथा जहार ये के, समय, रामचलित मानस नावक गरंद की रचेता है, तुलसीदास जी, गीता वली, कभीता वली, विन्यपत्ति का, साहित रतन में से हुए रचना, जो संब तुलसीदास की नहीं है, तो साहित रतन नहीं है, बातिक गीता वली, कभीता वली, विन्यपत्ति का इनीग ये है, तुलसीदास की, ठील, बरकरी समपदाय का संब था, नामदेव, भक्त तुकाराम, जिस मोगल सम पुंबदिन सेक मुईनुद्धिन कवघ्तियार कि शेख नजामुद्दीन ओलिया और सेख सलीम चिस्ती सूफी संतों में से हुआ है जो सरपितम अजमेर में बस गए थे तो यह थे सेख मुईनुद्दीन चिस्ती सेख मुईनुद्दीन, सेख ज्याउदीन, अबुल जीवा, ख्वाजा अबु अबदाल एवं ख्वाजा बहाउद्दीन, मैंसे वह जो सोपी बाद की चिस्तियां साखा कर संस्ताफक थे ख्वाजा अबु अबदाल, ख्वाजा मुईनुद्दीन चिस्ती सिस्ती ख्वाजा उस्मान हरुनी के कतन 1 बारत में सूप्यों की चिस्ती धरमसंग का पिवर्द तक और सिर्व तर्मुक बेखती है क्वाजा मुईनुन दिन चिस्ती विल्कुस है चिस्ती धरम संगम ने अपना नाम अजमेर में इस ते ग्राम चिस्ती से लिया था गलत है तो ए सही है इसमें आर बिल्कुल गलत है वह ए सोपी संत है जिसकी मानता थी कि भक्ती संगीत इस्वर के नेकेट पहुचने का एक साधन है तो यह था मुहिनुद्दीन चिस्ती ख्वाजास को तो बुद्दीन वक्तियार का की सेख अब्दुल जिलानी और सेख मुहिनुद्दीन तता सेख निजमुद्दीन ओलिया में से वह जो चिस्ती सिल्सिले से शम्मिद्द नहीं जुडा था सेख अब्दुल जिलानी भारत का साधी कहा जाता है अमीर हसन को जलाल तो वल्या ने बैंट करने से इंकार कर दिया था तो अला उद्थीन मेलने के बिलने से इंकार कर दिया तो वैसोपी संद जो महमोवल महमोब निलाही का एलाधा था सिख निजाउमुद्दीन ऑधिया सिख फरीद का सराभादिक ख्याती लफदिन सिणs इसने दिल्ली के साथ सुलतानों का सासन दिखा था निजामुदीन सेख मौंब्मद चिस्ति हुद्उपुद्दीन भक्तियार्का की फरिदेवीन गंज एसंद सकर सेख निजामुदीन ओलिया में सिवफ़ई अ सूथी संत जिसके गिचारों को सिक्खों के धर्म गिरंद आदी गरंद में संकलित किया गया था फरुद्दीन गजे संकर पिसेद संत सलीम चिस्ती रहते हैं फदेपुर सिकरी में सेख उल हिंद की पदवी पिदान की गीती सेख सलीम चिस्ती को ख्वाजा मुद्दिन चिस्ती चिस्तिया और सेख एहमद सरहिंदी नक्सबन दिया दारसिको कादीरिया सेख साहवद्नी सुहरा अवार दिया ठीक है इससे जोड़े हुए थी भारती इतिहास में सूफी वाद के संदर में सही कतने सेख एमद सरहिंदी अकबर एवं जहांगीरी का समकालीन था बिल्कु सही है सेख नसरुद्दीन चिराग दिल्ली सेख निजामुद्दीन ओलिया का सिस्त था बिल्कु सही है अकबर सेख सलीम चिस्ती का समकालीन था भारत में सूफियों की कादिरी पदेती सबसे पहले सेख निजाम, नियामतुला और मखधो मुहमद जिलानी द्वारा लागोगी गई यह भी सही है पेंसे वह जो सुपी थे निजामुद्दिन ओलिया और मुईनुद्दिन किस्ति दोनों थे चिस्तियास सुहिरा वर्दिय है कदरिया नक्सभंदिय सुफी वात के सिद्थनों में वह जो संगीद के विरूत था साहे मुहमदगोस साहे अब्दुल अजीज Luther Thunder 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 Socie किसने को ओलिया की रूमे माना है यह साय मुहम्मद गौस उलेमा खानकाय सेख समा में से वह जिसका समन सूफी वात से नहीं है तो यह था उलेमा किसने जीवन परक प्रेम बाठिया काविकी रचनकी थी रस खान में बलवाचा, चेतन, गुरु नानक और अमीर खुसरों में से हुआ जो भक्ती आंदुलन से जुड़ात नहीं है तो अमीर खुसरों नहीं है ठीक है बाब की बलवाचा, चेतन, गुरु नानकी सभी जुड़े हुए थी बारे मासा की रचना की थी मलिक मुहमद जाक्षी ने, फिती वर्स पिसिद्ध सोपी संद्ध हाजी वारिस अली साही की मजार पर मेला लगता है देवा सरीम में, कहां? देवा सरीम में, क्रैष्ट का जनम हुआ था, बेत लेहम में, ठीक है? इस तक तेवार की पीछी का उनर जीवित हुई है, वह इसाई संद्ध जो पस्सु बक्चियों से प्रेम के लिए बिक्यात है, यह असीसी के संद्ध फ्रांसिस, इसाईयों की गोड़ फ्राइडे मनाया जाता है, इसा मसी को सूली पर चड़ाय जाने की याद में, ठीक है? यह आपके मुगल बंस से यानि की मुगल बंस से समदीत कुछ पॉइंट दिये गए, मद्दकालीन भारत के मुगल सासक वस्तुता थे चगताई तुरुक, चगताई तुरुक, बावर को सरे पोल के योध में पराजित किया था, सेवानी खानना है, ठीक है? पानी पत का पिता में योध हुआ था, ब पहला 51526, दूसरा 1556, तीसरा 1761, ठीक है? पानी पत की योध में बावर की जीत का मुख कारण क्या है? उसकी सेहन कुसलता, पानी पत का पितम योध, खानबा का योध, पिलासी का योध, और पानी पत का तीसरा योध में वह योध, जिसमें एक पक्च द्वारा था, पितम एक तोप खाना इसका में कारण था, एक बात और आप लोग उसे कह देता हूं, कि अगर मुझसे कहीं गलती हो जाती है, किसी का अंसर बताने में गलती किसी भी तरह की, तो आप नीचे से भार कर लिख दिया करिएगा, ठीक है? यही सोच लिए करिए, मैं भी इंसान हो, गल 1527, घागरा के युद 1539, चंदेरी का युद 1528, यह आपका सिविल सर्विस, इस्टेट PCS में कई बार कुश्चन्स पूछ लिए यह लगाने के लिए आ जाता है, एक रम में, और एक अबजेक्टिव कुश्चन्स भी आपके बन जाते हैं, तो पिथम पानी, यह सभी 1529, एक और कह देती हैं, पानी, खाना खा, चल घर, इस तरह से भी लट्स याद रख सकते हैं, देखिए किसी भी तरह से आपको याद रखना चाहिए, मुझे तो लगता है, आप कुछ भी कर सकते हैं, पानी पी, खाना खा, चल, चंदेरी, और घर, बाबर के भारत में आने की फलसरो, इस चेत में तेमूरी, तेमूरी राजवन्स इस्थापित हुआ, पानी पत का पितम, पानी पत का यूद, खानबा का यूद, और चंदेरी का यूद में से हुआ है, जिसमें बाबर ने जिहाद की गोशना की थी, खानबा की यूद में, मेवाड का राजा जिसे 1527 में खानवा की उत्त में बावर नहराय था, राणा सागा, किसे राणा सागा गोराय था, बावर का मुगल सासर बन्यवत पर जहरुद्दीन मुहमद ने नाम रखा था बावर, बावर ने सरपितम पादसाय की पदविधारन की थी काबूल में, किसमें काबूल में, बावर पहुतीर मुहम्मद बावर से, ठीक है, बावर ने अपने बावर नामा में जिन हिंदू राज का उलिख किया, वह मेवार और विजयनगर, कथन ए बावर नामा तुर्की में लिखा, कारन आर, तुर्की-मुगल दर्वार की राजा भासा थी, तो ए सही है, लेकिन आर अब यह आपने देखा अभी जाकर नेड़ा हुगा है, मीर वाकिने, हुमायू और सेजसाएं, कामरान, उस्मान और अस्करी हिंदाल में से हुए जो हुमायू भाही नहीं था, उस्मान नहीं था, ठीक है, हुमायू द्वारा लड़े गए चार पिरमों कियोत्तों को कतिती अ अनुसार सही करमे, दोरा है चोसा, चोसा का युद बोलती है, कनोच, दोरा है फिर चोसा, कनोच और सरहिंद, याद रखिए हुमायू एक तरह से कहिए कि बहुत इसने अपने पहली भाईयों से युद करता रहा, फिर वो ये जूचता ही रहा जिंदी ही पर अपने, और ज जूचता ही जूचता मर गया, फरीज जो बाद में सेसा सूरी बना, से ने सिक्षा पराप्त की जौनपूर से, बलवन अलाउदिन के लिए इबराहिम लोधी और सेड साहिब मद्यवीन सासकों में वह जो उच्छ सित था सेसा सूरी, बहलो लोधी सिकंदर लोधी सेसा सूर चांदी, सेसा सूरी द्वारा किये गए सुधारों में समले थे, राजस्य सुधार, पिसासनिक सुधार, सैनिक सुधार, करंसी परणाली में सुधार, एस अभी आपकी सेसा सूरी द्वारा किये गए सुधार थे, दिल्ली सल्तिनत के पराभव के उपरांत, वैसासक जिसके द्वारा स्वर्ड मुद्रा का सरव्रिथम पिसलन किया गए था हुमायू के, हुमायू ने चोनार दूरप पर पिथम बार आत्मत किया था 1532 में, कब 1532 में, अपने बादसाय पती के लिए मगमरी का निर्मान करवाया था हाजी बेगम ने, किसने हाजी बेगम ने, चांदी क मित्टी हुई थी कलिंजर में कलिंजर के घिरे में मत एक मुठी बादरी की चक्र में मैंने अपना समराज खो दिया ये कतन किसने खाथा सेसाय सुरी ने सेसाय का मकवरा कहाई सासाराम भिहार में एग भी कई बार बन चुका है सेघ्षायक मैं अकभरा क्या है शायसे साहया ने निर्माड करवाए over दिल्ली के किला एक वहना मष्चित निछीद का दिल्ली में कुराणा किलावी भावनव का निर्माड किया था सेघ्षाय ने करस्कों की साहता के लिए जिस मद्यकालीन भारती साइसकों ने पक्ता एवं काभुलियत की विवस्ता कार्म की थी वह सेजसाइब काभुल लाहोर सरहिंद काला नौर में से वह स्थान जहां पर अकभर को मायू की विद्धियू की सूचना मिलने पर राजिगत्दी पर बैठाये गया था तो यह था काला नौर में उहीं इसका एक तरह से अभी राज अभी से कर दिया गया था हल्दी घाटी की योद के पीछे अकभर का मुख उद्देश था राणा पिताप को अपने अधीन लाना हल्दी घाटी का योद कब हुआ था 1576 में हल्दी घाटी की योद में महराणा पिताप की सेना पती थे हकीम खान अक्वर ने सरफितम व्यवाहिक संबंद राजपूतों के जिस ग्रह से इस्थापित किये थे वह इता कच्वाहों से इसासर क्या किया करते थे हर कौसिस इनकी संभाव कौसिस रहती थी अपना विस्थार करने में उसका बैरम खान बाज बहादूर और पीर मुवब्मध खान में इसी अकपर में सुआम मा रहा था एक अरजपूत आज जिसने अकवर की संफिरवद्वता सुआम श्विकार नहीं की थी तो इसमेवाड क्या था मेवाड़ ठेकर वह राजपूत सासर जिसने मुग्णों के व करने वाली दुर्गावती रानी थी मंडला अत्वा गौडवाना थी ठीक है अकबर को राष्टी ये समराख सिद्ध करने में सहायक स्तत्त थे पिसास की एकता और कानून की एक रूपता सांस्किते एकता का पिर्दन और उसकी धार्मिक नीथी अकबर की लोगपेजिता के का अकबर और अरंग्यव बास्ताओं में से हुआ है जिसको प्रबुद्ध निर्मकुस कहा सकता है अकबर को अकबर का शासन और शेत्रों को जीतने के लिए अपनी पिसासनिक व्योस्ता के लिए नियायक पिसासन के लिए अकबर के सासन काल में पूर्णर गठ केंद्रिय विसासनते कें अंतरगश सेनिक विवाव का परमोग था मीर बक्सी अकबर काली इसेन वेवस्ता आधारी थी मनसबदारी अकबर द्वारा दिवान का फूर रूपिड दर्जा दिया जाना वाला प्रिथम बेखती था मुझभफर खान तुरुवती अकबर ने जिस मनसबदारी पिनाली को लाओ किया हुए उधाल ली गई थी मंगोलिया में पिछली पिनाली से कथन एक कारणा अकबर की कारण में हर दस गोर्षवार सेनिकों के लिए मनसबदारी को 20 गोडों का रखाओ करना पड़ता था बिल्कु सही है गोडों को यात्रा में आराम देना होता था और योद्द के समय उनको बदलना आवसक होता था यह आर दोनों सही है आर यह की सही व भूराजस की चेत में यह टोडर मल आपका किसके लिए मतलब इस तरह है भूराजस पिढाली के लिए जक्ति दहसाला नसक और कानकुट में से वह ब्यवस्था जिसे बंदोबस्त ब्यवस्था की नाम से भी आप जानते हैं दहसाला को टोडर मल संबदित था माल गुजारी सुधारों से इसे याद रखिए यह मैंने देखा कई बार कुछ लिया गया तोडर मल माजबुजारी सुधारों से संबंदित था भूराजस से पिसासन के चित में सिरसाय एवं अकबर की मत बिरवर टोडर मल और भगवान दास और भार मल में से हुआ जो नेंतर निरंदेर की कड़ी था तोडर मल अगवर काल में मुराजी सुधा की एक पिस्ट दिनी थी आईने ए आईने दह साला पदिती निर्मित की गई तोडर मल दवारा अकबर ने दीन एलाही पैरम किया था पंदरे सुब्यासी में अकबर ने दीन एलाही पैरम किया था पंदरे सुब्यास इबादत खाने का निर्माड करवाय था अकबर ने, फत्यपुर सीकरी का इबादत खाना था, वह भवन जिसमें बेवन धर्मों के बिद्वारों के साथ अकबर चर्चा करता था, स्वैड महल, पंच महल, जोदा भाई महल, अकबरी महल में सी हुआ है, इस मारग जो किया गया था, अकबर द्वारा, अकबर द्वारा अपनाई गई सुलय ही कुल, सार्थ भॉम, सांती भाईचारा, या उधारना अधारिक थी, राजनितिक उधारता, धार्मिक सैंसीन था, उधारवाती सांस्कृतिक दिरिश्टिक और पत, वह मोगल बासा जिसके विरोध जॉनपुर से फत्वा जारी हुगा था, अकबर कौन, अकबर के, कथन एक कारणा, अकबर ने सुले सुदों में फथिगूर सीक्री में बुलंद दरवाजा बनवाए था, सही है, यह निर्माड अकबर ने अपने पुद्ध, जहांगीर के जन्म की कुसी में बनवाए था, यह सही है परंदु आग गलत है बुलंद दरवाजा जामा मश्चित कुतों मीनाज और ताज महल में से हुए इमारत जिसका निर्मार अकबर ने करवाय था बुलंद दरवाजा जहांगी साज हुमायू अकबर में से हुए मुगल समराज जिसने सिक्षा समन्दी सुधार किये थे यह था अकबर अकबर द्वारा बनवाई गई सिश्टम एमारते पाई जाती है पतेप और सीकरी में अकबर द्वारा बनाई गई वह अमारस जिसका नकसा बहुत विहाय कि तरफे तरह यह पंच मैल जहांगीर मैल इसृति थे आघवंगा अक्वर का मक्वड़ा कहा देखने को मिलीगा यह आपको सिकंद्रा में दिल्ली का लाल किला आघवह का किला और इलाबात का किला नाहोर का किला मैंसे हुआ है किला जिसका निर्मार अकबर की राजिकाल में नहीं कराएगा तो याद रखिए दिल्ली का लाजिकला नहीं और इलाबाद के किलिए वो अंतिम किला था अकबर के द्वारा बनवाएगा ठीक अकबर की काल में महाभारत का फार्शी एनवाज जिसके नेदेशन में हुगा था हुआ है फैजी अब्दुलकादिर बदायूनी अबुलफजल निजामुद्दीन अहमद और सेख मुहमद में से वह जिसने महाभारत का फार्शी महनवाद किया था अब्दुलकादिर बदायूनी ठीक महावारत के फार्सी अनुबाद का सीशक था रद्म नामा वह जो अकबर के एक्चानुसा रमाइड का फार्सी महनबाद किया वह अब्दुल कादिर बदायुली मुहमद हुसेन मुकमल खां और अब्दुल समद बीर सियद अली में से वह जिसने समराथ अकबर द्वारा जरी कलम की उपादी पिदान की की मुहमद हुसेन जैन सादु जो अकबर के दर्वार में कुछ बरस रहा और जिसे जगत गुरु की उपादी से सम्मालित किया गया हरी विजय सूरी अबुल हसन दसबंत की संदास उस्ताद मनसूर में से वह जो मुगल समराथ अकबर की समय का पिसे देचित्टकार था दसबंत इंग्लेड की रानी एलिजवेड पिथम का सापन कालीन भारत राजा था अकबर वह मद्यकालीन भारत लेकक जिस ने अमेरिका की खुछ का उल्ले किया था अबुल फजल अकबर की दरबार में आने वाला पहला अंग्रेजी वेक्ती था रोल इंज अकबर की सासंकाल घटनाव का विवस्तिक क्रम जजिया की समापती इबादत खाना का निर्माढ मज्य महजर परहस्ताक्चर दीन एलाही की स्थापना ये सभी अकबर की सासंकाल में घटित हुई घटना है अकबर ने बंगाल और विहार को मुगल समराज में विलाए था 1576 में अब जहांगीरी के बारे में बात कर लेते ही दो असपा और सिंग असपा पिथा सुरू की थी एक घोड़ों से सम्मधित जहांगीर ने मुगल बनसबदारी विवस्था की संद्रम में सहीकत ने जात और स देने नुवासित नहीं हुते थे मनसबदारों की तीन गर्क थी ठीक है मुगल में मीवाड की राजा कि मत चितोड की संदी जिसका सासक के सासनकाल में हस्ताक्षित हुई थी वह जहांगीर की समय हुई थी जि़ाद रखीज कि जहांगीर की सापेरां तोㅋㅋ阳ल जहांगीर ने खान की उपादी से संभानी किया था। मुगल समराड जहांगीर ने इंग्लीस खान की उपादी दी थी बिलियम हौकिन्स को। बैटिस राजदूद के रूम में Sir Thomas Rowe भारत आया था जहागीर के सासन काल रूम इंगलेंड के जैंस पिथम के राजदूद Sir Thomas Rowe भारत आया थे 1615 में जहांगीर ने Thomas Rowe को मिलने का अउसर दिया था अजमीर में भारत में इंगलेंड का वह दूद जो जहांगीर के पीछे अजमीर से मांडू आया था Thomas Rowe, एक डच परियाटक जिसने जहांगीर के सासन काल का मूल लियांकन मूल लिवान विवरन दिया वह प्रांसिस को पेल साट ठीक है वह मुगल सासम जिसका मख़बरा भारत में नहीं जहांगीर तथा बावर संबराट जहांगीर का को दफन किया गया लाहूर में मुगल चितकला अपनी परागाष्टा पहुची जहांगीर के राजिकाल में जहांगीर ने नादिर उज्ज, जमा की पदवी दी थी अबुल हसन को वह चितकार जैसे नादिर उल्म, असर की उबादी पतान की मनसूर जहांगीर के दर्वार में पक्षियों का सबसे बड़ा चितकाल था मनसूर बाबा अकबर जहांगीर और औरंग जेव मुगल बातसाय में वह जिसने अपनी आदमकता फालसी में लखी दी वह था जहांगीर अबोल फजल के हत्यारिक पुरुस्कित किया था जहांगीर ने जहांगीर के विरुदे बिद्रोग किया था खुर्रम, महाबत खां और खुसरो ने खुसरो जिस मुगल बातसाय का पुत था वह थै जहांगीर का ही पुत था जहांगीर, ग्यासबे, असब खान, खुर्रम मैंसे वह जो नूर जहा की गुट का सदस नहीं था, खुर्रम नहीं था इतमत दौला का मकवरा आगरा में बरवाये था, नूर जहाने, किसने नूर जहाने इत्मत दौला का मकवरा आगरा में इसे किसमे बनवाय था नूर जहां में निर्माता हो गए इस मारक बावर जमा मस्चिद हुमायू दीन पनाय अकबर जहांगीरी महल जहांगीर अकबर के मकबरे को फूर करवाना गोवेन महल जो हिंदू वास्टुकला का श्रेक नजामुद्दीन ओलिया अकमकवरा दिल्ली में देखने को मिलीगा ठेक है चलते हैं साय जहां के बारे में जान लेते हैं इरान के साय और मुगल सासकों की भी जगडे की जड़ती कंधार क्याती कंधार कंधार की निकल जाने से मुगल समराज को एक बड़ा धक्का पंक्षा सावरिक महत्त के केंध के द्रिख्टी कौन से साय जहां के वल्क अभियान का उद्दिश था काबुल की सिमा से सटे वल्क और बदक खासान में एक मिद्द सासक को लाना वह जिसने वनारस और इलावाद की तीज थी त्यात्रा करकी समाप्ती के लिए मुगल वास्था है कि सामने वनारस की पंधितों का नितित किया था ये थे कविंदा चार कलीम कासी कुदसी और मुनीर में से वह जहां की सासनकाल में राज़ कभी था कलीम मुम्ताज महल का असली नाम क्या था अर्जोमंद पानो बेगम मुम्ताज महल हिंदू इरानी वास्थुकला का सरफथम समन भै हमें देखने को मिलता है ताज महल में वह मुगल बास्था है जिसने दिल्ली की जामा बस्जित का निर्माण करवाए साहजहा का अकवार जहागीर साहजहा और औरंग्जेब में से वह जिसने समराज की रादधानी आगरा से दिल्ली स्थाना दित की एह साहजहा इसमारक हो गया निर्माता अलाज दरवाज कीसने? अलावत दिन किली एक पॉइंट यहां नोट करिएगा क्योंकि कई बार कुष्चन आ जाता हुआ हम गलत कर रठती है मौती मस्जिद आगरा की अगर आपसे पूँचे तो साह जहां मौती मस्जिद अगर दिल्ली की आपसे पूँचे तो और अंगे ठीक है दिल्ली के लाल किले का निर्वाट साह जहा ने उपनेशदों का फारजी में अन्वाद किये Davisfolg सिंद ए अखभर सीषग के अंतरद अमीर कुसरो दारा सिकु अमीर हसन सोजा मेंसी इंदू धर्म घर्मेंगल घरंतों का अतरध अध्यन करने वाला पिथम मुसलिम था दारा सिको B.A.S. में तो J.N. सरकार A.L. स्रीवास्ताओं में से वह इतियासकार जिसने साजहा की सासनकाल को मुगलकाल का स्वडिव कहा A.L. स्रीवास्ताओं A.L. स्रीवास्ताओं ने ठीक है वह मुगल वास्ता जिसने बलवन द्वारा प्यारम किया गया दरवारी रिवाज सिजदा समात कर दिया गया था साजहा दारा सेको मुराद बख्स और साहज सुजहा और और औरंग जेव में से हुआ है जो साजहा की सासनकाल में अधिकान समय तर दक्कन का बनना रहा था औरंग जेव एक और याद रखिए अगर कोई नूर ही रहा भी हमारे हां का जो था ये बैटिन में है तो हमें लेना चाहिए हमां मालू तो चलना चाहिए कि आखिर क्या साथ है लोग भी तो देखें जो इतने सालों चल्चा में बना रहता है औरंग जीव का तारनाराелियनकर ऑरंग जीव सहा का उत्तरहादेकार्य विए वा है, जेस्ट को कि उत्तरहादेकार्य की नियम का पालिभा किया गया थहूँ बिल्कुल गलत है, ऐ शही है, आर गलत है! अक्बर जहांगी साय जहां औरंगेव में से वह मुबल वास्था है जिसका दो लाराजजेव से एक हुआ औरंगेव का यादर की ओरंगेव का दो बार राजजय वी से एक हुआ धरमट का यूद लड़ा गया था औरंगेव और दारा सिको की वीच औरंगेव ने जोदपुर के साथ सक जस्बंत सिंग को 1658 इस भी में कि धरमट की यूद में पराजीत किया था धरमट इसके मद्धपितिस में मुगल साय जहां साय जहां जिसने स्रेनगर गड़ वाल में आसरे लिया था सुलेमान से को औरंगेव का वह पुत्य जिसने विद्रो करके राजपूतों की ग्रोथ अपने पिता की एश्तिती दौरलब कर दी थी अकबार वह मुगल सैनापथी जिसके साथ सिभाजी ने 1665 में पुरंदर की संधी परताक्चर किये थे जैसिंग वह मुगल बासा जिसको जिन्दा पीर कहा जाता है औरंगेव को औरंगेव ने बीजापूर की विजय की थी 1686 में औरंगेव ने दच्छिन में जिन दो राज्यों का कुब जय किया था वह वह बीजापूर और गोलकून्टा वह है सासक जिसके अंतर मुगल सैना में सरवादिक हिंदू सैनापती थे औरंगेव मोगल समराट जैसे ने सरवादी संख्या में हिंदू अधिकारियों की निवक्ति की औरंग जीव ने जजिया जिसके सासन काल में पोनहा लगाया गया वह है औरंग जीव की समय औरंग जीव द्वारा चलाया गया जिहाद का थे दाउल इसलामी ठेक है बीवी का मकबरा निर्माता था औरंग जीव, वह मकबरा जो दुतिए ताजमहल कहलाता है, तो रविया उद दौरानी का मकबरा जहां आरा रोसन आरा, गोहर आरा, महरून निसा मैसे हुआ जो समराट औरंग जैब की पुतरी थी, महरून निसा औरंग जेब ने साही बाद उज जवाने जमानी की उपादी पिदान की जहां आ रहा है संत रामदास को संबंदित किया जाता है औरंग जेब के सासनकाल से मुगल कालीन पिसासन मुगल पिसासन के तोरां जले हो जाना जाता है सरकार के नाम से मुगल काल में सैना का पिधान था मिर वक्सी मुगल पिधाषन का में मिर वक्सी का गर्टब था भूर राजस अधिकारियों का परिवेच्चन वर्णियर, करेरी, मनुची और टेवर्णियर मैं सी हुआ जिसने मुगल सैना में चिकिस्थख नियुस्ट किया गया था मनुच्छी को मुगल पिसासन में मुहत सिव था लोग आचन अधिकारी मत्यकाली भालत में मनसाथदारी पे था खासतोर पर इसलिए चालू की गई थी ताकि सापसुत्रा पिसासन लागो हो सके मुगल मनसाथदारी व्यवश्टा सत्रांगारी एवन सेन अधिकारी को मनसर पिदान किया जाती थी विलकुत सही है मुगल कालीन भारत में राज की आयका प्रमुक सरोत क्या था भुधराजस मुगल पिसासने के सब्धा बली में मल पिति नीधित करता है भुधराजस का मुगल समराज जिसने तमाकू की प्रियोग का निसेद लगाया था जहांगीन है मुगल पिसासन में मदद ए मास एंगिन करता है विद्द्वानों को दी जाने वाली राजस मुक्त अनुदत भूमी की कथन ए कारण आद मुगल काल में मनसबदारी पिथा विद्द्वान थी सही है मनसबदारों का चैन ए गुता के आदार पर होता था यह आपका गलत है कथन ए सही है लेकिन कारण गलत है ठीक है आँगे है आपका कथन ए सभी मनसबदार सैना के पतादिकारी नहीं होते थे बिल्कुछ सही है, मुगल सासन के दिन उचुद पधाईकारी भी मनसबदार होती थे, उनका वर्गी कर्ण भी होता था, ये आख दोनों आख के सही है, भोज सिद्धराज जैसिंग, जैन उल अभी दिन, तथा अकबर में से हुआ है, जिसने रामसीता की आक्तियां और रामस का तरीका होता था, ठीक है, मुगल काली संगीत और चितकला के बारे में अगर हम बात करें, तो मुगल चितकला की विषय में सद्ध कतन है, योद दिर्स, पसुपक्षी, व्राक्ति दिर्स, तथा दरवारी चितरन, चितकला की मुगल से ली का प्यारम किया था हुमायू न पहाडी राजिस्थानी का अंगड़ा और काली गाठ में से वह कलम जिस पर मुगल चितकल का प्रभाव नहीं पड़ा, काली गाठ में, दस्तान एक अमीर हमजा का चिंतांकन किया गय था, अब्दू, अब्दूसमद, द्वारम, पिस्थ जहांगी चितकला थी, अबूल हस मुगल चितकला ने ओनती की है, जहांगीर के सासंगे, पहाडी स्कूल, राजपूती स्कूल, मुगल स्कूल और कांगड़ा स्कूल विभिन सेली को दर्स सित करते हैं, यानि कि किसे की वह एंगित करते हैं, चितकला की, किसंगर सेली जिस कला के लिए पिसे दिती थी, वह एक संगीत वाद जिससे बजाने में औरंग जीव की दक्षिता थी वीड़ा अच्छा वजया रगता था प्राता काल में गया जाने वाला रागे तोनी तांसेन वेजू बापरा और गोपाल नाइक जैसे संगीत रखों ने स्वामी हरिदास से पिसिक्चंप राप्त किया था और स्वामी हरीदास के अनुए याईयों ने इस्तापित किये थे 5 संगीत अर्चना कियन अकबर कि असारीं काल मे दुरूपत गायकों में समिल थी तांसेन हरिदास this एक तितांसेन का मखवरा का है आगऑ गवालियर में है तान से इनका मकबरा आपको गवालियर में होगा तान से इनका मकबरा है कहां ग्वालियर में क्योंकि आप जानते हैं ग्वालियर का महराजा रहा थे एक तरस सासक रहा है ठीक है तांसन का मूल नाम क्या था रामतनु पांडे क्या होता है कभी-कभी गलती हो जाती है मिस्परेंट हो जाता है आपको याद होना चाहिए कि अकवर के सासंकाल में फंद्रेसो बास्ट से फंद्रेसो च्यासी तक तांसेनों के दर्वार में संगीत कार भी रहे हैं ठीक है और मुहम्मद गौस का मकवर अभी आप देखें ग्वालियर में ही देखने को मिलेगा छाउजने हिका। ऐसले हमयर जहां यहां जाहां में यहां को यहां इसके लख वलाक Dis representation करफें हिंदू संगीत का सक् convention अधुरी को इसमां। अऑक पर लेगां में मुलकाल करने में इसधार Syका madil बेगम, हुमायू नामा की रचना की थी, कुलवदन बेगम ने, दिल्ली का हुए सिक्षा केंद जो मदरसा ए बेगम कहला था, इस्थाफित किया गया था, महम अनंगा अनुद्वार, हितोब देश का फार्सी अनुद्वार में किया था, ताजुल माली ने, हसन निजामी, त चाजुल मासिर, ख्वादमी, हुमायू नामा मुहमत काजिम, आलम गिर नामा भीम से, नुस्खा ए दिल्पुसा, सम्मंदित एक दूसरे से, ठीक सही समलिन है, आलमी नामा मेर्जा मुहमत काजिम, तब काती अकवरी, निजाम उद्दीन, एहमत, चहार चमन, चंदभान प अत्मत खान, अब्दुल भजल फेजी और अब्दुल रहीम खाना, अब्दुल कादिर वदायूनी मैसी, वह जिसने हिंदी साहट के लिए सबसे मत्मुड ये गुदान दिया, अब्दुल रहीम खाना, भारत की इतियास के संदर्म में अब्दुल हमीद लावरी थे, साय जह की लेककों थे, साय जहा नामा की लेककों थे, इनायत खान, बावर, तुझे के बावरी, गुलबदन बेगम, हुमायू नामा, अब्दुल भजल द्वारा, अब्दुल नामा पूरा किया गया था, साथ बलसों, मुगत दर्मार में दर्वारी थे, तथा, अदाल्ति भासा थी फार्सी, नस्ता लीग, एक पेकार की फार्सी लीपी, जो मत्यकाली भारत में पेप्त होती थी, कभी एदय, वह राजा जिसने नागरी दास की नाम से किष्णी की पिसंसा में चंदल की राजा सावंद सी, मात्मूर कितिया, रामचंदी का रसक प्रिया की रचना की थी किसने केसव में, ठीक है, मुगलकाल के बिवित कुछ मात्मूर और पॉइंट है, जहांगीर, बिलियम होंकन साय था, जहांगीर के समय में, अगवर में फिलियम प्रेंच, साय नहा, साय जहांके टेवर नी है, औरंग जेप के में मनुची, एविदेसी थे, अंग्रेट थे ठीक है, हॉकिन्स, 1618 सी, 1611 की बीच टॉमस रो, 1615 सी, 1619, मनुची, 1613 सी, 178 की बीच, राल फिस, 1585 सी, 1586 में आया, मुगल सासक का सही कालन किरम था, जहांगीर, मुहम्मद साय, एहमद साय अपदाली, बाहदू साय थे, चार बाहरी आकमडों का विवस्तित किरम है, चंग लड़ा, कुतोबुद्दीन ने दिली सल्दिनत की स्थाफना की, औरंग जेम ने उत्राधिकार कायोद लड़ा, जहांगीर, सौंदर और प्रक्रिती का पिरेमी था, इन सा भी कथान बिल्कुल सही है, नादेर साय द्वारा दिली में कतल याम किया गया था, 1749 में, बावर भी लड़ा हुई थी, 1771, देख लिए जिन जिन के बीच हुआ है, पित्तम यूद, दूस्तिय यूद, पानीपत का दितिय यूद, उनकी डेट भी दी गई, उनके नाम भी दे गए, पहला यूद आपका 1526, किसके इसके भी, बावर ओज इबराहिम, दुतिय यूद, पान 1792 में, पहला आपने देखा था 1191 में, औरंगेक की मित्ती हुथी 1707 में, पानीपत का दितिय यूद होता है 1761 में, अकबर की मित्ती होती है 1605 में, हल्दी गाटी का यूद, अकबर और राणा पिता दोनों के बीच हुआ था, बेलगाम का यूद, हुमायू और सेसाय के बी इस्ट इंडिया कंपेनी को अधिकार पत्त पितान किया गया, 1680 में, सिवाजी का देहान, 1749 में, नादेशाय का दिल्ली पर कप्चा, पानीपत का तितिय यूद, 1761 में, हल्दी गाटी का यूद, 156 में, तरायन का दुतिय यूद, 1192 में, असीरगर का यूद, 161 में, आता अता, अली खान नाम दिया गया, तांसेन को, एकता, दिली के सुल्टान, जागीर, मुगल, अमरम, विजैनगर, मुगासा, मराठों से संबली, काबुल मक्का, मक्का द्वार कहा जाता है, सूरत को, मुगलों ने नवरोज का तिवार लिया है, पारिश्कियों से, मुगल का अधिया गडाई में विशिष्ट ता हांसिर की थी वाइस देते लखनव के, काला नुकिरम सम्म वेवस्ते थे, पलंबनी, दुर्गावती, तालावाई, एहल्लियावाई, सूची एथ, सूची दो, बावर, जामी मश्वी, हुमायू, देन पनाड, अकबर, जहांगीरी मह बनवायत है, इमारते हो इसासर, कुत्व मीनार, इल्दोतमिस, गोल गुम्मत, मुहमद, आदिल साय, बुलंदरवाजा, अकबर, मौती मश्वीद, और अंगे, मुगल काल के योद्दों का सही काल करमे, खानबा के योद, घागरा के योद, चौसा के योद, और साहुगर क योद, ये भी पूच लेते हैं कि, क्या-क्या ना, कर्जिक, क्या-क्या पढ़ा जाए कि, इस मारत हो गया निर्माता, अलाई दरवाजा, दिल्ली, अलावदिन किली, बुलंदरवाजा, फतिवर्शिक्री, अकबर के समाई, मौती मश्वीद, आगरा, साह जहा, मौती मश् पारों द्यापारी कहते थी, बंजारों को, ठीक, सिक्ख संपधाय की बात कर ली थी, गुरु नानक ने अपना उतराधिकारी निक्त किया था, गुरु अंगत को, पंजाब में अमरसर नगर को इस्थाबित किया था, गुरु रामदास ने, वैसे कि गुरु जिसे अकबन पांसवभी गा जमीन दी थी, ये थे रामदास, गुरु अजुन्देव, आधिगरंद से, करपूर सिंग, दल खालसा, और गुरु अमरदास मन दीव, वैसे कि गुरु जिसने विद्रोही राचमार खुसरों की साहता धन, एवं आसी बात से की थी, गुरु अर्जुन्द आधि गरंट त्वा, गुरु गरंद साहिव का संकलन किया, गुरु अर्जुन्देव, किसने गुरु अर्जुन्दी थी, वैसे कि गुरु जिसके मित्तिव के लिए औरंगेक जमितार है, गुरु तेग बहादुर कि, ठिक है, ही हेमकुंद, ताराकुंद, और ब्रह्मन क मैंसे वह इस्तान जिस पर एक पिसिद सिख्य गुरु द्वारा हुए थे एम गुडु गुरु अर्जुन देव की हत्या करवाई थी इसने मित्युदान्ड दिया था जहां गीरने ठीक है और और अरंग जिबने गुरु तेक बाहर रोगु जिन सिख्य गुरु का जर्म कि शैनिक व्यरस्था का गठन किया था खालसापंद का प्यारां हुआ था 300 वर्स पहले ले वह सिख्य गुरु जिसने खालसापंद की स्थापना कियी थी गुरु गोभन सिंग ने सिख्यों के अंतिम गुरु थे गुरु गोभन सिंग बंधा वाहदुर का मूल नाम क्या लच्मन देव, लच्छन देव, सिख्य समराज का अंतिम सा सकता दलीब सिंग, दलीब सिंग, दलीब सिंग, क्या है, मराथा राज जो और संग भी देख लेते हैं, मराथों के उतकरच के कारण, धार्मिक चितना, भावगलिक सुरक्षा, राजनितिक जाक्रिती, उच नेतत स सकती, सिवाजी ने मुगलों को हराया था, सलहार के उतने, सिवाजी का जनम कब हुगा था, 1627 में, वैसे नाराइक जिसने बीजापुर के सुद्दान ने 1669 इसभी में सिवाजी को दवाने के विजा था, अब जल खापू, सिवाजी मुगलों की कैद से भागने की समय, जि सिवाजी के गुरू का नाम क्या था, रामदास, अश्ट पिदाहन नाम की मंत्री परिशत थी, मराठा पर सासंदे, सिवाजी के समय, सन्वबाद का पत समंध था, सेन पर सासंदे, सिवाजी के अश्ट पिदाहन का जो सदस, विदेशी मामलों की देख़रे करता था, वैसे सुमंद, अश्टविधान मंत्री परसद जिसके राज़ परबंदन में सायता करती थी वह थी सिवाजी, कथन राज के मामले में सिवाजी एक मंत्री परसद से परामर्स लेती थी, बिल्कु सही है, पितेक मंत्री अपने परबात का सुतंत प्रभार रखता था, यह गलत है, संभाजी के बाद महराठा सासक को सरलोग कारगर बनाया, बाला जी विस्वनात में, पेस्वाओं का सासन का सही किरम था बाला जी विस्वनात, उसके बाद बाजी राओ, और बाला जी बाजी बाजी राओ, उमाधो राओ, सही कालन किरम है संभाजी राजा राम, सिवाजी सेकन चत्पती साहु जी सही कथा नेव सब्त्रे सो पचास इसमी तक मराठा समराज पेसभा की अद्रिक्ष्टा में एक परीशंग बन गया बिल्कुर सही है कारण आज साहु के उत्रादिकारी पेसभा की इच्छा पर निर्भर थे ये वी सही है ये आर दोनों सही है आर एकी सही ब्याख्या कर रहे और रग्जीव की मित्यूग के समय मराठा नित्त हाथों में था तारावाई की अहल्या भाई, मुक्तावाई, तारावाई, रोख्णमनी भाई, मराठा देवियों में जिसने 1700 इसमी से आगे मुगत समराज की विरूद संगर्स का नितित किया वैती तारावाई सरंग जामी पिथा संबनी थी मराथा भूराजस पिढाली से पिथा से थी एक इत्यासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वैम देखा था वह था कासी राजपंडिस साहब ठीक है एहमस साय अबदाली के भारत पा आकमड और पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ने का तत्कालिक का रहता वह मराथा द्वारा लाहूर श्री अपने वायस टाय तेमूर साय की निस्कासन का बदला लेना चाहता था पानीपत की तीसरी युद्ध में मराथा अफगानों ने पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा था 14 जनबरी 1761 कुमरा था और अहमस साय अबदाली के भी गुलाम कादिर रोहिला नजीब खान अली मुहमद खान और अपीच रहमत खान में से वह रोहिला सरदा जो एहमस साय अबदाली का विस्वास पाता ये था नजीब खान मौडी लिपी का प्रियोग किया था मराठों के भी लेखों में अब बात कर लेते हैं मुगल समराज का विक्टन कैसी हुगा आप जानते हैं जिसका उदाय हुगा उसका अस्ति भी होना है और अजीब की 7070 में मित्ति होने के बात सत्ता समाली बहादर साय पितमने मुगल समराज जहागी साह के सासन के समय में से पूर्व का अंत का कारण था एक योद में ले अपने भतीजे द्वारा पराजित हुए एक बात पर याद रखिए आप जानते हैं कि बाप दादा कितना भी कुछ भी बढ़ाती रहें जब बेटे नालायक निकलते हैं तो दो दो बाही देती हैं ठीकर अकपर जहागीत बाहदर साही और फरूक सीयर में सावय मुगल समराज जिसने अंग्रेजियों को बंगाल में सुर्ग मुक्त व्यापाल की तुप जान किये फरूक सीयर के मय्यव संगाशन पर बैठने वालगा समराज था 흥म nossa नादेर साय के अकमर्ड के समय मुगल सासक था मुखमद साय, वह सासक जिसने सासन में जुणों, और महलाओं की एक बढ़ का प्रवुत किया यह था मुखमद साय, 1719-1748, वह मुगल बासाय जो रंगीला के नाम से जाना जाता है मुखमद साय को, वह मुगल बासाय जिसको आवद का पिथम नवाब था, साधत खां, हैदराबाद के सुतंत राजी का संस्ताफक था, चिन विलियत था, वह जिसने दिल्ली में एक खाबूली है व्यतसाला, जिसे जन्तमंतर कहते हैं, बनवाई थी जैसिंग ने, जैसिंग दूतिया ने, महाराजा जैसिंग ने दूति संबंदी जया से जैपुर के सवाई जैसे ही जैपुर के सवाई जैसे ही, तो यह कहानी थी, आपके मंदगालिम भारती, अब एक पार्ट और वजिता है अगा, आदोनी भारत, जिससे बहुत जाना कुक्ष्टन पूछे जाते है है तो उसे भी हम लोग एक सेपरेट क्लास में कवर कर देंगी और इसी के साथ आपका क्या हो जाता है पूरा कवर हो जाएगा रिवी जन की पॉइंट व्यू से ठीक है और जिस समय भी आप पेपर देने जा रहे हैं कभी भी किसी भी परीख चाला उसके लिए इसी को पढ़के आपको चला जाना है फट सिक ठीक है साल अबर आपको पढ़ना है विस्तार से और लास्ट में आप लोगों के इनकी से पढ़के दिन्दाश जाना है ठीक है चलिए तो मिलते हैं हम लोग आदो नहीं भारत में यह क्लास भी आपकी रीवीजेन के पॉइंट टिव्यू से ली जा रही है ठीक है इसके साथ इसे खतम होने के बाद आपका पूरा जीके जीएस खतम हो चुका है ठीक है जैसा कि बिग्यार में हम लोग ने क्या क्या देखा था रसायन बिग्यार फिर आपने देखा था कि जा देखा फिर आपने देखा कि पारिस्तिति के इसे भी ख़ब कियाथा एकोनोमी याानि कि अर्द्यवस्ता को भी कबर कर लिया था फिर आप लोगों नहीं समिधान देखा, फिर आप लोगों नहीं भूगोल, विस्व का भूगोल, फिर भार्त का भूगोल, फिर इतियास जिसमें आपने देखा एकि प्राचीनकाल का, मदकालीन का, और ये ये अधुनिक काल का है, ठीट है? और Quick Revision की नाम से आपकी playlist सूची बना देगी है जब भी paper देने जाए आप लोग जब time कम बचया तब इनका revision कर लिया करिएगा मुझे लगता है जाना time भी नहीं लगेगा यह तरह से revision हो जाएगा Solve Notes की तरह है, और याद रखिए इसमें आपके Prelims के questions भी लिये गए UPSC या फिर NBPSC, State PCS जो भी UPPCS और one day exam में तो आपके देखेंगे इससे मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर आपका one day exam में कोई questions जाएगा ठीक है तो यह सभी परीक्षाओं लिए आपके महत पूर्ण रहेंगे और भी अगर कुछ जरूरत हो वह भी बता देना current base का एसा है कि current base हर मईड हर साल बदलता रहता है तो 2020 की जैसे ही आती है कोई books अच्छी सी उसे cover कर लेंगे ठीक है तो ये केवल अपने आज इस था ही आगड़े हो चुके है आपके रिवीजन के लिए ठीक है आज इस था ही आगड़े जो बदलते रहे ते उनके बारे में आम लोग आंगे बात करते रहेंगे चलिए आदोने एक भारती है इत्यास सबसे पहले आप देखते हैं कि यूरोप ये कंपनियों का आगमन इनके बारे में जो भी पॉइंट है इन्हें याद रखी क्योंकि मैंने देखा है डारेक्ट पॉट्टेंस हर परीच्छा में पूँच लिए जाते हैं बासको डीगामा कालीकट तर्ट पर पहुंचा कब 1489 में पॉट्टकाली उपनिवेस का पितां वायसराय भारत में था फ्रांसिस्को दा अल्मीरा बासको डीगामा का कालीकट में स्वागत किया था जमूरियन यहां आपको सबसे पहले तो यही याद रखना है कि बासको ड बता देना है 1489 में यहां पूच लेता है कि बासको डीगामा 1489 में यह पॉर्दगाली यात्री था ठीक है और एक बात में सबसे पहले हमारे देश में पॉर्दगाली आये और आप देखते हैं सबसे बाद में गए लोग कुछ हिस्सों पर आप देखते हैं गवाद दोई इन पर आपने देखा है कि 1971-61 तक कब जाक कीजिए रहें और दूसरी बात पॉर्दगाल उपने बेश का पिथा वाइस राय भारत में कौन था यह था फ्रांसिसको दा अलमीडा ठीक है जब बासको डीगामा भारत आया कालीकट आया तो वहां उसका कौन सा सासक था कौन सा कॉल में किस्टो वर कौलंबस इसंट आप कह देते हैं कि कॉलमबस कॉलमबस ने की खोज की थी असल में क्या था कि उससमय भारत बहुत चर्चह में था मसालों के लिए देख लीजे कमपडरों के लिए देख लीजे तहरी या करते थे तिभारत की ही याथ्रा करना चाह radius ल इनके बारे मैं एच्छे सी याद रुखना हूँ, मैं तो एक ही सला देता हूँ कि एक से दो बार इने पढ़िए, आराम से देखिए, और मुझे लगता है कि 70-80% आपकी कबर हो जाएंगे, फिर आपका जो चूट जाता है उसे आप लोग रट लीजे, ठीक है, रटने से जा पुर्दगालियों ने भारत में पिथम दुर्व का निर्माट किया था, कोचीन में, कहां कोचीन में, मदिकाल में सरवपितम भारत से ब्याबार संबंद इस्थापित करने वाली थी, पुर्दगाली, भारत में पिथम था, समुद्रिक, ब्याबारी केंद इस्थापित कि पॉबिली क्या हुबिली ठीक है पॉणिचेडी के संदर्भ में सही कतने पॉणिचेडी पर कप्जा करने वाली पहली यूरोप्य सक्ती पुर्दगाल थी पुर्दगाली हुबिली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूट पार्ट के लिए अड्डा बनाये था पूर्ध गालियों किसने पूर्ध गालियों कालगात्ध का संस्थाफ कौन था यह भी कई बाद पूच लिया गया जॉब 4.9 इसने एक तरह से कलगत्धागी स्टाफना की थी भारत में यूरोपी सकतियों के पिरवेश के संद्र में सही कत अने, अंग्रेज़्ों ने पहला अपना पहला कर खाना, दक्ष्ण भारत में मचली परटनम में, पूर्वी भारत में अग्रेजी कमपनी प्रांसेसी ओने 1776 में मद्रास्त पर कभजा कर लिया था यह बिलकुँ सही है अब देखें सिविल सर्विस में आपके पुर्चास किस तरह से पूच लेगा एक लायन देदेगा भारत में यूरोप ये सक्तियों के प्रवेस के संदर में सही कतन आपको चुनना है ये तीन चा आपसे उसकी पूच है वंडेक जाम की बात करें जैसे से रेलवे सिक्चक भरती या और भी जो भूद भी इस तरह के ऑप्जेटिक कुष्चन साते हैं तो आपसे कहेगा कि अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना दच्छे बारत में कहां लगा था तो आप बता देगा तो आपसन देगा चार मचली पटना ठीक है बारत के साल व्यापार के लिए सरफ्थम सबसे बड़ी बात है कि आप तो कुष्चेंस पकड़ना सीखे मुझे लगता है कुष्चेंस पकड़ना सीखे तो आप हर कुष्चेंस और करने की स्थिद्धी में पहुंच जाएंगे बरना आप किताबें कितनी भी पड़ लिए जब आप कुष्चेंस बनाना नहीं सीख पा रहें पिसन नहीं पैचान न सीख पा रहें तो मुझे लगता है कि बहुत बुरी हालत रहती तो सही कतन था डचों ने पुर्दगालियों को पराजित किया और आधुनी कुची में रश बहुत बंडीयों नहीं ही नहीं ता सुरूमें आपने देखा राश्टवाद अमारे जय मनें ता सुरूमें आपने देखा तो एक कोई साथ दे रहा है, रानी लच्छी में वाई लड़ रही है, तो सिंधिया साथ दे रहा है उनका अंग्रेजों का, तो आप समझे कि कहां तक जब गद्दार रिटम हो तो कहां तक आप कर सकते हैं उनका, आज आप इदिहास की किताबे पढ़के उठा करता है, और आजादी मानता है, तब जाकर भागना पड़ता है, यह पहले भी हो सकता था, लेकिन पहले आप जान रहे कि कोई आपके साथ था, तो कोई आपके विरूद में था, पैटिस कंपनियों में से भारत में व्यापार करने बाला पहला दिक्यार प्राप्त हुआ थ यहाँपार का, लंदन में बैटिस इस्ट इंडिया कंपनीं की variety का इस्तापित किया भारत में 1613 में अग्रेजों ने अपनी पहली factory के थी, सूरत में, का सूरत में वह blurry अधिकारी जिसने पोडगालीों कोई च्छ Mêmeट Ce इस्थान पर हयाय था, Thomas Best, यूरोपिय व्यापारी कंपणियों में से सूरत में सरफितम अपना कारखना इस्थावित किया था, अंग्रेजोने, किस ने, अंग्रेजोने, विटिश इस्ट इंडिया कंपणिय में ने बंबई लिया था, उर्दगानियों से, किस से, उर्दगा अंग्रेजों दवारा फ्रांसेसी जहाजों का अधिया, ठीक है, करनाटक यूद लड़ा गया था, अंग्रेजों आप फ्रांसेसी यों के मत, सूची एक, सूची दो, पितम करनाटक यूद, इस तरह की कुष्चेंस कई बार मुच लेता है, आप देखिए, इसलिए तो ब पितम करनाटक यूद, एक्सला चैपल की संधी के साथ अंथ हुआ, दुतिया करनाटक यूद, आणेडाय की उद्ध रहा, इसमें कोई नेड़े नहीं निकला, तितिया करनाटक यूद, पैरिस की संधी से अंथ हुआ, पितम मैसूर यूद, इबेटिस की हार हुई दिश म पोचित, अर्जित कने के उद्धिश से भारतिये राजाओं हुए, जगणों में भाग लेने की नीति आरम की दूपली था।, भारत में फ्रांसीसी ओंपनी का संस्तापक माला जाता था, कौल्वार्ड को, बंगाल मेंडच्चों द्वारा इस्तापकार निकला था, चिन स फ्रांसिसी धक्कम में शक्ति आंदोलन साफित करने में सफल रही क्योंकि अंग्रेजी की पहुच सक्ति-शालिय थी अंग्रेज़ों की कैसी थी सक्ति-शालिय भारत में यूरोपी सकतियों का आग्मन क्रमसण पुद्धगाल, पुर्दगीज यानि की पुर्दगाल, फें डच अंग्रेजी अंग्रेज फिर फ्रांसी ठीक है यह भी क्रम से लगाने के लिए आ जाता है पॉंड़ीचेरी फ्रैंच, ग्वाफ, पुर्द्गीज ट्राणवेकार यानि की देन सद्राव मद्रास डच, सद्राव मद्रास ठीक है यूँड्योपीयोगन में से सुदंदापुरू बहारत में व्याबारी व्याबारी की रूम में सबसे अंत्य में हाई फ्रांसी सी, ठीक है? अब देख लिए थे इस्ट इंडिया कंपणी और बंगाल के नभाब, मोगल समराद द्वारा निप्त बंगाल का अंत्यम गवर्नर कौन था? यह था मोर्सीर कुली खाँ, वह युद जिसने भारत में बैटिस प्रभुत को पारम किया पिलासी का युद। सराजवत दौला लॉयड किलाई द्वारा परास्त हुआ था पिलासी के युद। भारत बारत में बैटिस समराज का सस्ता पकता लॉयड रॉबर्ट कलाईट। अलगुकर्ग, रॉबर्ट कलाईट, फ्रांसी सी डॉपले, लॉड कॉनबालस में से, जिसे स्वग से उत्पन सेननाइट कहा गया है। तो याद रखिए सब रॉबर्ट कलाईट के लिए उप्योग गूता है। क्या कौन सा? स्वग से उत्पन सेननाइट, रॉबर्ट कलाईट। पिलासी का यूद मेदान अवस्तित्ता पश्टम बंगाल में। और पिलासी का यूद कप लड़ा गया था? यह 1757 में। एक तदर से यह कही ही कि अंग्रेजों की जो यहां रहने की निव यहीं से पढ़ती है, अंग्रेजी सासन की। बंगाल का हुए नवाब जिसने अपनी इराददानी मुर्शीदाबाद में से मुंगिन इस्थाना नतीत की थी, यह था मीर कासिम। सबसे अधिक नडाईक यूद जिसमें अंग्रेजों ने की भारत में फिरवुत्र को संस्थापित किया यह था आपका देखिये बकसर का यूद। किसका? बकसर का यूद। बकसर की यूद। की समय दिल्ली का सासर कौन था? सायाहलम दुद्य है और बकसर का यूद यादर की 1764 में होता है। बकसर की लडाई की समय बंगाल का नवाब कौन था? नीर जापन। इश्ट अंडिया कंपणी की भारत में पितम डेढा 7 2 शे बकसर का इश्ट इनडिया कंपणी को देवानी पिदान की गए सारै आलं दुद्य है नहीं है। 1 65 अंडिया कंपणी की बंगाल में की दानी का मुगल समरांटन। तो इत्पिलासी का यूद 1757 और बकसर का यूद 1764 ठीले वह गवर्नर जिसके कारकाल में इस्ट इंडिया कंपनी को साहे आलम साहे आलम साहे आलम द्वारा बंगाल बिहार उडिशा में दीवान नी अधिकार दिये गये थी एथा लॉड किलाई हौं लॉड किलाई समराठ साहे आलम द्वारा बंगाल बिहार उडिशा की दीवानी पिदान की थी 12 अगस्त 1765 याद रखिए इलावाद की संदी के बाद ये पिदान किये गये थी बंगाल बिहार उडिशा इलावाद की संदी के बाद रॉबर्ट क्लाईम ने मुर्शीदाबाद का उग दीवान निवत किया था मुहमद रजान खान को 1765 में दीवानी इस भी में दीवानी पिदान करने के लिए किये जाने के बात बेटिश सबसे पहले जिस परवर्टी है जन जाती के संपर्ग में आये होती भी यहां का सामर व्यापार करते तो अपने देश से मुद्रा लाते या सोना लाते चांदी लाते थे लेकिन जब यहां इन्होंने जीत लिए दो यहोत बकसर पिलाथी और बकसर इसके बाद यहीं से मतलब कमाने लगे यहीं व्यापार करने लगे प्रॉफिट अपना इस्ट इंडिया कंपनी यानि की दोनों के बीच हुआ था बांडिवास का यूद फ्रांसेसी विरोध इस्ट इंडिया कंपनी चिल्यान वाला युक का यूद दलवजी के विरोध से दलवजी और सेखों के भी खुरदा का यूद निजाम विरोध मराठी निजाम और अब 6-3 राज देख लेते हैं पंजाब और मैसुल रजी सिंग के राज में संभले था सुरीनगर रजी सिंग संबंदित थे सोकर चकिया मिसद जी महाराजा रजी सिंग के राज की राधानी थे लाहौर रजी सींग ने सुपिसित दे कोईनूर का हीरा पराप किया था सय सूजा से इस ओर की इक्षा थी कि मैं सब धर्वों को एक निगा से देखूं इसलिए हूँ उसने दूसरी आग की रोसनी ले ले लिया किस का था महाराजा रण्यी चीह का महराजा रर्जी सींग के उत्रा दीकारी कौन थे खड़क सींग, सिख राज का अंतिम राजा था दलीब सींग पंजाब की पूर्व महराजा दलीब सींग के विश्य में 23 अक्टूबर 1893 कुन का निर्धन पेरिस में हुआ नासेट में उनकी अंतर्ष्टी हुई और उन्होंने कभी भी सिक्धर्म नहीं छोड़ा था, वह कभी भी रोज नहीं गए थे, मैंसे सही कतन है, 23 अक्टूबर 1893 कुन का निर्धन पेरिस में हुआता है, एक कतन बिल्कुछ सही है, ठीक है, उप्यूप मसे पंजाब के बिले के बश्चाद, पंजाब परसासन करने के लिए तीन की परिशत सरस्के थे, और सर हेनरी लॉरेंस अध्यक्स थे, जोन लॉरेंस और चार्स गेविल मांस है, पित्थम आंगल मैसूर योद, 1764 से 1779 में विजय हुई थी, हैदर अली की, इसकी हैदर अली की अंग्रेजों की हार हुई थी, बैटिस जनरल जिसने हैदर अली को पार्टो नोगो की योद में हराया था, यह था सर आयरपूट, सर आयरपूट, टीपू सल्थान ने अपनी रातानी बनाई थी, स्री रंग पत्नम में, वह भारतिय ससक जिसने विदेसों में आधूनिक प टीपू सल्थान अंग्रेजों की साथ योद में वह बारी थे, 1799 में, अब 1799 में, यह सही सूम ले थे, पिथाम आंगल में सूर्य जोह, हैदर अली बिजेच हुआ, गुतियin, और नरा जोह, दितिय आंगल में सूर्य जोह, शोर्थान योद में पत्नम में पराजित हुआ याद रुखिए इनके बारे में ठीक है आगे है आपका बेगम, बेगम समरू ने एक अती पिसिद्य चर्च का निर्माड का रवाय था, सल्धना का, सही कहतन है, महराजा रजी स्थीन लाहोर में तोपों के निर्माड के लिए आदुनी धलाई खाने के स्थापित किये, मैंसूर में टीवू सुल्तान ने संगेरी मंदिर में देवी सार्दा की मूर्ती के निर्माड के लिए धन दी आता, इस अभी कतन आपके बिलकुल सही है, सही कतन है, पिलाथी के उद में सराजुद दौलार की पराजय के लिए, मीर जापर ने अग्रेजियों से मिलकर बॉरें हैस्टिंग दौना मजभूती से रखी गई, जिस पर उपरी सरजना कारणवालिस ने की और इस्ट इंडिया कंपणी की आस्यानिक, अस्यानिक सुधार करने का सरे के लाइट को था, लौर डलहोजी ने दुरूटी कि सिद्धान के आधार पर बेटिस समराज में सम अम्रचित जोड़े, यह सभी कतन आपके बिलकूर सही है, कलकत्ता में असियातिक सोसाइटी की स्थापना की समय, बंगाल पर गवर्नर जनरल कौन था, लौर बॉरें हैस्टिंग्स, ठीक है, लौर बॉरें हैस्टिंग्स, सुरक्षा फिर कोष्ट की नीती संबन दिते, ब बॉरें हैस्टिंग्स पर चला था महावयोग का, आप अपने राश्रवती पर देखते हैं, महावयोग, महावयोग की पिक्रिया की द्वारा हटाया जाता है, भारत में निया एक संगठन की स्थापना हुई थी, लौर कार्ण बालिस, वह गवर्नर जनरल, जिसने भारत की प्रसंबीदा वद सिविल सिवा, कर्शेजन किया जो कलांतर में भारती सिविल सिवा के नाम से जानी गए, ये था कार्ण बालिस, आप लोग तैयारी करते हैं, इसकी जामती, इसे ही की देन है इसे, लौर कार्ण बालिस की कब्र कहा हैं, ये आप देखें, गाजी पुर मे ठीक है, अठारे सुदो में बासीन की संदी को अरस्ताक चरूए थी, अंग्रेज, बबाजी राव, सेकेंड की मत, लौर्ड बेले जली की सायक संदी को स्विकार करने वाला, पहला मराथा सरदार था, पेशबा बाजी राव, सेटिन, सायक संदी को किरियानवित किया गया, लौर्ड बेले जली की काल में, सायक संदी वरस्ता को स्विकार करने वाला पितम भारतिस, देसी सासता है, हैदराबाद के निजाम, ये भी कई बार बन चुका है, हैदराबाद के निजाम, हैदराबाद मैसूर, अवद और सिंधिया में से, लौर्ड बेले जली की सायक करने वाले राज्चोंका सही कल अनुक्र में सबसे पहले है थराबाद मैशूर और पर इंवाद और सिंद्या सैंक संदिया सभीकार करने वाले पहला है शॉसकार अवत का नवाग मैं कि दुञार बहुतर है Vegetक और के सभीकार करने वा एक एक हैदराबाद की क्या है कुछ पता है कई वार कुछ इस तरह के वनते हैं कि वो बोर्ड इन्हें मानता भी और मैंने पड़ा है दच्छें भारत की गंगा गोदाबरी दच्छेड की गंगा कावेरी अब मुझे रहा है कि इस तरह की नाम क्यों रखे गए छोड़ी रखे गए तो अब याद तो रखना ही पड़ेगा है धरावाद की निजाम इंदोर के हुलकर जोधपुर के राजपूत राच तथा मैसूर की सासक में से सहायक संदी सुईकार नहीं की गए इंदोर के हुलकर शासक ने भारती राज्यों पर अंग्रेजी प्रवु सकता इस्थापित करना है उस समय जब नेपोलियन की सक्ती के सामने युरोब में समराज धरासाई हो रहे थी ततकालीन समय में वो बेटिस गवर्नर जनर जिसने भारत में बेटिस पत्रा का फ़राय रखी यह था लौड बेली जली आंगले नेपाल युद्ध जिसके सासन क मैसूर युद्ध यह उस समय के गवर्नर है ठीक है तिती यह अंगले मराथा युद्ध सम्बंदी थे लौड हेर्ष्टिंग से जिससे लौड हेर्ष्टिंग से सर् टॉमस मुनरू मद्रास की गवर्नर रहे है यह 1820-1827 था तथा करती कुसासन के आधर पर जिस गवर्नर गवर्नर जनरल है मैसूर राच के पिसासन को ले लिया था हुए था लौड बिलियम बैंटिक गवर्नर जनरल जो तिती है अंगले मैसूर युद्ध से समझते है यह लौड कौन बालिस ठीक है ठागों के दमन से संबंद थे था कैट्टन इसली मैं ठीक है सती पिथा पर प अंदोलन चलाए उन्हें सफलता का स्रे उन्हें ही दिया जाता है बिलियम बैंटिक के द्वारा सतीपता समात की गई थी 1829 में इस डेट को भी याद रखिये और गवर्नर को भी याद रखिये बंगाल से दासों की निर्यात पुरूप दिया गया था 1789 में लौड अलोजी पंजाब का बिलें 18 torso 47 का बिलें 1856 अबद का बिलें अठाम कारोली का बिलें अगर किरम में लगाने के लिए आए 1448 पहले सबसे पहले सतारा फिर पंजाब फिर अबर सौरी माप करिये करोली फिर अबर ठीक है वह है गवर्णर जनल जिसने बिलाई की नीती नियुजित और किरियान भीत की वह है डल हो जी ठीक है डाग पिथा एक रिले रेलवे यह समय में तो आया है डल हो जी भारत में बेटिस सासन के दोरा जहां सी समलपूर सतारा राच्चों के सही बिलाई का सही क्रम है तो यह आद देखें के सतारा पर समलपूर पर जहांती है अंग्रेजों दोरा सिंद बजाए संपन हुई लौर्ड एलन बरो के समय में सिंद पर बेटिस ने कपजा किया 1833 में 18 143 में जब अबत का बेटिस समराज में बिलाई हुआ उस समय अबत का बेटिस रेईमें धिदन था जैम्स आउट्रम भारत में रेल वे लाइन चिश्च बेटिस गवर्नर के समय बिच्छाई गई गया है कोई कौन था लौर्ड दलवा जी बारत में फितम रेल लाइन का न भारत में रेल यात्रा प्यारम की ग्रेट इंडियन पेनिंसुला रेलवे बेटिस वारती राजिशित का अंतिम प्रमों के विस्तार हुआ डलोजी की समय पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट को 1845 से 1855 के दोरान सवरूप देने वाली थी लौर्ड डलोज बिवार पुनायर एक नवंबर 1858 को महारानी विक्लोलीया का गोषनापत इलावाद में पढ़ता सुनाये गया था है ६ारत का फितरव करादार के आनि अपने पुत्य के स्थान पर दूसरे पुत्राधिकारी को गोद लेंगे के धिकार को पुणा इस्तापित किया था 1858 ECB की संवराग्गी की भोशना ले महारानी विक्टोरिया को भारत का संवराग्गी नेफ्ट किया गया था 1858 में वह एक गबन्ना जनर जिसने भारत में दास्पिता को समाप्त किया था ये था लॉर्ड एलिन बनू लॉर्ड एलिन बनू लॉर्ड करण बालिस इस्थाई बंदोवस्थ लॉर्ड बैले जली सायक संदी लॉर्ड दलोह जी विफगत का सिद्धान्थ लॉर्ड केनिन अठारे से संतावन का वित्रो लॉर्ड हैस्टिंग्स तितिय अंगल मराथ यूद लॉर्ड बिलियम बैंटिक 1829 का सत्तरवार रेगुलेशन ठीक है सतीक था भी इसी की समय के टिगटना बंद इस्थाई बंदोवस्थ प्यारम किया गया था लॉर्ड कॉर्ण बालिस के साशनकाल में फेसवाई को समाप्त किया गया था 1818 में 1818 में सिर्जोंहस औस नििसक्रेटे लॉर्ड एललिनवरू शिंदका विल है लॉड डल औलोड अाथ मेरी जली चतहों खिंगा सल्यूद यह थै लॉर्ड प्रेंट भारतिये राश्टी कॉंग्रिस के इस् dualire भारतिये बाट यूजोर तो यह था जॉन लॉरेंस बारत में अंग्रेजियों की समय इसमें पिथम जनगणना हुई थी लॉर्ड मेयो के कार्मे याप रखी यहां एक कुछ्टेंस बन चुका है यह बाद नहीं हर परिक्षा में मुझे लगता है कुछता रहता है अगर आपसे पूछे जनगणना पिथम जनगणना का हुई थी तो आप बताना 1872 में लॉर्ड मेयो के समय आपसे अगर पूछे कि नेविच जनगणना कब से हुई तो आप बताना 1881 लॉर्ड रिपन की समय ठीक है इस दो पॉइंट को बड़े अच्छे से नोड़ कर लेजे वह वायसरा जिसकी हत्या अंडवान निकोवार्द वीच समय में जब बेभेबर्ड पर थे एक दंडित अपराती द्वारा की गई थी लॉर्ड मेयो की इसकी लॉर्ड मेयो की अफगानिस्तान के पिती एक जोसबरी अग और बर्ड नीती के अनों सरंड करने वाले गवर्न में इस्थानिय सवसास्ती इसलता है अठारे सुब्याती में ससक्त की गई लॉर्ड रिपन द्वारा इलवट बिल बेवात का संबन किस से था यूरोप के लोगों के मामलों में की सुनवाई करने के लिए भारतिये निया जीसों पर लगाई गई आयुगताओं को हटाये ज करें उन्हें कोई चजा ही ना दे तो यह तरह से विबाद हुआ करता है महलाओं तथा बच्चों की कार्या उधी के घंटों को सीमित करने हैं तथा इस्थानिय सासन को आवसक नियम बनाने के लिए प्राधिकित करने के लिए पिथम फैक्टरी या दिनियम का अभीगेंड किया था लॉड रिपन की काल में भारत में इस्थानिय स्वाज सासन का जनक माना जाता है लॉड रिपन को लॉड रिपन को सूची एक सूची दो दी गई है किलाई बंगाल का दोहरा सासन बैंटिक अंग्रेजी सिप्चा चाल्स मेटकॉप प्रेस पर से पिती बना टाना लॉर्ड बिलियम बैटिक, सती पिता कनेसो, लॉर्ड रिपवन, स्वायर प्षासन, लॉर्ड करजन, बंगाल का बिभाजन, याद रखिए बंगाल के बाद बिभाजन लॉर्ड करजन की समय हुआ था, ठीक है, यह भी कई बार पूंच लेते हैं, बारतीय पुरातत सर्वेक है कि लिए कि बैटे समराज की दौराँ लॉर्ड करजन लॉड चैमसपोड, लॉड हायर्डिंग, लॉड इरुड ऱयुर्ड बाएसराएं का सही कालानूंके हैं, लॉड करजन पे लॉड हायर्डिंग, लॉड QU्र लॉड लॉर्ड अर्विर। फूरण ठान बारा, जो सबसे पहले पिथक निर्वाचन पंडल की विवस्ता की मुसलमानों को जीतने वाउने कॉंगरेस की बिरुत करने के लिए इस्तेमाल किया लॉड मिंटो ने बारत का एकमात यहूदी बाइस राय था लॉड रीडिंग पिष्ट इंडिया एक्ट बॉरें हेस्टेंग की समय डॉक्त लेट्स डलोह जी वर्नकूलर को रिषट लिटन इलबर्ट विल रिफन ठगी का दमन विलियम बैंटिक रिंग फैंस फैंस की निती बॉरें हेस्टेंग वेटिस्वारत की राध्धानी के कलकता से दिली स्थान अंतर की यानमित हुआ है लॉड हार्डिंग के काल में सूची का सिध्धान ठट अपनी दलोह जी बंगाल का विवाजन लॉड करजन बंगाल में दोहरा सासन किलाई सामाजिक सुधार बैंटिक सूची एक सूची दोको आपको सुमलित करना है क्या करना है सुमलित करना है बंगाल में बंगाल में खौर्ड विलियम प्रेशिडेंसी का गवर्नर जरनर रेगुलेटिंग एक्ट 18730 के चार्ल्स कौनबालिस का दूसरा अर्ल और बहला मार्किस भारत का गवर्नर जरनर च गवर्नर जरनर ऑफ और वाइस राय इन्यान काउंटल एक्ट 1889 के दि गिलवर्ड जॉन इलियर्ट मरेड और किनीन मांड मेंटू काल ठीक है गवर्नर जरनर और समराट का पितिनी दिर गवर्मेंट ऑप इंडिया एक्ट 1935 आर्किवाल्ड और पार्सीवल बेवल बाइका अब चलते हैं हम लोग बेड़ी सासन का भारती है और विवस्था पर प्रिभाव देखते हैं क्योंकि लोटने के लिए इत्वाय हुए थे भारत में उपनेवेशी ये सासनकाल में हॉम चार्जिज भारत से संपत्ती दोहन कमात्पूर आंगे थे वह निदियों जो हॉम च ले वाली ने थी ठीक है शब्ध इंपेरियल प्रफरेंस परेंस का प्रयोग किया था भारत में बैटिस आयातों पर दीगे बिसिस रियायतों के लिए बैटिस आसन के दौरान भारत में उद्वोगों का कोई सुतंदि विकास नहीं हुगा इसका कारण क्या था बाहरी उद बिहार में परवानेंट सेटिलमेंट लागू करने की कारण था जमीदारों के लिए जमीन पर बंस परमपरा अधिकार को सविच्छा से अस्तांतिक करने का अधिकार at 1880 में बंगाल और बिहार में ब्हूमी पर किराए टारों के यदिकारों को बंगाल किरायदारय यदिनियम द्वारा दिया गया था, आप जानते हैं 1850 में एक संस्था की が स्थापन हुई थी कॉंग्रेस की आज की झाज की कॉंग्रेस की बात नहीं कर रहा हूं आज की कॉंग्रेस में की कॉंग्रेस में जमीन अत्मान का परखते हैं समझ Rebecca is because कि अद मतिकलि नगर हुआ अगर तरह एक अध्याह संथा हैges जानत देना चाहिए सामने वाली विबक्ष को देना चलिए क्योंपि उसमें तावित नहीं थी इसलिए वोहार कि सरॉमस मुनरो जिसे जिस भूराजिस से बंदोवस्त से समढते रचलिई बंदोवस्त अंग्रेजोंने रचलिए बंदोवस्त की संधरम में सभी कातने किसानों द्वारा लगान सीधे सरकार पुधिया जाता था जरकार रियत को पट्टे देती थी कर लगाने की पूर भूमी का सर्वेट्चन और मूलनेदारन किया जाता था यह सभी बिल्कुत सही है क्या है बिल्कुत सही है ठेक है और असम असम में सरुपितम चारी चाय कंपणी की स्थापना हुई थी 1849 में दादा भाई नौरोजी की पितिपादित अभवा सिद्धान ड्रेन थेयरी की सही परिवासा थी भारत की राष्टी संपता का एक बाग अथवा कुल वारसे को पाद बैटेन को निर्याद कर दिया जाता है किया जाता था जिसके लिए भारत को कोई बास्विक पितिभाल यानि कि उसके बदले कुछ मिलता था है। कि अधूर अव crawlлом लेनन्स फोरी यह अपर आप्षा सिध्द्द्धान से समधी एंधा धा बाई नौरो जी उस ऐंग्रियर कि ससनकाल में भारत के आर्थिक दुह Griffin कि सिध्धान को पिठीपादित किया था दालबाई नौरो जी नि काज कें वार banana प्राइब कालो चक थे दादा भाई नौरोजी, जी सुभमंमन्या भायार और प्राइबगा दर्द बालगा धनतलाग आरटी दर्द और एमजी रनाडे और सर सेद अहमद खान मैं से दादा भाई नौरोजी के उत्थ वो तसारन सिद्धान में विश्वास नहीं करता था सर सियाद एहमाथ खान विश्वास नहीं कर देते पावर्टी एंड अन्वेटिस रूल इन इंडिया नामकुस्ता किसमें लिखी थी दादाभाई नौरो जी ने एक वार एक बार नहीं कई वार कुष्चेंद बन चुका है किताब से पावर्टी एंड दा अन्वेटिस रूल इन इंडिया दादाभाई नौरो जी दादाभाई नौरो जी की भारती राष्टी इस अंदोलने को सरवाधी प्रवावी देन थी उन्होंने इस बात को अभिविक्त किया की बेटिन भारत का आर्थिक सुसन कर रहा है भारत में बेटिक्स आर्थिक नीती गिनोनी है यह वे चार वैक्ती आते किसने काल मास काल मार्प सुने है कि अधर आप देखते हैं 2857 की केरांती आती है और आप से आप कुस्चेंस उठाके देख लीजे इस से क्रांती से आपके एक नाएक कुस्चेंस हर परीज़ा में ब बारत के पितम सुतंदा संग्राम का मुख के ततकालिक कारण चाथ क्या था? अंग्रेजों का धरम में हस्तचेप का सांदे याद रखे कहते हैं कि इसमें राइफल में बहुत कार्टूस होते थे या जो गाय की खाल से बने रहते थे या सुगर की तो आप जानते हैं गाये हि चिर स्चिए मंगल पांटी की गतना होई थी बैरकपूर में, जकी खानदे की गतना होई थी बैरकपूर में मंगल पांटी सभाही थे 34 भी बंगाल नेटिव एंखल्टी शे यह सभी आप मूच्छे जाते हैं 1857 के विद्रों के दौरान बहादुर साय ने साह ए आलम बहादुर का खिताब दिया था बख्त खान को 1857 के करांथी का प्रमुकारण था बैटिसमराज की नीदि 1857 का करांथी सरफिता हुई मेरण से 1857 के संग्राम से समझ पहली गटना थी सैंकों का दिल्ली के लाल के लिए पर पहुंचना 1857 के स्वाधीनता संग्राम का पितीक था कमल और रोटी याद रखें 1857 के संग्रावं के स्भ्यासी मेरट दिल्ली कानपूर कैंदों में से सबसे पहले अंग्रेजियों ने फुना अधिकिट किया था दिल्ली को ये कैंद हुआ कलता था तो हर कोई चाहता कि दिल्ली पर हमारा सासनों आज भी तो आप देख रहे हैं दिल्ली के लिए सासन के लच्छी मेवाई की जनम इस्थली थी अगर आप ते पूंची की रानी लच्छी मेवाई का जनम का हुआ था तो बनार रसी बताना है अगर उनकी समाधी पूंची हो तो याद रखना क्वालियर में है क्योंकि कई बार मैंने देख आए गल्ती कर वैठते हैं अभी कुछी सालों की बात पहले की, की कोई पीपर दे रहा था और केसे सी का पीपर था, उसने पूचा की वो रानी लंच मक्डाराई की समाधी का है, मैंने उसे बोला की वो कहा बैठी हो था, मैंने तीन-चार बार बोला लेकर लेकर उसने वो GODWALIER में वैठा हुआ था, मतलब गशी था म तो फिर भी वो गलत करके बैठा, वो जहांसी लगा किया है, तो इस थोड़ा common sense भी लगा लिया करिया, 1857 की बारेली विद्रो का नेता कौन था, खान बहादू, महरानी लच्मिवाई की समाधी थी ग्वालियर में, परानी लच्मिवाई को अंतिम्योद में सामना करना था क्योरो से, 1857 का विद्रो लखनव में जिसकी नेतित में आंगे बड़ा वह था बेगम और अबद, वह महला जिसनों ने अबद में 1857 की किरांती का नेतित किया था, ये थी बेगम हजरत महल, ये भी कई बहान पूंच लेता है कि जहासी का नेतित किस ने किया था, चंद परिलिम्स में भी बनते हुए दिखाई देते हैं, वंडे एक जामगी तो अलग बात है, उसमें तो पूंच लेते ही रहते हैं, इलाबात के 1857 का संग्रायों का निता था, मौलवी लियाकत अली, इन्होंने इलाबात का नितित किया था, 1857 के संग्रायों में भाग ल तत्या टोपे में से वह जिसे उसके मित ने दोखा दिया था, और जिसे अंग्रे जोदाहरा बंदी बनाकर माल दिया गया था, तत्या टोपे को दोखा दिया था, 1857 की करांती कारियों में, वह जिसका सभास्तविक नाम है रामचन पांडूरंग, तत्या टोपे का 1857 की स्वतंता संगराम की नेता थे राजपूत कुंगर सींग, असम में 1857 की किरांती का नेता था दीवान मनी रामदत, 1857 की विद्रो का विहार में 15 जुलाई 1857 से बीच जनवरी 1859 तक केंद था जगदीसपुर, यहां के कौन थे, जगदीसपुर का वह व्यक्ति जिसने 1857 क जगदीसपुर की किरांती कारियों का नितत किया था कुणर सींग साव, जगदीसपुर के राजा कौन थे, कुणर सींग, ठीक है, 1857 की किरांती की में अंग्रेज़ों बास तो, जोधुपुर की सेय॥ कसेना को पराजित करने बाला था, आउवा कि ठावपुर को सल शेंग ठीक है अजमेर जैपोर नीमा चोर आउवा मैसेज राजिस्थान में 1865 की किरांती का क्यंद नहीं रहा है जैपोर चंदसी का राजास नामपेसाथ बिसमिलो सहाधत खान मांखनलाल चतुरुविदी में 1857 की किरांती से संग्रस किया है सहाधत खान में मौलवी अहमद दुल्ला साहे मौलवी इंदा दुल्ला मौलाना फजले हक खेरावाली और नबाब लियाकत अलीम ऐसे 1857 के विद्रोव में अंग्रेज्यों का सबसे कटर दुस्मन रहा मौलवी अहमद दुल्ला साहाध 1857 के विद्रोव को देखने वाले उर्दु कभी थे मिर्जा कालिप सोपिसिद उर्दु सायर मिर्जा कालिप का मौल निवास था आगरा आजादी की पहली लड़ाई 1857 में भाग लिया था भगस सींग ने 1857 के विद्रों में बेकम हजरत महिर, कुमर सींग और उदम सींग तरह मौलवी अहमन दुल्ला में से समढ़्द नहीं था उदम सींग नहीं थी 1857 के सुतंता संग्राम में अंग्रेजों की सरवाधिक साहता करने वाला राजवन स्था ग्वाजियर के सिंग्जिया भारत में सिक्षित मद्य बढ़त ने 1857 के विद्रों से तटश्ता बनाय रखी थी बिल्गो से खेती हर मजदूर साहुकार केसक और जमीदार बर्गों म जासी चित्वोड जग्दीशप और लटनव में से वैच्छे थी जो अठारे सो संतावन के विद्रों में प्रभावित नहीं था तो चित्वोड नहीं था ठीक बिहार के दानापुर पतनाव आरा मुझपर पुर मुंगिर में से 1857 की विद्रों से आप्रभावित रहा था यह मुंगेर था बिहार में इस तरह के कुश्चन बन जाते हैं बिहार PCS या बिहार दरोगा और भी जो भी बिहार के एक जाम होते हैं सुची एक सुची दो बक्त खां दिल्ली मौलवी आहमद दला अबत कुंगर सिंग आरा नाना साहब कानपूर ठीक समझती राणी लच्छमिवाई लखनव बेगम हजरत महिल कानपूर अली मुल्ला खां फैजाबाद मौलवी आहमद साहब एक बात और याद रखिए 1857 की क किरान्ती से ही हमाई एक तरह से आपके यह कि राष्टवाद दिखाई देता है समझ रहे हैं एक दिखाई देती है सही समलित करना है आपको किरांतिकारियों की नाम और इस्थान नाना साथ कानपूर, नवाव हामिद अली खान दिल्दी, मौलवी एहमुद दुल्ला लकनव, मनी राम दीवान असंद 1857 के विद्रोग के समय भारत का गवर्नर जनरल था, लौर्ड कैनन, यह भी कई बार कुछ लिया गया है, लौर्ड कैनन की समय हुआ था, 1857 के विद्रोग के समय बैरकपुर में बैटिस कमांडिंग ऑफिसर था, जौन बैनेट हैरस, ए, 1857 में इलावात को अपातकालीन मुख अस्तफल के विद्रोग किसी सामान यह उजना और केंद्रिय संगठन की कमी के कारण, इस ते हमें आंगे बहुत को सीख भी मिली, आंगे की जो भी अंदोलन चले उनमें बहुत को सीखा, क्योंकि इसमें कोई यह उजना नहीं थी, रणी थी नहीं थी, और कोई केंद्रिय स संगठन मिलता है कॉंग्रेस की रूप में, तब जाकर एक नेमित रूप से वो यह उजना बद तरीके से राष्टी आंदूलन शुरू होते हैं, 1857 का पितम सुदंदा संग्राब आसफल हुआ, क्यों हुआ था, भारती सिभाईयों में उद्देश की एक्ता की कमी थी, और फिरहां भारती राजाओं ने बेटे सरकार का साथ दिया, और बेटे सिभाई कहीं अच्छे सज्जित और संगठती, और याद रिकी हमारे हैं कि पुरानी परमपराओं पर लड़ रहे थी हो, और उनने देखा है कि नए नए तखनीक उनके पास थी, अंग्रेजों के पास, अंग्रेज राजपूत राज्यों में 1857 के विद्रोक दवाने में सफल रहे, क्योंकि इस थानिये साथकों ने क्रांदी कारियों के साथ नहीं में अपना जीवन खोया था, जनरल नील, मेजर जनरल हैवलो, और सर हैनरी लॉरेंस, 1857 पिताम सुतंता संग्राम बेटि सरकार से सुतंता प्राप्त करने में आस्तर पर लाहा, बिल्गुल सही है, बहादुर साय जपर की नेतित को जग, जन सहयो नहीं मिलाता, और अधिका साथ की सिविल सर्विस में अधिकतर हो, इस्टेट वीचीएस में देखने को मिलते हैं, प्रिलियलम से में, ठीक है, 1857 का विदरो एक सडैन्त की संग्या थी, सर्जेंस आउटरम और डवलू टेलर ने कहा था ये इस बात को, वायभार आधुनिक इतिहासकार जिसने 1857 के व अएस एनसे, ठीक, एस एनसे, भारती भासा में 1857 की विभलो की कारणों, पल लिखने वाला पितम भारती था, सेर अहम, सेर अहमद खान, तथा करती पितम राष्टिय सुतन संग्राम ना पितम ना राष्टिय और ना ही सुतन्त संग्राम था, यह करतन किस ने कहा था, R.C. मजूमदार ने कहा था, आर्सी मजूमदार ने कहा था, 1857 की किरांती के बारे में सही अवधाना है, इसने भारत में इस्ट इंडिया कंपणी की सासन कडाली को मिड प्रा बना दिया था, महरानी विक्टोरिया ने भारती प्रिसासन को वेटेश ताज की नेंदर में लेने की महरानी विक्टोरिया की उध्गोषना की थी एक नमंबर 1858 को, यानि की 1857 की करमती के बाती है, संभारागरी विक्टोरिया ने 1858 की गोषना में भारतीयों को बहुत सी कीदित दिये जाने का अस्वासन दिया, और वह अस्वासन जिसने जिसे बैटेश आसन ने पूरा किया रियासतों को हडपने की नीती समाथ कर दिये थी, अब इससे जाना क्या हडपती, इतना हो चुका था, बहुत था, महरानी विक्टोरिया की उध्गोषना 1858 का उद्धिस क्या था, भारतीयों राज्यों को बेटेश समराज में मिलाने की, किसी भी विचार का परित्या करना भारतीयों को बेटेश क्राउन के अंतरगत रखना, इसलिए और आप जानिए कि इसते जान्दा इतना ही में तो पूरी हेल गई थी, 1800 संतावन की, अजर और वो बिलाय करती तो हो सकता था, और भी तगड़ा होता उसी समय, तो इसलिए उन्होंने कुछ छूट दे दी, 1857 के विद्रो के बाद, बेटे सरकार ने सिपाईयों का इन परांतों का चैन किया, गुर्खा, सिक और पंजाबी उत्तर परांत से, क्योंकि आप देखेंगे, इनोंने अंग्रेजों का साथ दिया था, समझे है, अन जन आंदोलन, अन जन आंदोलन की बात करें, तो 1857 के विद्रो के ठीक बात, बंगाल में सन्यासी विद्रो, संथाल विद्रो, नेल उपद्रब, और पावना उपद्रब में सिख विपला हुआ है, नेल उपद्रब का, एक बात और आपको बताऊं, देखिए 1857 की करांती के बात, हर किसी को लगने लगा, उनका सोसन हो रहा था, अलग सोसन का तरीका अलग लगता, लेकिन सोसन यरूर हो रहा था, और बात में आप देखते हैं कि वो राष्टबाद के रूम में इसलिए जुड़ते हैं, क्योंकि अंग्रेजों से उन्हें मुक्ती चाहिए थी, सबके हित एक नह के सत्व, उनके साथ जहां भी रहते थे, उनके अधिगेहं किया जा रहा था, उनहें हटाया जा रहा था इस से पहले कभी इस तरह की घ़टना नहीं घटती थी, किसानों के साथ देखिए, मजदूरों के साथ देखिए, नेल किर्षकों की दुरद्वधप लिखी आनदमः उपण। में करके भाकिमर चाटर्जी में ने रचे ने रचे अनदमः में करके सपती है? सन्यासी बिद्रों मोंगेर के ताल विरोद का उतेस किया था? भगषत भूमी की बाकशी की माद मनेश। की दौरान होने वाले वहाबी आंदोलन का मुख केंद किया था पठना में हुगा था कुगा अंदोलन को संगटित किया था गुरू राम सिंग में पागल बंती विद्रो बस्तूता एक विद्रो था गारों का पागल बंत की स्थाफना की गी ती करम साय ने फराजी विद्रो का नेता था दादू मिया फराजी थे हाजी सरीत अदुतुला की अनुवयारी बेलु थंपी ने अंग्रेजों के विरुदिस आंदुलन का नेतित किया था केरल में महाराथ में रामोसी क्रिसक जत्ता इस्थाबित किया था बासुदेव बलवन्थ फड़के ने रामोसी विद्रो सही रोफ में जिस भोगली के लाके में हुआ था वह था कां पश्चमी घाट में गड़करी विद्रो का केंथ था कोला पुद क्या था कोलापुद मानोबली पित्था का निशेद करने की कारण अग्रेजों की विरुद करने जंजाती की नाम था कॉन सेधरां पूर chambers बिजन जाती विद्रों गूए था 1820 में संथाल विद्रों का नेतर्द किया सिद्धु कारों और धेराओ कि जान УШम लेश का इचन जों महरारट में घटेट हिए महरार्ट में टीक है मेवाड बंगा, मेवाड बंगड और पास्के चत्रों के भीलों में समाजिक सुधार के लिए लसोडी आंदोलिन का सुध पात था गोविन्ध गिरीन है उलगूल न विद्रो जुड़ा विरसमुंडा से मुंडा विद्रो कानेतर था विरसमुंडा जिस आदिवासी नेता को जगत के ता, यानि की धर्ती का आभा कहा जाता था वे थी बिर्सा मुंडा साब। बिर्सा मुंडा का कारच्चेत था राची। जन्यातीय लोगों के संभन्द में आदिवासी सब्सक्रा प्रियूप किया था ठातकर बापा ने। ठाकर बापा ने, भारत में 19 से विस्ताथी के जन्जातिय विद्रोग के लिए, के लिए जिसने साजा कारण मुहया किया, जन्जातिय समधायों की प्राचीन भूमी संबंदी, विवस्ता और संपूर प्यादारा, क्योंकि आप देखी, अंग्रेजियों के समय से पहले कही र विरोधी विद्रोगों का नेता था सुरेंद साहिं, नील विद्रो, संथाल विद्रो, दक्कन के दंगे और सेपाही विद्रो का सही कालानुकिरम था, संथाल विद्रो, सेपाही विद्रो, नील विद्रो, दक्कन के दंगे, सूची एक सूची दो, मोपला विद्रो, केरल से समदे पावना बिद्रों बंगाल से एका अंदुलन अवल से विर्सामुंडा बिहार से 1921 का मोपला बिद्रों हुगा था केरल में कहां केरल में ये सूची ये घटनाय और सूची तितिया बैरकपूर बिद्रों नवंबर 1824 बरहामपूर बिद्रों खरवरी 1857 संथाल लोर विद्रो जुलाई 1806 में, कुका विद्रो पंजाब में, कोली विद्रो महराश्ट में, चुवार विद्रो पश्चि मंगाल, कुकी विद्रो तिपुरा, आहूम, गौमधर, गुवर, ताना बगत, जातरा, टी, अंग्रेज्यों के विरोध, भीलों द्वारा क्रांती प राओ, राउन ने पैरम किया था, 1914 में, मात्मकादियों, उनके प्रविच्यारों से प्रभावित होना ये वाले पिथम आदिवासी निता थे, जोडा नाम, ठीक है, अब बात करते हैं, आदुनिक भारत में, सिक्षा का अविकास देख लीते हैं, भारत में, अंग्रेज्य में पिथम संस्क्रित विद्या लाएगी स्थाफना की थी, जोनाथन डंकन है, ठीक है, और ACI Society of Bengal के संस्थाफक, Sir William Jones, और बढ़ा दरसी में पिथम संस्क्रित महा विद्या लाएगी स्थाफना की थी, जोनाथन डंकन, ठीक है, डादा भाई नारो जी, माइकल मधू सूद राजा रामुवन, राय और विवेकाननद में से वह जिसे जिनें पेरिस की रुएल सुसाइट, ACI Society की सदस्था पिदान के लिए थी, ये थे माइकल मधू सुदन डथ, ठीक है, सरपितम भगबत गीता का अंग्रेजी अनुबाद किया था, चाल्स बिखिल दिलकिन स्था, कालिदास की विशित रचना सकुंदलम का पहली बार अंग्रेजी इन में अनुबाद किया था, सर बिलियम जॉंसन, सर बिलियम जॉंसन, सुदनतापूर आउधी में बेटे सरकार द्वारा, भारत के में आधुनिक सिक्षा का प्रिसार का मुख उद्दिश क्या था, छोट चाय और चीन को छोड़का, चाय और चीन का व्यापार होता है, 1833 के अधीनियम में खत्म, चाल्सबूर का अधिस पत्र संबंदी था, सिक्षा से, हिंदी का पहला समाचारपत उत्तर मार्तिन, 30 मई 1827 को पेकासित हुआ था, कलकत्ता से, हंटर कमिशन की रिपोर्ट में वि आत्मिक सिक्षा की सुधात, एवन विकास पर, National Council of Education की स्थापना हुई थी, 15 अगस 1906 को, सेडलर आयूग से संबंदी था, सिक्षा से, सिक्षा में सुधार रही तू बेटे सर्गार ने सेडलर विस्विध्या लाया हो, आयूग निक्थिया है, 1970 में, लौड मेकाली संबं ब्भाबे में आधूनीक सिक्षा की नियु डाली थी, 1835 की मेकाली की स्मड पत्न है, ठीक है?, 1835 के मेकाली की स्मड पत्न है भारत में अंग्रेजी सिक्षा प्यारम की गई थी, लौड विलियम के विंडिस, बैंटिक के सासन काल में बादहे में कीतम तीन विस्विद्याले कलकत्ता मतराश बंबई की स्थापना की गई थी 1867 जसके सथट प्रेयतिनों में से बंबई में केलारे स्थापना की की हुई थी डी के करविन है import educational society की इसथापना के ससंबन तुत निति भीजी तिलक साहाब दिल्ली कउलेज मेवगज मुसलिम एंगलों ओरिंटन कोलेज में सारफ इता हुए था हिंधी को दू कॉलेज कलकता था ट्रीक है डेविट हेयर अलेकजांडर ॉडव के साथ मिल कर जिसने कलकता हमें हिंदू कॉलेज की स्थाफना की था राज्याराम मोहन शाहान ने मिलकर की थी बाल गंगादर के लख स्वामी विवेकानम मातमा गंदी मदन मुहन मालविये में सिभारती विश्विध्याले में धार्मेक सिक्षा के लिए प्रवल रूम में बकालत की थी मदन मुहन मालविये बनारस हिंदू विष्विध्याले का सिललनाच किया था यह देखेंगे लॉर्ड हर्टिंग ने अलीगर्ड मुसलिम विष्विध्याले अलीगर्ड डॉक्टर भीमराव मीडिकर विष्विध्याले लखनौ और बनारस हिंदू विष्विध्याले बनारसी इलावाद विष् करते हैं लेकिन अपने आप सोचीं कि अपने करत्वों से जिसका दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है सो वैसे साम तक है कि बात कोई ऐसी नहीं हो जो मसाले दाल ले लेगा कि नीचे मतलब दिन भार चलती रही और उनकी की गलती नहीं है हम भी तो वही मिर्ज मशाला चाहते हैं, हमारा कोई खुद इंटरस्ट नहीं है कि हम सिक्षा पर बात देखते हुए सुने, हम लोग रोजगार पर बात सुने, हम जड़ीपी पर बात सुने, हम देश पर बात सुने, ऐसे मुद्धे हमें भी पसंद नहीं है, इसलिए वो भी आप देखें, अगर देश में बरबादी में अगर टेउदान है, तो आपका भी उतना ही जुझना किसी निता का है, समझ रहे हैं, क्योंकि हम भी ऐसे ही नितां को चुलेंगे, आप देख रहे हैं कि हमारी संसर में आधिक से अधिक लोग दागी बैटे हुए हैं, जो बलत का पहला समाचार पत्त कौन से था, बंगाल गजट, बैले जेली हैस्टिंग्स, जॉन एडम्स और डलोहजी में से सरवपितम प्रेश सेंसर से प्लाग की थी बैले जली ने, इसने बैले जली ने, इसने बैले जली ने, 1878 का वर्नाकूलर प्रेश एक्ट रदिक कर दिया थ पर्तिकार की कर्तबों का निर्वान करते हुए जेल जाना जाने बाला पितमार्ती ये था, बाल गंगाधर तिलब, अमेरिका में फ्री हिंदोस्तान अकबार किसने करूं किया था, तारक नाथ दासने, अमेरिका में फ्री हिंदोस्तान अकबार किसने करूं किया था, तारक समाचार पत्त प्यारम किया हुए था केसरी करांती कारी काल की लोग के लिए पत्तिकाय जो अनेक कारणों से कॉंग्रेस की आलोचना करती थी बंगवासी काल और किसली वह समाचार पत्त जिन्होंने भालती है तो तंतर संग्राम की काल में करांती कारी आतंगवाद की वकाल की थी यह संध्या था यवांतर और काल इस और चंद विद्यासागर ने एवी कई बार कूच लिया है सौम पेकास नामक समाचर पत्त किसने शुरूम किया था इस और चंद विद्यासागर ने नुँ इंडिया लीडर यंग इंडिया फ्रेटरेस जर्नल अकबारों मेंसी मुख्य था वो दारवादियों की नीतियों का पचारक था लीडर दा इंडियन ओकिनियन पत्त नहीं चपा जाता था उर्दू भासा में इंडियन ओकिनियन पत्तिका की पितम संपादक थी मनसुखलाल नजज़त एक सब्ताहिक की रूम में यंग इंडिया का सुबारं किया था उम्रूल पाइटी के अगलीजी सब्ताहिक बदे मात्रम के साथ अपने को संबड़त किया अरृविंध और गोसने पंजाब के स्री और पिरभाकर डॉन में से जिस अख़वार का अप्पिकासन पढ़ना से हुगा था वह है इंडियन नेशन सौधेश बाहनी के संपादक थे के रामकिष्ण स्फिल्डे अंग्रेजी पत्र इंडिपेंडेंट जुड़ा हुगा है मौतिलाल नहरू से भारत समाचारपत समाचारपत भासा भारत मित हिंदी राष्टमत मराथा प्रजामित गुजराती नायक बंगाली दैनेकार्ष सिपरसाद गुप्त दा लीडर मदन मुहन मालविये दा नेशनल हेरार्ड जवाहलाज मेरू दा पोईनियर जौर्ड गैरेंट ठीक है कांगोर्ससी प्रड़ात समाचारपत के मात्यां से पिजय सेंहग पातिक ने बिजो लिया अन्दोलन को समुझी भारत में का भिष्ट поверх करता सथी महतमा गांद्य। किसने निकाला था एह महात्मा गांधी साहब ने ठीक है याद रखिए गांधी जी द्वारा सुरू किये गए एक सप्ताहिक पत्थ हडिजन का प्यारम अंग 11 प्रवरी 1923 को पेकासित हुगा था पूना बढ़तमान पूरी से मराठी पाथ 22 भारत कारम किया था बियार अंबि अंगासित किया था एक था अल हिलाल बस 1923 में लाहर से लाजपत राय द्वारा जिस उर्दू समाचारपत्त को पैरम किया गया था वह था बंदे मात्रा कौन सा बंदे मात्रा समाचारपत्त हुए और इस समपाधर हुए हिंदू जी सुभमन्यम आयर सुधारक जी के गोकल बैस ऑफ इंडिया दादाभाई नौरो जी बंगाल बंगाली एसन बना जी बंबिक क्रोनिकल ए फ्रोसाह मिलता कॉमन भी एनिवेसेंट लीडर मदन मुहनमाल भी साचलाइट सचगार नन सिंगा इंडेपेंडेंट मौतिलाल नेहरू जस्टिस टी एम नायर सूची एक सू कांदी यंग इंडिया लोकमाने तिलग केष्री कौमी आवाजपत्य का आरम किया था जवालाल नहरू है सही समले थे नउचीन एम के कांदी सौराज टी पेकासन प्रभाद सही समले थे आपका महत्मा गांधी यंग इंडिया बालगंगदर थे लग केशरी एनिवेसंट कॉमन वील बी आरम बीड़कर मुक नायग एनिवेसंट निव इंडिया दादा भाई नोरोगी राष्ट गौपता ठीक याद रखिए यह वी आँगे दिखते हैं एनिवेसंट द्वारा निकाले जाने वाला बाले दो अफ़ार थे कॉमन वील और नीव इंडिया याद रखिए कॉमन वील और नीव इंडिया सही समले थे विपिन चंदबाल नीव इंडिया अर्वेंद भुष बंदे मात्रम ब्रह्मा बंद बं संध्या मुहमद अली कॉम्रेड एस एडांगे तेजदा सोसलिट निकाला बुजबपर आहमद नाविव और गुलाम उसें इंकलाव एम सिंगर वेलू लेवर किसान गजट निकाला थे अगर हम सामाधी के एवं धार्मिक सुधार अंदूरनों की बात करें तो 19-20 सिदाप निकालाजनी करत के सामाधी कि अधार्मिक और आंदूरनों के कारण भारत कर आधोनी की करन हुआ बलकुछ एए कारण आधार मेंक और आंदूरों के मुल बुत्थी वाद बिग्यानिक दिरिश्टी कॉण तो था अन ऐसे विचार थे जो आधोनिक ताके आधार मानी जाते ये भी सही है आपका, ये आर दोनों सही है, ये की सही ब्याक्या भी आर है, कुलीन, जमीदार, नवीन, धन्वान ब्यापरी, सिक्षित हिंदू मद्यमबर्ग, और सिक्षित मुसल्मान में से वाइबर्ग जैसे सरभितम पश्टमी सप्षिता से ने प्रभावित किया, मुहन राय, भारती पुनर जागनन का पिता कहा जाता है, राजा राम मुहन राय, भारती राष्टबात का प्रेगंपर माना जाता है, राजा राम मुहन राय को, भारती राष्टबात का प्रेगंपर माना जाता है, राजा राम मुहन राय को, सबको याद रखना इनको, ठ राजा राम मोहन राय द्वारा राजा उपादी दी ती अक वर सेकनर ने दी इन्हां उपादी राजा की राजा राम मोहन राय की समाध्धी वेश्टल इंगलेंड में देखने को मिली की कलकत्ता इवनिटेरियं कमेटी टीवर्नेकल और निव डिस पैंशन तथा इंडियान रिफॉर्म एस्सोशीयसन की इस्तापना से इन दोनों संक्टनों से सम्मंधिते कौन केस्तावचंद सेंड ठीक है पार्ति ब्रह्मा समाज की संस्थापक थी केस्तावचंद पार्ति ब्रह्मा समाज की संस्थापक कौन थी केस्तावचंद ब्रह्मा समाज का सिध्धान तादा रहता एक देवबाद पर एक देवबाद पर बाल विबाद सत्थी पिता कि किया था लेकिन पार्ष्चात सि Sask और डोग लोग और साही विरोद किया था ख्यादे कि ब्रभ्रमा समाज के बारे में सही कतन है आप सूची पश्चात जो सिक्षा थी उस में उन देशों में इस तरह की पिथा नहीं थी, कि बाल बिबाद नहीं होते थे, सती पिथा भी उस तरफ नहीं चलती थी, शमझे ने? इसलिए आप कहिए कि राजा राम उहर्म भर्राय ने उन्हें लगा कि उस तरफ की सिक्षा इ बहुत ही मात्पून है बिवेकानंद ने सिकागो में आइजित पार्लियामेंट और वर्ड रिलीजन्स में भाग लिया था 1893 में वह याद रखी अगर बिवेकानंद की पहिचान की बाप कहें तो यहीं से पूरी दुनिया में वह पहिचाने जाने लगे थी ठीक है तो कई ब पिख्याद समाजा समा सुधारग जिसने ग्यानयों करमयों और राजयों नामा पुस्त के लिखी यह थे स्वामी विवेकानंद साहब स्वामी विवेकानंद साहब रामकिष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद साहब ने किसने स्वामी विवेकानंद में 1897 में यहां एक बात और याद रखिए आप देखें सुभास सेंद बहुत बहुत कुछ आपको मिलेगा बाकी की फालतु मूवियों से अच्छा है वेथर है यह आप देखते पढ़ता रहा पढ़ लिया करें यह से क्या होगा इतिहास भी आपका ठीक होगा और आपको मद सब्सक्राइब भी मिलेगे बहुत को सीखने को भलेगा साल्दावनी थी रावकिष्ण परमहंस की पद्नी दयानंद सरसुती द्वारे इस्थापे थे आयस आरिस समाज क्या आरिस समाज आरिस समाज की स्थापना कभी 1875 में बेदों के पुनारुद्धान का सिरे है स्वाम स्वामी दयानंद सरसुती सत्यार्थ प्रिकास की रचना की थी स्वामी दयानंद सरसुती द्वारे सत्यार्थ प्रिकास पवित्व पुस्तके आरिस समाज की सुधी आंदोलन का समर्थन किया था आरिस समाज द्वारे अच्छा सासन स्वासन का इस्थान पर नहीं है किसमे का था स्वामी ले वह व्यकति जिसने सरभतम साहराज सब्दिक किया और कि हिंदी को रष्ठ भास माना स्वामी दयानंद ने अो जो रष्ठ भासा का मतलब सीधी सी वात होता है कि देखे अब है चाइनीज भासा बनाने की वात करते हैं जब तो दर्चरबारत के राज इस पर आबाज उठाने लगते हैं त्री भासा सूत्त में भी वह बाज उठाने लगते हैं कि हिंदी और अंग्रेजी उसके बाद एक चेत्री भासा होना चाहिए बोलो कहते हैं कि तो वही दूई सूत्री है होना चाहिए एक अंग्रेजी और दूसरे चेत्री भासाबनी लागो होना चाहिए तोलसी राजा रामोर्राय स्वामी विवेकानन और दयानन्द सरसुती का सही क्रम है तुलसी राज, राजाराम मुहनराय, दयानन सरसुती, स्वामी विवेकन महराष्ट में पराथना समाज की स्थापना हुई? किसने की थी? आत्माराम, पांडू रंगे महराष्ट में पराथना समाज का मुख संचालक था M.G. रनाडे, M.G. रनाडे साहब ठीके? देव समाज की संचापक थी? सिव नारायन अगनी होतरी 1873 इस भी मैं सत्य सोधक समाज की स्थापना की थी? जयोतिवा फूले ने गुलाम गिरी का लेकत था? जयोतिवा फूले गुलाम गिरी की लेकत कौन थे? जयोतिवा फूले पिच्छडे बर्गों का उध्यार मोग के कारिक्रम था सत्य सोधक समाज का सत्य सोधक समाज में इससे संगठित किया महरात में एक जाती विरोधी अंदुलन वह बंगाली नेता जिसने सामाजिक सुधारों का विरोध किया रोडी वादी जाक समठन किया एथे राधा कांथ दियो, राधा स्वामी सत्संग के संस्ता बक्ति सिफदयाल सहाब, माराष्ट का वज सुधारग जिसे लोखित बादी कहा जाता था तो एथे गोपाल हरी देशमुक, इने लोखित बादी कहा जाता, माराष्ट में विदभाप उनरविवा इतु अभियान का नितित किया था विश्नु परुषराम पंडित ने, विश्नो परुषराम पंडित ने, उननीसवी सदी की महानुतम पार्शी समाज सुधारत थी वहराम जी ये मालावारी, दी एज ऑप कॉनसेट एट पारित हुए था 1891 में कव 1891 में उसका विधान संबल तथा समाजिक और धार्मिक सुधार उसने समाजिक गुराईयों की निराकन के लिए विधान निर्मात कर सहारा लिया पद्वाल विवा परदावित्था कि उनमालेल के लिए आविराम परिस्यम किया, सामाजिक समस्याओं का पर राष्टी इस तर पर विचार विवर्ष को परोसाइद करने लितुँ, उसने भारती राष्टी ये सामाजिक सम्मेलन का उद्वाटन किया, जिसके अधिविशन ब भारती सुदंता अंदोलन की समय राष्टी सामाजिक सम्मेलन नेशनल सोसल कॉंपरेंस का गठन किया गया था, इसके गठन के लिए उत्तर जागी कारत था, भारती राष्टी कॉंग्रेस अपने कारकरम में सामाजि सुदारों को नहीं रखना चाहती थी, इसके लिए पिस सरनाथियों को में काम करने के लिए सरवोदय समाज की स्थापना की थी, बिल्कुश सही है, 1856 में कानून पारित हुआ, वह है धार्मिक आसुविधा कानू, हिंदू, विदवा, पुनर्विवार कानू, ये दोनों, पर्शिमी भारत के, डी के करवी का नाम, जिस संदर्म में आता है, वह है, इस्त्री सिक्षा, और विदवा, पुनर्विवार, वह है भीक्ती जिसने, विदवा, पुनर्विवार के लिए संगर्स किया, उसे कानून, रूप से बैत बनाने में सफलता पराप्त हुई, इस इस वर चन विद्धिया सागल के, ठीक है, सही कतन है, 1839 में बिलियम बैल्टिंग ने सती बिथा, को कानून द्वारा अपराद मुसिख कर दिया, और 1856 में सरकार ने कानून बनाया, जिसके अमसार हिंदू विदवाफ उनरविवार कर सकती थी, और 1875 में स्वामी दयारन सर द्वारा आरे समाज की इस्ताबना केगी, यह सभी कतन आपके विल्कुछ सही है, 1833 की एक्ट 5 में, एक्ट 5 में ने गयर कानूनी बना दिया था, गुलामी यानि की दास्ता को, 1872 में नेटिव मेरेज एक्ट को बारित कराने में मात्पून गुन के निवाई थी, केस ताउ नेवाई थी, राजराम मुहन राय ने, ठीक है, उनी की एक तरह से मेहनत का नतीजा था, और नेटिव मेरेज एक्ट को बारित करने में मात्पून गुन क्या निवाई थी, केस ताउचन सेमने, ठीक है, बाल बेवा पितां को नेटिद करने ही थी, 1872 की सिविल मेरेज एक् 14 वर्स, कितनी 14 वर्स, 1832 में जनमे एक पष्ठिमी भारत की पारिसी थे, के इंडियान इस पेक्टरन तथां वाईस ऑफ इंडिया की संपादक थी, एक समास उधार रख थी और सम्मती आयो अधिनियम 1891 की पक्च में, फिर मोग संघस करता थी, इन तत्वों से संबंदित क कोन है, BM मालावारी के बारे में इस अभी पॉइंट कहा गए है, सार्दा अल्वीनियम के अंतरगत लड़कियों इवन लड़कों के विवा की नियुन्तम आयू किरम सा निद्धारत की गई थी, 14 और 18 वर्स, अभी आप देख रहे हैं कि 18 है, 18 महल लड़कियों के लिए, औ लड़कों के लिए, लेकिन वैसे बढ़ाने की भी बात की जारी है, अभी कुछी दिम पहले आप लोग उने देखा होगा, आपके प्रदान मंतरी साहम ने कहा रहे है, इस पर बिचार करने के लिए, तो देखते हैं हभी तो आपकी कितनी है, 18, 21, आपकी क्या रहा है, आप आप लोग नीचे बताईए, ऐसे सब्दे में लिखिये जो पड़े लिखे जैसा लगे, पर आप अपना कोई और सब्दे यूच करने लगें, कि मत करिएगा ऐसे, आप लोग पड़े लिखे हैं, आप लोगों को सोभा नहीं देता है, सार्दा एक्ट सम्मंदीत था, बार एनी वेसेंट के कारण, एनी वेसेंट के कारण, यह भी आपका सही समले थे, वस आपको याद रखना है, राजा राम मोहन राएट, ब्रह्मा समाज, स्वामी दयानन सरक्षती, आरिस समाज, स्वामी विवेकारन, राम किस्न में सन, महादेव और गोबिंदरा नाडे, परा के सव चंद सेन, राधा स्वामी ससन, तुलसी राम, एक सूची एक सूची दो, ब्रह्मा समाज कलकत्ता, मादव धरम सबा, धरम सबा, सूरत, आर समाज बंबई, नदवा उल्मा लखनव, ठेक है, याद रखिए देंगे, आँगे है आपका सही समले थे, सत्त तोजक समाज जियोतिवा पुले, मौहममननन, एंगलो ओरेंटल कॉलेग, अडिगर, एक सरसेद एहमद खांते से समझे, तत्त बोधनी सबा, देवन नाट टायगोर, दी सर्वेंट आप इंडिया ससाइटी, गोपाल किष्ण गोखली, गोपाल किष्ण गोखली, एम सी सीतलबाट, बी इंडिया ससाइटी की थे, सर्वेंट आप इंडिया ससाइटी की थे, सर्वेंट आप इंडिया ससाइटी की थे, सर्वेंट आप इंडिया ससाइटी की स्थापना की गई थे, गोपाल किष्ण गोखली ने, किसने, गोपाल किष्ण गोखली ने, बहुजन समाज का कि मा की पिस्तोती के कारण अठारे सो निंद्यार में बहेंकर धंगे हुई थे तिरो नेल बेली में तिरो नेल बेली में यदि भगवान आज पर सता को सहिं करते तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूगा किसने का था बालगन गदर तिलगने देखिए कुछ को इसी के का आपने देखा है कि हमारे देश में एकता नहीं रही और इसलिए आप देखिए बहुत टाइम बाद जागे तब आजाती मिली कि आप आबा से महीं लड़ते रह रहे थे लोग एक जाती से दूसरे जाती सूची एक सूची दो राजा राम मुगर गया कहा कि हिंदु धर्म क कि पहचान वेदों में संस्थापित धर्म से की रामकिष्ण परमांस इस पर जोड़ दिया कि इस सो तक पहुंचने की कई मार्ग हो सकते हैं समाज सुधारकों को सुधारक जो संस्कित भासा में प्रडवीता के लिए जाने जाते हैं दयानन सरस्क्ति इस और चंद विद्य की थी बिल्कुल सही है यह सभी कतन आपके बिल्कुल सही है बारत में नारी अंदोलन प्यारम हुआ था जिवतिवा खोली की पेड़ां से ब्रमा समाज रामकिष्मसन और आल समाज में समानता थी तीनों ही राजनेतिक उद्देशों के लिए नहीं बने थे लेकिन तीनों को नहीं देशवक्ति की भावना के विकास में साहता भी दी है सही है डॉक्टर एनिवेसं थियो सॉफिष्ट थे थियो सॉफिकल सॉसाइटी का अंतराष्ट के मुख्याले मद्रास में था स्वामी दयानन सरसुति ने आल समाज की स्थापना की थी बिल्कुल सही है यह सभ देववंद देववंद आंदोलन यूपी सहीवत्वरांथ में प्यारम हुआ था 1866 में आप लोग सहीवत्वरांथ के दिपते उत्तरवदेश्ट को पहले समझ रहे हैं 1924 का बंगाल का तारकेसुर अंदोलन बेरुद्धा मंदिरों में वहिष्टाचार का हाली पद्धिती समंधित हैं बंदुगा मजदूरों से बंदुगा मजदूर से अब चलते हैं कॉंग्रेस से पूरू स्थापित कुछ राजनेतिक संस्था हैं आप देखते हैं कि 1885 मे कॉंग्रेस की स्थापना होती है लेकर उससे पहली भी आप देखें कि कई संगठन थे कौन-कौन सी उनके बारे में जाले लिते हैं बहारत में जिस राजनेतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई उसका नाम क्या था जमीदारी एसोसीएशन जमीदारी एसोसीएशन दी दक च्छपिति ने दिदमी खी मांग की थी तो एता देपूना सार्जिनिक सब्हा देपूना सार्जिक सब्हार ने इह काम किया था ठीक है इंडे Indian Association of Kolkatta, 37 टेग और सुरेंदनाद बनर जी, आर सीदत और सुबाट चंद बहुस मैं से वह निता जो वेटिस द्वारा Indian Civil Service से बर्खास्त किये गया थी, तो ये थी सुरेंदनाद बनर जी, कौन? सुरेंदनाद बनर जी, सुरेंदनाद बनर जी द्वारा इसता पर दो संगठर का नाम, जिसका 1886 में Indian National Congress में बिलाय कर दिया गया था, तो ये था Indian National Conference, इसका आँगे चलके आप देखेंगे, 1886 में Congress में बिलाय कर दिया गया था, राजनितिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहली भारतिय थी, सुरेंदनाद बनर जी, कौन थे? सुरेंदनाद बन 1884 में, 1850 में इस्ताफित बंबई Presidency Association के संस्थाफ़ों में से एक था, रोसाय महिता, रोसाय महिता, बेटिस East India Company, बेटिस East India Society, लंदन, East India Association, लंदन, National India Association, लंदन, इंडिया इसोसीयेशन, लंदन, इंडिया इसोसीयेशन, तलकत्ता में देखने को मिलीगी, ठीक है? संस्थाओं का सही कालकरण की बात करें, तो बंबारत साप 980 सभा, लंडोल्डर सोसाइटी, बंगल बेटिस इन्डिया सोसाइटी, और इंडिया लिग, ठीक है? कुछ और आपकी point है , इस संगर्ठन होगए , इसके संस्तापक होगए Land Holder Society , द्वार्कार नाथ् टेगर थिसके सल्थापक- British India Society , बिलियम एडम्स , इंडियन सुसाइटी , आनद मोगन बोस , इंडियन एस сохранства , सूची एक सूची दो इंडिया लीग शिसिर कुमार गोष इंडियन एसोसीएशन आनन्द मुहन भोष भार्ति राष्टी ए उधार संग स्वरेनार नाथ बनल जी यूनाइट इंडिया पेटियाटिक सोसाइट एसोसीएशन इसेयद एहमन खान थेश के जिसन सब्सक्राइब टिक एससाइटी शूसाइटी बंगाल 1714 एससाइटी शूसाइटी बंबै अठाइब तरय यूचार रोल एससाइटी सूसाइटी ओंगाल 1838 में इसके इनसब इसक्रापना होई टेकर सामने दियेगे लिएट याद रशी बेटिश इंडिया बेटिस इंडियन एसोसीएशन लाधा Central Momentan National Association Seher Amir Ali, Servant of India Society, Gopal Kishnay, Gopal Kishnay, Gopal Kishnay, Gopalay. भारतियराष्टी Congress के बारे में अगर हम बात करें, तो भारतियराष्टी Congress के स्थापना की थी? A.O. Hume ने, इसे आप देखी, यह याद रखी, इसे पिता भी कहते हैं, ठीक है? भारतियराष्टी Congress के संस्थापक थी? आसेनिक सेवक, भारतियराष्टी Congress की स्थापना हुई थी? 1885 में, भारतियराष्टी Congress की पिथम अधिवेशन में, भाग लेने वाले पितिनिदियों की संख्या थी? 72 यानिकि भातकर, भारती राष्टी कॉभरेस का पितर माधिव्य इसन पेच्योन भूया था बंबई में, कहा बंबई में, भारती राष्टी का कॉभरेस के पहले अत्देख थे W.C. Barner G., W.C. Runer G. भारती राष्टी कॉभरेस का 5850 में महा स ermफ था ए ओ लूँं भार्दी रख्टी कॉंग्रेस की स्थाभना कि से में भारत का वास राय था लॉर्ड डफ्रेंड कॉंग्रेश को सोख में दर्सी है अलुप संग के एक जंता का पिती नहीं थी बताती हूँ इसका मज़ा बढ़ाया था किसने लौड डफ्रेंड लौड डफ्रेंड ने बढ़ाया था उनका मज़ा ठीक है अंगले आंगे हैं दादा भाई नोरो जी जी सुश्टिस रनाड और शूरेंद नाथ बनर जी मैंसे भारतिय रराष्टी कोंगरिस के स्ठापना अधीवेशन में उकस्तित नहीं थी सुरेंद नाद बनर जी इस अधीवेशन में जब इसके स्थाफना हुई उस समय उपस्तित नहीं थे इसमें ठीक है कौन-कौन था दादा भाई नौरो जी जी सुभामन्यम आयर और जश्टिस रानाडे ये तीनों लोग उपस्तित थे लेकिन सुरेंद बनर जी उपस्तित नहीं थे भागतीय राष्टी कॉंग्रेस के दूसरे अधीवेशन की अध्यक्ष्ता की थी दादा भाई नौरो जी नै किसमें दादा भाई नौरो जी नै कॉंग्रेस के लिए समर्थन पराप्त करने के लिए 1889 में एक सम्ति स्था पित की गई थी उस सम्ति का सभापती था बिलियम दिगवी भार्तिय राष्टी कॉंग्रेस के सरफितम मुसलिम अध्यक्ष थे बदरुदीन तेयर जी याद रखिए पितम मुसलिम अध्यक्ष थे कॉंग्रेस के बार्तिय राष्टी कॉंग्रेस के पितम निर्वाचित यूरोपी अध्यक्ष था जॉर्ज यूले तो याद रखिए अ याद रखिए सभी आपके विस्तार में आप लोग पढ़ चुके हैं आपके NCEIT में भी पढ़ा था और आपकी जो किरन सावन के आनबुक्स है उसमें भी बहुत अच्छे से पढ़ा था हमने तो उसे जाकर आगर आपको लगता है आपके पास टाइम है तो आप उसे जाकर द कभी नहीं चुना जा सका अबाल गंगा धल टिला कभी इसके कॉंगरेस के अद्रेख्श नहीं रहे ठीक है एनिवेसंट रही मोदिलाल मेरूड है और लाला लाजपत रहे ठीक है लाल पाल पाल त्री घुड का वैद्धि जो भातीय राष्टी कॉंग्रेस का वे दिवेशन जिसके लिए कॉंग्रेस ने पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना था कल्गत्ता दिवेशन उननी सो सत्रेकूं कॉंग्रेस की पितम भारती महिला अध्यक्ष सरोज नहीं नायदू एक पॉइंट यहां याद रखे अगर आपसे पूचे कि पहली महिला अ पॉणती तो सरोज नहीं नायदू एक पारती रख्टी कॉंग्रेस का दूसरा दिवेशन दादा भाहिन नोरोजी के अध्यक्ष्टा में हुआ बारती रख्टी कॉंग्रेस तथा मुसलिम लिग दोनों में लखनव में 1916 में दिवेशन किया जिसे आप लोग लखनव समझ सोराज मेरा जनम दिखा रहे, मैं उसे लेकर रहूँगा यह लखनव अधिविशन 1916A में एक कैबार कथन बन जाता है सौराज मीरा जनम सिथा दिखा रहे, मैं उसे लेकर रहूँगा किसका बक्तब है, किसका नारा है तो बाल ग vessels युदा हुए premi सही कतने, CR10 ने जब कॉंग्रेस अध्यर्च के रूमे कार किया, तो बेज जिल में थे, अलफेड बेब, 1894 में कॉंग्रेस के अध्यर्च थी, ठीक है, कॉंग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा पेरित था, नहीं, नहीं उनके द्वारा सोचा या योजनाबद किया गय सरसियद एहमद में, ठीक है, सरसियद एहमद में, आगे बात करते हैं हम लोग, कॉंग्रेस पतन के लिए लड़ खड़ा रही है, मेरी सरसे बड़ी अभिलासा है, जब मैं जब तक मैं भारत मूँ, कॉंग्रेस की कुष की सांती पूर्ट समाक्ती में सहयोग करना है, और य लौड करजन ने, अध्यक्ची है सम्मोधन की सबाई, जिस कॉंग्रेस अध्यक्ची ने हिंदी भासा के लिए रॉमन लीपी ना लागू करने की वकालत की थे, स्वार्ष चेंद बोस्त, कौन थे? स्वार्ष चेंद बोस्त, वह सुतंता सैनानी जिनोंने भारत के, सुतंत सुतंता पराप्ती के लिए के बाद सुजाओ दिया कि भारतियराष्टी कॉंग्रेस को समाप्त कर दिया जाए, तो यह थे महत्मा गांदी, आप सोचीए कि अगर उस समय खतम कर दिया जाता, तो एक कम से कम अपनी दम पर खड़ी होती कोई पायटी, क्योंकि आप देख र हो रहा है, कितनी मतलब अपनी मौत मर चुकी है, उसकी तरह से उसका नुकसान के से हुआ है, उन्हें कुछ नुकसान नहीं हुआ, वो तो पॉलिटी से हैं है, उसका नुकसान हुआ जनता को, हम आप जैसे छात्रों को, समझ रहें कि आप देखिए कि आपकी लड़ाई की लडने के लिए कोई खड़ा नहीं है, जब विभक्ष मजबूत होता है, तो आप सोची पक्ष भी डरता है, और आज देखिए कि विभक्ष की जीतने का सबसे बड़ा एक तरह से आप कहिए कि किसे जाता है श्री, विभक्ष को, क्योंकि विभक्ष इतना कमजोर पड़ गई कि जन्ता का वरोसा ही नहीं रहा है, तो उसके जन्ता के पास कोई अच्छा उप्षन ही नहीं, तो चलो इससे दे देती है वो, आप समझ रहे हैं, अमरस्तर के भारतीय राट की कॉंग्रेस अधिवेशन उन्नीस औननीस के पिस्ताव के इंसार, मातमगा दी द्वारा जन्ता गया, एंसी केलकर और आईवी सेनकु, कॉंग्रेस के एक अधिवेशन में गवर्नर जनरल ने भाग लिया था, वह गवर्नर जनरल तथा अधिवेशन का इससता था, लौर बिलेंगिटन बंबई 1915 में, भारती राटी कॉंग्रेस का वह अधिवेशन जिसकी 1922 में गया कि इंडियन, नेशनल कॉंग्रेस के अधिवेशन के अधिवेशन के अधियक्ष थे, चितरंजन्दास, कौंते चितरंजन्दास। बारती राटी कॉंग्रेस के अधियक्षों का सही किरम है, मातमा गांधी, सेमती, सरोजणी नायडू, जबालाल नहरू, बारतिय राष्टी कॉंग्रेस का एक मात अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता महत्मा गांधी द्वरा की गई थी यह था बैल गाओं अधिवेशन 1924 का इसे भी याद रखी कई बार पूंच लेता है केबल यह से एक ही बार की है महत्मा गांधी ने अध्यक्षता बैल गाओं अधिवेशन 1924 की यह अध्यक्ष हो गए राष्टी भारतिय राष्टी कॉंग्रेस की सभाओं की स्थाम मौतिलाल नहिरू अमरस्तर 1929 सरोजनी कायटू कानपूर 1925 यह पहली भारतिय महला थी कानपूर जो अधिवेशन हुआ था कॉंग्रेस का 1925 में तब की थी इन्होंन डॉक्टर राजिन पिसाथ बंबई अधिवेशन में 1934 में अबुल कलाम आजाथ रामगर्ण 1940 में ठीक है बारतियराश्टी कॉंग्रेस था हुआ अधिवेशन जिसमें जवाला लहरू समाजबात को भारत की समस्याओं को हल करने की गुंजी बताया था लखनव अधिवेशन में बस 1938 की भारतियराश्टी कॉंग्रेस की हरीवेशन की अधिवेशन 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 की अधिवे कॉंग्रेस के अध्यक्ष से अगुल कलाम आजात। जब भारत सुतन्थ हुआ उस समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष कौन थे जेवी किपलानी एक विश्चन से भी कई बार बन चुका है जब भारत सुतन्थ हुआ आजात हुआ उस समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष कौन थे जेवी रख्टी है कॉंग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगधर तिलख ने भाग लिया था अमरस्तर अधिवेशन उन्नीच सो उन्नीच में और 1896 की अधिवेशन में आपका जो बंदी मात्रा में उससे गाए गया था ठीक है दो पॉइंट को याद रखिए वो भी कलक अधिवेशन हुआ था फिर आपका कॉंग्रेस में गरम दल और नरम दल कोंग्रेस के नरम दल के निताओं के आंधोलन की बदिती थी राजा बामध्य आंधोलन एक तरह से देखिए नरम दल की यही थी कि हां जोड़ना से फारिष करना पत्त लिखना यही इनका काम था मतल गरम दल का उधवा यह सवदेस आंदोलन कौसा सवदेस आंधोलन सवदेसी आंधोलन अधिकतर नरम बत्ती नेता थे सहरी छेत्रों से किसे सहरी छेत्रों से 1904 से लगातार भारत को सोसासन देने पर बल्दी आगया दादभाई नोरोल जी ने बाल गंगाधर तिलख मदललाल और उधम सी और गुपाल किसम गोकले में उगपंती नहीं थे गुपाल किसम गोकले नहीं थे यानि की गरम दलके नेता नहीं थे बारती रठटी कांगुरेस का प्राथना याचना और वीरोद की राजनीती करने का आरुप लगाए था बाल गंगाधर तिलख में रहते नरम दलके नेतां की यही एक त darauf है से राभनी देधिज 건हाज की प्राथना याचना की नेति अंत्त्तागर्ट хочет Bak Farm गंगादर दलग की नेधत में बार्तिय राख्टी आंदोलन गरमपंथियों की प्रभाव दिन आया 1906 की बाद अरवेंद गोस दादाभाई नौरो जी जी के गोकले और S.N. बनर जी में से कॉंग्रेस के गरमदल से संबंदी था अरवेंद गोस राख्टी आंदोलन में बाल गंगादर दलग दादाभाई नौरो जी एम जी नरणाडे गोपाल खिशन गोकले में से नरमदलिय के तौर पर नहीं जाना जाता था बाल गंगादर दलग को सेरे पंजाब के नाम से मसूर थे लाला लाजपत राय याद रखे लाला लाजपत राय को सेरे पंजाब के नाम से भी आप लोग जानते हैं ठीक है सेरे पंजाब फ्रोज साय मेता दाला भाई नोरोजी गोपाल किस्न गोखले और लाला लाजपत राय में से भारतिय राष्टी कॉंग्रेस में ओधारबादियों से जुड़ा नहीं था लाला लाजपत राय लाला लाजपत राय ने अपने राजनितिक गुरु माना है मैजिनी को किसे मैजिनी को गोपाल किसने गोख लिए बालगंगादर तलक एव को यूं और मदन मुहन मालविये में मदमारगी नहीं था बालगंगादर तलक नहीं थी सौदेशी की समझ तक थी अर्विन दुगोस बालगंगादर तलक को असांती की जनक की रूम में जाना जाता है लोकमान तलक साहब को बालगंगादर तलक साहब को भालगंगादर तलक को असांती की जनक की रूम में मान दें बालगंगा धर तिलक को असांती का जनक कहा था वेलेंटाइन सरोलने एक आप सोचे कि आप अंग्रेजियों की खिलाब रहेंगी तो वो इस तरह की नाव तो देगे ही बीजे तिलक को सजा के परशाज जिसने दया की वकालत की थी और कहा था कि संस्कित के एक विद्वान के रोम में तलक ने तलक में मेरी दल्चस भी है तो यह थे मैक्स मूलन है मैक्स मूलन है 1908 में च्छेवर्स की कारावास की सजा सुदंता संगराम की जिस तो कोगवादी निता को दी गई थी वह थे कौन थे बालगंगंगंदर तिलक सहब भारत के सुदंता अंदोरन के पैरंविक दोर में कोगवादी बिचाथ धारों को निरूपित करता है सम्मिधानिक साधनों और याची काओं के स्थान पर आक्रमक साधनों से सवसासन प्राप्थ करना बार्थी मुसल्वान सामान रूप से उगबादी आंदोरने की और आगर से नहीं हुए इसका कारण क्या था? उगबादीयों की हिंदू अतीत का राग अलापने की निती यानि कि एक तरह से आपके ये कि देखे आपके ये हिंदू धर्मों को लेकर चल रहे थे कुछ ये उगबादी तो इसलिए उन्होंने मुसलिम एक तरह से अलग रहे अपने गड़पती महुत सवसुना होगा समझ रहे हैं इसी कारण थोड़ा धर्म में बटा हो गया कथन एक कारण आर बालगंगादर तिलक संपधायक था गलत है उन्होंने धर्म का राजनितिक अस्त के रूम में प्रियोप किया ये बिल्कुल सही है यानि कि कथन गलत है कारण आर सही है महाराफ्ट में गड़पती परपका स्रीगरिस किया था बीजी तिलक में वह वयक्ति जिसने महाराफ्ट के गड़बती उस्थाव का ऐसा काया कलग किया कि वह एक राट की उस्त Kentucky हो गया और उनका स्वरूप राजनितिक हो गया बालगंगधर तिलख वह बोल्थ के अर्थि उठाईती तो सौकत अले ने याद रखे इस नाम को भी भारत में करांतिकारी अंदुलनों की बात अगर हम करें, तब करांतिकारियों के एक गुप्त समाज अभीनव भारत का गटन किया था, बीडी साबर करने, इसके भी पूछ लिया कि अभीनव भारत की किसने गटन किया था, बीडी साबर करने, 1905 में करांतिकारी संगटन अभी अपिर विड़ी सावर कर कि बारे में सहही घत्न हैई है उन्हों ने अविनेव भारत we की आग्रा कर्णत्र हूं स्थापना की भारती राष्णवाधियों को पिरेदे की रूफ comigo उन्होंने मैजनी की जीवनी लिखी उन्होंने भालत का सुतंता संग्राम 1857 नावक पुस्तक लिखी जो 1857 के विद्रो का एक राष्टवादी द्रेश्टी कून प्लान करती है बैटिस कैसे मुक्त होने के विलिए बे एक चलते जहाद से कून पड़े थे इस सभी कतन आपके एक दो दिं चाल साहे है इस तरह से तो अच्छे सी याद रखिए हैं गेवार ने राष्टिय स्वहें सेवक संग की इस्थापना की। निस्षों शूष्टि में किसने पी मित्तराने की तिकिति किसने मेत्त्राने की वरेंद कुमार-घोष्टि कृ yaka-la-pon न। अनुसीलन समति है बालगंगादन तिलक को लोगमान विशे सढ कहा गया दिया गया करांतीकारी आंदोलन के दौरान स्वतंता अंदोलन के करांती कारी आतंगवादियों के पहले मत्पून साहिट से कार वर्रा डखेंती कार्ष्थान था पूरी वंगार एक बात और आपको बताँ आज आप लोगों ने देखा है कि आप लोग जब आंदोलन करते हैं चात लोग तो आप लोगों को देश दुरोही ठहराया दिया जाता है और आतंग बादी भी बहुत दिया जाता है कि आप सरकारों के खिलाब जा रहे हैं तो देखिए सरकारों के खिलाब जाना मुझे लग सेहीं राजगुरु और सुक्तेव से करता हूं क्यों क्यों कि आपने देखा है उस समय भी लोग धर्णा पिदर्शन करते थे इस तरह के करते थे तो अंग्रेज क्या बोलते थे देश दुरोजी गंता तो आप लोग खुशी मनाया करिए अगर सरकार इस तरह की कमेंट आप करती है तो क्योंकि आज देखिए इतियास में उस समय उन्हें गलक्ठ है रहे गया लेकिन आज हम लोग पढ़ रहे हैं उनकी बारे में पूजा कर रहे हैं उन्हें मान रहे हैं सम्मान कर रहे हैं तो आज से अगर जब भी आपका 100-100 साल बात समीधान लेका इतियास लिखा हो अपने हित में हो ठीक है इस सरकारें पांस साल बाद बदल जाती है आने की बाद फिर बदल जाएगी ये कुछ नहीं ठीक है मुझपरपूर में किंग्स फोर्ड की हत्या का प्रयास किया गये था 1908 में 1908 में मुझपरपूर बंम कांड 1908 का सम्मद था पिफोल चाकी सी वयव्यक्ति जिसने बड़ी बुद्धिवानी की साथ अलीव अलीपूर सडेंद मामली में अरभिन गोस का बचाव किया था यह थी चितरन्यादार हिंदोस्तान रिपब्लिकन इसोसीशन की स्थापना हुई थी 1924 में हिंदोस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना की इसीशने रिफाच ऑर एक सदस नहीं था था और सभझसिंग के चंदेशेका राजा रामपरसात बिस्मिल ऐसे और सिभार कर दिया था और कहता है किवल अ Regierung की तौड़ आप सोचिए कि उस समय आज आप लोग सज सच से अगर आपको बोलने से कोई कर नाई रोक रहा है तो आप तरां जूट बोलने सुर्म प्रदेते हैं उसमाय सोचिए कि सामने फांसी है, मौत खड़ी हुई है, फिर अपने भी, फिर भी आप, मतलब आप सोचिए कि गलत रास्तों के लिए सुईकार नहीं किया उन्होंने, सद बोलते हुए, सहीद हुए, और आज हम देखते हैं कि डर से हम कुछ भी रास्ता चोड़ी हम लोग क कुछ भी करने लगते हैं, तल भी चाटने लगते हैं, इसलिए आप देखते हैं, इतियास में आप का नाव उसी तरह से लिखा जाता है, 1857 की बाद आप देखिए, जिसने अंग्रेजियों का साथ दिया, उन्हें आज इतियास माप नहीं करता है, सिंधिया को देख लिजे कि इतियास जब तक रहेगा, और इतियास कहने का मतलब जब तक ये धरती रहेगी, तब तक आप देखेंगे कि वो गद्दार सब धाटेगा नहीं, ठीक है, सरफरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है कि जोर कितना वाजू ये कातिल में, ये पंक्ति किस ने ल 1925 में, ये भी याद रखेंगे, कई बार कूच ले थे, काकोरी सर्डन केस कब हुगा, 1925, इस से सम्मन्दीत कौन बैक थी थे, रामपेसाथ बिसमिल, रोसन सिंग और भगस सिंग और असफाव कुला, खाक रांतिकारियों में से काकोरी सर्डन केस से जड़ा नहीं था, चंद सेकर राजार और मम नाद गुप्त में से काकोरी कांड में से जड़ा हुए करांधी गारी, जो मुकद में से बच निकला था, ये थे, चंद सेकर राजार सहाब, ठीक है, असफाकोला खां, राजेन लाहेडी, रामपेसाथ बिसमिल और चंद सेकर आजाद में से जगत नारायन मुल्दा, दरो दीवार पे हसरत की नज़त करते हैं, खुस रहो एहले, बदल हम तो सफ़र करते हैं, कहा था, किसने कहा था है, वाजित अली सायने, ठीक हो, वाजित अली सायने, इंदोस्तान सोसलिष्ट रेपॉब्लिकन इसोसीशन की गठित किसने किया था चंद सिकर आजार, कभी आप जाएं, तो इलावत जाएं, तो इसे गुम कर आएं, चंद सिकर आजार वारत को, ठीक है, कम्पनी आएडन भी कहते हैं से आप लोग, बढ़री वेटी सरकार को सुनाने ही तो केंदरी विधान सबाब में, अपरेल, आठ अपरेल, उन्हीं सब इन को वंपी कहा था किसने भगस्निग और बटू के सुग दफ्त रहे, हिंदूस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन एसोचीशन के सश्टापक नेताओं में, एक थे भगस्निग, सचेंद सन्नियाल द्वारा, इस्थापित हिंदोस्तान रिपब्लिकन рокसन का नाव ब बरस 1926 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रेपब्लीकन इसोसीशन की स्थाफ़ना हुई थी दिल्ली में करांतिकारी चंदसेकर राजात को अंग्रेजों ने मार डाला था मोडवेट में गोलियों से कहां इलाबाद में आप देखेंगे ठील है इंकलाब जिंदाबाद का नादा दिया था भागस सिंग ने भागस सिंग राजगुरु सुखदेव को फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को एक कई बार कुस्चन बन चुका है दो नाम दे देगा आपको कि भागस सिंग और राजगुरु को फांसी की सजा सुनाई गई थी यह था लाहोर सडेंद किस्ट भागस सिंग का इसमार किस्टे थे रोजपूर में लाहोर सडेंद कार्ण में बटू के सुर्दत और सुखदेव सर्दार भागस सिंग तथा राजगुरु में ऐसे फांसी नहीं हुई थ बटू के सवर दत को नहीं हुई थी बारतिय सतंता के लिए फासी पाने वाले पिथम recorded Muslim का नाव क्या है अस्थफा कोला खां मुकदमों का सही किरम है सबसे पहले लाहोर मुकदमा फिर कानपूर मुकदमा फिर कापूरी मुकदमा फिर मिराठ मुकदमा इनने भी देख लेजिए हावडा सदेंद प्करण 1910 में, बेक्टोरिया सदेंद प्करण 1914 में, लाहोर सदेंद प्करण 1916-1930 की मिर और काकूरी सदेंद की प्करण 1925 में, ये लाहोर सदेंद 1916-1930 में मुझफपर अहमद, S.A. डांगे, सौबत उसमानी और नागीनी गुपता जिस सडेंट केस के लिए कैद किये गये थे हुआ है, कानपूर, बोल से भी सडेंट केस, ठीक है, याद रखा, पिसिद्ध, चटगाओं सस्तागा धावा अलजित किया गया था, सूर्षन ने किया थ सूर्षन ने, याद रखिए, चटगाओं सस्तागा धावा लूटा था, इस सूर्षन से जुड़े हुए थे, सुतंता संगराम के सबसे कम आयू के सहीद थी, खुदी राम, बॉस, आप चोचिए, बच्पन की उमर में कई हमारे मतलब आज, जो आज जादी मिली हुई है, उन्होंने कई बच्पन में ही अपनी उमर मतलब अपनी जिन्दगी खोर दी, सहीद हो गए देश के लिए, और आज हम लोग उनकी आजादी कितनी कदर कर रहे हैं, आप सभी जान रहे हैं, आज हमें समीधान में सब कुछ मिला हुए, लेकिन फिर भी हम उप्यों नहीं कर हैं, कम से कम यह तो सोचना चाहिए कि कितने लोग उने जान दी, कितने लोग सहीद हुए देश के लिए, तब जाकर आज आजा दी मिली, यही अगर चाटू कालता, अगर यह लोग भी करते, तो सहीद हम लोग अभी भी गुलाम होते हैं, कि हमें क्या लेना दे रहे हैं, अ तोची एक शूची दो, अभीनाववारत यी बीडी सावरकर से संबन द ही अनुसीलेयन संती, अरवेंद घोस, गधर पार्टी लाला हर्दयाल, स्वाराज पार्टी सी आज़दार, सी आज़दार, ई संगाठा न होग है संस्ताफ़त, अभीनावारत जृडी सावरकर, मित प्रुस्तान रेपब्लीकन एसोसीजन एसेन शन्याद, चटगाओं सुस्तागार हमला सूरसेन, कापूरी सदेन्थ रामतिसाज बिस्मिल, लाहोर सदेन्थ जतिंदास, गदरफार्टी लाला हरदियाद, जतिंदास जिस आरूम में बंदी बना गए थे वह था लाहोर सदेन् जेल में भूंखरताल के कारण जिस सदेन्दास शानाथकी मित्ति हो गई थी वह है जतिंदास, शोची एक, सोची दो, जतिंदास भूंखरताल, शेंज की जान गई थी चंदसे का राजाज, मोटवेड की त्वरानी की जान गई थी, भагत स्नीं केफासी दे गई थी, कल्प अभिन्यों भारत बिनायक दामुदर सावर कर अनुसीलियन सम्ती अर्विंद गोस कुका अंतुलन गुरु रामसी काकुरी केस की अभिर्टों की बचाओ ये तु एक सम्ती का गटनुगा था ये ती गोविंद बल्लाव पंद की अध्यक्ष्टा में गटत की गईती है ठीके संघ और संस्थापर रिवयोग गरोसें हिंदुस्तान रिपब्लीकन इसोसी अनिस सी अपी से मिलूस्तानों सोसलिस्ट रिपलीकन आसोसीएसन चंदसेकर राजात पंजाब ना जबान भारत सबह एभावर्स नीwe Nationalist Party इंदियन पेट्योड सुसीशन में से करानती कारी गतिविधियों में लिभतसंग अपीन वारति और अनुसीलन समति अनुभारति और अनुसीलन समति निस्क्रिय विरोथ की सिद्धान का पिती बाद किया था अर्वेंद भोस ने, किसने अर्वेंद भोस ने, सही कतने, सवाश्चन भोस ने फॉरवर्ड विलोग का गठन किया, भगत सिंग हिंदोस्तान रेकबलीकन सॉसलिस्ट, इसोसियेंस्टन के सत्वापकों में सेख थी, बिल्कु सही है, ठीक है, रामकरसाद भिसमेर, रायंदर, लहरी, रोशन सी, अस्फाकोला, खाम मेंसे वह करांतिकारी जिसको फासी गोरभपूर जिल में हुई थी, तो यह थे रामकरसाद भिसमेर, खरोष सांट में था, गोपाल किसन गोखली, और विपिन चंद पाल में एक दीच्छा समारों में अपनी उबादी, डिगरी गेंड करते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोली चला दी थी, तो यह थी बीना दासने, समझ रहे हैं, उस समय महलावें भी करांतिकारी एक तरह से आप सोचे, जहांती की लानी, रानी की लच्मी से कम कोई नहीं था, आल मुझे लगता है कि उस समय के निताओं के आप लोग बेजिती कर रहे हैं, क्योंकि जमीन और आश्मान का परक है आज के निताओं में उस समय के निताओं में, ठीक है तो मात करिएगा आप उस समय के निताओं से इनकी तुलना मत किया करेगा, इनकी तुलना आप लोग किसी तो समझ रहे हैं आज के नेताओं को आप जितना गलत बोल सकते हैं बोलिए लेकिन तोलना मत करना उनसे अब बात कर लेते हैं भारत से बाहर करांती कारी गधिविधिया देख लेते हैं लंदन में इंडियन होम रूल सुधायटी को पैरम किया स्याम जी किष्ण बर्मानें इंडियन होम रूल सुधायटी स्थापित हुई थी 1905 में बेडी साबरकर राजबिहारी गोस मदन लाल दिंगरा और लाला लाजपत हर्द्याल मैंसे गधर पार्टी का वेकिन किया था लाला हर्द्याल ने गधर पार्टी की स्थापना भी थी 1913 में गधर पार्टी गधर आंदोल किस्ता अपना की थी ? गधर क्विश्च 맞아 के कइँ बार बन चुक है ? गधर पार्टी का पहला सभावपती थे ०ॅचा सेउंस भांग नगंग शखरिय में के र erosion- एक र מד COVID कारी कारियelloिं हों का रेसित पश्क्रमी अमेरिका फकुल गदर क्या था भारतियों का ये क्रांतिकारी संग था जिसका फिधान कार्याले सेन्ट फ्रांसिस्को में था, सेन्ट फ्रांसिस्को में था, ठीक है, गदर क्रांती चेडने का सबसी मत्मूर कारत था पिथम महायूद का सुरूम होना, ठीक है, वह बैक्ती जिसने विदेश मे गड ढर्द तरफ मीं सरकार की सथापना की थी। वह थी मह áreas प्यता अफगाणिस्तान जहां। महयूद के दोरान भारतकी एक अंतिम सरकार वनी थी। जिसके प्रेशीडेंट राजा महि प्लताप खी। यह था आफगानिस्तान, याद रखी महायूर्द कहने का मतलब है कि पिथम विस्यूद, जब तक आपका दूतिय विस्यूद नहीं हुआ तब तक आप महायूर्द के नाम से जानते थे इसे, तो यह 1914 से 18 तक चलता है, बारती क्रांती की मा कहलाती है, भीकाजी रुस्तम काम कामा, हुईडम कामा की माता-फिता फालसी थे, वह पहला जिसने भारती रेत्त Renव सबसे पहली फैरा रहे था, तो यह थी भीकाजी कामा साहब, याद रखी माड़म कामा ने 1907 में पितम फैरा रहे था इस्टुट गायड में वह व्यक्ती जिसे इंगलेंड में अग्रेज अधिकारीयों की हत्या क्या आरूप में आसी की सजादी गई थी मधनलाल डिंगरा और उधम सिंखो मधनलाल डिंगरा और उधम सिंखो वह बाद जो मेडम भीकागी कामा और एम बरकुत्पुला और बीवी एस अयर और एम एन रोय में समान थी बे सभी करांतिकारी थी और सुतन्ता आंदोलन की युदी में भारत ते बाहर बिवित देशों में काम कर रही थी ठीए कामागाटा मारू कनाडा की यात्रापन निकला एक जलपोर था तब ही घंटित ती सर्दार सर्दात अजी सिंध बाबा गुरदीप सिंध संग में से कामा गाटा मारू घंटि नासे संब्धित थी इस नाब को ईयाद रखे इनडिपेंडेंस लीक के स्थापना हुई थी कि भीकी ती किसना राष ज्यार ही बोसन बंगालresent 1905 है और अड़पनी थी बंगाल का विभाजन, इस थाई बंदोष्थ, साहे एक संदी में से सबसे बाद में हुआ, बंगाल का विभाजन, 16 एक्टूबर 1905 को, बंग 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 विरोधी आंदोलन प्यारम हुआ था, 7 अगस्त 1905 को, वह आंदोलन जो बंग बंग के बाद सु बंगाल का विभाजन करने वाला गवर्नर जनर था, लौड करजन, इस नाम को याद रखिए, उचलитा है कि, किसके समयकाल में बंगाल विभाजन हुआ था, तो यह देखेंगा, आप लोग किसके समय, लौड करजन के ऑखिय गे, बंगाल का लेपिटिनेट गवर्नर जनर था सर एंडीज थेड़ जया लेटिनेंट गवर्नर की बात कर रहा हूं कि बंगाल विभाजन 1905 के ब्रोद में हुए आंदोलन का नेतित किया था सुरेंदनाथ बनर जी ने डबलू सी बनर जी एसेन बनर जी और आर एंड टेगोर और बीजी तेलेक में से वह जो सौधिसी आंदोलन का आलूचक था एवं पूर्व तथा पश्चात के मद एक बेतर समद्र का समद्र तक था आर एंड टेगोर साह बंगाल में वेटिस बस्तूओं के वहिसकार का सुझा और सरफ्थम दिया गया था किसने कुमार मित्र ने किसने कुमार मित्र ने वेटिस बस्तूओं के वहिसकार को राष्टी नीति की रूम में अपनाया 1905 में बंगाल विवाजन मुक्रता किया गया था बंगाली राष् कट्यों वादियों द्वारां पारंप किया कारिक्रम थां वायकार्ट साथेशी विराश्टी सप्षा आप लोग देखते रह जाते हैं कि अभी वह आप वायकोट चाइन OFFICER के प्रोड़ेक्ट कभी भी स्थ气 हमेसे हैं वह दो तो याद रहने कि उससमय की परिस्तिती अलग थी आज की परिस्तिती अलग थी आज आप देख रहे हैं कि चाइना पर आप सतर परसंट तक कई चीज़ों में मतलब उस पर डेपेंड है आप लोग तो आप समझी कहा जाता है कि आपके आज यो पांच पॉन बेख रहे हैं तो उसमें से चार पॉन चाइन और हमारे पास सभी सुद्धाय थी लेकिन आज हम लोग काफियत कर दूसरे देशनों पर निद्वर हैं समझ रहे हैं तो इसलिए यह संबाउन नहीं है कभी आप लोग थोड़ा पड़ लिया करिए का तब इस तरह के बरना मैंने देखा है कि कई लोग अपने मुवाइल पोड देते हैं टीवी पोड देते हैं देखिए उसका नुकसान आभी को भारना पड़ता है यह जो खरीद लिया है वो ठीक है आपके परिशा जा चुके है चलिए मानिये आप चलिए देशबक्त हैं इसमें आप देशबक्ती दिखा रहे हैं तो आने वाली कोई भी चीज मत खरीदे और आपने देखा है कि चाइना का जिस समय आंदोलन चल रहा था वायकोट चाइना का उसी समय एक नया फॉन लांच हुआ तो उसका देखा आपन एक एंकल कह रहा था कि चाइने सामानों को बंद करना चाहिए ऐसा और अपनी टीवी के नीचे क्या चला रहा था चाइनीज पॉन का एड़ दे रहा था तो यानि कि तुमने जनता को भीवकूप समझ लिया कि जनता को जिस दिसा में बढ़काना चाहिए बढ़का दीजे और आप अपना काम करते रहें तो जनता हो भी मुझे लगता है जावरूप होना चाहिए सौदेशी और बहसकार पहली बाद संगर्स की विधी के रोम में अपनाए गया बंगाल विहावाजयन के विरूद आंदोलन के रोम है बंगाल 1909 में विभाजित हुआ था जिसके व महलाएं किर्शक मुसल्मान और बुद्धी जीवों जेवी बर्गों में से 1905 के सौदेशी आंदोलन से मुखता अभी प्रभावित थे खिर्शक एवा मुसल्मान वैद आंदोलन जिसके दौरान बंदे मात्रम भारती राष्टी आंदोलन का सेशकी बना सौदेशी आंदो नहीं बेटिस पत्कार HW नेवेंशन जोड़े थे सौदेशी आंदोलन से भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनजीवित करने के लिए एक इंडियन सोसाइटी एवं इंडियन सोसाइटी और ओरियंटल आर्ट की स्थपना की थी यह थे रवेंटनाट आउनिंद ना एक बात आप लोगों को और बता देता हूं देखे बंगाल विभाजन के बारे में अगर आप से पूंचे कि कब हुआ तो आपको बताना है कि किसके समय हुआ तो एक करजन की समय हुआ था किसके करजन की अगर आप से पूंची कि रद कब हुआ तो यह रद होता है बंगाल कॉंग्रेस बनारस कालगात्ता और सूरत इवेशन भी देख लीते हैं स्बारत हैं कर वाहती रोगरेस की 150 की बनारस अदिवेशन का देश देश था गोमाल किशने गोखली सावcell निजस देशा घी ती दाधा भाही नौपेस हथा 18 वर्ष की आयू में इसनातक, 20 वर्ष की आयू में पिरोखेसर तथा सुधारक के सह संपादक 25 वर्ष की आयू में साथजनिक सभा और परांतिय संबेलन के मंतरी 29 वर्ष की आयू में राष्टिय कॉंगरेस के मंतरी 31 वर्ष की आयू में मत्हुन , रोयल कमिशन के समख अगुनी प्रवार और 34 वर्ष की आयू में प्रांधी विधायक 36 वर्ष की आयू में इम्पिरियल विधायक और Annges एक देषभवत जिसे माहतमा गांदी ने अपना गरुह मना ने है गोपाल किसने गोखले का, इसका गोपाल किसने गोखले का, ये पूरी जो कहानी उपर से दिखाई गी है ना, पताई गी ना, ये गोपाल किसने गोखले के बारे में कहा गया है, और आप सभी जानते हैं कि महतमा गांदी ने अपना राजनेतिक गुरू भी मानते हैं, गोपा पारिद किया, पिस्ताओं का उध्त था सौशाचन सुनिश्टेत करना सौराज को बातो राष्टिये माल की दो की रूँ में शरब पितम रखा था किसमें? दादा भाई नोरो जी ने कॉंग्रेस के मन्च से भारतिय रश्टी है कॉंग्रेस के जिस अधी विशन में पितम बार सौराज सब्द का सब्द किया गया था सर śmjek पारत में ग्रेंड ओल्ड मैंन की संग्या दी गई है दाला भाई नरो जी को याद रखिए कई बार question से भी बन चुका है grand old man की संग्या दी गई है दादा भाई नौरी जी को याद रखिए मुझे लगता है इन आपके जो revision point view से जो भी class अजी गई है इन वे याद तो वो questions लिए जा रहे है जो आज चुकी है और क्या आने की पूरी संभाव ना है उनी questions को रखा गया है देखिए कितने मत्मूल questions लिए जा रहे है दादा भाई नौरोजी की वसे में सब्ध कथन है उन्होंने poverty and and unvertised role in India पुस्तक लिखी थी उन्होंने गुजराती गुजराती के प्रोफेसर के रूम में University College London में काल किया था उन्होंने बंबई में महला सिच्छा की निउट रखी थी इस अभी कैथर दादा भाई नौरोजी के बारे में सही है दादा भाई नौरोजी की वसे में सथ है वह पहले भारतिय थे जो एल्फेंटन कॉलेज बंबई में गड़े तेवन भाथ की के प्रोफेसर में थे 1892 में इसमी में उन्हें बेटेस पालिया मेंट का एक सदस निर्वाचित किया गया था उन्होंने गुजराती पति का रष्ट गुपतार का अरंबी किया था आप खुद देखिए उस समय की नेताओं को जो भी सुतंदा सेना रही रही कोई आपको अनपढ़ नहीं मिलेगा मुझे लगता है कि सब पढ़े लिखे थे और जो अनपढ़ थे उनका नेतित कर रहे थे एक तरह से पढ़े लिखी लोग और पूरी वखाधारी से कर रहे इस समय देखिए पढ़े लेके लोग नौकरी कर रहे हैं और जो अनपढ़े वो नितत कर रहे हैं यानि कि वो निताज बनके बढ़े हुए फिर आप देश की भला समझ सकते हों कि देश कितने गड़्डे में जाने बाला है पिर आप देखिए जब हम आजाद हुए तो कही कही देशों ने काया कि भारत दो से चाल साल बाद कई भागन में बढ़ जाएगा क्योंकि इतनी बेवत्ता है इतने धरम है हमारे देश में लेकिन आपने देखा है कि नहरू को लेक लीजे तो चाहे आप लोग भीमराव मेड़कर साहब को कानून मंत्री बनाए गए गए और सर्दार पटल की और इनकी भीमराव मेड़कर साहब की फिर भी उन्हें रखा गया क्योंकि सब पढ़े लिखे मतलब इसलिए रखा गया था क्योंकि अमेड़कर साहब एक तरह से ग्यानी थे कानून के समझ रहे हैं तब जाकि इतना भारत को एकता मिली और अभी तक च चुना जाने वाला पितम भार्ति है दादा भाई नौरोजी दादा भाई नौरोजी नरम दल गरम दल के रूम में भारतियराष्टी कॉंग्रेस का बिभाजन हुआ सूरत अधिवेशन में यह भी कई बार बन चुका है नरम दल और गरम दल के रूम में भारतियराष्टी क Congress का भिभादन को गुगा था? सूरत अधिवेशन में 1907 के भारतियराथ्टी Congress के सूरत में कि भार्तियराथिवेशन के अध्यक्ष थे RB हुषGS को थे? RB हुष наз dhat 끈yek स्भारतियराथि Congress की व努्ष्प होग्रेश्ट सबना और एक संकल्क जो इनों संकलों में नहीं था कि वह था मंगाल के विभाजन को कर्द भारती राटकिक कॉभरी का पिथम विभाजना था 1997 सूरफ बिभाजन के क्या था तिलंग व्स 1907 में सूरफ में भारती राटकी कॉभ्रीस का विभाजन मुक कारण था अंग्रेजी सरकाल के रिए reopen में चरम पंतियों में विश्वास का आवाम एक तरह से आप समझे जो गरम दल के थे यानि गरम खुण एक तरह से कह दीजिए और एक ठंडा कुण ठंडा कुण क्या करेगा यहां जोड़के और परातना लिखके या परातना बत लिखकर समाज में जो भी सोधार या कोई उनके बारे में करेगा और जो गरम दल के नेता थे वो गोली बंदा बंदू समय रहे मतलब जवरजस्ती इसी में दोनों में नहीं बनी और विवाजन हो गया सूरत में थिर आप देखेंगे इस संगठन से भी आपके कुश्चन समीसा देखने को मिलते रहे हैं मुसलिम ली की स्थापना की थी किसने? नवाब सलीमॉल Allah खानने. उन्टीसटेशर में मुसलिम लीक की स्थापना होई थी तुद्ध में उन्दीस गंशाथ में मुसलिम लीक का वार्षती का कराची में कोंधतन एक और कारण लीगने कॉंगरेस के मुसलिम जन्ता के साथ मिलकर और देश पूर्ती में लगाने के अधिकार को मानने से मना कर दिया, बिल्गु सही है, बैसा अधिकार अक्किली मुस्लिम लीग का ही था, आर गलत है, ये सही है आपका, बारतीर स्वाधीनता संगर्ष की संद्रम में सत्य कता है, हकीम अजमल खान राष्टवादी तथा चरम अधिक बरकुत अला और मौलाना अबदुल्ला सिंदी काबुल में भारत की अंताकालीन सरकार का गठन करने वालों में से एक थी, 1906 में लाओर मेंटो ने सिंद्रम में मिली मुसल्बानों की सिंद्रमंडल ने प्रापना की थी, मुसल्मानों के लिए पित्थक निर्वाचन यानि अलग से निर्वाचक बढ़ की, 1908 में अखिल भारती मुसलिम लिए कि एक लंदन साथ की स्थापना होई थी, अमीर अली की अध्यक्षता में लंदन में, फिर देखने हैं आप लोग 1909 का अधी नियम आता है, जिसे आप लोग माली मिंटो सुधार कहते हैं, करी यह भार यह भी बन चुका जो इंडियन काउंसलेक्ट था और मालली मिंटो सुधार, माली मिंटो सुधार, बिल फारित कब गुआ, predict 1989 में, 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट की विवस्ता की गई थी संपधायत पितीनी दित की संपधायत पितीनी दित की राश्टी आंदोलन की अधी में जिस घटना में मदभेद के बीच थी और वह है जिसने अंतता देश का विभाधिन कराय था विधान सभा में मसलमानों के लिए प दिल्ली दर्बात और राध्धानी परिवतन बैटिसकाल में दिल्ली के पहले भारत की राध्धानी क्या थी कलकत्ता 1912 में जब राध्धानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई उस समय भारत का वायस रह था लौड हार्डिंग दिल्ली भारत की राध्धानी बनी 1911 में 1911 में विभाजन को रद्यकर भारत की राध्धानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानातित करने की गोष्णा की गी थी एक अपरेल 1912 को दिल्ली राध्धानी बनाई गी थी तो याद रखी इसमें भी आप लोग बड़े भेमित हो जाते हैं कई बार बंगाल विभाजन 1911 में दिल्ली राध्धानी घुसित हो चुकी थी 1911 में लेकिन बनी कब है एक अपरेल 1912 को ठीक याद रखी वह है जिसके राज को राज किये प्रवेश के अवसर पर दिल्ली में बंप ही का गया था लौड हार्डिंग पर बैटिस आसन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत के दज्या प्राप्त हुआ 1912 में 1912 में कॉंग्रेस का लखनव अधिवेशन की बात करूं दिसंबर 1916 में इंडियन नेशनल कॉंग्रेस तथा इंडियन मुसलिम लीग ने एक ही समय में अपने अधिवेशन आयुजित किये लखनव में का लखनव में दोनों में समझोता भी वाता इसी में लखनव समझोता 1916 में भारती राश्टी कॉंग्रेस के लखनव अधिवेशन की अधियाचता की थी किसने एसी मजूमदान है याद रखिए जिसी सम्मिलन में कुछ अच्छा हुआ हो जिसमें बड़ा समझोता हुआ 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 क्योंकि इन से कुष्चियां से डारेक्ट बन जाता है कॉंग्रेस और मुसलिम लीग और कॉंग्रेस के मत समझोता कराया था दीजी दिलखने कॉंग्रेस के 1916 के लखनव अधिवेशन में लिया गया मुख दूरगामी पईडाम बाला नेड़य था मुसलिम लीग की पिताओ पिताग निरवाचन शेत की मान सुईकार की गई दिजी में इंडिया नेशनल कॉंग्रेस और मुसलिम लीग के बीच मतिग का काल पितर से करता है 1916 से 1922 1916 के लखनों के कांग्रेस अधिवेशन में ये विशय में सब थे इस अधिवेशन में उधारवादियों और ओगवादियों के बीच उनहां मेल इस्थापित हुआ था और महत्मा गांदी पहली बार चंपारण के किसानों की समस्याओं से अवगत कराए गए थे फिर आपका हॉम्रूल लीग अंदूलन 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 सरपितम आरम किया था एनिवेशन में 1915 सोले में दो हुम्रूल लीग आरम किये गए थे तिलक एवन एनिवेशन की द से होती कि दनान आंदोलन यो भारत में लोग क्रिये हुआ था हूम रूल आंदोलन बालगंगा तर तलक एनिवेसेंट एन सुभमन्यम आयर और टी एस अलकूर्ट में से जिसका युगदान हूम रूल लीक की स्थापना में नहीं था तो याद रखना टी एस अलकूर्ट का न अबने राजनितिक सक्ती का सफलता पूर्वक पेदर्शन कर सके कॉंग्रेस के 1916 की लखना हूँ अधिवेसेंट में हूम रूल अंदोलन भालत की सुदंता संगराम की नए चरण की आरम का गोतक था क्योंकि इसने देश के सामने सौसातन की एक ठोस योजना रखी थी तिल अधिवेसेंट तिलक गतान अधिवेसेंट द्वारा बनाएगे हूम रूल लीगों लीगों को एक मिला कर दिया थकव 1908 में आप जानते हैं 1908 में ही तो आपका यूद्ध महायूद्ध कतम गवा था पितम बिस्ते उद्ध हूम रूल लीग के संबंद में सत है सब से पहले इसकी यूजना एनिवेसेंट ने पंद्रह सो 1915 में पिस्तुत की तिलक की हूम रूल लीग महराष्ट करनाटक मद्ध प्रांत और बरार तक सीमित था तिलक द्वारा इस्था फित हूम रूल लीग अधिक सकती साली भी था एनिवेसेंट ए ओ हियूम माइकल मधू और आर पामदत में इसी फेवियन आंधूलन का विस्तावत था एनिवेसेंट एनिवेसेंट के बंद संबंध में सही कतन है हूम रोल आंधूलन प्यारम करने के लिए उत्तर जाई थी इंडियान नेशनल कॉंगरेस की एक बार अध्यक्ष भी बने थी ठीक है दोनों कतन ब पदारपन से पूर भारत में राष्टी आंधूलन की तिसापू जिन अंतराष्टी अगटनाओं से ने प्रभावित किया था हूए है 1898 इसवी के इटली अभी अभी सीने आयोद ने चीन के बॉक्त सर्व आंधूलन ने आयलेंड के करांतिकारी आंधूलन ने रोक्स भूम है डर्बन तच्छी रफी का में म कि गांधी समर्तर थे दार्सनिक अराजक्ता बाध के गांधी जी के रामराज्य के युगल सिक्थन थे सत्व और अहिंसा सत्र और अहिंसा गांदी जी की दृष्टी में अंजिसा करत क्या था? सत्यकी प्राप्ती का रास्ता सत्यकी प्राप्ती का रास्ता गांदी जी की संदर में बिना मार्क्षबादी की मार्क्षबादी यह ना समाजबाद के समाजबादी बिना बेक्तिवाद के बेक्तिवादी सभिक गांदी की सिद्धान के अमसाल सही है सत्यागरही का सस्त एंसा है सत्यागरही को अपने संकल्प में दर्ड बेश्वास कोना चाहिए सत्यागरही को बिरोधियों के किती दोईस भाव नहीं रखना चाहिए गांदी जी के नुसार जिंसा का कुर्ट अम्रोग है गरीबी का इस्तायत गांदी जी ने परिवार नेवजन ये तु तरीका बता है आत्म नेरंतर समझ रहे हैं अगर आपको जनसां क्या रोकना है और परिवार नेवजन एक तरह से परिवार में बनाना है नेवजन करना है रणनीती बनानी है तो आज में अपने उपर नियंतर होना चाहिए कि मात्मा गांधी दच्छडपीका से भारत लोटे थी 1915 में गांधी जी दच्छडपीका में रहे थी 21 बार्शों तक दच्छडपीका कि जिस रेलिवे स्टेशन पर गांधी जी को ट्रेंज में से फेका जी फेक दिया गया था वह कौन सा था पीटर मारित से वार्णी एमके गांधी ने भारतिय राष्टिय कॉंग्रिस के जिस अधिविशन में सरुपितम भाग लिया था हुए कलकरता अधिव संपर्मदावाद नग्र के बाहर ठीक है बारत के सुदrog अनोलन के दौरान मातमागांधी द्वारा स्थापिश हमांदाबान नगर के बाहर ठेक है गुज्राद मातमा गंदी नैं अधैवाद Нेकट सावारूंती की किनारी एक आसनम बनाये था इसे कहा जाता है सत्या गए मातमा गांधी से समढ्य दिसावनमती पिनेक्स वर्धा और सदाकत आशरूम में सबसे पुरान प्रफिनेक्स क्या आए फीशिए हर्फी गांदीजी ने सेवाधरम अपनायता 10 erफjiग आए है मातमा गांदी के राजनेतिक गुरु थे गोपाल के गोफे समझ में आया है मातमा गांदी के अनुसार राजनेतिक राजनीतिक आताथ पर ता जन करने आण के लिए सत्किरी था सत्यागय सब्द को गड़ा है मातमा गांदी ने भारत की सुदंदा संगराज के दौराज सबसे स्त्यागय किया था मातमंगांदि ने CP हैं की यह उनके साथ सर्वत्तम विभारत कहा है मतमंगांदी किसे महा भावी वार क्योंकि वेटिन भारत को एक बड़ा निर्मित बस्तुओं का बाजार समझता था ठीक है याद रखिए आंगे चलते हैं हम लोग महत्मागादी के राजनेतिक जीवन की घटनायाओं का कालक्रम है चंपारन अहमदाबाद मिला अंदूरन और खेडा असयों अंद समागादी के बारे में सही है उन्होंने इपनी प्यारमिक सिक्षा राजकोट में पराप्त की थी कस्तूरवा के साथ उनका विबात 13 वर्स की आयू में हुआ था उन्होंने विधी केरतें दा इनर टेंपूल लंदन में किया था बे रस्केन की फुस्तक अंटू इस पाना उतनी मुझे नहीं लगता है कि आज की टाइम में आप इतनी सच्छा ही लेक पाएं समझ रहें एक एक बात पूरी बताई के लिए मात्मा गांदी ने कहा था कि उनकी कुछ सब से गहन धार्णा हैं अन्टू दी लास्ट नामकुस्तक में पितिविंदित होती हैं और इस कुस्तक ने उनके जीमन को बदल डाला इस कुस्तक का वाय संदिश जिसने मात्मा गां गांदी की संद्रम में सही है जाती भी इन अच्छूतों की मात्मा गांदी को सरपितम राष्टपिता किस ने कहा था सुभाष्चन्द बोसने मात्मा गांदी को सरप से पहली राष्टपिता किस ने कहा था सुभाष्चन्द बोसने गांदी जी के नाम के पहली मात्मा जोड़ा था चंपारन सत्यागय की द्वरान उनके नाम के आन् हमातमा जुड़िया तक गांदे को सर्फेतर मातमा की तोर पर संभूधित किया था किसने पेदक लमेंद्नाद टेक आच अनुवा क्ली काल में महतमा गांदी के सकते प्यार ऐलाँ प्यार एलाद, कितना प्यार एलाद ना मच्छा है, राजपोट सत्या गए, खेडा सत्या गए, वायकॉम सत्या गए, और असहयो गांदोलन में से जिस सत्या गए, अंदोलन में महत्मा गांदी ने पित्यक छुरूप से भाग नहीं लिया था, ये था वायकॉम सत्या गए, ये 20 देसंबर 1920 को गांधी जी के अनुवयाईयों ए एन सिंगा, बैजिक के सोर प्रसाद, जेवी किपलानी और राजित प्रसाद में से हुए जो पेसे से एक से चक थे तो राजित प्रसाद ये भिहार के थे ठीक है जीरी बिल बड़ला, जमना पिसाद बजाज, जीरडी टाटा, वालचन्द, हीराचन्द, उतोगपतियों मैंसे, वह बैटती जो लंबी समय तर ए आई, सीसी के खजांची रहे, और वर्स 1930 में जेल भी गए थे तो ये थे जमनालाल बजाज, जमनालाल बजाज साहब बारती एक बड़ा ब्यापारी बेनकरों कोंग्रेस थी, तथा महत्मा गांधी के निकट सयोगी रहे है, कौन है, जमनालाल बजाज की बारे में एक कहा गया है, स्वाधहिंता अंदोलन के दरण महत्मा गांधी के करीबी अंग्रेज में तथे, रेओरेंड चाली एंडी उ नहीं थे, गांधी की मित्यू पर जिसने कहा था कि हमारे जीवत से विकास चला गया है, जवाला नहरू ने, गांधी की को one man, one tree, host कहे कर संबुदित किया था, मांट बेटन में, मांट बेटन में, ठीक है, जिसने मातमा गांधी को आदेशित किया था कि भारत में पितम बर बारती राजनीती में प्रवेश के पूर्व एक बर्स तक देश में परवेख चक, इमां विध्यार्थी के रूम में रहने की सलाय गांधी जी किस ने दी थी, वो बाल किसन गोक लिए, गलत साधन हमें कभी भी सही उत देश तक नहीं ले जाते हैं, या कहा किसने, M.K. गा गांधी जी ने अपना पहला सत्यागय प्यारम किया, मजदूरों को कम बेतन के दिये जानी की विरूथी, वह आंतोलन जिसमें मात्मा गांधी ने पहली बार भूम खड़ताल का प्रयोग हत्यार की रूम में किया था भारत में, एहमदाबाद की हड़ताल, एहमदाबाद क मात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जन भासन दिया था गुवर्राण असी में, पोल्तर प्यदेश पराण असी, गांधी जी ने बंधवा मजदूर को मुक्त कराने का पितम अभियान आरम किया था चंपारण से, कहां से चंपारण से, उननीस सो सत्परे एठारे में अहंधाबाद में गांधी जी तौर्ण चलाए गय गय мед सत्यागा में, हिस्सा लिया था मजदूरब्र बागम में, मातमा गांधी का हुआ संगर्ष झू उद्दोकिक से मिकों से संबंदीत था, अहंधाबाद संगर्ष। एहंदावा सत्यागय अरम किया गया था सूती मिल कामगारों के लिए गांधी की ट्रस्टी चिप श्रिद्धान के पिदी पार्द की संबन्द में सही योग में है दस्छिड़े पी का 1903 Todo में किया गांधी वादी ओ अर्द विवस्टा की विषए में सही है विए अहनसा पर आदारित औरभड़ देते थे केंदरी गन्न सोचन और आसबंता को चरम देता और अतयव अहनसक सामाजी सरचना केंदरीकन विरोधी विभारत में मसीनी केंद की पक्षधर भी नहीं थी तेंगे यह सभी कतन सही है समपन किया जा सकता है उनके लिए कोटे उठीयों स्थावित करके गांधीयन इन्योवेशन गांधी जी का नवाचार का अतातपर था कम निवेश से अधिक उतपाजन अधिक लोगों के लिए खेडा सत्यागय सभिन्य और अशयोग अंदूलन और चंपारन अंदूलन सत्यागय में से वह गटना जो सबसे पहले होगी चंपारन सबसे हुए था पहले में तिनकटिया पिता का वर्ड ताथ पर था 3,3,20 पूभाः पर नील की खेटी करना त्हिक है गांधी जी ने बारत पहली बार सत्यागय अंदूलन भिहार में आरम किया था चंपारन में गांदी जी का चंपारण अनांदोलन था नेल कर्मियों की समस्याओं का समाना क्योंकि जबर्जिस्ति इनके किसानों की जो जमीन थी उस पर नेल कीकेती करवाई जा रही थी चंपारन जाट में आज़ाल ये विकिपलानी मात्मा गांधी के expected बिल्गु सहीu चंपारन संगेर्स में जिनों नहीं मात्मा गांधी का साथ दिया था बी थे राजिन पिसात अनुगरे नारायन सिंगा, जेवी किपलानी, दच्छे उपेका से लौटने की बख्षात गांदी जी ने पिथम सफल सत्यागय आरम किया था चंपारन में, महत्मा गांदी ने सरपितम जिस किसान अंदूलन में भाग लिया था वह था चंपारन, नेगी किती के संबन्द में चंपारन में महत्मा गांदी को आमंदित किया था राजकुमार सोकल में, किसमें? राजकुमार सोकल में, चंपारन सत्यागय के संबन्द में सही है, यह किसानों से जुड़ा था, इसे तिनकटिया पिथा के भिरोध संचालित किया था, डॉक्टर राजय के साथ जथा एंजी रंगाने, खेडा के किसानों के पक्ष में महत्मा गांदी की सत्या गए, संगठित करने का कारण था, अकाल पढ़ने के वाब यूद पिसासन ने भूराजिस की ओगाही इस्तेगित नहीं की थी, यानि की कर को रोका नहीं था, फसल बरबाद होने की बाद भी, चलिए अब हम लोग बात कर ले थे, किसान अंदोलन और किसान सभा के बारे में, याद रखिए अंग्रेजों ने किसी को नहीं छोड़ा, इमा सोचिए कि किसी एक बर्ग को छोड़ दिया हो उनका सोसन करने से, हर बर्ग को, फिर चाहिए आप बर्ग किसान देख लिजे, फि जोलिया, आंदोलन इंद नारायन देवेदी, गौरी संकरमिस और जवालाल नहरू और मदर मुहन मालविये में से, फरवरी 1908 में साबित यूपी किसान सभा की, इस्तापना से समढद नहीं था, जवालाल नहरू इससे समढद नहीं थे, ठीक है, नाई दोवी बंद सामाज एक सवरूप था, जो 1919 में हुगा था, किसानों द्वारा पिताबगर जिली में चलाया गया था, वह एक पिदेश जहां बाबा रामचंद ने किसानों को संगटित किया, अब अध में, 1930 के दसक में देश के विवेन भावों के भिन्ने भिन नेताओं द्वारा किसान आंदो पी, ठीक है, स्वामी ये रामानंद हैदरावाद में, अब्दुल हमीर, अब्दुल हमीर खान ए दचली असम में, 1930 के दसक में किसान सवा आंदोलन से सक्री रूप से जुड़े थे, स्वामी सहिजानन्द साह, अवद के एक आंदोलन का उदेश क्या था, लगान का नगत म अखेल भारतिये किसान सवा की पितम सत्त की अध्यक्षता की थी स्वामी सहिजानन्द सरसुती ने, वह जगह जहां अखेल भारतिये किसान सवा का पहला दीविशन हुआ था, लगनव में, उत्तरविदिश की राध्धानी लगनव में, अखेल भारतिये किसान सवा के संस् पिसान सभा का गठमी गिया था उनकी मित्जी उसे ठीक पहले। राजंद पिसाथ, सीयारदास, मौतिला नहरू, और भगत सिंह में से बिहार में किसान अंदुलन के साथ जोड़े थे राजंद पिसाथ। कौन राजित बिसाज जो रहे थे सूची एक सूची दो कि बार्दोली सत्य आगे सरदार बल्लग भाई पटेल भार्ती किसान गिद्याले एंजी रंगा बंगाल प्रिजा पार्टी फजलूल हक बकास्त संघड स्वामी सिध्धानन सरवसुति ठेक है याद रखिए बंगाल के तिभागा किसान आंदोलन की मान थी जमीदारों की इस्तेदारी को भसल के आदिभाग से कम करके एक त्याई करना बार्दोली सत्य आगे 1928 के नेतित किया था सरदार बल्लभाई पटेल मात्मागाती ने वल्लब भाई पटेल को सरदार की उपाती उनकी बड़ी संगठन चमता के कारण जिस आंदोलन विदी थी वो था बारदौली सत्या गए भूदान आंदोलन प्यारम किया विनोबा भाविन, आचार विनोबा भाविक के भूदान आंदोलन किसके प्यारम से समझ दिस्थान था पोचम पल्ली, भूदान आंदोलन सरपितम प्यारम हुआ था आंध्पिदिश राजी से, और याद रखी भासा कि आधारव पर गठन ह कोने वाला पहला राज्य आपका अंध्विदिश था ठीक है अब बात करते हैं ट्रेड यूनियन और सामबादी तर्थ भारत में 1908 में पिथम मजदूर संही की स्था अपना की गई थी बीपी वाडिया द्वारा एहमदाबार टेक्टाइल लेबर एसोसीजर की स्था अपना 1929 में नांगपूर में संपन All India Trade Union Congress की अध्यक्षता की थी जवालाल नहिरू सहाब में ठीक है Communist International के सदस्थ बनने वाला पहला भारती को थी को थी M.N. Roy अक्टूबर 1920 में भारतिये Communist Party की स्थाफना के लिए तास्कंद में इकतित हुए भारतियों के संभू के मुख्या को थी M.N. Roy और याद रखिए जो Communist Party इसकी स्थाफना M.N. Roy नहीं की थी कांपूर सदेन्त मुकत्मा जिस आंदोलन के निताओं के विरूदिता हुए था सामयबादी आंदोलन के Trade Union आंदोलन के करांतिकारी चर्ण का समय था 1926 से 1949 1940 में रेडिकल दिनोगों के ट्रिप पायटी का अगटन किया था M.N. Roy नहीं सौमें दनाथ टेग और द्वारा इस्थाफित दल का नाम क्या था क्रांतिकारी सामयबादी दल क्रांतिकारी सामयबादी दल रॉलेक्ट एक्ट और जलिया वाला भाग हत्याकान 1919 भारती सुदंता संग्राम के दौरान रॉलेक्ट एक्ट में जिस कारण से सार्वजिनिक रोह सुथबन किया था हुआ है इसमें इसने लोगों को बिना मुकदमा चला है जेल भेंजने के लिए अधीकित किया था ठेक है याद रुखिए फर आपका रॉलेक्ट लाने का प्रियोजन था राष्टी एवं करांदिकारी कतिविधियों पर रोक यानि की लगाने के लिए एक तरह से जो भी आंतोलन चल रहेते हैं उन पर उन्हें दबाने के लिए रॉलेक्ट एक्ट भारत में लागू का हुआ एव 1929 में रॉलेक्ट का लक्ष क्या था बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाना और मुकदमा की सुनवाई संचिप पित्करिया द्मारा करना लॉलेक्ट सत्याग्याए के संदर्व में सही कत्र आए रॉलेक्ट अधिनियम सेंध करना है। आपकी जो सुतंता है उसी बैग्दी की सुतंता को सीमित करने या वोस पर प्वितीबंद लगाना है। अखिल भारतिय राजनीति में गांधी का पहला सैंसिक कदम था रॉलक्त सब्धियागे। रॉलेक्ट एक्ट की विरोध में लगान ना देने का आंधुलन चलाने का सुझाओ दिया था स्वामी सिध्धानद में दा आनार्किकल एंट रिवोलेशनरी क्राइम एक्ट 19 को सामान बोलचाल में कहा जाता था था रॉलेक्ट एक्ट वह मत्कून करना जो जलियावाला भाग नसंगार की तुरंत पूर गटी थी यह था रॉलेक्ट का बनना जलियावाला भाग अत्याकांड हुआ था 13 एप्रेल 1929 को देखे बड़ा सरल कुष्चन से लेकिन बंता हमेशा रहा है तो याद रिखना 13 एप्रेल 1929 को जलियावाला बागंत्याकांड कतिलाम हुआ था कहा है अमर्सर में कापी संक्या में लोग अमर्सर में की जलियावाला भाग में 13 एप्रेल 1929 को इकतित हुए थी डॉक्टर श्रिकुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्थपाल की गिरम्थारी की विरोध में इसी का एक तरह से विरोध पिदल संकराई थी 30 मई 1929 को अपना अलंकरन भारस सरकार को लोटाने वाले बेखती थी रवेन नाट टैगोर इसी के विरोध में एक तरह से तीन है वह जिसके विरोध में रवेन नाट टैगोर ने अपनी नाइठोड का परित्याग कर दिया था तो जलियावाला भाग जन संगार के बाद जलियावाला भाग अत्याकरन की विरोध में वायसराय की कारकाणी परिशत की सदस्ता से इस्थिपा दे दिया था संकरन नायर ने जलियावाला भाग नरसंगार डॉक्टर सत्पाल का बंदी बनाय जाना और तथा 1919 का अमरसर कॉंगरेस का अधिवेशन जलियावाला भाग हत्याकरन की पाद जनरल डायर का नाम जुड़ा हुआ है जलियावाला भाग की घटना से जलियावाला भाग हत्याकरन की लिए जिम्नेदार ओ डायर को माटा ला था ओधम सीने किसने ओधम सीने जलियावाला बाग नरसंगार पर कॉंग्रेस जानसंती क रिपोर्ट के प्यारू लिखने के काल सौंपा गया था महत्मा गांदी जी को बस 1919 में जगन नहीं जलिया वाला भागत्या कांड की समय भारत का वायस राय कुन था लौर्ड चेंप स्पोर्ड इस तरह के कुश्चेंस आपके हमेसा पूंचे जाते हैं एक बात हमेसा याद र प्ष्च fist लिए गया हैं या पूंचे जा चुक है या पूंचना के बहुत ही मदूण कुश्च serum की पूरी संभाव ना रहती है तो यह नहीं कह सकते ही कि यह कुश्च ardоля जागा और और दियां से आप लोग पढ़िए लिस Guide जसे 윌नैन निवारकıldाया के नाम से विसेचिकि संगार की घरना गड़ी थी दी रॉलिक एक एक बात और याद रखिए जो जनरल डायर था जिसने गोली चलाने का आदेश दिया था उसे जो जांसंती बनी थी उसने कहा कि सही किया अग्रेजों की तरफ से जांसंती बनाई थी तो आप समझ सकते हैं कि उनकी तरफ से जो भी तरफ नेड़ः आता उनी की पैच्ची में आयता ठीक है उन्होंने का यह ने अंपना कर्तब' का पालन किया को खिलाप आंदोलन के मुख उद्देश क्या थे भारत के मुसलबानों में बेटेस विरोधी भावना उत्पन करना और आटोमन समराज की रक्षा और खलापत का रक्षा करना तुर्की की याद रखिए तुर्की के जो खलीबा थे उन्हें विस्त गुरू मानते से सभी मुसलिम तो एक तर आसे मुसल्मों ने एक किया था. 1919 में अखिल भारति खिलापत सं отправ की चुना गया था महतमा गांदीको इने खिलाप पूल मुल्क की पदी भी त्याग दी थी, हाकीम, हकीम अजमल खाने, वह जिसने गांदी जी को सावधान किया कि मुसलिम, धार्मिक नेताओं, उनके अनुवाईयों के कतरपन को करोसान ना करे, मुहमद अली जिन्ना, मुहमद अली जिन्ना, सौकत अली अबूलकलाम आजा, वह एक्ति जिसने चार अपरेल उननीस उननीस को दिली की जामा मस्चित के, फ्रुबचन मंच से हिंदू मुसलिम एकता कवासन दिया था, ये थे स्वामी सिध्धानन, स्वामी सिध्धानन, ठीक है, कॉंग्रेस ने खिलापत अंदोलों के समर्थन किया, मुख्धा, मेरू ने किया था, मुख्मद अली ने किया था, स्वामी सिध्धानन ने किया था, लेकिन मदर मुखन मालवी ने इसका समर्थन नहीं किया था, बस 1920 की खिलापत कमेटी की सभा, जिसमें गांदी को असायू गांदोलन की निर्थित को समालने का अनुरोथ किया था, वह थी इस मिसाल में मुसल्मानों को हिंदूओं से भड़ा नहीं पाए इस चिंसन कि इस कतन का समन्द जिस गतना से था हुआ है खिलापत और असाहिव अंदोलन 1922 बस 1921 का मोगला अंदोलन शाखा थी खिलापत अंदोलन की अब देखेंगे कि असाहिव अंदोलन से कुष्चिन समी किया था सियार दासने किसने सियार दासने भारती राठी कॉंग्रिस में पहला असाहिव अंदोलन शुरूं किया था 1920 में कब 1920 में मात्मा गांधी द्वारा चलाये गया पिथम जन आंदोलन था असाहिव अंदोलन एक बस में सुराज का नारा गांधी ने दिया था बीज से 1922 तक थी, एक बर्स के भी ता सुराज की प्राप्तिस का लक्ष था, इसमें बहस्कार की योजना थी, बिल्कुल यह सेवी कथन सही है, असायूग आंदोलन से समझ दें, कॉंग्रेस समझ सरप्विथम जनांदोलन बनी, हिंदू-मुसलिम एकता में विट्थी हुई और जन्ता के मन से वेटिस सक्टी का भाय भी खतम हो गया, ठीक है, वेटिस सरकार ने महत्मा गांदी को जो उपादी दी थी, जिसे उन्होंने असायूग आंदोलन में वापस कर दिया था, ये थी केसर ए हिंदिकी, ए असायूग आंदोलन सुरू होने से पहले इन्होंने त्याविदी थी, महत्मा गांदी, मदर मुहन भालविये, तेज भादो सप्परू, चितरन जन्दास में से असायूग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ दी थी, तो ये थे चितरन जन्दास, जन्होंने अपनी वकालत छोड़ दी थी, बाल गंगधर तिलक, लाल इनकी मौत हो चुगी थी, राहुल संक्याता आयन 1920 के असायूग आंदोलन में सक्री थी, छपरा में, कहां छपरा में, ठीक है, तो आप देखेंगे, चोरी-चोरा कांड की वस्त्विक्तिती थी, पांच पर भी 1922 को, इसी के साथ याद रखें, गटना गटी इसके बाद ही कांड की कारण, मात्मा गांदी ने असायूग आंदोलन को अपनी हमाले जर्थी भूल बताई, चोरी-चोरा घटना की बाद, चोरी-चोरा की घटना के समय मात्मा गांदी थी, बालदौली में, असायूग आंदोलन 1920 में कारम हुआ था, या समाप्त हुआ, 1922 में, दिल्ली याद रखिए इसके बाद जब अंदोलन बापस ले लिया गया तो इसके बाद बहुत बिरोध हुआ गांदी जी की बहुत बुराई की लिए तो यहां इसके बारे में जानल कुछ नहीं बताना चाहूंगा कियोंकि जब मैंस आंसर राइटिंग आप करते है और जब मैंस का टॉपिक करते ही तो उसमें ये टॉपिक ही है आपका कि गांदी जी ने क्यों लिया था इस तरह की पूरे आपकी वहां डिस्कस्न किया गया तो आप लोग देखिए उस समय की परिस्तिती से देखा करेंगा मैं सोच लिया करेंगा कि पाकिस्तान को अलग करने में गांदी जी का हाथ क्योंकि आपने देखा है गांधी जी ने कॉसिस की थी, समझ रहे हैं, एक बहस का मुद्धा है वो, असायव आंदोलन के इस्तिकन समंदी गटनाओं का सही किरम है, चोरी चोरा में पुलिस गोली कांड, उगभीड द्वारा पुलिस थाने को जलाना, गांधी जी द्वारा आ 1923-28 के काल में भारती राजनिती में एक रांतिकारी गटिविधियों के पुनरवित्ती का कारण था, गांधी जी द्वारा आसायव आंदोलन का इस्तिकन, वह है जिसने आसायव आंदोलन के द्वारां बेदेसी बस्तों के जलाय जाने पर महत्मा गांधी को लिखा था, कि तो यह कहा था, रवेनाट टेगोर्न में, गुजराथ विधिया पीट, जामिया वीलिया, गुजति फिरो गुजतिके जामिया ज़ोगा पिए गीको धीक का कř अठारे सो पचासी भारती राख्टी कॉंग्रेस की स्थाफना होती है 1905 में आप देखते हैं बंगल बेवाजन होता है 1909 में आप देखते हैं मालने मिंटो सुधारत है और 1930 में सभीनय युग्या आंदोलन होता है एवी सही सुम लेते हैं 31 देसंबर 1930 को भारती राख्टी कॉंग्रेस का लाहर अधीविशन होता है 23 मार्ट 1931 को भागत सेंग सुग्देव राजगुरू को फासी दी जाती है एक अगस्त 1920 को असाय वांदोलन का आरम होता है अपरेल 1919 में रॉल्ड एक्ट सत्यागाई होता है ठीक है कथन ए मतमा गांधी द्वारा 1922 में असाय वांदोलन इस्तगित कर दिया गया था बिल्कुट सही है इस इस इस्तगन का सी आरदास एबा मोतिला नहीं रूप विरोद किया गया था यह भी सही है लेकिन आरए की सही बया क्या नहीं करा है ये दोनों कथन और कारण दोनों सह है लेकिन सवराज पार्टी का गठन होता है 1923 में इसके बारे में भी देख लेते हैं पुछ कॉइंट भारत में सवराज पार्टी की स्थाफना जिन कार्डों से हुई थी वह है गांधी जी द्वारा सही हुआ अंदोलन बापस लेना और कांसलियों में प्रवेश कर उन्ह लेकिन सवराज पार्टी का निर्मार करने के लिए कांग्रिस के अध्यक्षपद से इस त्यागपत किसने दिया था सियारदास ने साहराज पार्टी का घठन की आशाफलता के बाद हुआ था असायों आंदोलन की मौतिला नहरू सियारदास द्वारा बस 1923 में गटिद पा गोपालाचारी में इस से सब्मादित नहीं थे शिरनिवास एंगल चितर्ण जिन दास को विट्ठल वाई पाटेल इस सभी ARE लोग आपके सवराज दल से सम्मादित थे ठीक है मौतिलाल नेहरू, सियारदास, एन, सी, केलकर और राजजन पिसाद में से एक सौराज पाइटी से समन्दित नहीं थे, तो याद रखी ये राजजन पिसाद नहीं थे देश बंदू के नाम से किसे आप जानते हैं, चितरंजन दास को सौराज आहम देंदा के लिए होना चाहिए, केबल भर्गों के लिए नहीं, पिसे द्यसूत की गोशना किस ने की थी, सियारदास ने, ठीक है कॉंग्रिस नहीं थाओ द्वारा मॉंटिक्यो चैंस पोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर, कई नरमपंतियों ने पार्टी छोड़ कर गठन किया था, इंडियन लिबराल फेडरेशन पार्टी का 16 दिसमबर 1922 को इंडिपेडनेंट पार्टी बनाने का नेड़ा लिया था, मदर मुहन मालविय और मोति लाल नहरू ने, Central Legislative Assembly का पितम भारती अध्यर्च यानि की स्पीगल चोणने गए थी, विंठल भाई जी पटल, ठीक है पहराष्टी नहीं था, जो 1925 में Central Legislative Assembly के अध्यर्च निर्वाद चीत हुई थी, विंठल भाई पटल, इस कुष्चन कई बार बन चुका है, याद रखी विंठल भाई पटल की साइमन कमीशन आता है, 1927 में गठित होता है, और साइमन कमीशन भारत आता है, 1928 में, गठन इसका 27 में हुआ था, लेकिन भारत आता है 1928 में, साइमन कमीशन के आने की विरुद्ध भारतिय जनांदोलन हुआ, क्योंकि साइमन कमीशन में कोई भी आप देखेंगे, भारतिय सदस नहीं था आप वही है कि जिसकी जिंदिगी का आप फैसला ने करने जा रहे हैं उन लोगों को आप वहां के लोगों को सामिल ना करेंगे आप कैसे परिस्तिति उनकी परिस्तितियों को जान सकते हैं कि वो किस तरह से जी रहे हैं किस तरह से उनकी समस्या हैं तो इसली के क साइमन कमिसन का ओय सदस जो उदारवाधी दल का था सर जौन साइमन, जिसके सुझाओ पर भार्तियों को साइमन कमिसर से बाहर राखा गया था, तो ये था लॉर्ड एर्विन, कतन ए, कारण आग, कॉंग्रेस ने साइमन कमिसन का साइमन आयो का वहिस्कार किया, बिल्कुर सह साइमन आयों में एक भी सदस भारतिय नहीं था यह भी सही है यह आज दोनों सही है आज सही व्याख्या भी कर रहा है यह की ठीक है साइमन कमिशन के समंद में सही कतन जया है उसकी निपती 1919 के एक्ट के किरियानमेर की पूश्टाच के लिए की गई थी उसके अधर्च इसने प्रांतों में दोयत साथन को उतरदाई सरकार द्वारा पिती स्थावित करने की संसुति की है लाला लाजपतराय गायल हुए थी साइमन कमिशन के विरोध में हुई लाजटी चार्ज में उनको समय बादने की डैथ भी हो गई थी पंजाब के स्रीकी उपादी दी ग अगर आपसे पूछे नहरू रिपोर्ट किस नहीं दी थी तो एमल मौदिलाल नहरू ने राजगोपालाचारी और सरदार पटल मौथी लाल नहरू और गौबिंद पल्लव पंद सर्तेज भादो सप्रू और जयकर तथा जवार लाल नहरू और जग जीवन राम मैसे सब सर बारती सुदंता अंदोरून के काल किस संद्रम में नहरू रिपोर्ट किया नुसंसा की गई थी आवर्प संख्यकों है तू आरप्चित इस्थानों के लिए सयुक्त निरवाचन चित और समीधार में बारतीयों के लिए मौलिका दिकारों का प्रावदा है में इंडिया इंडिपेंडेंस फोर इंडिया लीग के गटाहं से समिढ थी जवाललाल नहरू और सभाष्चन बॉस ठीक है फिर नहरू रिपोर्ट की अधिप्ष्टा में एक कमीटी द्वारा तियार किया गया और इसका विस्ताय किया था यह याद रखी नहरू रिपोर् 1929 में दिली में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में कॉंगरिस के दल की उगर साखा ने जिसके एक प्रमुक नेता जवालल नहरू थे इंडिपेंडेंस पोर इंडिया लीग की स्तापना की गए वर लीग स्तावित हुई थी नहरू रिपोर्ट की वरूद में अब आता है भारती सुतन्ता संग्राम के दोरा पिस्तावित किया गया कि स्वराच को सभी पेकार की विदेशी नेतर से मुक्त संपूर सुतन्ता की रूम में परिभासित किया जाए मौलाना हसरत मुहानी निकाथ ठीक है 1921 के एहंदाबाद दीविशन में संपूर सुराज को कॉंग्र दीविशन जिसमें पूर सुराज का विष्ताव पारित हुया कि अध्यक्स का किसा ने की थी? 15 जवालल नहरू ने 1929 के लाहर अधिविशन में कॉंग्रिस का लक्ष पूर सुराज गोसित किया गया जवालल नहरू ने 31 दिसंबर 1929 को अर्ध रात्री में भारती राष्ट दाज को फैराया था जवालाल लहरू ने सुतंता का नव ग्रहिद तरंगा पहली बार लहर आये गया था 31 दिसंबर 1929 को पर राष्टी राष्टी कॉंग्रेस का व्लेधीवी सन सरब भितम की थी लाहर आधीवी शर्वित disput भारती राष्टी का लाहर आधीवलिण 1929 की इतिहास में बहुत पिस था क्योंकि कोंगुरेस ने पून्स वराज की मEND का एक संकल्प पारिख किया में 1929 में Congress के लाहर एडिविशन में पारिश संकल्प में सामिल था भारत की विदेशनीति की खोष्णा फॉन सुछ्ष पूराज की लक्ष की खोष्णा सभी एयुग्या अंदुलन पैरम किनने की तेयारी पूर्ण सवराय संखल्प को भारती राष्टी कोंग्रेश के लाहोर दीविशन में प्रिस्तुत किया गया था जवाललाल नहरूदवारा याद रखिए यह आप देखिए असाइव अंदोलन के बाद आप देखेंगे कि अंग्रेजों को भी लगने लगा था कि मैं मतलब हम लोग जानदा दिन तक यहां भारत में टिकने वाले नहीं तो वो भी नरम पढ़ने लेगे थे आपना लेखाऊ का ठीक है क्योंकि इस समय तक आप देखेंगे सभी लोग एक हो चुके थे भारत में राष्टबाद पहुत मतलब एक तरी से कैसे कह सकते हैं आप लोग कि बहुत सकती साली प्रवित्ती में आ चुका था महलाओं किस्तिती देख सकते हैं किसान फ़िचाय बच्चों को देखिए छात्रों गो देखिए किसी भी बारत को सभी लोग दारी कर रहे थे आंधूल्न को आपा सभीने एवग्यां अन्दुलन कारकारी कमिटी को सभीने एवग्यां ंदुलन प्यारम करने का दिखार दिया गया था लाह रुफसत्त में किसमें लाहव सत्त में गांधी जी ने डांडी मार्च प्यारम की थी ती 19...स्वरी 12 मार्च 1930 को बान्दी मार्च यात्रा कब प्यारम कि थी ? 12 मार्च 1930 गांदी ही ने थांडि यात्रा कि थी ? साबर्मत्री से, आस्तरम से व्यपरांच जिसके सत्यागेहरीों की संक्छया मत्मगांदी के दांडि कुछ। में सरबादिक थी गुज्राद असायूग अंदोलन नमक सत्या गया बारदोली कुछ और भारत छोड़ो आंदोलन में से महलाओं की भाविदारी सरवादिक मानी जाती है नमक सत्या गया मैं अब कई लोग कहते हैं कि नमक को ही क्यों इसमें लिया गया था इस सत्या गया देखें नमक यसी कमन चीज है कि हर किसी के लिए उपयोगी होती है किसी की ऐसे नहीं है कि हिंदू की कोई खास चीज है या मुसलिमों की एक कमन चैन पिर चाहे हिंदू भी कुछ करते हैं उतना ही एक परे से आपके सकते हैं हर किसी का उतना ही अधिकार है नमक पर नमक के बिना कोई नहीं रह सकता है दांडी मार्च तुरू किया गया था नमक कानू तोड़ नहीं तो और वो समय देखें नमक पर भी टेक्स लगाय जा रहा था समझ रहें आज भी आप देखते हैं नमक सस्ता है सबसे दांडी मार्च भारत छोड़ आंदोलन साइमन कमीशन का आगमन और गांदी इर्विन मुप्तो अभलत कराएं यह गलत है यह तो सही है आर गलत ठीक है सक्ति की विरू जदिकार की इस लड़ाई में मैं विस्त की साहनगूती चाहता हूँ याकतन किसका था गांदी की दांडी यात्रा से मातमा गांदी की दांडी यात्रा के विशाय में सत्थ यह पूंठा एक समय गांदी जी के गरप्तार हो जाने के बाद आंदोलन की निता की रूम में उनका इस्थान लिया था अभवास्त एवजी ने मातमा गांदी धरस्ना नामक गोदाम पर कॉंग्रिस कारक्रताओं की धावे के समय थी यह रवदा जेल में वह आंदोलन जिसमें भाग लेने के लिए आचार बिनुबा भापी पित्थम बार गिरप्ता हुए थी एता सभीने एवग्या आंदोलन गांदी जी ने जिस विदे बारती स्वधींता संगर्ष के दौरान रेड सर्ट के नाम से भी पहचाने जाने वाले खुदाई कित्मत का ने आहन किया था पठान चेत्रिय राष्टवादी एक्ता का और उपनेवेसवाद के बिरुद्ध संगर्ष का अब आप देखेंगी कि गांदी जी भी असायो ग कर दल जाती है कि गांदी की मना कर देते हैं लोगों को रोपने से कि अगर कोई हिंसा भी कर रहा है तो उसका भी समर्थन करते है वो रोपते भी नहीं किसी को चलने दीजिए क्योंकि बहुत भी समझ गया थी कि अब बहुत दिन हो चुके हाँ जोड़के लालकुर्ती दल संगटित किया गया था अंग्रेजों को निकालने के लिए गड़वाल रेजिमेंट के सेनिकों ने फिदल संकारियों पर गोली चलाने से इंकार कर दिया था सबीनय येवग्या अंदोलन के द्वरान लाल कुर्ती अंदोलन के निता थे खान अब्दुल गफ़ार खान सन 1930 में अंग्रेज सरकार के वुरूद पिसे दे पेसावर कांड का नायकता बी चंद सींग गड़वाली जिया तरंग अंदोलन में प्यारम हुए था मड़ीपुल में बेगु सराय की चोकीदारी टेक्स के विरोद अंदोलन एक हिस्ता था ये सबीनय अयोग्या अंदोलन का सबीनय अयोग्या अंदोलन कि आसफलता के बाद गांदी जी ने मत दिया रचनात्म कालक्रम को परभा वत्थीदेवी स्वतंता संग्रावनी सेहनानिय थी पतना की यानि कि बिहार पतना से अब होता है आपका गांधी और इरविन सम्जोता गांधी इरविन सम्जोता मुख रूप से गोल में समेलन में कॉंग्रेस की भागेदारी सहच करने के लिए 5 मार्च 1931 को गुआ था इर्विन गांधी समझोता याद रखिए इस डेट को 5 मार्च 1931 को वह है आंदोलन जिसका इस्तगन गांधी इर्विन समझोते में किया गया था गांधी इर्विन समझोते में मात्मा गांधी के लाप को सत्वाना पुरुषकार कहा था एलनद केमिवल जॉनसन ने फिर आप देखें कि कराची का एदिव्यिशन होता है 1931 को मूल अधिकारों और आर्थिक कारकरम पर संकल्प आरूख किया था पंदित जवाला नहरूह द्वारण बारती राठी कॉंग्रेस के कराची अदिविशन 1931 को मात्मा गांधी की लोग पिरियता और सम्मान की पराश्वाच्टा माना है S.C. बॉसने गांधी भारती राठी स्वाधीनता संघस्ट से समंदित गठनाओं का सही किरम क्या है Ghandi एरविन सम्झता, Baghast Singh कुपासी, बारती राठी कॉंग्रेस का कराची अदिविशन और दुद्य भोल में सलमिलन एक क्रम से गठनाओं भी बारती राठी राठी आर्टोलन से समंदित गठनाओं का सही किरम है गांधी इर्विन समझवता है फिर आप देखेंगे बहुत सिंग कुभासी भारती राष्टी कॉंग्रेस का फिरांची अडिवेशन और फिर उसके बाद होगा पूना समझवता है गोल में समेलन होता है फिर ठीक है मुलाना मोहमद अली मुलाना अभूल कलामाजात मातमा गंधी पंडी जवाला नहरू में से वाय भारती निता जिपने लंडन में पिथम गोल में सम्वेलन के बारे में सही है 1930 में आयुजित हुई थी इसे Simon I.O की रिपोर्ट परचाचा करनी थी इसका आयुजिन लंदन में हुआ था कहां? लंदन में लंदन में संपन हुए गोल में सम्मेलन में भारती इसायों का पितिने दित किया था? केटी पालने केटी पालने क्तन एक कारण और जवालाल लहरू ने दूसरे गोल में सम्मेलन 1932 में भारतीय राठकि का पितिने दित किया था? मिल्कुल गलत है गांदी सम्झो थे 1931 में भारतीय राकी कॉंग्रेस का दूसरे गोलमे Sambhilan 1931 में भाग लेना अधर नही था öz 5 नहीं ये विल्कुल गलत है लेकिन आर सही है करछन गलत था कारण आर सही है मातमा गांधी जब दुतिया गोल में सभाब में भाग लाने के लिए लंदन गए थे तो वो कहा ठेहरे थे किंगसले हाल में दुतिया गोल में सम्मेलन में कॉंगरेस के एक पितिनजी की रूम में भाग लेने के लिए महतमा गांधी बंबई से लंदन जिस पानी के जहाज में गई थे उसका नाम क्या था SS SS राजपूताना महतमा गांधी दिसंबर 1931 में खाली हाथ बारत लोट थे लंदन से दूतिये गोल में सम्भिलन में जिस पिसंद पर आसफल रहा है और संपदाइक पिती ने दे वसबादिये बारतिये के नाम जिसने तीनों सम्भिलन में बहाग लिया था तो याद रख़िए भियार अंबेड कर सावनों ने तिनों में सम्भिलनों में भाग लिया पहले दूसरे उते थिए ठीक है एक में वाड़ल राजनेतां की लंदन में हुई बेटकों के पर पर आप पित्व तम दूतिय वे स्म्वेलान के रूम में वो लेख किया जाता है उनका उसी रूम में सब उन लेख गलत होगा क्योंकि यह तीन अलग अलग सम्हिलन नहीं थी अपर तो यह एक ही सम्हिलन की अवस्था थी जो तीन सत्तों में सत्त संब्बन हुई थी ठीक है गोल में सम्हिलन में 1922 में हुगा था तीसरा सही कथन है कथम गोल में सम्हिलन में डॉक्टर अमेडगन ने दलित बर्ट के लिए आलग नेरवाचंग मंडल की मांग रखी थी पूना पैक्ट में इस्थानी निकाया हो ततना सिविल सेवाओं में दलित बर्गों के पितिनी दिर्त के लिए बिसेज उबंद रखे गे थी सम्हिलन में भारती राष्टी है कॉंग्रेस ने भाग नहीं लिया था जिल्कुल यह सही बिलकुल कतन है अब के अब देखें कि आप लोग की संबदायक पंचाट और पूना संब्यक्ट होता है 1932 में संबदायक अधी नेड़े गोसेत होता है रेमजी मेकडोनाल ने किसने किया रेमजी मेकडोनाल ने अगथ 1932 में रेमजी मेकडोनाल के संबदायक पंचाट के द्वारा पहली बार एक वितम निरवाचक समूँ बनाए गया अच्छूतों के लिए अनिकि एक तरह से आपके हारी जनों के लिए मैकडोनाल के संबदायक पंचाट निम्पिथक चुनाओ चेते वा मारक्च सीटें अवंटी थी मुसालमानों सिखों और अनुसू चेत जातीयों के लिए ठीक है महात्मा गांदी ने पहला आमरा नंसन कार्म किया था कम्यूनल अवार्ड के समय उन्नी स संबदायक अवार्ड एबं पूना प्रेक्ट में दलिदबर्ग के लिए सीटें दी गई थी कि रमसाँ एकत्तर और एकसो सेंतालिश पूना समझोती का उद्दिश क्या था दलिदबर्ग को पितिनिधित देना कथन एक कारणा पूना प्रेक्ट में ने कम्यूनल जरासाई कर दिया था विल्कुर सही है उसके मात्यम से संसद एबं विधान सभावन में अनुसुचे जातियों और अनुसुचे जन जातियों के सीट आरक्टन का मार्ग पर सस्त हो गया था ए आर दोनों सही है आर एकी सही व्याख्या भी देराय वेडिक श्री वी आर समझोगते की नाम से जानता है आगर आप से पूछे कि पूना समझोथा गिनकिन के भी सुआ था तो भी या रमवेड कर साहब भीम रमवेड कर साहब और महत्मा गांदी के में ठीक है पूना पेक्टबर साहस्ताखर कियैं थे संपधाएक अधिनियम के विरोध गांदी जी के अमराण थान संव्याद के बाद पूना संपधाई के इंधे नडएक की घुषना के वर्षा संपधाएक, पूना शंपाधित किया था पूना समझोणता B.R. Ambedkar M. Adan Mohan Malvia C. Raj Gopala चारी और M.K. Gandhi से 1932 के दियास ही पूना समझोती पर C. Raj Gopala चारी दिय कंगा लेकिन गांधी के नेट्स पर C. Raj Gopala चारी तीका लेकिन गांधी गिए इने सी पर Is river Day Lecture 1922 में पूनापेक्ट लिए ते के बाद अंटचलिविडी लीग बाद में जिसका नाम बदल कर हरिजन सेभक संग हुआ इसकी पितम अध्य कों थे जी डी विड़ला अखिल भारती हरिजन संग की स्थापना की थी मात्मा गांधी है दलिद बर्गों का संग इस्थाबित किया गया था डॉक्टर वियार अमबेट कर द्वारा मात्मा गांधी द्वारा चड़े भूद की बाती धूल उठाते लेकिन इस तरह नहीं है किसने कहा था डॉक्टर वियार अमबेट करने ठीक है याद रखिए अगर आपकी पास सुविधा है अगर आप कही मार्केट में रहते हैं तो आप के रन सामन ग्यान बुक कबर कर ल ही है जितने भी या कॉंग्रेस की अधीवेशन हुए एक क्रम में विल्कुल दिये गए तो आप उन्हें जाकर देख सकते हैं और एगर आपकी पास तो विधा है तो खरेज लें कॉंग्रेस समाजबादी पार्टी 1934 कॉंग्रेस सोसलिस्ट पार्टी की पहली बेटक पढ़ना में हुई थी 1934 में एमन रॉय गड़िस संकर विध्याटी पट्ट मतानू पिल्ले और आचा नरेंद देव में से कॉंग्रेस समाजबादी दल का प्रमुक नेता था आचा नरेंद देव बस 1934 में पटना में अकिलभार्ट ये कॉंग्रेस समाजबादी पार्टि का सयूझत था जैड़िकास नरेंद 1934 में Congress समाजबादी Party का फिला गेंत किा गया था जैबिकास नारायन और आचार नारायन दियुध्वारा विहाज Socialist Party के संस्तावक थी जैबिकास नारायन लोगないक के नाम से जाने जाती है जैबिकास नारायन जैबिकास दिफस मराय जाता है अपरेल 1986 में मराय गया बिरोधी था इसको समस्त भारत देहत वे अपर एक समुधाय का सही हुग मिला था यह भी आपका विल्कुल सही है अब बात करते हैं परांतिये चुनाओं होती हैं और मंत्री मंडल का गठन 1937 की बात है तो 1937 में संपन विधान सभा चुनाओं में इंडियन नेशनल कॉंग्र उडिशा बंगाल राजी में कॉंग्रेस ने पूर्ण नहीं प्राप्त किया था बंगाल में बंबई एसम उडिशा बिहार में से वह परांच जहां 1937 के आम चुनाओं आम निरवाचन में भारती राष्टी कॉंग्रेस को पूर्ण नहीं प्राप्त हुआ था असम में तो वह परांच जहां 1937 के आम चुनाओं के बाद भारती है राष्टी कॉंग्रेस ने अपनी सरकार बनाई थी बिहार मद्रा सुडिशा बिहार मद्रा सुडिशा पंजाब में से वह पिदेश जिसमें 1935 के अधिनियम के इंदर के कॉंग्रेस की मंति मंदल का गठा नहीं 28 महीने का मुसलिम लिग ने मुक्ती दिवस मनाया था 1949 में कॉंग्रेस ने ब्हु स्वामित्य को समाग करने की नीती बनाई कारगाएंडी कमेटी 1937 में 1937 के चुनाओं के पश्चात यूपी में गठित मंत्री मंदल के विद्विभाग को सौपा गया था रफी एहमत के पर आप देखते हैं कॉंग्रेस का तिफ़ पूरी संकट 1949 में भारतिय राष्टी कॉंग्रेस के अध्यक्त निर्बाच चित हुए थे सवास्चन्द बहु सौपा भारतिय राष्टी कॉंग्रेस के हरीपुर आधिवेशन की अध्यक्षता की थी ऐसी बहु से याद रखी दोनों बारे यही 1909-1939 में एस दी बहुत चुनी गयती है ठीक है हरीपुर जहां भारतिय राष्टी कॉंग्रेस का अध्यक्त अध्यक्त निर्बाच चुना गया था वह दिपुरी में बजबलबुर में ठीक है सुभास्चन्द बॉस दूसरी बार अधिया चुने गए थी तिपुरी अधिवेशन में भार्थी राष्टी कॉंग्रेस का वह अधिवेशन इसमें कॉंग्रेस अधिवेशन के चुनाव में तो वास्चन्द बॉस ने पठावी सीता रमिया को पराजित किया था इसलिए सुभास्चन्द बॉस ने उसमें खुद ही अपना इस्तीपादे दिया था सुभास्चन्द बॉस की तियाकपत के बाद भारती राष्टी कॉंग्रेस के रदिफ्श हुये राजिन पिसात कॉंग्रेस के तिप्पुरी अधिवेशन के बश्चा सुभास्चिंद बोस और दच्छन परती का समस्त जगड़ा जिस पिसन पर केंदेत हो गया था वह था कॉंग्रेस कारकाईडी कंती का गटन वह भारती राष्टबादी नेता जितने जर्मनी और वेटन के बीच योद को ऐसे इस और फिदत आउसर की रूम में देखा जिसने भारतीयों को उस इस्तिति को अपने हित्में और लाव उठाने का मौका दी मिलता है सुभास्चिंद बोस ने सुभास्चिंद बोस ने देशी रियासतों के बारे में बात कर ले थे हैं 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश क्या था भारत सरकात था देशी राज्यों के मात संबन्दों को सुधारना ठीक बटलर कमेटी ओल इंडिया स्टेट पीपोल्स कॉनफेंस का गठन हुआ था 1927 मे 1949 में भारत प्रजा मंदल ओल इंडिया स्टेट पीपोल्स कॉनफेंस की अध्यक्ष थी पंडित जवालाल नहिरू और वह भारतिय संद्य में रजबाडों का बिलाय अधिकारिक हुआ 1947 में राज्यों का बिलाय करण जिनके नितित में हुआ था वो थी सरदार पटल आप समझेए सरदार पटल का बहुत बड़ा युगदान रहा मनाप सूची बाद कितने भागों में बटा हो जा अंडर राज्यबाडों की भारत में बिलाय के बाद भी जिन तीन राज्यों ने भारत में सामिल होना बिलम्ब किया वह था जूनागड हैदराबाद जम्मू यही तेन रियासतें बची हुई थी और तो सरदार पटल साब ने सबसे डील कर ली थी फिर आपने देखा है कि इन सभी को भी सामिल कर लिया गया तो लेकिन जम्मू कस्मीर में अभी तक आपने देखा है विवाद चलता था क्यंकि इसे तीन सो सब्तर एक पर ऐसे अलंग स लागोंगे जो अन देश के अन राज्यों में होते हैं अब कोई भेदभाव नहीं है भारत वर्स की विभाजन के समय बेटेस भारत की पंजाब असम बंगाल बिहार में से हुआ परांच जिसने एक सयुक्त एबं सुतंत अस्तित के लिए योजना सामने रखी थी पंजाब का अस्वासन मिलने पर वेटेन को सहयोग दूतिय विषयोद में भारती राख्ती कॉंग्रेस ने अंगरेजों को सहयोग प्रदान किया था बिल्कुल गलत है क्योंकि उन्होंने पूर्स्वराज पर आप्त होने की आसा दी थी ऐसार दोनों आसा थे हैं कथन एक कारणा उन आर एका सही नेड़ है आर सही व्याख्या है एक ही ठीक है याद रखी क्या हुगा कि दूतिय विषयोद 1929 में होता है और हम लोगों इसमें सामिल नहीं हो रहे थे क्योंकि पहली विषयोदे में हम लोग ने उन्नी सो चौदे से अठारे में हुगा था उसमें अंग्रेज दोस्ती है विषयोदे की समय बेटन का विधान मंतरी कौन था बिर्टन चर्चिल अब बाती ही है पाकिस्तान की बान भालती मुसल्मानों के पिथक राज़ी के लिए पाकिस्तान सब्दे का प्रयोग सबसे पहले किस ने किया याद रखे पाकिस्तान सब्दे के बारे में अगर पूचे तो चौदरी रह्मत अली वा उनके मित्रों ने, चौदरी रह्मत अली को याद रखना है आगको, ठीक है पाकिस्तान सब्दी की बाद कराओ, मुसलमानों के लिए पिथक राष्ट का विचार दिया था, सर मुहम्मद इकबाल ने, सर मुहम्मद इकबाल ने, सर लोग देखते हैं कि कई बार मुहम्मद अली जिन्ना एक तरह से नहीं चाहते थे, लेकर उनने देखा 1935 के बाद, जो इस्कृती बने, उसके बाद मुसलिम ही उनके पक्ष में नहीं थे, आपने उनने चुनाव भी लड़ा, आपने देखा है कि मुसलिमों अधेकर मुसलि जो भी रहेंगे रहेंगे तो इसलिए उनके अपनी राजनितिक लालसा थी, उसी कारण ने उनने चाल चली, नहरू एक राष्ट वक्त हैं, जबकि जिन्ना एक राजनितिक ब्यक्त किया था, सर मुहमद एकवादवार, मुहमद अली जिन्ना की विसह में सही कतने, बे दो जाष्ट सिद्दान के समर्दक थे, उन्होंने 1940 के मुसलिम लीग के लाहूर के बार्षय कदिविशन के अध्यक्ष्टा की थी, असायू गांदोलन में उन्होंने भाग नहीं लिया था, ठीक है, मुसलिमों के लिए एक पितक देश की पितम बार निश्चित अभिवेक्ती थी, 1930 के मुसलिम लीग के इलावा अधिविशन के एकवाल के अध्यक्षी भासर में, मुसलिम लीग द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला पिताव पारित किया गया था, 1940 में, 1940 में, बर्स 1940 में, मुसलिम लीग के अधिविशन में पाकिस्तान के सेजन का प की ह्ली कुज्यमान है isso APE 5 मुसलिम लीग का वार्से स्दान्त को मानता दी गई है था मुaning मुंनिद लीग ने भारत की विभाजनी की मांग का प्श्था अपने किया था लाहर में वह अब टी तो ये समार्फ einer भ्रितानिय सरकार की प्रिश्ताओं की पारूप खोष्णा जो सर स्टेफोर्ड किप से लाये थे वे समलिक थे, भारत को एक डोमिनियन इस्तिती की दी जानी चाहिए, और सब प्रांतों और राज्यों को मिला कर एक भारतीय संग होना चाहिए, कोई भी प्रांत या भारतीय राज भारतीय संग के बाहर रहने का नईड़र ल सब्सक्राइब करना, योद समात होने पर डोमिनियन दर्जा, समिधान संद्वारा ने वे समिधान मान, कोई भी सुगा भारतीय संग से बाहर रह सकता था, किप समिसन के समंद में सही है, वह जिनकी दरिष्टी में, क्रेफ से विस्ताव एक तूटती हुए बैंक के नाम, उत्तर दिनां की चेक था, ये था महत्मा गांदी सहाब ने कहा था, ठीक है, वह एक पिदान मंतिरी जिसने भारत में किप समिसन बेजा था, बिजटन चर्चिल, किप समिसन के साथ कौउंगेश के अधिकारिक बारता करती, पंडिच वाल लाले रूप, मौलाना आजाद, गांदी जी के अंदोलन को राजने तिक फिर होती कहा है, लौड लिन लेथगोने, लौड लिन लेथगोने, चली अब बात कर लेते हैं हम लोग भारत छुड़ो अंदोलन, 6 जुलाई 1942 को गुवर्धा में मातमा गांदी ने कॉंग्रेस की कारकारी संती में, अपने भारत छुड़ो अंदोलन की चर्चा की, तब उस संती के अधिक्ष कौन थी, तो आप देखेंगे, उस संती के अधिक्ष थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, 14 जुलाई 1942 को गॉंग्रेस कारी संती द्वारा भारत छोड़ो अंदोलन पिस्तायओ पारक किया गया था वर्धा में, कहां वर्धा में, बारत छोड़ो आंदोलन की समय भारत का पिधान सेनापती था लौड बेविल, भारत छोड़ो आंदोलन प्यारम गुए 9 अगस्त 1942 को, इसे अगस्त करांथी भी कहते हैं, याद रखें, भारत छोड़ो आंदोलन का पिस्ताओ बंबई की सिस मैदान में पारित किया गया था, वह था ग्वालिया टेंक, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन की प्यारम करने की पूर्व, दिन, महतमा गांदी ने रास्ती रियासतों के राजाओं को, अपनी जंदा की प्रभू सकता सुईकार करने को कहा था, ठीक है, या कथन हम भारत को, या तो आजाद करेंगी, या प आदमा गांदी, करो या मरो का संबंद की से है, भारत छोड़ो आंदोलन से, वल्दिव सायने महा दीवक्ता की बर्त से त्याक पत दिया था, 1942 में, भारत छोड़ो आंदोलन प्यारम किया रिया, किर से पिस्ताओं की पिक्रिया, कि 1958 यह भारत चोड़ो आंधूलत की समझे में शत्त है यह आंधूलन सुताः प्यवर्दित था इसने सामान समिख बार को आकरसित नहीं किया था एक बात याद रखे क्योंकि आप ने देखा है भारत चोड़ो आंधूलन इंडिया Unionist Party of Punjab में से भारत छोड़ो अंदोलन का समर्थन नहीं किया था तो उपिवित सभी पाइटियों ने याद रखिए भारत छोड़ो अंदोलन का समर्थन नहीं किया था यह कई गार पूछ लेता है एक आजाद राजित पर साथ सरदार बल्लबाई पटेल और जवालल नहीरू ने 1942 में भारत छोड़ो का पिस्ताव समर्थन किया था सरदार बल्लबाई पटेल ने जब भारती राख्टी कांग्रेस ने भारत चुड़वा अंदोलन विस्ताव भारित किया, कांग्रेस के अधिक्षु समय कौन थे? मौलाना अभुल कलाम आजादा. भारती राष्टी कॉंग्रेस के लगातार 6 वर्स तक अध्यक्ष थी अभूल कलाम आजा, याद रखना, क्या क्या याद रखें गई हो, भारत छोड़ो अंदोलन फल्थ था, किर्श के पिस्तावों से भारतीयों के निरास का भारत पर जाबानी आक्मर की धंकी का AICC द्वा भारत छोड़ो अंदोलन क्याओधी में, नेमित रूप से कारकरम पिसारित करता था, राम मनुभत लोहिया, आज जानते हैं सापा पार्टी एक तरह से जो यूपी में आप देखते हैं ना, इन्हीं की विचारधारा पर है, अपते की विचारधारा नहीं, मतलब इन्हीं क एक तरह से रोटी बैंक, जो भी आप कह सकते हैं, जिस तरह से पंडित जवाला लहरो गांदी जी के कॉंग्रेस हो गये, और बीज़ेपी के आप देखते हैं कि सलबार बलब भाई पटेल, और मायवद्धी के कासी राम, भी ये एसपी के, तो आप कह सकते हैं, एसपी यान चुड़ो आंदोलन के दवरान, उनके साथी का नाम था लुई फिसर, मातमा गांदी का जीवनी का लुई फिसर था एक अमेरिकी बत्तकार, भारत चुड़ो आंदोलन से उत्पान दंगे सबसे अधिक व्यापक रहे हैं, बिहार और सैप्त परांद में, कथन एक आरण आर एकी सही ब्याख्या भी करता है, करता है, ठीक है, डॉक्टर राजित पिसाथ को 9 अगस्त 1922 को गरबतार करके भेजा गया था, बांकीप और जेल में, ठीक है, बारत चुड़ो आंदोलन की संद्रम में मातमा गांदी ने को बंदी बनाया गया था, बंबई में, गरबत को गरबतार किया गया था, बेते, शिवकुमात और रामा नंदी, याद रखिए, जो भी खास-खास नेता थे, उन सभी को गरबतार कर लिया गया था, मातमा गांदी उनके सहयोगियों की, 1942 में हुई धर पकड़ से, बिहार में बहुत दंगे हुए, इसमें, इसमें में, र पतिविनियों को संगटित किया था, जैविकास नारायन ने, 7 देसंबर 1942 को, स्री योगन सुकल लाइग गए पर नामे, स्री जगत नारायन लाल की पतनी का नाम क्या था, स्रीमती राम प्यारी, कथान एक कारणार, भारत छुड़ो अंदोलन से लोगों को, जागरेत करने और सास दिलाने में सफलता मिली, बिल्कु सही है, करो या मरो का नारा लोगों के मन में प्रवेश कर गया, यह आर दोनों सही है, आर एका सही सपश्टी केल भी है, ठीक है, राष्टिये स्वयन सिवक संग 1942 की भारत छुड़ो अंदोलन से पिथक रहा, बिल्कु सही है, इस भारत छुड़ो अंदोलन की बाई नाम सुरूप अंग्रेज और मुसल्वान, कॉंग्रेस के पिथी सम्मान गेरना के कारण एक दूसरी के नद्धी का गया, बिल्कु सही है, जिन्रा ने वेटे सरकार के पक्य सहयोगी की तरह कार किया, मुसल्वानों को 1942 के कॉंग्रेस अ आंदोलन के मैं अवना असपली और भूमीगत करिया कलाप की प्रमूप महला संगतन संगतक थी ए भारत छुड़ो अंदोलन में, जिसके साथ अवना असपली जोड़ी होई थी भारत छुड़ो अंदोलन, भारत छुड़ो अंदोलन में समंतर सरकार इस्थापित की गई थ त्था 17 में,। कतन 15 आध, भारत छोडू आंदोलन भारतीय राष्ठी कोंगों, भारतिय राष्टी आंदोलन की पराकाफ़क्टा थी। बिलकु सही है। भारत छूडू आंदोलन की पoqu्चात सकती हिस्ता आंदन कि एक विख्रिया की खोष समय तका जाती। ये आर दोनों से हैं, आर एक ही सही ब्याख्या भी हैं। बारत छोड़ों अंदोलों के उपरां C. राज गुपालाचारी ने D. D. भी आउट नामक PEMP लेट जारी किया। बैटिस भारत भारत भारतिय राज्यों के पिदिनिदियों को मिलाकर एक युद्य सलायकर्स परिशत की इस्थापना की। और केंदरी कारकारी परिशत का इस पिकार पुनर्गठन करवर्णर जनल और कमंडर इंचीफ के अतरिक तर अन सभी सदस भारतिय निता हो। केंदरी तथा परातिय विदान मंडलों के 1935 के अन्त में नए चुनाव कराए जाए जाए और सम्विधानी गतिलियोत का हल मैंसे एक पिस्ताव इस पैमपलीट में था। तो याद रखी सम्विधानी गतिलियोत का हल इस पैमपलीट में था। थिर आप देखेंगे सुभाष्चेंद बॉस और आजाद इन्द भॉच। नेता जी सुभाष्चेंद बॉस का जिनम कब हुगा। कहां हुगा था। कटक में। सुभाष्चेंद बॉस ने फॉर्वर्ड विलॉप की स्थापना की थी 1949 में। था। थीक है। आई यू दिमाग की उपश थी और इसके स्थापना की थी मोहन सिंग ने। किसने। आई यू इन्द मानसित था। ज्ञानी पीतम सिंग और मेजर। आई वाची फूजी वारा का। भारती राक्टिये सैना का की स्थापना हुई तुम मुझे खुन दो, मैं तुम्हें आजादी दूँगा, कतने सवास्चंद बॉस का, दाफ्टरी इंडियन लीजन का नामक सेनव बनाई थी सवास्चंद बॉस ने, रानी लच्मिवाय डेजीमेंट की स्थापना की थी सवास्चंद बॉस ने, सवास्चंद बॉस को देयाल सिंग और प्रेम सहेगल, मुहन सिंग, सहनवाज मैंसे आजाद हिंद फोच का हुआ अधिकारी जिसने लाल के लिए पर चलाए गए, मुकतमे का सामना नहीं किया था, तो याद रखिए, मुहन सिंग नहीं किया था, बाकी गुरु देयाल सिंग ने, प्रेम सहेगल और सहनवाज ने किया था, मुहन सिंग इससे बच गए थी, 1945 में आजाद हिंद फोच की ओर से, लाल के लिए के मुकतमे में पहरवी कर रहे वकीलों की अध्यक्षता की थी, भोलावाई देशाई ने, 1945 में आजाद हिंद फोच के लाल के लिए में दिली के मुकतमे की से जवालाल नहेरो सरदार ब्रला भाई पतेल और डॉक्टर कैलाश नात काड़िूं से नहीं की थी, तब पतेल इसमें सामेन नहीं थी, इलावाद में संपन कंग्रेज, कियरकानड़ी समती के बैटक में बहारत के नाजीवाद, फासीवाद, और संपदाय संवराज रीज अपनी यह उजना के बक्ष में बहुमत जुटाने में सफल हुए थी जवालाल नहरू आप देखें कि फिर आती है केविनीट मिसन इन सभी को याद रखें कि इनकी डेट कोकें की कई बार लगाने के लिए करम में आ जाता है सिविल सर्विस में मैंने देखा है इस्टेट वी सीएस में भी देखा है कई बार पूंच लेता है और वन डेक जाम में तो देखिए कई तरह से कुष्टन्स बन सकते हैं तो हर पॉइंट पे आपको ध्यान देना है अब आपसे बूच लेगा केविनीट मिसन की यह उजना बिस्था दिया था कैविनीट मिसन ने किसमें कैविनीट मिसनन है आंगे कैवाका, 1946 का कैविनीट मिसनन से गटित था लौर्ड पैंधिक लॉर्ञेंस एबी अलेकजंडर सर इस्टिफोर्ड किप्स और लॉड एम्री मैं इसका सदस नहीं था तो याद रखी, लौड एमरी नहीं थे कौन-कौन थे इसमें देखेंगे आप लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस एबी अलेंगेंडर सर इस्टिफोर्ड किपस थे इसका पिस्ताओं मही में आया हो इसमें अभी भी भारत को बेभाजन मुक्त रखने की अकांचा भी थी जिसका बेटी प्रांदों से मिलकर बने एक संगीहरात का स्वरुप होना पाकिस्तान की स्विकिती इसमें सामिल नहीं थी वह जिसने वायसराय की एक जीक्यूटिव काउंसिल की पोर्णरगर्थन का सुझाओ दिया जिसमें वार मेंबर सहित सभी विभाग भारतिये निताओं द्वारा धारन किये जाने थी कैबिनीट मिसन उननीश सचालीज में कैबिनीट मिसन की संदर्म में सही है इसननने एक संगीर सरकार के लिए सिफारिश की थी महत्मा गांदी जवालाल नहरू सर्दार पटल और मौलाना अबुल कलाम आजाद में सी कॉंगरिस का वए निता जो कैबिनीट मिसन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था तो याद रखे महत्मा गांदी वहाई कॉंगरेस सद्यक्ट जिसने किसे मिसन वाल लॉर्ड बेवल दोनों से बालताएं की थी ये अभुल कलाम आजाद थे कैबिनीट मिसन की भारत आगमन की समय भारतीय राज की कॉंगरेस के अध्यक्ट थे मौलाना अबुल कलाम आजाद अब बात करते हैं समिधान सभा की उननीस तो चालीस में सोतंत भारत के लिए समिधान की रचना ही तो समिधान सभा के बेचाद सरबपितम फिस्तुत किया था कॉंगरेस वारटी ने 1936 में वारतीय समिधान का निर्मार क्या का गटन किया गया था कैबिनीट में सन योडिना के अंदरगत समिधान निर्माती परिशद में पितिक परान्त कु आवंति सदस संख्या निधारित करने के लिए पिती में थी, जनसंख्या के अनपात में था 10 लाग बेटी, ठीक है, 10 लाग पर एक, समिधान सवा का पहला सत्व कुगा था 9 दिसंबर 1940 को, भारती समिधान सवा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजिन के साथ, याद रखी अगर आइस्थाई अध्यक इस्थाई अध्यक्ष बनते हैं, भारती उपनिवेश के लिए प्रभू संत, ता संपन, समिधान सवा के पिताम अध्यक्ष के राजिन के साथ, बरस 1946 में प्रांतिये सभाओं द्वारा भारत की समिधान सवा चुनी गई, जवालाल नहिरू और MS चिन्ना और सर्दार बल्ल की किया गया, एक सही है इसमें से, केबल एक सही है, ठीक है, केबल एक सही है, क्योंकि आप चानते हैं कि प्रांधी सभाओं द्वारा भारती समिधान चुनी गई थी, एक बात और आपको याद रखना हुआ, कि देखिए, पिताम अधिवेशन आप देखते हैं कि कब हुआ नौ दिसम्बर को, लेकिन एक बात और याद रखी, 26 नवंबर उन्नी सो पचास को अंगी कित हुआ, लेकिन पूरी तरह से आप देखनें समिधान 26 जन्मरी उन्नी सो पचास को लग हुआ था, तो यहाँ पूछ रहा है अंगी कित, तो आप देखेंगे 26 नवंबर उन्नी स सजीदानन सेंगा जोड़े थे, भारत छोड़ो अंदोलन से, बैटे से उपकी केंदरिये लिजिस्टलेटिव असेमली तथा सुतंद भारत की संसल में अध्यक्ष का अपत समाला, जीवी माव लंकर है, तो याद रखें यह आपके लोगसभा के पहले अध्यक्ष भी रहे जेवी माव लंकर, अब आप देखेंगी कि अंतरिम सरकार गगठन होता है, उनीस सोचारीश में, यह अंतरिम सरकार थी, याद रखें, अंतरिम बजट सुनते हैं आप लो, उसी तरह अंतरिम सरकार, फिर सुतंद भारत की अब देखेंगे सरकार बनती, पंडित जवालला किरसी मंत्रालय विभाग इनकी बास था अंत्रम सरकार 1964 में rein मंत्रालय का कार देखते थी आसा पली इन साथotा油 को याद रखेए अंत्रेम अगर आपके सरकार के गर्थन में आपसे पूझे किसी विभाग के बारे तब आपको याद रखना हो और आप देखिए सुतंत भारत के बारे में पूछे तो आपको याद रखना बड़े इनसे questions बनते रहते हैं और आपको फसाने वाले questions बनते हैं 1946 में भारतिये मुसलिम लीक को अंत्रिम सरकार में समलित किया गया तब लियाकत अली खान को जो बिभाद दिया गया था बित्यानी की फाइनस बिभाद लियाकत अली ये सभी अंत्रिम में याद रखी अंत्रिम सरकार के गठन की बाद कराऊ जवाललाल नहरू बल्दे जवाललाल नहरू लियाकत अली खान अभूल कलाम आजाद। डॉक्टर राजिंद विसाज में से सेप्टमबर, दो सेप्टमबर उननी सोच्छारीज को गटित अंत्रिम सरकार में मंत्री नहीं थे, अभूल कलाम आजाद नहीं थे, ठीक है, उननी सोच्छारीज के मिलती है, आप आजाद होती है, जब भारत की सुतंत होती है, इंगलेंड का पिधानमंत्री था, किलीमेंट इटली, बैटे सरकार ने जून 1948 थक भारत छोड़ने की गुष्णा की थी, यह थी फरवरी 1947 में, आप लोगों एक सामान सा कुष्चन से आप लोगों को बताना हो और बुलिट में इतने तेज आव आजाती है, किसी यह इसाइलिए्जसर एतना मतलब टैने की आवाज क्या बताई है, मतलब एक और सोची आवाज आपको चिलाने की क्या आवाज है, कि क्या सोगा बढ़ जाती है इससे ? वही है कि आपने देखा होगा कि कोई गाउं का जाता था दिल्ली काम करने के लिए तो हाँ भले तसला डालता हो या खाई खोदता हो या घर बनाता हो लेकिन जब आता था गाउं तरब लोटके तो बड़े सजी दजे आता था एक बड़ा लंबा फॉन लेगा चाइना का और बड़े लाल आज देखेंगे लाल रेड कलर के कपरे पहनता था और जूता भी रेड कलर की मालूश चल जाता था कि हाँ ये कमा के आया है दिखाने के लिए वो ऐसा सब करता है तो आप लोग मतलब मुझे लगता है कि हमें मतलब सांती से कहते ना पिसांत मासागर जो जित यह था संभा भारत को सयुक्तर रखने की पिसेत हिडायत के साथ ठेकर भारती ये सुतंता सुतंता का आधार बनी मांट बेटन योजना मांट बेटन योजना आधार बनी देश के विभाजन की देश के विभाजन की भारती सुतंता अधिनियम दा इंडियन इंडियन इंड इसे आप लोग तीन जून के नाम से घंजानते हैं, कथन एक कारण आर, अंग्रेज ने भारत को 1947 में सुतंता बजान की, अंग्रेज दुतिय विश्योद में निर्भल हो चुके थे, ए आर दोनों सही है, आर एकी सही ब्याक्या नहीं काता है, कथन सुतंद भारत में बैटें बनी रही, गलत है, सुतंद भारत के विवनत जनरल की निवति बैटें के प्रभूता संपन सासक ने की थी, आर सही है, एक गलत है, भारतिय स्वाधीनता विदेयक को राज्किय सुईकेती प्राप्त हुई है, 18 जुलाई 1947 को, 18 जुलाई 1947 को, भारत के विवाजन का वालकन प्राप्लान उबच था, लौर्ड माउंड वेटन के मस्तिसका, 1947 में भारतिय राष्क्तिय कॉंग्रिस देश के विवाजन के लिए मुखरूप से, इसलिए सहमत हुई क्योंकि वे बड़े पर्माने का संभावित संपतायक दंगों को बचाना चाहते थे, इसलिए आप दे भारतिय राष्क्ति कॉंग्रिस ने माउंड वेटन युन्या को स्विकार किया, बिल्कु सही है, वह दुई राष्ट द्धान को मानती थी, यह आर गलब है, यह सही है, ठीक है, भारत की विभाजन की विकल्ब की रूम में गांधी जी ने माउंड वेटन को सुझाया था, कि वे जिन्डा को सरकार बनाने के लिए आवंतित करें, रेड कलिप समती की नेवक्ति की भारत और पाकिस्तान के बीच सिमाओं को नेधारित करने के लिए, भारती विभाजन, याद रखी अभी आप लोग रेड कलिप रेका भी सुनते रहते हैं भारत पाकिस्तान की को आस्वी खार करने के साथ थी 14 जून 1947 को कॉंग्रेस के दिल्ली अधिवेशन में भारत की विभाजन का प्रिस्ताव अस्वी कित हुआ इस अधिवेशन के अधिव्ट से आचार जेवी किपलानी आचार जेवी किपलानी नई दिल्ली में 1947 में आविजित अकिलवार्टिय की बैठक में गोविन पल्लफ पंत सर्धार बल्लब भाई पटेल जेवी किफने किपलानी तर्थै अभुल कलाम आजद में से विभाजन के प्रिस्ताववा за समर्थन ठीक है आप समझेए 1947 की भारती राष्टी कॉंग्रेस की दिली अधिवेशन की अधिश्टा की थी जेवी के प्लानी अखिल भारती कॉंग्रेस कमेटी की 14 जून 1947 को संपन हुई बैटक में भारत बिभाजन के वेपक्ष मात्तान किया थी खान अब्दुल गफाल खान में 14 से 15 अगस 1947 की मंदरात्री को अंतरेट साल का संसत की रूमें सताव गेंड की समिधान सला 14 से 15 अगस 1947 की मंदरात्री केंडरी असेम्ब्ली में एक बाल का गीत हिंदुस्तान हमारा और जन्गर्मन गाया है एमे सुब्लाल अचमीन है ठीक है पहले अउसर पर भारत की पिधान मंत्री की नियुक्ती की थी गवर्नर जन्रल है गवर्नर जन्यनल doen .Sutant bhrasi की पितम गवर्नर». अकर आपसे पूचिए की सुतंत-Bhrasi का अंतिम गवर्नर जन्यनल कों था ? तो एथे olm एथे स्रीराज गूपालाचारी. अगर आपसे पूचिए की सुतंत-Bhrasi का भार्ता गवर्नर जन्यनल कों था ? तो याद रखी स्री C, राज Gopalachari सاحब थे सुतंद भारत के पहले भारती जनल थी सी राय गूपालाचारी भारत का अंतिम वायस राय था लॉड मांड बेटन सुतंद भारत के पिथम विधी मंत्री थी वियार अंबेडकन आपको समझ में आए देखिए जब हमारा भारत आयाद हुआ तो उस समय विदेशों द्वारा कई देशों ने कहा कि भारत दो सारा नहीं मिलती थी कई विचार कई ऐसे मुद्दे से जर्बन इन दोनों में मद्वेद रहता था फर भी आप देखिए कि पंडित जवाल लाल नेहरू की केविनिट में वियार अंबेडकर साब को कानून मंत्री बनाए गया क्योंकि आप देखेंगे कि कानून के चित में वियार अंबेडकर एक तरह से महारत हासिल की हुई थे और आज जो समीदान आप देखते हैं उन्हीं की देन है एक तरह से समझ रहे हैं आप लोग और आज की निताओं को आप देखिए पड़े लिके जो हैं वो नौकरी कर रहे हैं या कहीं तसला डाल रहे हैं या कुछ प स्च्छा स्वाश्ट पर कभी बात नहीं होगी, रोज़गार पर कक्भी बात नहीं होगी। तो देश कहाँ जाएगा ये आप समझ सकते हैं। देगी, किसी देश को अगर powerful country वनाना है. सिक्षा, स्वास्त तो आपको देना ही हुआ। ठीक है ? यह मैन आधार हैं। इसलिए तो कहता हूँ कि आज की निताओं से उस समय की निताओं की तुलना मत किया गरिएगा। बिल्कुल प्यारम से भारत की राश्टपती पत पर आसीन बैक्तियों का सही क्रम है। तो राजिन पे साथ ऐ सराधा किष्णन जाकर उसेन बीवी गरी। आपके जितने भी पिदान मंत्री हैं जो भी आपके थणाष्टपती हैं जो भी चर्चित बैक्ति हैं सब के भाहिए में बायग्राफी कबर की हुई है। दो बायग्राफी के नाम से विलेलिष्ट सूची है, और सब कुछ ड़ा हुआ है। मुझे लगता है कि विस्तार से आप लोगों को इतना पढ़ा चुपा हूँ कि मुझे नहीं लगता है कि आपको कहीं पैसा देने की जरूरत पड़ेगी जनरल नौलेज या के लिए अब आपकी मर्जी आप देखिए पैसा आपके पास जाना है तो आप दूसरे को पड़ा दूसरे को दे दीजिए दूसरे की मदद कर दीजिए मेरी तरफ से जितनी आपकी हो सकती थी मदद की लिए ठीक है और ये रेवीजियन के पॉइंट भी उसे आप लोग रख लीजिए खतम है एंसी ये आटी पूरी कवर हो चुकी है एम लक्षमी कांद भी देखता हूं वो भी कवर करवा दूगा लॉड माम वेटन की अधिक्षता में बनी विभाजन परिशद में भारती राख्टी कॉंगरिस का पिदी निदित किया था जवाहलाल नहरू और सरदार पटल में भारत की विभाजन के समय भारती राख्टी कॉंगरिस के अधिक्ष थे जवी किपलानी 1946 में मेरट में अधिवेशन के अधिक्षता की थी जवी किपलानी अगस्त 1947 में सुतंता दिबस के समारों में कहीं भी समले नहीं हुए थे महत्मा गांदी समिजान को 26 जन्वरी के दिन लागू करने का नेड़े इसलिए लिया गया था क्योंकि कॉंग्रेस ने इस्तिति को 1936 में सुतंदादीस दिवस की रूम में मनाया था ठीक है बाती राष्टबाद बीटिस राज का सिसू था यह किसका था आर्कूप लेंड का बैटेस आसन की सबसे अधिक महत्मूर उपलती भारत का एकिकन्ड था केम पड़िक करने का है ठीक है थी तो देखे अब हो गये हम और अदर मों आजयाद 19 Fair DANa अब चलते हैं भारत का समिदान विकास देख लेते हैं एक तरसे आप आपको आजादी दे दी गई है आप आजादी महसूस कलते हैं या आजाद जीते हैं यह आप पर नहीं बहुते हैं भारत का समिनानिक विकास रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया उन 1773 में याद रखी इनसे कुश्चेंस आपके हम इससा देखने पूलती हैं 1773 में पिथम बार गवर्नर जेनरल ऑफ बंगाल के पद हे दू प्रावीदित किया गया था रेगुलेटिंग अधिनियम 1773 मे रेगुलेटिंग एक्ट के पिरावधानू के इंतरगत बिहार के लिए एक पिरांती है सभागी स्थापना हुई थी 1774 में भारत में सरपितम सरवच नियालाई की स्थापना हुई रेगुलेटिंग अधिनियम 1923 में इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा इस्थापित अंती के निड़य को आस्विकार करने का अधिकार मिला था 1786 में अधिनियम जिसके तहत लौड कॉनवालिस को अपनी काउंसिल के फैसलों को रद्य करने का अधिकार मिला था 1786 करेक्ट 1793 में एक विनियम द्वारा जिला कलेक्टर को उसकी नियायक सक्तियों से बंचित कर के बल संग्राहेक अभीकर्था बना दिया गया ऐसे विनियम द्वारा करन था लौड करनवालस जिलाख लेक्टर में सक्केंधरित इतनी विस्तित हो गया था कि महसूस करता था कि एक वैक्ति में इतनी परमसक्ति का होना आवांचनी है भारत में भाति ब्यापार में इश् और बाकी पर एकादिकार समाथ हो गयाता है इसे आप देखेंगे 1833 में चाय और चीन पर भी पूरी दरसी खतम कर देते हैं एकादिकार ये कई बार बन चुका है चार्टर दिनियम 1813 भारत के लिए मत्पूर्ण समझने जाने का एक कारण है इसके द्वारा भारतियों की सिक्षा के लिए बित्तिये पराधन भी किया गया चार्टर 1833 में 1823 कंपनी की व्याबरिक गतिविदियों का समाबन, काउंसिल में परम सब्ताधारी की कि पदनाम को भारत के गवर्नर जनल के पदनाम में बदलना काउंसिल में तथा गवर्नर जनल को विधी करता को भी कि सभी सक्तियां पिदान करना और गवर्नर जनल की काउंसिल की में विधी सदस के रूम में एक भारती की निप्ती पराधन में से एक नहीं था तो Governor General की Council में विदी सदस्त के रूम में एक भारती की निपतीस में नहीं था ठीक 1835 की लोग सेवाओं की परिक्षा England तहां भारत की एक साथ भारत में एक साथ कराने की संस्तिश की गई थी Montague Champs Court Report द्वारा नागरेक सिवाओं के लिए पितियोगी परिक्षा पिणाली को सिद्धानता सुचार किया गया 1853 में पहली बाँ भारत में क्रिया सील विधान परिक्षत कर से जान हुआ था चार्टर एक्ट 1853 में इंग्लेंड में एक ही समय साथ साथ इंडियन सर्वेस यान की जिसकी आप लोग तयारी करते हैं कि परिच्छा युजित करने है यह तु सहमत हुई थी 1922 में सूची 1-सूची 2-9 परिचत की स्थाफना विध का भारती अधिनियम की इन्डिया पिड्स भी कहते है विध का भारती अधिनियम 1784, सर्वुच नेले की स्थाफना, नियामत, अधिनियम 1773, इसाई मिसेनरियों को भारत में कारकरने के अनमती, चार्टर अधिनियम 1933, गवरनर जेनरल परिशन में कानूनी सदस्की न्युकती, चार्टर अधिनियम 1833, सोची एक सोची दो, भारत में उप निविसी है, और सर चाहे और चीन को छोड़ कर ठीक है रेगुलीटिंग एक्ट 1733 कंपणी की निदेशक को कंपणी की प्रबंदन से सर्मंदी सभीस पत्ताचाल और दस्तावीज यूँ दस्तावीज बेटिस सरकार को विस्तूत करने को कहा गया एक्ट ओप 1858 का सासन का अधिकार इस्ट इंडिया कंपणी से बेटिस ग्राउन को वस्तानतीत कर दिया गया पीट से इंडिया एक्ट 1784 भारत में इस्ट इंडिया कंपणी के कारेयों को पूरी तरह से बिनिमित करने के लिए बेटें में एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल की कंपणी ने चाय के व्यापारी के अधिकार को खोदिया था 1833 में चीन के साथ भी भारत का सासन इस्ट इंडिया कंपणी से क्राउन के को स्थानानतीत किया गया था 1858 की भार्ण सरकार अधिनियम के अंतरगत सही कतने गवर्नर और इंडिया एक्ट 1889 के अंतरगत बेटिस संसर ने इस्ट इंडिया कंपणी को पूर्दा समात कर भारत में सीधा सासन करने का उत्तरगाई ग्यांड किया बिल्वो से ये भारत के गवर्नर जैनल को अध्यादिश जारी करने की सक्ति पिनान की गई अधिनियम जिसमें सामय कार्ट चालं के इस्थान पर विभाग या विभागी ये पदिति द्वारा वायशराय की कारी परषद पर उसके प्रादिकार को आजपल पिनान किया गया इंडियान का इस्थान की गया तो आप देखेंगे भाती परिशेद अधिनियम 1892 के द्वारा इसकती मिली थी अंग्रियेजियों ने भारत में सरकितम परोक्ष निर्वाचन पिडाली की शुरुआत की 1892 में कब 1892 में भारत में मेडिया को नेतित करने के लिए एक्ट लिये गए थी 1835, 1867, 1878 और 1908 ठीक है बॉम्बे, मदरास, कलकत्ता में उचने आलें पीस थापना हुई थी 1861 में याद रक्षिस सबसे पुराने आके उचने आलें यही है बॉम्बे, मदरास, कलकत्ता 1861 में भारत में बेटेन की सभी सम्मिधानिक परियोगों में से सक से कम 1909 का इनियन कांसिल एक्ट 20 अगेस्त 1917 की सुधारों की घोष्णा को जाना जाता है मौन्टिव गोष्णा की नाम से मौन्टिव चैम्सपोर्ड की रिपोर्ट भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी प्रांतों में दुद सासन पिडाली अधिनियन के अंदरगत लागु की गई थी 1919 के मौन्टिव चैम्सपोर्ड प्रिष्णाओ सम्मंधित था सम्मिधानिक सुधार से भारत सरकार अधिनियम 1919 ने इस पर्ट रोक से परिवासित किया था केंधरिय इवं प्रांतिय सरकारों की अधिकारता को 2 लागु करने वाला एक्ट था आया था 1919 कव 1919 में या अधिनियम मारले मिन्टू सुधार अधिनियम के श्ले कि झान दिया गया था 12 सरकार अधिनियम 1919-1921 में लागू हुगा था और Montague भारत के लिए राज सच्छी वह लॉट चैम्सपोर्ड भारत के वास्टाय थी बारत सरकार अधिनियम 1919 के बारे में असत कसन है यह अधिनियम मारले मिन्टो सुधार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है याद रखिए इसे चैम्सपोर्ड पिस्ताव या चैम्सपोर्ड मॉन्टिके चैम्सपोर्ड सुधार के नाम से जाते हैं लेकिन याद रखें मारले मिंटो सुधार की बाप करें तो 1909 का जो अधिनियम था उसे जानते हैं आप लोग मारले मिंटो सुधार ठीक है 1909 की तो कथन कारण भारा सरकार दिनियां 1909 के परवर्तन के साथ पिसासन कडारचा उसकी विश्यस्ता हैं इकात्मक और केंद्रिय रही बिल्कु सही है सत्ता का एक बड़ा भाग प्रांतों को पित्यायुजित किया गया था ए आर दोनों सही है परंतु आर एकी सही ब्याख्या नहीं करने करते हैं इसे भी देख लिए लेकिन कारण अनौ दूरी साथन के विश्यों का दो भागों में विवहाजन था परांतों में उत्तरदाई साथन के बोध का धिवर्तन कराने का प्रहितन किया गया था यह ऑर दोनों सही है अर एकी साहीजिस पाषटी केयर भी है 12 सरकार अधिनियम 1935 साइमन कमीशन रिपोर्ट पर एक बात और याद रखिए देखिए 10 टॉलत बाले दिन खतम हो गए जिसमें आपको एक किताब में से आपको कुष्टेंस रट लेते थे आजाते थे आपने एक दरह से लिख देते थे अब आपसे कुष्टेंस किसी भी तर हो गए अब रटिये हिसाथ में आप लोग दिमाग में लगाईए कि किस तरह की कुष्टेंस पूछे जा सकते हैं 1935 के भारज सरकार अधिनियम की विशेष्टा थे गवर्नरी प्रांतों में दोईस आशन की समाप्ती गवर्नों गवर्नरों को विधाई क्रियाओं में निसेधरिकार बीटो की सकती औस्वयं दारा विदी बनाना ठीक है एक तरह से आपकी 1935 में भारा सरकार अधिनियम की विज़ेशता है भारा सरकार अधिनियम 1935 ने समाप्त की प्रांतिये दोयदे साजन विवस्था को समाप्त किया था गवर्मेंट ऑप इंडिया एक 1935 में प्रांतिये स्वसासन का उपढद था एक संधीय न्याले फोरल कोट की स्थापना के उपढद था केंद में अकिल भारेतिये संग का उपढद था और एक अखिल भारती है संग में से एक विशिष्ट योगती नहीं है के अंद में साथी राज्यों में द्विल साचन 1935 में भारत अधिनियम द्वारभिस्तावित फेडरल इूनियन में रास्ती प्रांदों को सामिल करने के पीछे अंग्रेजों की असलिए मनसाक थी राष्टिवादी नेताओं के समराजवाद परोधी सिंधानतों को बैर्द करने के लेराज्याओं के इस्तिमाल करना ठीक है 1935 के अधिनियम के बारे में कहा गया था क्या एक काज जिसमें ब्रेक तो है पर इंजिन नहीं है जवालाल नहरू ने कहा था किसने पंडिल जवालाल नहरू ने कहा था 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था भारती राष्टी कॉंग्रेश ने अपने अधिवेशन में बहारस सरकार अधिरियंग 1935 को सोईकार किया था लखनव अधिवेशन 1936 में किया था बहारस सरकार अधिरियंग 1935 को गुलामी का अधिगार पत्त कहा था पंडिल जवालाल नहरू ने भारस सरकार अधिरियंग 1935 में अंतरवेश्ट अनुदेश प्रपत्र 1950 में भारत के समध्यान में समविष्ट किया गया था राधिकी नीती ने देशक कत्त्यों के रूम में यह कहा मुझे सारोग के समध्य में कोई छमा नहीं मांगी है समिधान की प्यारूम में गवर्मेंट आप इंडिया एक एक बड़े भाग को बना उत्पादित कर दिया गया है यह डॉक्टर भी आरम बेड़कर शाहब ने कहा था ठीज़ा सूची एक सूची दो रेगुलेटिंग टेक्ट 1773 सुब्रीम कोट की स्थापना धार्ती परिशत अधिनियम 1909 संबदायिक निरभाचन बंडल का प्यारम बारतीय सरकार अधिनियम 1902 इतिसासन का प्यारम धारस सरकार अधिनियम 1935 पिदेशों की स्वायदता के लिए प्रावदन दे ठीक है अब बात कर लीते हैं आधुनिक इदिहास से संब्दी थे कुछ बिविद मतलब पॉइंट उसी से संब्दी थे आधुनिक इदिहास यानि के आधुनिक भारत की इदिहास से संब्दी पॉइंट यांक रेगुलिटिंग एक्ट 1773 कलकत्ता में उचितम नेले सुप्रीम कोट इस्तावित किया गया भारती दंड सहिता वर्स 1860 में लाग वी यह दोनों के थन आपके विल्कुछ सही है 1922 सताथी में देश जिसका भारत की वो प्रिस्थार कड और एनलो अफगान समंद्र का आधार था रूस था क्या था रूस था यह वर्स हो गया यह घटना होगे 1775 पिथम आंगल मराथा यूथ 1780 दुद्धी आंगल मैसूर यूथ 17824 पिथम आंगल बर्मा यूथ और 1838 एपिथम आंगल अफगान यूथ ठीक है सही सुमले थे पुनाहा जजिया लगान थरूक सियर्ग मसूली पर्णम परदक्यार होड सती पिथा निसे दलियम लॉड विलियम बैंटिक दास्ताकंद लॉड कैलन बरू से सम्मंदित है ठीक है यहने भी याद रूखिए भारत के संदर में प्रसासन की में 30 सत्तात्मक द्रिश्टी कोड प्रया समंदित माना जाता है ठॉमस मूरो एक बात और बताओं आपको कि आधुनीक भारत से सबसे जाना कुश्चन साथ की देखने को मिलते हैं तो इसे अच्छे से पढ़ लीजे आप दो बारत में 19 सिदा आयोग ने इस्टेची आयोग ने सही समली थे 1767 और पिथम आंगले मैसूर यह उद्धुआ गा ता 1824-26 पिथम आंगले मारा आंगल बर्मा यह उद्धुआ था अठारे सो पैंतालीस चैलीस पिथम आंगले सिख्ख्य उद्धुआ था सही काला नंक्रम है डेमेटिक परफॉर्मेंस थराता है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट बंगाले टैनेसी एक्ट के बाद नौर्थ वेस्टरन प्रोविशेंश से एंड अबाद आया था बाली विवार एमजी रनाडे ठगी पिताकंत कर्नल इसलीमेंड विदबात उनर विवार इसो जंद विद्यास आगर पिंड्यारियों का दमन लौर्ड हैस्टिंग्स कुंगर सिंग ने अंग्रेजों की गुरूद बिहार में संगर्स का नितित किया जबकि 1857 की विथम जितना संगराम मे खान बहादूर खान ने रोहेल खंड में नितित किया मुसलिम लीगी ने 22 दिसंबर 1949 को मुसलिम दिवस मनाये मुक्ती दिवस मनाये नाना साहब की साहता है तो कानपूर में फोजों का नितित समाला था जीनत महिल ने फैजाबाद में इसकी खमानी समाली थी इस तभी विल्कुल सही है दा मर्वेलो अब दी सेंचुरी मारबलो अब दा सेंचुरी दा वंदर अब दा वर्ड लिविंग फोटोग्राफिक पिक्चर इन लाइफ साइड री प्रोब्रेक्शन सिनेमा या सिनेमा टोग्रेफी फोटोग्राफी है कि टोग्राफी है इप यू एक्स एक्स बीट्शन बिल बी गिविन एट वार्शन होटल टू नाइट उपिक्त विग्यापन टाइमस ओफ इंडिया में चापा गया था साथ जुलाई 1896 में बैटे सरकार भारत की विग्या विभाजन के लिए उत्तरदाई नहीं है कतन का सरे किसका सरे दिया जाता है यह कतन लौड एटली कुछ अब देखिए इसमें मतलब आपको कहीं कौमा भी नहीं देखिए अब देखिए दा मारवल अब यहां बीच में आप लोगों को नहीं दिख रागवा ओप है फिर दा है मुझे तो लिखा कि पूरा यहां जुड़ा हुआ देखाई ती राय है चलिए खेराल थोड़ा होने के लिए कॉंग्रेस की आलोजना की गई थी इन लेखों के लेखक थे अरवेंद बोस दो निवताओं ने भारत में द्वारा कर सावाजीक उद्यान कार किया गांधी होते लगने पहले अध्यक्ति ने अपचारिक बिग त्यार कर गांधी टोपी पहन कर सदन की अध्य करेंट से आप लोग जुड़े रहें तब अगर कुछ होता है उनकी पूंडिती थी पर तो उसे याद रख लिया करिएगा इससे दभारती है गुरुदेव के नाम से जाने जाते है रवेंदार टेगोर इन्हें आप देखते हैं कि नोवल प्रसकार दिया गया थाट उनीस किया उन्होंने सिवाजी और गुरु गोविंद सींग को राच्टर निर्माता के रूं में देखा उनके अनेव गीतों में मरात्थों के बहादुरी का खन्ना है यह बिल्गु सही है जय जवान जय किर्शान का नारा किसने दिया था लाल बाहदु सास्त्री ने इनके बार ईंट्ट की मुक्ति मात्मा गान्धी की नेतित में नहीं ऊगी यह लिखा था सुवास्चंद बाहसने पितिक बस तू पितिक चा कर रही है परंतु किर्श्थी नहीं कर तन का स्ठे दिया जाता है Maurice इंजभालाल नहूने में कपड़ा मील्की स्ताफ्न प्राजय जनता के लिए बने और जनता राजय के लिए नहीं बने राष्टी आंदोलन के दोरान यह वक्त तब दिया था दादा भाई नौरोजी ने भारत में वाय इसक्वाउट वाल्चर और सिविल गाइड आंदोलन का जन्द दाता था बेड़न पॉबेल भारत की सुतंत से संब्धित कतन है रॉलेक ट्रेक्टर से सारुजिनिक रोज की एक लहर उमडी जिसके फजरूट जलिया वाला बाग नसंगार हुआ सुबाश्चंद बोस ने फॉरवर्ड दलोगटित किया अभागत संग भागत सिंग हिंदोस्तान रेपब्लिकन सोस्लिश इसोसियेशन के संस्ताफ़ूँ हों में से एक दिल मैं एक समाजबादी और गरतंत बाधी हूं मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है यह अब अक तब किसने से संबंदीत है जवाहलाल नहरू ने कहा था यह किसने जवाहलाल नहरू ने भारत में सामभाद का किसे नहरू जी को जवाहरलाल नहरू जी को जवाहरलाल नहरू का जीवन का जीवनिकार था फ्रैंक मोरेश राजनितिक विरोत पिदर्सन के वायकोर्ट घेराव उबंद तथा हड़ताल चार रूपों में से उस व्यक्ति के नाम पर आधारे थे जिसने तरफित हम इसका उपयोगी राजनितिक अतियार की रूम में किया था यह वायकोर्ट सही कतन है आरसमाज की स्थापना 1875 में हुई आले हिलाल को मौलाना अबुल कलाम आजाद ने विकासित किया था कलकत्ता के पसिद्ध प्रेसिडेंसी कॉलेज पूर्व हिंदो कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी यह सभी कतन विल्कुल आपके सही है चमपारन आंदोलन असयोग आंदोलन भारत चुडव आंदोलन और दान्डी मार्च घटनाओं में से कालकरम के अनुसार तीसरे स्थान पर आती है दान्डी मार्च क्या दान्डी मार्च ठीक है भारती राजनीती में 1947 के बाद महला ने सरवादी के उगदान दिया है और उना आसब अली ने हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम बिहार की जनता और उसके मंतिर मंडल को लीग के निताओं के इंसक और आसब आकमडों के आंगे आरक्षित छोड़ देंगे विवर्स 1946 में ये बाद किसने कही थी सरदार पटल साव में ठीक है 1931 में पहले बाद पूर सुतंता की वांग को उठाया था मौलाना हसरत मुहानी ने बारत विभाजन के लिए महांद अली जिन्ना को सरबाधी कुत्ततरदाइट है था था लौट मांट बैटन है याद रखिये जो महांद अली जिन्ना थे एनहों में अपने राजनीटी कि एक्छा के लिए आज के नेताओं को देखते हैं ना कि ये राजनीती करते रहते हैं, अपनी राजनीती के लिए किसी भी आद तक दे रहते हैं, तो ये क्वाल्टी आप वहाँ अली जिन्ना मुहमद अली जिन्ना में भी देख सकते हैं 31 देसंबर 1928 को दिल्ली में हुई शर्पतलिय मुसलिम सम्मिलन की अधिक्ष्टा की थी आगा खाने आगस्त 1923 को बनारस हिंदू विश्विध्याले की अधिवेशन की हिंदू महासाबा की अधिवेशन की अधिक्ष्टा किसने की थी पंडित मदन मुहन मालवीने बारत की कमिनिस्ट पाइटी और राक्टी है स्वयमसेवक संगी की स्थापना करमसा सबसे करीवी वर्ड से 1925-1925 फ्रेंटियर गांधी का असली नाम क्या था अब्दूल गफ़ार खान याद रखिए अब्दूल गफ़ार खान को आप फ्रेंटियर गांधी के नाम से भी जानते हैं अंग्रेजियों के विरोद खान अब्दूल गफ़ार खान द्वारा प्यारम किया गया अंदूलन का नाम क्या था लाल कुर्टी यानि की रेड सेट डॉक्टर वियार अंबेडकर का यह कहकर आत्मर किया कि अंबेडकर को उधार बेटे सरकार द्वारा थोपा गया नितत पराप्त हुआ था क्योंकि उनकी सेवाएं सेवाइं राष्कबादी निताओं को बाधा पहुचाने के लिए आवसक थी तो यह डॉक्टर वी एस मुझे नगा था तिप्पुरा की देशी रियासत सुतंता अंबुरने में 20-20 सदी के कारम में सामिल हुई थी क्योंकि बंग्डाल की करांती करी तिप्पुरा में आसर ली हुए थे राजिन पिरसाद रहने वाले थी बिहार के महान कभी रवेंद नाट टेगोर एक महान चितकार की रूम में उपरे जब उनकी आयू थी लगवक सत्त्रह बर्स समझ रहे हैं बचपन जगत नारायन लाल को जिल में भेजा गया था हजारी बाग्यु जिल कस्तूरवाई वा महादेयो देशाई की समाधियां इस्ते थे आगाखाँ पैलिस और पूना में कॉंग्रेस के अधिकारे कितिहास के रचेता थे पट्टा भी सीता रमिया भारत में उपनेवेस काल में इटली आयो का उदिश था इस रिमेकों की मोज़ोता परिस्तितियों पर पीती विदन पर सिफायसों सिफायसें पिस्तूत करना कैथरीन मेयो एल्डस हकसले चाल्स एंडूज एंडी जो बिलियम डिगवी के वीच आम रिस्ता था उन्होंने वेटेस आसन के दौरान भारत की हालत पर टिपडियां लिखी थी ठीक है आप देख सांती और आपसी सहयोग इस्तावित करने के लिए निरोजी ने सिध्धान पिस्तुत किया था गुठ निर्बेक्च था 15-1947 के बाद भारत का भाग पुर्दगाल के अधीन बना रहा गुए यह आप 1961-61-61 तक देखते हैं तो इसलिए तो आप कह देते हैं कि सबसे पहली भारत में आये थे पुर्दगाली और सबसे बाद में यही लोग गए बारत में 15-1947 के परशाद भी उपनेविश सक्ति की व्रोध स्वाधीनता संगर्श जारी रखना पड़ा पूर्दी इज यानि की पूर्दगालियों के खिलाब बे समाजबाद से प्रभावित थे बे बेटे सुधारबाद से प्रभावित थे बे महत्मा गांदी से प्रभावित थे बे जर्मन राख्टबाद से प्रभावित थे बे जर्मन राख्टबाद से प्रभावित थे बे जर्मन राख्टबाद से प्रभावित नहीं थे ठीक ठीक है? भारती नौसेना का विद्रोप, 1946 तब हुआ जब मुंबई, मुंबई और कराची से रायल इंडियन नैवी की भारती नौसेनिक सरकार की विरूट खड़े हुए ठीक है? यहां सरकार का कहने का मतलब है कि अंग्रेजी सरकार सही कताने ईसुर्चंद विद्यासागर ने महिलाओ की सिक्षा को प्रोफसाहन करने कि फिर्मों कुद देशों से कलकता में बेथुन इस्कूल इस्थापित किया वाकिम चंद चट्टो पाद्ध्याय कलकता दिस विद्याले की पितम इसना तक थे यह भी बिलकुश सही है भारत में आपत्यक्ष निरवाचन की पिता आरम की गई थी 1892 में देवबंद के उस बिद्यवान का नाम जिन्होंने सुतंदा अंदूर ने भेमात्फुन भूम कहने बाई थी यह थी अभूल कलाम आजाद अभूल कलाम आजाद डॉक्टर भी आरम मेडिकर की संबंध में सही है उन्होंने सिद्धार्ट कॉलिज की स्थापना की 1922 में अपनी पतिका मोल नायक सुरू की 1922 में उन्होंने डिप्रेश्ट किलास इंस्टिट्यूट की स्थापना की थी ठीक है यह सभी कतन बिल्कुल सही है याद रखें सिवल सर्विस में आपको कुश्चन इस तरह बारा इस तरह से ऑप्सें देगा 1-2-3 सही है 20-4 सही है इस तरह से एक बात आप मानि अगर सफल्व हुना चाहतें इसंवी परिक्चह में तो आप लोग syllabus और questions paper आप लोग अपने पास कम से कम 5 साल की questions paper जो भी उस परीक्षा की जिस भी परीक्षा में आप बैठना चाह रहे हैं देख लेना अच्छी तरह से पढ़ लेना आप लोग अगर आप यूपी पीसियर्स या आईयस की तैयारी करते हैं तो उनके लिए हम लोगोंने कबर करवा दिये हैं आप लोगों के लेलिष्ट सूची में डले हुए इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा यकीन करिए गठनाओ का सही काला नुकिरम है जलियवाला बागत्या खान पर कॉंग्रेस संती द्वारा सर्फ संबिती रेपोर्ट की पिस्तिती तुर्की को अर्वेश सांती सर्तों की पूष्णा बाल गंगादर तिलरक का निर्धन कलकत्ता का भारती राठ्टी कॉंग्रेस का विसे इस अभी बिल्कुस सही है ठीक है बिल्कुस है स्वाधीन था भारत की पिथाम उद्विक निती जिससे वर्स गोषित की गई थी उन्नीस और तालीस में केरल में पिथाम सामयबादी राज सरकार के गठन की आगे था उन्नीस संतावन में सट एहनसा आजपस था भारी उद गांदी ये नहीं थे तो भारी उद्वीकर के पक्ष में गांदी जी नहीं थे बाति राष्टी कॉंग्रीश के अधिवेशन में मातमा गांधी ने कहा था कि गांधी मल सकती है पर तुगांदीवास सादेयों बना रहे ना करांची अधिवेशन 1931 में याद रखिए गांदी जी समस्कंद, गांदी जी को यरोदा जिल ली जाय गया, सब इने है यह है उग्या अंधोलन के दौरन, गांदी जी ने इसी कारण गांदीजी के बिरूत के कारण। सही काल करम है असयू गांदोलन, साइमन कमीशन, नहरू रिपोर्ट, भारत छोड़ो आंदोलन यह बिल्कुल सही करम में लगी को है इस पर है की करम आपकी PCS और Civil Service में प्रेलिम से में पूछे जाते हैं सही काल करम है साइमन कमीशन, दांडी यात्रा, गांदी इर्वे समझता, पूना समझता ठीक है? गटनाओं का सही काल करम है जिन्ना द्वारा सिमला कॉंपरेंट को विद्वांस करना कैबिनीट में सन का पहुंचना मुसलिम लीग द्वारा सीधी कारवाही करम करना और अंतरिक, अंतरिम सरकाल का गटन ये सभी एक तरह से घटनाय सही किरम में लगी हुई सूरत विभाजन, साइमन कमीशन, सभी नए अईवियां दोलन खुदाई कितमतगार ये भी विलकुल सही किरम में है खान हट बारदोली सत्यागे, सर्दार बल्लब भाई पते चंपारण सत्यागे, गांदी जी कोका अंदोलन, राम सींग, लाल कुट्टी, गभार खान संबंदी थे अबद किसान सभाद, जवालाल नहरू इउमनाइटिड इंडियान इंडियान पेटियार्टिक सोसाइड पेटियार्टिक एसोसीचन सर्सेयद एहमद खान ओल इंडिया किसान सभाद, आचार नरिंद देव, रैडिकल डेमोकरेटिव पार्टी, एमन रॉय खिलापत आंदोलन, अली बंदू, हम्रूल आंदोलन, वालगंगाधर तिलाग, सविनयययोग्यां आंदोलन, खान बंदू, भारत छोड़ू आंदोलन, बीयार अंबीड कर ठीक है, यह भी आपका सही संबले थे, मौतिलाल नहरू, नहरू रिपोर्ट, एम के वगांधी, चंबारान अंदोलन, एस्थी बॉस, हर्वर्ड ग्लॉग, एमेज जिन्ना, पाकिस्तान के संस्तापल, बिनोबा भावि, ब्यक्तिक सत्यागे, भीजी तिलक, हम्रूल आंद पाली, भारत छुडव आंदोलन, सरोजनी नाइडू, धरसनास, रेड, ठीक हैंसे संबन लेते हैं, यह आंदोलन होगे बेक्ति जो जाने जाते हैं इनके लिए, हम्रूल आंदोलन, एनिवेसं, बार्दोली सत्यागे, बल्लभाई पटे, अर्सायू आंदोलन, एमके इर्वाण, सियारदास, ठीक हैं, मातमा गांदी, गांडी मार्च, जवालनाल नहरू, सौराज की मांग, लखनव कॉंगरेस में, लखनव कॉंगड, सौराज की मांग, ठीक हैं, खान अबदुल गफ़ार खान, लाल्कूर्ती अभियान, बल्लभाई पटे, भार्दोली सत् किरम है दैगुलेटिंग एक्ट बंगाल का विभाजन मुसलिम लीग की स्थापना सूरत की पूट राख्टी आंदोलन की घटनाओं का सही किरम है चंपारण सत्यागय असयूग आंदोलन दांडी मार्च और भारत छोड़ो आंदिलन सही किरम यह भी है हॉम्रूल आंदोलन रॉलेक टेक्ट साइमन कमिशन गांदी इर्विन समझोता ठीक है सही कतन है अंत्रिम सरकार 1946 में रेल मंत्रालाय के कार आसब अली देखते थे प्राचीन इसमारत्तन रच्छन कानून जब लॉड करजन गवर्णन जनरल थे तब या गड़ मंडला महारानी अहलेया भाई भोलकर राज महारानी लच्मी भाई जास्ती बेगम रजिया सुल्तान इस दिल्ली ठेक है आंगे बात करते हैं पूँ ए सही घटनाओ का किरम बिल्कु सही है बंग भंग लखनओ सम्झोता रॉलेक टेक्ट दोयत सासन पर वर्थन बंग बंग उसके बाद लखनओ सम्झोता उसके बाद रॉलेक टेक्ट बर्थन शासन गड़नाओ का सही क्रम है लखनओ सम्झोता चंपारनिो Stadt ए जली बाजबान भालति को रोले रा वालति कोंग्रिस का अमर्यस्तर अधीक और खिलापत आन्धर गटनाओं का सही कालक्रम है एक अधीवेशन के रोग में रॉलेक्ट विद्यक का पास होना जलियावाला बाल नर्संगार भारती राष्टी कॉंग्रेस कामरिस्तर अधीवेशन और 1919 में बीची तिलक का नेदन ठीक है भारती राष्टी अंदोलन से जुड़ी घटनाओं का सही कालक्रम है मत्मागंदी की धांडी यात्रा गान्दी रिवेशन समझो ता संपदायक नेड़ेश पूना समझो ता ठीक है आपके वंडेक जाम में कमी कुश्चेंस इस तरह के पूचे जाते हैं सही कालकरम है चमपारन सत्रगाय, रॉलेट सत्यागय, जलिया बालाबाग अत्याकन और चूरा-चोरी की घठना जलिया बागत रास्ती, सौराजिष्ट, दल का निर्माड, नौजबान भारसबा का निर्माड और दान्डी मार्ज जमना लाल बजाज, वर्धा का सत्यागय आस्रम, लाला लाजपत राय, लाहोर का राष्टी एहं, बिद्या राय, जयोती बाप उले, सत्त सूधक समास के संबंदिश, ठीक है राइट हॉल से संबदायिक पंचाट की घूठना, एवी सही है, मौले मेंटो सुधार, संबदायिक निर्वाचंचित, साइमन कमिशन, देश ब्यापी आंदोलन, चोरी चोरा गतना, आंदोलन का बावपस लेना, और दान्डी मार्ज, नमक का अबेर निर्माड, ठीक है सही समलित है, भारस सी पिकासित पिथम समाचरपत दपंगाल गजट, ओल इंडिया हर जंसन की संस्तापक महतमा गांदी, गदर आंदोलन में सक्री है, भाग लेने बाली, हर दयाल और बाबा, हर नाम सिंग तुन्डी प्लाद, पेश इंडिया अधिनियम पारित होने की समय पंगाल का गवर्न जनरेल कौन था?, बॉरेन हेल्टेंक्ष ठीक है, यह अधिनियम हो गए, अधिकास था आधरिद, इंडियन काउंसल एक्ट 1990 मारले मेंटो सुधार पर, भारस सरकार अधिनियम, 1926, मौन्टिक चैंसपिर्ट सुधार पर, भारस सरकार अधिनियम, 1931, साइ स्वाधीन ता अधिनियों माउंट बेटन पिलान पराद आई था सही कथने अगस्त गोष्णा मॉंडिग्यू अगस्त विस्ताओ लौड लिन लेत्वो अगस्त संकल महत्वगांदी पित्यक्ष कारवाई दिवस मुम्माद अली जिन्दा बारत का सासन अधिनियम 1935, क्रेट्ट पिस्ताओ 1942, अगस्त पिस्ताओ 1944, वेवेली उजना 1945 ठीक है? 1929 में जारी किये गए देपावली गुठनापत्त का संबंध था, डॉमिनियन इस्टेटरस थी सुची एक सुची दो, वटलर आयूग, वटलर समती रिपोर्ट, भारती राज्यों और परमोच सक्ती के समन्ध, हाल डॉम समती रिपोर्ट, बेटिस भारत में सिक्षा की विविद्धी और प्रगिती की संभावना है, हंटर जाच, जलिया वाला बागत्या कान, मुडी मै समती रिपोर्ट, बॉन्टिक चैन्सपोर्ट समती रिपोर्ट, ठीक है, उसके बाद आप देखिए सही कतने, महतमागांती की आत्मकता मुडलूप से गुजराती वासा में लिखी गईती, स्रडलर आयूग सिक्षा चे जुड़ा भारत में अंगरी जी, सिक्षा के पिसार में सायता करने के लिए हिंदु कॉलेज कलकत्ता पिथम संस्था थी, सुगवद विभाजन कभ गगवा 1907 में, संपधाय कदिनेट है 1932, सरफ दलीय संभिधन 1928, पूर स्वराज कसंकल 1929 में, गटनाओ का सही अनुकरम है, कामगाटा मारू पिसंग, राप्देगी महतमा ग सही करम है, हॉम रूल आंदोलन, असयोग आंदोलन, सविनयययोग्या आंदोलन और भारत छुड़ो हांदोलन, साइमन कमीशन 1927, भारत छुड़ो आंदोलन 1942, बारती राट की कॉंग्रेस का गटन 1885, मिन्टो माली सुधार ये 1909, संबंदल करम है, साइमन कमीशन गांधी समझोता, किस्ति मिसन देश का विवाजन, ठीक है, सही समले थे, थियोडोर बैक, मौहमनन एंगलो ओरियंटल कॉलिज अलीगर, इलवाट विल, रिपन, फिरो सायमिता, भारती राटी कॉंग्रेस, बदरूत दीन तियप जी, भारती राटी कॉंग्रेस से संबंदी थे, घ सौधीसी अंदलन, हॉम्रूल अंदलन, असायोग अंदलन, सवीनयययग्या अंदलन, सही कालाल मिकरम है, गांदी का चम्पारण सत्य अगै, जलियावाला बागत्यागान, सब्सक्राइब देखेंगे जलिया वाला बागत्यय कान देखेंगे आप 1922 एवी आपका सही है भाम रूल लीग ये आप देखेंगे लोगमानते लग से समधित नेशनलिस्ट पाइटी मदन मुहनमाल भी है नेशनल लिबरेशन फेडरेशन देजबादो सप्रूव सवराज पाइटी चितरंजन्दास पित्तक निरवाचकों का प्यारम एए 1909 में कांगरिस लीग समझे था 1916 लखनव समझे था भी कहते हैं संबदाय का बोर्ड 1932 मुक्ती दिवस 1949 बकसर का यूद 1764 साहेक संधी 1798 भारत में इस्ट इंडिया कंपनी क का एक अधिकार समाप्त कब हुआ 1833 में बैटिश नांगरिकों कंपनी यों के लिए भारत में व्यापार का खोला जाना 1813 में देगी कुछ अधिकार तो आपके खतम हो चुके थे 1813 के अधिनिक में चाय और चीन को छोन कर और चाय चीन के एक अधिकार को खतम कर दिया गया क्रिप्स मि arrangements भारत चोड़ों आंदोलन वेवेल ओफर ओंके मिनीट मि souven पहलानी सही कालोन कर में अगस्त पृस्ताव क्रिप्स Commission की योगना बेवेल पालामी संक योजना & दोलना जलियावालबा हत्याकान, मोपला विद्रो, चोरी-चोरा की गाटना, नहरू रूपोर्ट, सभिनेयोग्या अंदुलन, गांधीर में पेक्ट, उना पेक्ट, ये सबी, सही कालों उनकरा में, सिरी राजबो पालाचारी योजना, वेवेली योजना, केमिनेट मिसन, योजना, फिर माउंट बेटन योजना, ठीक है, वेवेली योजना पिस्तुत की गई की 1945 में, वेवेली योजना कब पिस्तुत की गई, 1945 में, मेक्डोनल्ड, कम्यूनल अवर्ड, लिन लेतगू, अगस्त वुफर, डलो होजी, डॉक्टिन ओप्व लेट्स, चैंप्सपूर, लाई, आर्गी, ठीक है, कॉंग्रिस का संपूर्ण स्वाधी इंता पिस्ताओ, 31 इसंबर 1929, पूर्ण स्वाराज दिवस, 26 जन्वरी 1930, 26 जन्वरी 1930, दांडी मार्च, 12 मार्च 1930, दुधी अगुल मिस सबकॉन्पेंट, सेप्टमबर 1931, एनिवेसेंट, ग्रह सासनांदूलन, डॉक्टर राजिन पि कॉंग्रिस का लाहोर अधिवेशन 1931, अमीका चनल मजूम्दार, भारती राष्टी कॉंग्रिस का लखनव अधिवेशन 1916, CR फार्मूला, गांधी जिन्ना बाच्चीत, वेवेल इविन्ना, केमिनीट मिसन, ये सभी काल करम से यानि किरम से जोड़ी हुई है, ठीकिन, अस विसविद्याले के संस्तापक, मौतिलाल नहरू, सौराज पार्टी का अंध लोगों के साथ गठन, स्रेमती एनिवेशन्ट, हॉम्रूर लीग के संस्तापक, गोपाल के संगोकले, सर्वेंट ऑप इंडिया सुसाइटी को प्यारम किया, गदर पार्टी, लालाहर द्याल, रेंटियर गांती, अब्दूल गफ़ार खान, इंडिया नेसनल आरमी, सुवास्थेंद बॉस्क, बारत योपितम राष्टिपती, डॉक्तर राजिन पिसाँ, गठनाव का सही करम क्या है कालप्रम, मेंटो माली सुधार, मौन्टेगी उगूचेंप स्पोर्ट सुधार, चोरी चोराकान और दांडी क्यात्र, गठनाव का सही कालक्रम है, सभिनेय युग्यादोलन, ब्यक्तिक सत्यागे, क्रप्स मिशन, भारत छोड़ो आंधोलन, साइमन कमीशन, पूनाबैट, क्रप्स मिशन, और कमणीर मिशन, ठीक है? आंधोलन है सत्यागे, सक्री ये वेक् करेंगा और नीची लिख दिया करेंगा चंपारां सत्य तिलक की मित्तिवुत दांडी यात्रा सिम्ला समझोता है यह सभी सही करम में जुड़ी हुए हैं सही काल करम है सौधिसी आंदोरन जलिया वालाबाद नंतंगार दांडी मार्ज और भारत छोड़ो आंदोरन सही काल कर में बंग-बंग का नेड़ है कॉंग्रिस के उद्देश के रूम में स्वराज को सुईकार करना सौधिसी आंदोरन की योग्चारिक घोष्णा और सूरत आड़ यानि की सूरत जो बढ़वारा हुआ कॉंग्रिस की बीच फूट डली ठीक कतने ओपनेस्दों की पिती नहर क्रांती होने जा रही है हमें जल्दी से चले जाना चाहिए यह कतन किस का था सर इष्टेफोर्ड किप्स का पितम अड़ूबं विसपोर्ट किया गया हीरो सीमा पर फ्रांसी सी क्रांती पैरम हुई 1789 में याद रखिए एक कुश्चे से बन चुका है 1789 में सही कालोन किरमन चंपारन अंदूलन अमरसर गटना मोपला विद्रो चोरी चुरा गटना एक करम से जोड़ी हुई आपके ठीक है सही कथन है दिवाललाल नहिरू मिध्यू के समय भारत की पिधान मंत्री की चौती पदावोधी में थी बिलकुँ सही है भारत की पिधाम गैर कांगरेसी पिधान मंत्री 1977 में पदपन निवठ हुई ए भी बिलकुँ सही है गटनाओं का सही करम है लकनवू समझोता गांधी इर्विन समझोता पूना समझोता सविने एवग्यांदोरन की अंतिव रूप से बापसी बार्दोली गुजराद चोरी-चोरा उर्तरपिदेश यर्वदा महराष्ट नौखाली पश्टी मंगाल में ठीक है सम्मान दित है सही कतन है सक संबत पर आधार राष्टी पंचांग में एक चैत सामान था 22 मार्च को और अती वर्स 21 मार्च को पढ़ता है भारत की राष्टी द्वर्च की पारूप को समिधान सवाने 22 जुलाई 1947 को अपनाया था बिल्कु सही है रविनाठ थायो ठाकुल द्वारा मूल ब किरम है खोश्यव और बुल गानिन की भारत यात्रा दलाई लामा का भाग कर भारत आना चाउ एल लाई का भारत में आग्मन औगवा मुक्ती यह सभी करम से जुड़ी विने भारत पाकिस्तान की भी सिमला समझोता हस्ताक्षित हुए था 1972 में भारत में भारत में ऑपरेश से विनु मंकड एकेड़क से पितम भारतिय नोबल परोषकार विजे था रविननाठ टेगोर 1913 की बात है और याद रखी गीतांजली के लिए इने दिया गया था सही कालकरम है चंदिशक आजाद की साधत गांधी इरविन समझोता भगस सिंग को फांसी भारतिय राष्टी कॉंग्रेस का 1931 का कराची अधिवेशन गर्टनाओं का सही काल करम है बिल्कुल 1939 का भार्थी राष्टी कॉंग्रेस का लाहोर अधीवेशन गांधी इर्विन समझो था राजगुरू को पांसी और भार्थी राष्टी कॉंग्रेस का काराची अधीवेशन स्वास्चन्द बोस भार्दी राटी कॉंग्रेस का हरी विशन अधी विशन बल्ला भाई पटल ऑपरेशन पोलो एकवाल 1930 का मुसलिम लीग का इलावाद अधी विशन बटू के सुरदत सेंटर असेंबली में बंपी का जाना इससे जुड़े हुए थे स्वाजबादी युवा कॉंग्रिस की सभाफती थे जवालाल नेरो अलीबुर सेंटरल जेल इस्ति थे पोलकाता में ऑपरेशन पोलो जुड़ा था हैधरावाद राज्य में सेनिक कारवाई से राज्य का सभी वाले भवन राइटर्स बिल्डिंग की नाम से जाना जाता है पश्चि मंगाल भारत में सिक्षक दिवस मना जाता है पांस सेफ्टमबर को राष्टी पतिकालिता दिवस मना जाता है सोले नमबर को भारती किसानी उनियन की स्थापना हुई थी 1986 में वैस सिद्धान्थ जिसके माते हम से काल मास्त ने बरस संगर्स की पिक्रिया को समझाया दुद्धात्मक बहुतिक बात वैलिंटाइन दिवस मना जाता है 14 फरवरी को यह तो आप लोगों के याद होगा कु यह चीन में है कहा चीन में ठीक है है आँगे चलते हैं मदर टेशा की समंध में सही कतन है उनका जनम अलवानिया में हुआ था था वे 18 फरस की में ही नन बन गई थी और एक संत बन गई थी यादिका एक समय में वे कलगत्ता की सिख्षण भी रहे हैं बिलकुँ सही है मदर टेशा के द्वारा इस्थापिस धरम संग कहलाता है मिशनरी आप चैरिटी विदी सेवा दिवस 9 नवंबर को 20 परेटन दिवस 27 दिश सेप्टमबर को विश थेटर दिवस 27 मार्च को अंतराष्टी साखचर्था दिवस 28 दिशमबर आपके जित्रे में दिवस मनाया जाते हैं इन सब को कवर किया हुआ है और आपके मत्पूर्ण दिवस के नाम से पिले लिष्ट सूची बनी हुई है ठीक है और इसकी थीम आप लोग तब देख लिया करिएगा जब आप लोग करेंट अपिस वड़ते हैं इस था यहां पर आपके बता दिएगा है 11 जुलाई को विस्ट जैंसन क्या दिवस 12 अगस्त को अंतराष्टी युगा दिवस और 29 अगस्त को राष्टी एक्षिल दिवस और 8 सेप्टमबर को विस्ट साखचर्था दिवस आपको बताना है राष्टी युगा दिवस का मनाया जाता है अंतराष्टी युगा दिवस तो 12 अगस्त को मनाया जाता है लेकिन राष्टी युगा दिवस आप लोग नीचे लिखी एसराइज करके लोग सेवा दिवस मनाया जाता है 21 अप्रेल को सही सम्मले थे भी फताय सिंग राठोड टाइगर मेन सुरेंद सुरेश्ट रेंदुलकर अधसास्त मडी कोल फिलेम निर्माता आरेस सर्मा इतिहासका यलो स्टॉन सेक्ट राज अमेरिका एफिल टावर पेरिस पेगोडा म्यारमार पेरामिट मिस्ट में ठीक है सम्मद ले थ बंडार के ठेर बंडार नाय के वेटिस पिदारमत्री के सरकारी आवास का नाम है दस डाउनिंग इस्टीट चीन से तिबबद पर कब जा कब किया 1969 में भारत पाकिस्तान की योदि के परश्चात बंगलादेश एक सोतंतर राष्ट के रूम में इस्ताबित हुआ था देसं खतम होने के बाद 1991 में रूस बन गया जर्मनी का इडिकान होगा 3 अक्टूबर 1990 में सेउट राज अमेरिका का 1941 में दूसरे वेसे उद में सामिल होने का मुख कारण किया था फरल हावर पर आपमन सेउट राज अमेरिका के पिथम राष्ट पती थी जॉर्ज बॉसिंग्ट विल कोईल क्लेंटन रिचर्ड नेक्सन और जॉर्ज डबलू बुस सीनियर में सेउटराज अमेरिका के वह राष्ट पती जिसने राष्ट पती पत सित्याक पत दिया था तो यह थी रिचर्ड नेक्सन ठीक है आंगे देखते हैं बिसब टूटू देश से संबंदित है कारम होने का कारण था विचारों को व्यक्त करने की स्वतन था आप आर्थे वें एक उपन नियाज सिंख्ला एक पुस्त काई होग एक पुस्तक और उनके लेकर अबुल कलाम आजा इंडिया विंट से फीरम एनिवेसेंट निव इंडिया बालगंगदर तलग केसरी और महत अर्वेंद गुहुस ने लिखा था दा लाइफ डिवाइड उन्नीसवी सदाथी का पितम इतियासकार जिसने राजिस्थान की सामंत बादी दवस्ता के बारे में लिखा था वर्तिक कार्णल जेंस टोर अन्हपी इंडिया लालालाज पत्राय दुर्गिस नंदिनी वट ब लारी कॉलिंस एंड डॉमेनिक लिपियर फीडम एट मिडनाइट दुर्गादास इंडियन फ्रॉम करजन टु नहरु दुर्गादास एंड वापदनने से संबन दे थे रफीक जकारिया दा मैन हू डिवाइड इंडिया मौलाना अभूल कलाम आजाद इंडिया विंस अभूल कलाम आजाद रंस एंड रूइंस सुनिल गवसकर यंग इंडिया मात्मा गांधी और निव इंडिया एनिवेसेंड ठीक है आपका सही सुमले थे वेलेंटाइन शिरोल इंडियन अन्रेस्ट रफिक जकारिया दा मैन हू डिवाइड इंडिया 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 इ इन्डिया इन डिपेंडेंटेंस ए भी सही है सही समले थे सुनिल नाग बनर जी दा नेशन्स इंडा मेकिंग लाला लाज पत्राए ओटो बायोग्राफिकल राइटिंग्स आत्म चरितात्मत रहत ना है सुवाश्चन्द बोस दा इंडियन इस्टेकल एमके गांधी हिंद सुराज, हिंद, सुराज, जवाहाल नहिरू, जवालाल नहिरू, डिसकरवरी ओप इंडिया, मौलाना अभूल कलामाजाद, इंडिया विंस फीडम, सुवाश्चन बॉस, इंडियान इस्टेकल, लाला राजपत राय, अन्हाप्पी इंडिया, ठीक है, एवी सही समले थे, हि सेप्ट्स अफ जीसस, राजयराम महान राय, अवर इंडियान मुसल्बान्स, डवलो डवलो हेंटर, नहिरू की थी, ठीक है, सही सुमले थे, बीडिव सावर कर, दा इंडियान बार ओफ इंडियान बार ओफ इंडिबेडनेंस, आर्सी मजूम्दार, दी सेपोर्ड, मुट गुटिने, एंड रिवोल्ट ऑफ अथाइसससंतावण, रुद्रागांसु मुखर जी, अबद इन रिवोल्ट अथाइसससंतावण, अथाइसससंतावण, आएस्बी चौधरी, सिविर रिविल्यान्स इन्डियन, मुटिनीज, एथाइसससंतावण से उनसक, एलान एहक, विपिन जिरिंदफाल, अले हिलाल, डॉक्टर जाकिर हुसेन, तहजीव उल एकलाग, सरसेयद अहमद खान, युबांतर, अर्विंद गोस, स्वास्चेंद बॉस, इंडियन इस्टेगल, होटोय, इस्पिनिंग टाइगर, ठीक है? आँगे है, फिलिप्स टाल बोट, अमेरिका विटनेस टू इंडियाज फाल टीजन्स, अबुल कलाम आजा, इंडियन विंस फीटम, इस्पिगिंग टाइगर कुस्तक जीबनी है, स्वास्चेंद बॉस की, भागस्निंग, एन इंट्रोडेक्शन टू दी ड्रेम लेंड, सचिंदनाथ सन्याल बंदी जीवन, सही समले थे, स्याम जी किठन बर्मा, इंडियन सोचलिट्ट, सचिंदनाथ सन्याल बंदी जीवन, लाला रामसरंदास, दी ड्रेम लेंड, भगवत्ती चरन बोहरा, दी फिलोसपी ऑफ बंटे, अनाई हीलेशन औप कास्ट की लेक्षि दॉक्तर बियार अंबिटकर, दुर्गादास, इंडियन, इंडिया फॉर्म कर्जन टू नहरू, एंड आप्टा, लुई फिसर, दा लाइफ आप महत्मा गांधी, फ्रैंक मॉरिस, जवालल नहरू ए बायोग्राफी, मौलाना अभूल कलामाजाद, इंडियन, इंडिया व नहरू की बायोग्राफी लिखी इन होने, ठीक है, लालालाज पत्राय, अन्हेफ़ी इंडिया, दादवाई नहरू जी, पावर्टी अनवेटेश, अनवेटेश रूल इन इंडिया, रफिक जकारिया, दा मेन वो डिवाइड़ इंडिया, स्वाश्चन बॉस, इंडियन इ लोईया, दे गिल्टी मेन ऑफ इंडियाज पार्टीशन, मातमा गांधी, हिंड़ स्वाराज, बाकिम चंद चटरजी, आनन्दमत, माइकेल मधू सूदंदत, केप्टिव लेडी, रभेंजनाट टेगोर, गोरा, सरोजी निन हैडू, दा बरुकेंट बिंग, ठीक है, गीत कला माजाद, इंडिया विंस फीडम, मातमा गांधी ने वेटिस पार्लियामेंट को बांज और वेस्या कहा था, धेंद्र स्वराज में, ठीक है, गोकले माई पॉलिटिकल गुरू पुस्तक लिकी थी, मातमा गांधी ने, राजिन के साथ, इंडिया डिवाइडेट, दिली इंडिया डिवाइडेड, इंडिया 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 इस्टेगर, इसी पुस्तक, फांटिशन ऑप इंडियान कल्चर की लेककती, स्री अरविंद, बहु विभाय नामक पुस्तक किसे ने लिखी थी, इसुर चंद विद्यासागरन, बाकिम चंद, देवी, चोदू रान इसे सम्मन्दे थे ने की ठीक है, चंदकांता उपन्यास के लेककती, देव की डंदन खत्री, इसे लेकक होगे पुस्तक, अमरे लाल, नागर, अमरे तॉर्बिस, सुमित्रा अंदन पंथ, चितम राव, और सरत चंद, चतर जी, देवदास, जैदियो, गीत गोविदी, पि रमवादी पती का थी, बेंगार, ठीक है, गीता अंदनी, आनन्दमट और सत्यार्थ, पिकास, और गीता रहसे पुस्तकों में थी, वह जिस, पुस्तक जिसका सम्मन्द भारत में राष्टी आंदोलन के पिकास से जुडान जाता है, आनन्दमट का, उपन्यास, दुर्गे पिकास, नन्दिनी, किले कक थी, वाकिम चंद, चटर जी, ठीक, वाकिम चंद, चटर जी, बंगाली, बंगाली, देशवक्ती की वाईविल मानी जाती है, आनन्दमट, बंदी मात्रम का गीत, जिसने उनकी आजादी की लड़ाई में, भारत के देशवक्त सबूतों को बड पिकास, बंगाली, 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 बंगाल गुप्त को सही कतन है नील दरपन नील की खेती करने वाले किसानों की सोचन पर आधारित नाटक था घासी राम कोदवाल और नामक नाटक की लेकर का नाम विजय तेंदूलकर है उर्दू रंगमंच पार्शी थेटर पर बहुत अधिक आधारित हुआ करता था बिल्गु सही इस अधिकर नाज़ पुस्तक की लेकर कों थी जैबकास नाराय है पुझाट्र अधिया पुस्तक लिकिए एंडिया पुस्तक लिकिती विपेंचंद रहें इंडिया ने निस्नल मोमेंट दी लोंग टर्म डाइनेविक्स लेकर लेकर के विपेंचंद आप अगर आउट ओप्रेंट, निउज पिपर्स, जनलिज्म, एन्ड दी बिजनेस ओप न्यूज, इन्दी डिजिटल एल्प इज, नाम कुस्तक की लिए कागें, प्रोफेशर जोर्ज ब्रोक, मदर इंडिया कुस्तक लिखी गई है, कैथरीन मेउपवार, दीफर्ट इंडियन वार, ओप इंडिपेंट्स, बिनायक दामुदा सावर करने लिखी थी, आनन्द मट, बाकेंचंत चटर जी, लाइफ डिवाइन, स्री अर्विंदो, साधना, रविंदा टेवर, जन्डा गीत लिखा है, स्याम लाज, पायर्सर, राइट भक्ती गीत, ये ये पंक्ती अपनी रच्चना में लिखी है, किसने मुहमद एकबाल में, मैं अनिस्वरवादी क्यों हूँ, सिर्शक की पुष्टक लिखी है, भगर्सिंग द्वारा, भारत के सौधी सी अंतोलं के द्वरान लिखी गीत, अमाल सोनार बंगला ने बंगलादेशों को, रविन्ना टेगोर ने लिखाता है, जेंगनमनर की रचना किया है, रविन्ना टेगोर ने, गोल्डन थ्रेस ओल्ड, नावग कविता संगरह की रचेता है, सरोजनी नायडो, लेंडमार्क्स इन इंडियन कॉंस्टिटिउशनल एंड नेशनल डवलमेंट नावग पुस्तक के लेका कें, ग्रुमुक निहाल सिंग, कॉंग्रेस प्रजीडेंशियल एड्रेसेज इसंभादक्ते जीन टेशन, पंडित जवालाल नहरू ने अपनी पिसित पुस्तक डिस्कवरी वाप इंडिया लिखी थी, एहमद नगर फोर्ट जेल में, तो ये लोग जेल में हुगा करते थे, तब भी सांध नहीं बेटते थे, कुछ ना कुछ लिखते रहते थे, सही समले थे, लेडी कैथरीन म्यू, मदर इंडिया, लॉरी कॉलिंस, एंड दोमिनिक लेपियर, फिडम एड मिडनाइट, रामानुवर लूया, गिल्टी मैन ओफ इंडिया पार्टिशन, करनी थ्रू दी केंगडम ओफ अवद इंडियर, अठाइसो उननचास पचास रिपोर्ट लेकी गई थी, डबलु एच, इसली मेन द्वारम, इंडियान बार ओफ इंडियान बार ओफ इंडियान लेकर थी, बीडी साबर कर, रवेश चंद ददत, दा एकोनोमिक हिस्ट्री इंडिया अंडर अर्ली वेटेश रूल, जोन आर मेक्स, मेक्लेन, इंडियान नेसलिज्म, एंड अर्ली कॉम्रेश, विरेंदनाथ गंगोली, इंडियान एकोनोमिक थॉट्ट उननीस भी, सेंचुरी पाल, पर इस्पेक्टिव्स, विपिंच द्रपाल, दाइच एंड ग् इंडियान एक्ते, एमजी देव सहायाम, ठीक है, याद रखे, सही सम्भले थे, प्रिये प्रवास, अयुद्या प्रिसाद, हर्योद, गवन, प्रयमचन, एंडिया, इंडिया, इंटर्नल, इंडिया, इंडरागंधी, सहनामा, फ्रदोसी, आटो बाग्राफी ऑप दी अनन इंडियान नीध, नीरध, सी चौधी, इंडिया, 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 इं कोदे, सिविलाइजेशण, ब एस, नायपोल, कन फेर संस आप दी लवर, मुल कराच, आनने, इंगलिश टीचर आल की नराया, बिलैनिंग e and the poor, नामखुस्ती, इस कुस्तक के रखे, तयनम टु पुस्तक दी अल्था वेट के लिए ककते डेविड दिरिंजन, दा फ्राव डेस्ट दे पुस्तक के लिए ककते एंथुरी रीड और डेविड फिसर, माई मेउजिक, माई लाइब, रवीशंकर, आधा गाउं, राही मासुम राजा, राधा, रामाकांत रत, दा फिल्फेरर, लश्मर, गायकवार, ठीक है, बाकी इतियास, बादल सा, सरकार, सीता स्वयंबर, विश्नु दास भावी, यायाती, विश्नु साखाराम, खंडेकर, गिद्ध, जबार पटे, ससी थरू, सो बिजनिस, अभिताप, सर्किल ओफ रीजन, अनीता दिसाई, किलियर लाइट ओब दे, बिक्रम चंद, लव एंड, लॉंगिंग इन बॉंबे, गारो और अदालत, लीला सेट, जोबडी से राश्क्रपती बवंत, महिंदकुल सिष, इमेजिंग इंडिया, नंदर निलिकडी, और जनीत थुरू, बाभुडम, एन नितालेंड, टी एस, आर सुबरमन्यम, गोदान और गवन दोनों ही जिस लेकर की रचना है, उनका नाम है मुंसी प्रेम चल, निर्मला की लेकर थे, ये भी मुंसी प्रेम चल दे, याद रख हैंस क्रिष्टियन एंडर्सन ने रचना की थी पारिशियों की कहानी की, अबुल कलाम आजा, इंडियन विंस फीडम, मडी संकर आयर, दी पाकिस्तान के पर्स, सभीता पांडे, दी फ्यूचर ओप इन एन पीटी, मारगेट थेचर, दी पार्थ टू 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 पावर, दी सैनेटिक, सैटेनिक बर्सिज लिखी थी, सल्मान रुसी दिन है, तू इयर्स एंड, मंतस एंड, 2890's के लिखक हैं, सल्मान रुस थी, नेम से एक पुस्ता के लिखक हैं, जुंपा लहेडी, दे रोड अहेड, नामक पुस्ता के लिखक हैं, बिल गेट्स, मानस के हंस के लि सुमेत्रा अनंदन पंत विख्यात हैं एक छायवदी कभी के रूम है डायना एक्टिवीट के लिए खखें जूलिया डिनार डिनार नो ठीक है हैरी पोर्टर उपन्यास्त में कोडोनियस फर्ज हैं जादू का मंत्री स्वर्गिया हरी बंस राय बच्चन की खविदाओं का सही कालक्रम है मदूसाला मदूबाला मदूकलस पुस्तक बुलेट पोर बुलेट माई लाइप एड पुलिस ऑफिसर के लेका के जूलियस रिवेरो पुस्तक रोमान सिंग बिद लाइप इन वार्टोग्राफी इसने लिखिये देवानद्ने दाइश्टेगल इज माई लाइप नेलसन मंडिला दाइश्टेगल एंड़ ट्राइम्फ लेक बालसा फ्रेंट्स एंड वाच सेख मुझी वर राहमार रिवर्ट लिवनेद वेजनेव एवी सही सुम लेते हैं प्राइस ऑफ पायटिशन रफिक जकारिया आनन्दमत बाकिम चटर जी इंडिया 2020 एवी जी अग्दूलकलाम पितोलोजी ऑफ करेप्शन एस एस गिल एवली सिस जैम्स जैस एवी सही सुम लेते हैं डवलू सी स्मिर्ट मॉडर्ण इसलाम इन इंडिया खादिन बिन सहीद पाकिस्तान दी फॉर्मिट मॉटिव मुस्मॉइन ठीक है अंगे सकीर खिलापटू पाइटिसन पीटर हाइट वर्डी दी मुस्लिम आउप बैटिस इंडिया हाइट ऑप इंडिया पुस्तक लिखी है मार्ट तूलीन है पुस्तक नाइटी एटी-पोर लिखी है जॉज और वेल दौार अंगरीजी उपन्यासकार दौर गॉड ऑप स्मॉल टिंग से लिखा है अनुधती रौयन है मेगनायनी के लेखा है बिंद्रावन लाल बर्मा इंडराबती पदमावती मधु मालती और मेगावती हिंदी रचनाव में से पहले लिखी गई थी मिरगावती इन एक कुण म्यूजिक लिखी है विक्रम सेटन है विक्रे सुमद्रा कुमारी चौहान, नौकर की कमीच के लेकक हैं, बिनोत कुमारी सुख्ल, उपरनियाथ डेविड, कॉपर फिल्ड के रचेता हैं, चाल्स डेकिन्स, दीप फ्राव डेश्ट, डे नामक पुस्तक की कहानी का समद्र भारत की सुदंता से, तसलीमा नस्रीन लेकता हैं लज्जा, उतलहवा, अमार माया, बेला की, हापी लाइब, बी एस नौयपल, वर्स्ती पिंग, फाल्स गुड्स, अरुन सूरी, अगनी की उडान, एपी जी अब्दूलकलाम, जीत आपकी, सिप खेडा, गंधी, गंधियन कॉंस्टिटिउशन पोर इंडिया, स्रीमन नार इरीपब्लीकन और ऑप इंडिया, अलंन, खिलेड, दिर्बराइटस अंबेला, दी मेंगेंजी ब्राम, दी पोलिक्स अप इंडिया, पॉल आार, ब्रो्थ, अपॉलिक्डिक्स अप इंडिया, सेंस इंडिपेंदेन, ठीकि है, पॉल आर बॉस की था, कायमाई नीं की सरत्चंद का लेका कुपा लेखा लेखा वन्या से चरित्धीन स्रीकांत सेस्प्रसंद खुसबंद सिंग द्वारा लिखी गई आत्मकथा का नाम है टूथ लव एंड ए लिटिल मैलिस न्यू डाइमेंशन ओप इंडियाज और पॉलिसी पुस्तक के लेका है अब बाच गई एगनाइटिड माइट के लेका के एबीजी अबदुलकला दा पोस्ट अमेरिकन वाल्ड नामकुस्तक के लेका को ने फरीद जकारिया फरीद जकारिया पुस्तक दी स्टोरी अब दी इंटिगेशन अब दी इंडियान स्टेटर्स लिखी गई थी किस के द्वारा लिखी गई बीपी मेनन ने अयोद्धा 6 दिसंबर 1992 नामक पुस्तक लिखी थी पीवी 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 नरसिंबर आउ साहब ने ठीक है इस्टेइंग ऑन जे जी फेरिल दी सीज ऑफ किष्णपूर ठीक है यह वर्ल ऑफ आल यूमन लाइट सोली जे सरवजी ए फेश्टी फेश्ट इस क्रेप्ट पुस्तक के लिखा थे आर एन त्रवेदी ठीक है आटो वाइगराफी ओप मैडम क्यूरी का हिंदी मेनमात किया था लाल बहादूर सास्त्री ने सुबह आजाद नमक कभीता लिखी थी फेश्ट मुहमद फेश्ट ने फेश्ट अहमद फेश्ट ने ठीक है एलिजावेथ हौली जाने जाती है हिमालय के अभियान की लेखिका के रूम में एन कस्टेडी अनीता देशाई सी और प्रोफी अभिताब गोस्त दा और्ग्यूमेंटेटिव इंडियन अमरसें एन एक्ट्रमेट अर्ध जुंपा लहीडी एवित तबकाती का अक्वरी नि नते राजुदीन ने लिखी थी तारीदी के फ्रोसाई ज्यावददीन बढने तारीक यमिनी अलुद भूक्ति टी अूर्धिक यू ऑपुस्तक के लिखा कौने अर्ग कौम अर्गी राश्पती है ना पहले लृट ड्रम से पहले कि पॉलिटिक्स इने इंडिया अपुस्तक की रचेता हैं रजनी कुठारी, परवेज मुसरव की जीवन कतार, इंदी लाइन और फायर की गोप्त लेकक हैं हुमायू गोहर, मुंसी इंसा अल्लाह खान, उदैभान चरित, बाबू देखी नंदन खत्री, काजर की कोठरी, पंड तक One Day Wonders की लेकक थे, सुनील गवसकर, कौन सुनील गवसकर, ठीक है, नेमली की कत्रों बच से, नेमली के मैंसे कौन सी जोड़ी, लेकक बगरें सुमले थे, इस सभी आपके सुमले थे, कपिल देओ, किर्किट माइड श्टाइल, हैलीर क्वेंडल, क्लेंटन ए लिविंग ह पूँचे जाते हैं, वैसे आईटन कल्चर हम लोग कवर कर चुके हैं, NCEIT में आपने देखा था और आपने देखा था कि, जो किर्ण सावान गयर बुक्स कवर की थी, तब भी आप लोग उने देखा था, ठीक है, लेकिन फिर यहां भी कुश्टेंस हम लोग देख लेते ह पूँचे जाते हैं, मदूबनी एक पारंबरिक चित कला है बिहार में, सिंद खबाब से सिंदु दर्सन उत्साव जम्भू कस्मीर में, भारत की सांस्कितिक सांस्कितिक इतिहास की संद्रम नित्यवं नाट कला की एक मुद्रा जैसी त्रिभंग कहा जाता है, प्राची इ वाक की जाती है, नासिक, हरिद्वार, प्रयाग, वर्णड़सी में से कॉम्भ मेली का इवजित नहीं होता है, तो याद रखिए बनाड़सी में नहीं होता है, नासिक, हरिद्वार, प्रयाग, और उज्जन में होता है, ठीक है, इन्हें भी अच्छे से याद रखिए, इ अच्छिन भारत का तिवार ओडम समध्य है महावली से, डोल यात्रा ओडम पॉंगल विसकर्म पूजा तिवारों में से अताफू समंधी थे, यह आप देखेंगे ओडम तिवार से, ओडम तिवार से, तमासा संगीत नाटक का पिसे दिलोक सवरो यह समंधी थे महराफ्ट से कहा से महराफ्ट से, उस देव इस्थान का नाम है जिसमें मुख देवता अंड तीन से बनने जग्रनाद, आदी संकराचार द्वारा इस्था पे चार मतर चोसी मत द्वार का पुरी सिंगरी, भारत में रेक तीरत यात्री स्री सेलम की यात्रा करते हैं, जो द्वादस जोत मनाय जाता हैं सिक्किम में, कहा सिक्किम में, ठीक है? इजित्मा तिवार मिला मनाय जाता हैं वहबाल में, एमपी में महाबारत की नायक अर्जुन की पितामायती विचित वीरिक काबा हैं मुसलिम का विद्धिस्तल यहुदियों का पूजा इस्तल कहलाता है सिने गो संस्कित की पितम विस विद्ध्यालय पीट की स्थापना पी सरपितम हुई थी प्रांस में चुमकी यह दिशा सूचक यंद का सरपितम संदरख मिलता है जवा म्योल हिकायात में संकर संधिर कपनाटक में राज रानी मंदीर कंदरिय महादी नधीर भिएसवर मंदीर आंधेश विदिस संक sûल है儿 अलची मंदिर संकुल लंदाग में छित्तगुप्त हिपामी मंद्र जिसे चित्तगोफ्त का एकमयात मंतिर माना जाता है कहां इस्ते थे कांशी में, उत्स त्रूप में जो एकपैर का य।स्तमीर की, मिमांसा दरसन चीब शार मुट्व पुरी में पुरी में मधुमिता राउत उड़ीसा नित्यांगना है इंद्रा चकवर्ती इच्चिक्सकें मीरा भाटिया विदिविता है साध्वी साधना ग्रहनी चिक्सकें भजन सापोरी संतूर के उद्किष्ट कलाकार विर्यू माराज कतक नर्तक पेज़ी दर्जनी गोविंद भरत नाट्यम नर्तक टेवी गोपाल किष्णन मिर्द गम की उद्किष्ट कलाकार इससे दो वादक कला अल्ला रका सम्बंदी थे दबला से सूची सम्बले थे वाइलेंस से संबंदी थे हैं काब्यावी विक्ती के रूम में उर्दु का प्रेयोक करने बाला पहले लेकप थे अमीर खुसरू सास्तिय संगीत पर विसिद्ध रतना राधर गोविंद संगीत सार की रचेता हैं सभाई पिरताप सींग सदियों से भारत में जीवित रही एक पिरमुख परंपरा दुरौपत के संधरव में सही है। दौपत पुर्मुख थासभक्ती और अध्यात्म की कसंगी थे बिल्कु सही है। दौपत अलाप मन्तरों से लिए गए संसकरत अक्चरों पर आदरीत है। उमाकांद और रामाकांद गुंडेचा बंदू है। कि दवारां किया जाता है में आये वो संगीत बात दें इसका नाट रो कुथा बालम है पंडित-भी ब्हेमसें जो से ही शंबन देते संबंदीते कि हैं कि एक्डी संबंदीतेllesे सिदी सास्त्रत्रत्रत न म्मधाध्वी देवि मडीपुरी से संबंदीतेорм भारत नाट्यम, तमिलाडू, कतक, उतरपजिस, कुचीपूरी, आंद्रपजिस, मुहिनी अक्टम, केरल से सम्बंदिते हैं उडिसी नेते सम्बंदिते हैं उडिसा से विख्या सत्या नेत के संद्र में सही कतने, सत्या संगीत नेत तथा अभिनाई का समिस्टेण है या असम्टी विख्यावों की सताब्दी, सताब्दियों परानी जीवन्त परंब्रा है भारत नाट्यम, कुचीपूरी, मुहिनी अक्टम, उडिसी नेत्यों के से एक, एकल नेत्य होता है मुहिनी अटम, गरवा, गुजरात, मुहिनी अटम, केरल, यह चगान, करनाटक. सूची एक सूची जो, माँख करियेगा, सूची बहुत जादा रही है. सूची कुची पूरी, सूची पूरी नहीं, कुची पूरी और भरत नाट्यम नेत्पों के बीच भेद है, कुचीपूरी नेत्य में नर्तक प्रासंगी रूप से कत्थोब कतन कप्रियों करते हैं, जबकि भारत नाट्यम में कत्थोब कतन कप्रियों नहीं किया जाते हैं। सही समलेते हैं, हिरेन भट्टाचार, कटपूतली कला, मालिनी राच खुंवर, हिंदोस्तानी स्वारसंगी, किदिवा पहलाद, भारत नाट्यम कला, बैमपत्ती, चिंदा सत्यम, कुचीपूरी नेत्य से संभन देते हैं। कथकली, कुचीपूरी, भारत नाट्यम, तथा मडीपूरी नेत्य सेली हों में से, वह जिसका उद्गम पूर भारत में हुआ हैं। इंद्रानी, रह्मान का संभन जिस सास्ती नेत्य सेली से हैं। पुडी सी, सोबिक्ष्या, ठुमरी, गायका, गिर्जादेवी का संभन देर, बनारस घराने से, सितार, तबला, सारंगी, सहिनाई में से हुए संगीत बात जो एंडो-इसलामिक उत्तपत्ती का सही नहीं है, सारंगी। गंगु भाई हंगल थी सास्ती संगीत की गायका, तेरे ताली लोगने थे राजिस्तान का, आंध कदिस भुरा, और असम भीओ, हिमाचल कदिस नटी, राजिस्तान भूमल संभन दे थे, असम ओजापली, हिमाचल कदिस लुड़ी, पर्ष्यमंगाल जात्रा, बिहार जाट कारगम दार्मिक लोग ने ते सम्दे थे तमिलारु सी, कहां थे, जच्छे मारत का राजियना तमिलारु, सहिनाई, विस्म अल्ला कान, सरोध, अमजद अतली खान, चितकार, मक्बूल पिदा हुसेन, तबला, अल्ला रख्खा खान, सितार, रवी संकर, सही सुमले थे, बि आंगे बात करते हैं हम लोग, ए भी सही सुम लेते, बिर्जू महराज, कथक, हरी परिसाद चौरसिया बासुरी, अली एकबर सरोद, जाके रोसेन तबला से समझे, स्री बीजी लोगों जोग विक्यात हैं वाइलिन बात संगीत के लिए, सिवकुमार सर्मा, संतूर, हरी परि अयुद्या बिरसाद, वीडा बाधन, सादिक अली खां, तबला बाधन, वीरु मिस्रा, ए भी सही समलेते हैं आपका, पंडित सिवकुमार सर्मा, संतूर बात, पंडित मलिकार जुनिल मसूर, हिंदोस्तानी संगीत, वीजी जोग, वाइलिन बात, अली अगबर खां, माराज, तबला बाधन, हरी पिसाद चौरसिया, मासुरी बाधन, पंडित गोपाल जी मिस्र, सारंगी बाधन, कुदक सिंग, पकावच बाधन, ठीक है, अल्लार्ग खां, एम्मेस रेड़्डी, बिर्जु महराज राजा रेड़्डी में से, कतकनेत के उतकरिष्ट सभु महराज, लच्छु महराज इससे, कतक से संबंदित है, बिरुजु महराज, किसन महराज, लच्छु महराज, सितारा देवी में से, कतक कलाकर नहीं है, तो सितारा देवी नहीं है, बिरुजु महराज है, किसन महराज है, लच्छु महराज है, ठीक है, भारत की संस्कि करता है सामाल लोगों की सांस्कितिक परिबाटी कलम कारी चितकला निर्दिष्ट रिफर करती है तच्छिन भारत में सूती बस्त पर हाथ से कीगल चितकारी सही समले रुकमनी देवी भरतनाट्यम नित कुमार गंद्रव सास्तिय गाय बिर्जु महराज तथर नित राकिस सर् अंत्रिक छात्री थी लोग गीतों का स्वरवादी कमात थे परंपराओं के सरक्षन में वह नित जो सास्तिय नहीं है गरबा हरी पे साथ चोरसी है बांसरी से संबन दी थे बिसम अल्ला खां सहनाई अल्ला रख्खा खां तबला जाकर हुसें तबला सही सुम लेते हैं भीम लाल बुड़ी équ试रा ते दोर शुटर्नी किस्न और्णाक संगीट सौनल लाज से शंबनं देत allies लाल जैरा, जैरामन, ते वाद संगीत, बालमुल्री किशन, कंट संगीत, हमरास्ता सिर्गिल, चितकला, कलागारों की रूम में विख्यात हैं, अमित्ता सिर्गिल, विकास बतार चारजी, एन एस बिंदे, सुबोध गुपता, यह सभी आपके कलागार की रूम में पिसित हैं, य यह भी आपका सही समलेत है, मंदाकनी आमटे, समास्तिवाव, समधायक नेतिते से समनीत हैं, नीलम, मान सिंग, चौधरी, नाटर नेतिशन, रौमिल्या थापर, इतिहास लेकन, वन सिरी, राव, नेत, सही समलेत हैं, अमरता सिर्गिल, चितकार, बैम सिंग जोसी, गायक, रौमनी देवी अरुणडेल, नर्द कगी, और सूरकांग तिरपाटी नराला, कभी, भारत में नेति नाटक और संगीत के विकास को परहसान देने के लिए उत्तरदाई है, संगीत अकादमी, देवु चौधरी, मधूब, मुधगल, रौनु मजूमदार, और सपत अहमद म से पिसद दिवासुरी बादक है, रौनु माजूमदार, ठीक है, तस्लीमा नतरीन, लग्जा, सल्मान रुस्ती, सैटेनिक, वर्सिस, एपैस हुसेन, चितकार, रुखमनी, अरुंडेल, के निति सिसम्मदित है, ठीक है, उस्ताद, अमजद, अली खान पिसद बादक है, सर सितार वीणा सरवत तबला में से सबसे प्राचीन वाध्यां थे, वीणा, संगीत यंद, सितार मिश्णने, वीणा एवं तंबूरा का, कोर्कु, महराष्ट से सम्मदित, जुमर, हर्याना, ठाली, कुत्राकन, मुकना, मणीको, कुचीपूरी नित्य पहरम हुआ था, आंध में, कुचीपूरी कहा से सम्मदित है, आंध विदेश, भारतना टम्ट, तमिलारू, कथक उत्तर विदेश, उडिसी, उडिसा में, ठीक है, तराक का मिखाले का लोग नित्य क्या है, लोहो, लोहो, भारती वास्तुकला में सुखी, सुरिखी का पहरम हुआ है, कुसानों द में, कुचीपूरी में से जिस नित्य सली से हुए है, कतक के लिए, सही समलित है, पंडित विशनों दिगंबर पलुसकर, भारती संगीत राग के वर्गिगान की रोप रेखा वो पहरम किया, ने बैंकटा माई, बंदे मातरम गीत का संगीत लिपिबद किया, स्याम सास्तरी करनाटक संगीत के पिती बादक भी रहे हैं, अमीर खुसरो, हिंदुस्तानी संगीत के ख्याल, रोप के पिती बादक हैं, चुमणर विदेशिया, रासनित, और कुचीपूरी नित्यों में, गुजरात से समझद रखने वाला हैं, रासनित, भारत की पितम टेक्निकल फिल् बेंटिट, डेट, क्वीन, चित में मुखभूम क्या निवाई, अब नित्री सीमा, विश्वासने, मसूर टीवी सीरियल, रामायड के निर्माता के, रामानंद सागर, इस तरह की मूवी देखा करिए आप लोग, समझ रहे हैं, जो इतियास पे लिखी गई है, कुछ सीखन लाइक हो, आप लोग मिसालादार मूवी कुछ जानदा पसंद करते हैं, अभी विवे कानन मूवी देखी, किसी ने नहीं होगी, और अधिकतल लोगों ने अभी कोई नई मूवी आएगी, तुनंत लग जाएंगी, फिल्म दी मेकिंग ऑप दी माहतमा के निदिसन है, स्या पिथम भार्ती अभिनित्री देवक्या रानी ने विवार किया, चित्काल स्वित्तो इसलोग रोरिस से, महाभारत सीरियल के नहमाता थे बी यार चोपड़ा, संस्क्रित नाटकों में सामान पात बिदूसक प्रया होता है, ब्रहमंड ब्रहमंड बर्ड का, के संकर पल के कार्टूनिस्ट, रभू राय जिस करम चित्री में टिसेद देते वह यह थे फोटोग्राफी, क्या फोटोग्राफी, एवी आपका सही समले थे, बानू बार्ती, रंग साला निर्दिसान से संबंदी थे, माइक पांटे, वन्दीजी फिलिम निर्माता, मुहमद जहूर खयाम, संगीत कार, बिंदरा करंदी कर, कभी एवं साहित कार, आउनेन टेगोर की बनाए चित्रों को वर्गी कित किया गया है, होनरो जो जीवन वादी ने विष्णु चिला चिंचाल करते चित्कार, इंडियन सोसाइटी और ओरियंटल आयट की स्थाफना की आउनेन मौना लीसा है, एक चित्, मेरा पिया घर आया, पाकिस्तान जिस मसूर गायक ने गाया था, वह नूसरत पते हली खान ने गाया था है, जामीनी राय थी चित्कार, बिरिटनी स्विर्स पिसिद्धे गायन हित्दू, पंजाबी भासा का टेगोर माना जाता है, पूरन सिंग सोविक्ष्याद, चित्, सत्यम सिवं, संद्रम की रचना की थी, सोभा सिंग ने, ए हिंदी सायत, रस्खान, पूर्दू, ज्यान चंद, संगी देवों नित्कला, सभीता देवी, चित्कला, सतीष चंद, ए भी साही संबले थे, संतोर स्यादब, परवागरु ही हैं, ओपर सरसुती महल पुस्तकाले, तन्जावुर में, लाइबरेरी वो तिवेतन, वर्क एंड अर्काइब्स, धरमसाला, रज्या लाइबरेरी, रामपूर, खुदावक्स, औरियंटल पबलिक लाइबरी, पठना, महलाओं के पारंपरागस, परिधानों एवां राज्यों की सही स सुची सुमले थे, बोकू, एसिक्किम, मेखला, असम, मुंडू, केलल, फेरर, कस्मीर, सांती निकेतन इस्ते थे, बीरभूमी, पश्चिम बंगाल में, ठीक है, एवी आपके सही सुमले थे, गेटवे ओप इंडिया, मुंबई, वेक्टोरिया मेमोरियल, कोलकाता, इंडि इंडिया गेट, नई दिल्ली, चार्मीनार, हैदराबन, याद रखिए, गेटवे ओप इंडिया, मुंबई, इंडिया गेट, नई दिल्ली, स्री हरी कोटा, अंध पिदेश, सांचीस्तू, प्रायसन मद पिदेश, गुजरी महल, ग्वालियर, ताज उल मस्जिद, बोपा एप परापरागत पुरुसकार हैं आपकी, इन्हें भी देख लिजे, इनसे भी आजाते हैं कुष्टन, कालिदा सम्मान दिया जाता है, कलाचेत में योगदानी दू, सांती सवरो भटनागर पुरुसकार दिया जाता है, बिग्यानेवं पुरुदगी की चेत में, मैक्सि पहली भारती थी, बिनोबा भावे थी, बारती कौन थी, पहले बिनोबा भावे, दोड़नचार पुरुसकार दिया जाता है, खेलकून के उत्कृष्ट पिसीख छंडीतु, खेलकून में उत्कृष्पता के लिए पुरुसकार दिया जाता है, अर्जून पुरुसकार, अ याद रखिए नोबल पुरुषकार के जोभी इतियास राह है और जिन लोगों को भारतीयों को मिला है जो उससे और महत्कूर पॉइंट है, उन सब के बारे में हम लोग उने विस्तार से बात किया हूँ, तो इस पेशल वीडियो पूर आईयस PCS में डाला होगा, वहाँ जाकर आप देख लेजिए, अगर देख लेते हैं, मुझे लटनी लगता है, क्वेश्चन छूटेगा आप कर नोबल से, क्योंकि बहुत इथ्यास पूर अकवर किया हूए, सुवामन्यम चद्यसिकर, सीवी रमन, मदर्टेशा और रवेंदरनाठ टेगोर, मैंसे नोबल परुषकार विजयता भारतिये नहीं थे, सुवामन्यम चंद्यसिकर, ये भारतिये मुल्के नहीं थे, ठीक? किर्षी विज्ञानिक को सांती परुषकार से समानित किया गया, नौर्मन बॉलोग को, महलाओं को इस तरी साकती परुषकार दिया जाता है, महलाओं की वेतरी के लिए उनके साहस और पराक्रम राश्क तथान जन्ता के लिए उनके एउगदान के लिए दिया जाता है, ठ पाकिस्तानी नागिरेग जिनको भारत सरकात्वारा भारत रतन से संबानी किया गया था खान अब्दूल गाफ़ार खान वहाय बिदेशी जिनको 1902 में भारत लुट्टन मिला था नेल्सन मंडेला और यात रिक्या पाकिस्तानी यह इह भी इन्हें भी बिदेशी थी खान अब्दूल गफ़ार खान पिथम भारतरचन पूर्शकार दिया गया था 19uchenी में, भारतरचन अलंकरमत किया था किया गया था भारत दर्दत्म से ब्या सम्मान पाने वाली पिथम मैला थी चित्रा बुद्गर बोकर पुरुसका जीतने वाली भारतिय मोल के पिथम प्यक्ति थी बीएस नायपुल नोवल पुरुसकार दिये जाते हैं सुईडन सुईडेस अकादमी की द्वारान चक्दर फ भगवद रावत फिराग गोरपुरी माखनलाल चतुरुवदी ग्यान रंजन मैं से भारतिय ग्यान पीट को द्वारां सम्मानिक ब्यक्ति हैं फिराग गोरपुरी भारतिय सिन्वा से समधित सही योग में पहली फुल लेंग तमिल फीचर्स फिल्म कीचक वधम पारसो गा कि तकनीक का प्रेव करने वाली पहली भारतिय फिल्म दूम है परली भारतिय सिन्वाफ स्कॉब फिल्म कागज की फुलति खुसबंद सींह अरौन सूरी धरम भी भारति मैं से मैक्दिस परसकार प्राथ करने वाले पतकारती अरौन सूरी, clear? तो यह था आपका अधुनिक काल का भारत ने बढ़ हुआ है, इसी में आपने देखा है कि जो समिधान का एक विकास से आप रहोसे भी देख लिया था, और आर्ट एंड कल्चर यानि कि भारतिय कला एवं कला संस्किती, संस्किती कला आप तो देख चुके हैं, तो म इतियास, सब कुछ कवर हो चुका है, अब आपका बचता है current appears, तो इसे हर साल हम लोग update करते रहेंगे, ठीक है, अभी 2020 की books आई नहीं है मेरे तक, क्योंकि मैं बाहर हूं थोड़ा, तो adjust करिएगा, अगर मिलती है आप लोगों को कहीं से मिल जाए, तो PDF आप लोग बता दी जीएगा, ठीक है, क्योंकि मैं सहर से बाहर हूं उसलिए नहीं मिल पा रही हूं जी, जैसे ही मिलती है हम लोग cover कर लेंगे उसे, लेकिन यह आपका काफी material है, revision के लिए, ठीक है, पढ़ते रही है आप लोगों, मुझे लगता है clear आपका हो जाएगा, आराम से, जब time है उस समय आप लोग यह revision करके चला जाया है ना, बहुत है, वंडे एकजाम के लिए तो बहुत काफी है, ठीक है